Hello dear friends, welcome back to It's Okay Classes. I hope आप सभी अच्छे होंगे। फटाफट से क्लास में आ जाइए because आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आप लोगों के DELED 2nd Semester की सामाजिक अध्ययन की आपकी महामैराथन। और आज की महामैराथन जो है वो आपकी सोशल साइंस की मैराथन है, जिसमें हम लोग आपकी कंप्लीट सिलेबस जो है वो सोशल साइंस का करने वाले हैं। और हम लोग आज क्या है, ये आपके पास एक अंतिम मौका है, आप कह सकते हो कि सेकंड सेमेस्टर का आपका सोशल साइंस का सिलेबस आप एक जगह जो है पूरा सिलेबस बहुत कम टाइम में जो है वो रिवाइज कर सकते हो। देखिए एक चीज़ आपको बताया कि सेकंड सेमेस्टर का सिलेबस जो है वो बहुत ज़्यादा लेंदी है, फर्स्ट सेमेस्टर से तो आपका बहुत ज़्यादा लेंदी है। तो आपकी जो मैराथन है इसीलिए आपकी लॉन्ग लॉन्ग मैराथन है, because अगर आपको प्रॉपर तरीके से मैराथन लेनी है, प्रॉपर तरीके से एक बार पूरा जो होल सिलेबस है वो आपको कवर करना है, तो आपको समथिंग 3 से 4 घंटे चाहिए होंगे, क्योंकि इससे कम टाइम में आपकी जो मैराथन है वो कंप्लीट नहीं हो सकती। अगर मैं आपकी कम टाइम में मैराथन करा भी देती हूँ और उस मैराथन से आपको क्या है एक भी क्वेश्चन नहीं आते हैं, तो वो मैराथन जो है वो टाइम वेस्टिंग आपकी रहेगी मैराथन। इसलिए अगर आप प्रॉपर तरीके से मैराथन ले लेते हैं, ये मैराथन समथिंग 3 से 4 घंटे की रहने वाली है, इससे कम तो नहीं पॉसिबल है। तो अगर ये प्रॉपर आप मैराथन ले लेते हैं तो एग्जाम में तो श्योर है कि आप 80 प्लस तो आप आराम से स्कोर जो है वो कर लेंगे, अगर प्रॉपर तरीके से आप मैराथन लेते हैं। तो हम लोग आपकी सामाजिक अध्ययन की मैराथन लेने वाले हैं। इसके साथ साथ 2 मैराथन आपकी और रह गई हैं, एक तो आपकी हिंदी की मैराथन रह गई है, दूसरी जो है वो आपकी साइंस की मैराथन रह गई है। तो हिंदी और साइंस की मैराथन जो है वो हम लोग आपकी कर लेने वाले हैं। तो कल एक आपकी मॉर्निंग में और एक आपकी इवनिंग में जो है वो मैराथन रहेगी। Then आपकी प्रॉपर सारी मैराथन जो है वो कवर हो जाएंगी। ये मैराथन जो है वो लेट इस वजह से हो गई because मेरे यहाँ मैंने आपको बताया था 15 दिसंबर मतलब कल की मेरी कज़न की जो थी वो शादी थी आपकी, और उसमें इतना ज़्यादा बिजी शेड्यूल आ कि कोशिश करने के बाद भी आपकी मैराथन जो है वो कंप्लीट नहीं हो पाई। सो don't worry. चलिए आइए हम लोग बढ़ते हैं मैराथन की तरफ से। तो स्टार्ट करते हैं आज आपकी सामाजिक अध्ययन की आपकी महामैराथन। चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फर्स्ट चैप्टर से। तो फर्स्ट चैप्टर जो है वो है भारत में प्रथम साम्राज्य की स्थापना जो है वो आपकी किस प्रकार से हुई। चलिए स्टार्ट करते हैं, समझते हैं बहुत आराम से। आपको कमेंट सेक्शन बंद कर देना, ऑफ कर देना है प्रॉपर तरीके से, और प्रॉपर तरीके से मैं समझाती हूँ कि बस आपको सुनना ही सुनना है और कुछ भी नहीं करनी आप करना है आपको। बस आप, अ, ईयर प्लग्स लगाए तो ईयर प्लग्स लगा के बैठ जाइए, कमेंट सेक्शन बिल्कुल ऑफ कर दीजिए प्रॉपर। आप, अ, रोटेट कर लीजिए फ़ोन को, और then क्या है, then आप प्रॉपर जो है वो आप क्या है अपनी जो क्लास है उसको समझते जाइए। ओके चलिए आइए इसी के पहले स्टार्ट करते हैं। इससे पहले गुड इवनिंग टू ऑल, मैं भूल ही गई गुड इवनिंग करना, गुड इवनिंग टू ऑल। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं आज की मैराथन। आवाज़ में कुछ चेंजमेंट दिख रहा होगा तो उसे आप इग्नोर करो। चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं, चैप्टर फर्स्ट की ओर बढ़ते हैं। चैप्टर फर्स्ट जो है वो है भारत में प्रथम साम्राज्य की स्थापना जो है वो किस प्रकार से हुई। इसे बोलते हैं foundation of first empire in India की बात करते हैं आप लोगों की।
सबसे पहले स्थापना जो है ये हुई है वो है आपकी मौर्य वंश या काल की, आपके मौर्य वंश भी कहते हैं, इसे हम लोग आपके मौर्य काल भी कहते हैं, आपके मौर्य डायनेस्टी इसको कहा जाता है। 2017 में यहाँ से क्वेश्चन जो है वो आपका पूछा गया था। आगे बात करते हैं आपकी क्या क्या है। सिकंदर के भारत लौटने के बाद भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन तीव्र हो गया था। कोई मुझे बताएगा सिकंदर जो है वो भारत आपके कब लौटा था, किस सन में जो है वो आपके लौटा था, जल्दी से बता दीजिए। हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस वो रात भर सो जागी रही हूँ ना, सोई नहीं हूँ, तो इस वजह से आवाज़ आपको चेंज लग रही होगी और दिन भी आपके प्रॉपर तरीके से नींद नहीं हो पाई, तो इस वजह से। सिकंदर के भारत लौटने के बाद भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन जो है वो बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ गया था। भारत को अब ऐसे व्यक्ति की ज़रूरत हो गई थी जो मगध साम्राज्य की रक्षा करे। क्या करे, एक तो मगध साम्राज्य जो है उसकी रक्षा कर पाए और साथ ही साथ जो विदेशी आक्रमणकारी जो हमारे भारत में आक्रमण कर रहे थे उनसे क्या है, उनसे हमारे भारत देश को बचाए और भारत में राजनीतिक एकता जो है वो आपके प्रदान करे। क्या करे, राजनीतिक एकता जो है वो आपके प्रदान करे। आगे बात करते हैं आपके, ऐसे में चंद्रगुप्त ने मौर्य वंश की स्थापना के साथ ही भारत में एक शक्तिशाली केंद्र की भी स्थापना करी। सिकंदर के भारत लौटने की बात जो है वो आपकी क्या है, आपके सिकंदर जो भारत लौटे थे वो 326 ईस्वी में, अगर आप लोगों को याद हो तो आपके 326 ईस्वी में जो है वो आपके सिकंदर भारत 325-26 के बीच सिकंदर जो है वो आपके क्या है भारत लौटे हुआ था। और उस समय क्या है भारत आपके भारत भारत जो है वो स्वतंत्रता आंदोलन जो है वो बहुत तेजी से फैल चुका था आपके। और क्या है ऐसे आपके भारत को अब ऐसे व्यक्तियों की जरूरत थी जो भारत की रक्षा कर पाए, साथ ही साथ जो मगध साम्राज्य है उसकी रक्षा कर पाए और जो विदेशी आक्रमणकारी हमारे भारत पर आक्रमण कर रहे हैं उनसे हमारे भारत को क्या है बचाया जा सके, साथ ही साथ राजनीतिक एकता जो है भारत की बहुत ज़्यादा अच्छे से हो सके। तो इसी समय क्या है चंद्रगुप्त मौर्य ने आपके क्या कर दी, मौर्य वंश की स्थापना कर दी। और मौर्य वंश की स्थापना के साथ साथ क्या है भारत में एक शक्तिशाली केंद्र की स्थापना हो गई। चंद्रगुप्त जो थे वो क्या है वो सभी राज्यों को आपके एकत्र किया क्या गया, जो हमारे आपके भारत में हमेशा से क्या है एकता की बहुत कमी रही हमारे भारत में, तो वही हाल यहाँ पे भी थे। तो चंद्रगुप्त ने क्या किया, चंद्रगुप्त ने सबसे पहले आपके सभी राज्यों को जो है वो एकत्र किया और क्या है और सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक, सांस्कृतिक दृष्टि से भारत को नई दिशा जो है वो आपके प्रदान की है। मौर्य काल से ही प्राचीन भारतीय इतिहास क्या है, इतिहास का आपके गौरवमयी युग शुरू होता है। अगर आपसे कहें कि भार, प्राचीन भारतीय इतिहास का आपका प्रारंभ जो है कहाँ से स्टार्ट होता है, हाँ 326 25 वही तो मैं कह रही हूँ, 325 26 है आपके, 26 जैसे आपका देखा जाए तो मेन है आपकी क्या है 300 आपके 26 जो है वो आपको हर जगह देखने के लिए मिल जाएगा, 326 ईस्वी जो है आपके, और कहीं कहीं 325 भी आपके शो कर देते हैं, ओके, लेकिन आपके 326 जो है वो ज़्यादा श्योर है आपके। तो क्या है आपके, अगर बात की जाए प्राचीन भारतीय इतिहास की गौरवमय युग की शुरुआत कब से हुई है, तो ये आपके कब से, ये मौर्य काल से आपकी स्टार्टिंग हुई है। किससे हुई है, मौर्य काल से आपकी स्टार्टिंग हुई है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट जो है वो आपके क्या है, अब बात करते हैं मेगस्थनीज का भारत वर्णन जो है वो आपका क्या है।
मेगस्थनीज की भारत वर्णन का बात करते हैं कि मेगस्थनीज का भारत वर्णन जो है वो किस प्रकार से मेगस्थनीज ने भारत का वर्णन किया हुआ है आपके। 2018 से यहाँ से क्वेश्चन आया था। तो मौर्य काल में ही आपके जो मेगस्थनीज थे वो क्या है, वो आपके महत्वपूर्ण राजदूत था। कौन था? आपके मौर्य काल में मेगस्थनीज जो था वो आपके बहुत एक महत्वपूर्ण राजदूत था, जो क्या है, जो सेल्यूकस का आपके दूत बनकर आपकी क्या है, चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य में आया हुआ था। कहाँ आया हुआ था? ये सेल्यूकस का आपके दूत बनकर आया था। कौन? आपके मेगस्थनीज जो थे ये सेल्यूकस के दूत बन के आपके चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य में आए हुए थे। और मेगस्थनीज ने आपके इंडिका पुस्तक, क्या है, इंडिका पुस्तक का नाम आप लोगों ने बहुत सुना होगा, फर्स्ट सेमेस्टर में मैंने आपको पढ़ाया था। तो आपके मेगस्थनीज ने इंडिका पुस्तक में भारत देश की क्या है, आपकी भूमि के बारे में, जलवायु के बारे में, पशु पक्षी, शासन पद्धति में क्या है, धर्म और राजनीतिक आपके सामाजिक रीति रिवाजों का वर्णन किया है। लेकिन क्या है, लेकिन इंडिका पुस्तक अब तक प्राप्त नहीं हुई। जो आपके मेगस्थनीज ने इंडिका लिखा है ना, वो बुक तो किसी को प्राप्त नहीं हुई, लेकिन आपकी इंडिका बुक से ही कुछ और जो अलग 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 बुक्स बनी हैं उसी के कंटेंट ले लेकर वो वो बुक्स जो हमें प्राप्त हुई हैं उन्हीं से क्या है, उन्हीं से हम लोगों ने निष्कर्ष निकाला कि मेगस्थनीज जो भारत आए थे उन्होंने क्या है, उन्होंने आपके भारत का बहुत अच्छे से वर्णन जो है वो किया था। यहाँ की पद आपकी क्या है, यहाँ की आपकी स्थिति जो है वो कैसी है, शासन किस प्रकार किया जाता है, राजनीति किस प्रकार की जाती है, रीति रिवाज क्या है यहाँ के, किस तरीके का यहाँ का एटमॉस्फेयर है, उसके बारे में वर्णन जो है वो किसने किया था, वो आपके मेगस्थनीज ने किया था। तो इंडिका से आप ही क्या है, इंडिका से भारत, इंडिका से भारत के विषय में निम्न जानकारी जो है वो हमें प्राप्त होती है। क्या प्राप्त होती है, आइए बात कर लेते हैं। जो प्राप्त होती है वो आपकी इतनी इंपॉर्टेंट है नहीं तो मैंने उसको लिया नहीं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं आपके। अब बात करते हैं आप लोगों की क्या है, अब आप बात करते हैं आप लोगों के मौर्य वंश के बारे में। देखिए आपको यहाँ जो मेन मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वही हम डिस्कस करेंगे, जो आपके आने के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं, जहाँ से क्वेश्चंस आने के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं। साथ ही साथ क्या है, साथ ही साथ जो है वो क्या है, वो आप लोगों के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, जो जहाँ से क्वेश्चंस आएंगे और जो आपके क्वेश्चंस लास्ट ईयर पूछे गए हैं वो ही टॉपिक हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। मौर्य वंश की बात करते हैं आपके, हम लोगों ने क्या देखा, मौर्य वंश की बात करते हैं आपके, मौर्य डायनेस्टी जो है इसे हम लोग आपकी कहते हैं। मौर्य राजवंश आपके 331 से आपके एक सौ क्या है, एक सौ पचासी ईस्वी प्राचीन जो है वो भारत का एक क्या है, शक्तिशाली राजवंश था। मौर्य वंश ने आपके एक सौ सैंतीस वर्ष तक क्या है, भारत में राज जो है वो किया हुआ था। इसकी स्थापना जो थी वो चंद्रगुप्त मौर्य ने आपकी की थी और इनके मंत्री जो थे वो कौन थे, वो चाणक्य या कौटिल्य थे। कौटिल्य को जानते हो आप लोग? अर्थशास्त्र मुझे बताइए, भारत की अर्थशास्त्र जो है वो आपने आपकी किसने लिखी है? भारत की जो अर्थशास्त्र क्या है, अर्थशास्त्र की अगर कहा जाए आपके भारत के जो आपके ज्ञाता हैं वो कौन है, वो आपके कौटिल्य महोदय, चाणक्य महोदय ही थे, जिन्होंने क्या है आपके भारत में अर्थशास्त्र की प्रारंभ जो है वो किया था। और सबसे पहले अर्थशास्त्र का प्रारंभ हमारे भारत से ही हुआ था। और कौटिल्य चाणक्य जो थे ये क्या है, ये एक ब्राह्मण थे और क्या है, ये इनकी बुद्धि जो थी वो बहुत ज़्यादा तेज थी और गाइडेंस चंद्रगुप्त मौर्य को गाइडेंस प्रोवाइड करने वाले यही थे आपके चाणक्य, जिन्होंने क्या है, चाणक्य की नीति आपने बहुत सुनी होगी, एक वर्ड यूज करते हैं चाणक्य की नीति, तो वो चंद्रगुप्त मौर्य को ही आपके चाणक्य ने क्या है आपके प्रदान जो है वो की थी। आगे बात करते हैं आपके चंद्रगुप्त मौर्य, चाणक्य, बिंदुसार, सम्राट अशोक आदि जैसे प्रसिद्ध व्यक्ति इस काल में आपके हुए हैं। इसीलिए आपके मौर्य वंश का शासनकाल जो है वो एक सौ सैंतीस वर्षों तक आपके भारत में रहा है। अगर बात की जाए भाषा की तो मौर्य काल में आपकी तीन भाषा जो है वो बहुत ज़्यादा आपके प्रचलित थी। कौन कौन सी? पहली संस्कृत भाषा थी, दूसरी प्राकृत भाषा थी और थर्ड आपकी पाली भाषा थी आपके। मौर्य वंशी अगर अंतिम शासक की बात की जाए तो बृहदस्थ आपकी क्या है, आपके अंतिम शासक थे। 2017 में यहाँ से क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछा गया था। ओके, आगे बात करते हैं क्या हो जाएगा आपके। नेक्स्ट है आपके मौर्य काल के सम्राट जो है वो आपके कौन कौन से हुए हैं, क्या है? मौर्य काल के सम्राटों की बात कर लेते हैं तो आपके चंद्रगुप्त मौर्य की बात करते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य जो है शासन की अवधि जो थी वो 321 से लेकर आपके दो सौ क्या है, दो सौ अंठानवे ईस्वी तक जो है वो आपकी रही थी। ओके चलो नीरज मैं बताती हूँ आपको। ओके तो क्या है आपके शासन की अवधि जो थी वो आपके तीन सौ इक्कीस से आपके दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व जो है वो आपकी हुई थी। चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म जो हुआ था वो क्या है, वो 345 ईस्वी में आपके हुआ था। क्या हुआ था? 345 ईस्वी में आपके हुआ था। इनकी माता जी का नाम मूरा था और पिताजी का नाम क्या था? पिताजी का नाम है भैया बहुत कंफ्यूजन हमारा रहा है आपके। तो इनका पिताजी का नाम नाम आपके नंदराज तो नहीं बोला जाता है, कहीं कहीं आपके सूर्यगुप्त आपके कहा जाता है, महापंचनंद कहा जाता है। तो इनके पिता के नाम में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है, तो इस आपके पिता को नाम को काट ही दो, because ऐसे क्वेश्चन जो है वो आपके नहीं पूछे जाएंगे। ओके आगे आ जाइए। चंद्रगुप्त मौर्य ने आपके 321 से लेकर दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व तक आपके क्या है शासन जो है वो किया था। इनके कुल और वंश को लेकर बहुत मतभेद है आपस में। चंद्रगुप्त मौर्य को भारतीय इतिहास का सफल आपके सम्राट जो है वो क्या है कहा जा सकता है। आगे बात करते हैं अब क्या है आपके मगध के नंदवंशी राजा के यहाँ चंद्रगुप्त मौर्य क्या है नौकरी आपके करते थे। क्या करते थे? नौकरी जो है वो आपकी करते थे। वहीं पर चंद्रगुप्त की मुलाकात जो है वो आपके चाणक्य से हुई थी। चाणक्य का नाम जो है वो विष्णुगुप्त है, या कौटिल्य के नाम से भी हम इनको आपके जानते हैं। नामक ब्राह्मण से हुई थी। चंद्रगुप्त की तरह ही मगध के शासक से असंतुष्ट थे। क्या है चंद्रगुप्त की तरह ही क्या है जो मगध के शासक थे आपके वो भी क्या थे, वो भी असंतुष्ट थे और दोनों ने मिलकर मगध पर आक्रमण करने की योजना जो है वो आपकी बना दी थी। क्या कर दी थी? योजना जो है वो आपकी बना दी थी। आगे बात करते हैं मगध राज पर आक्रमण में हार जो है वो कैसे हो गई। सबसे पहले जब आपके आक्रमण किया था चंद्रगुप्त मौर्य ने और चाणक्य ने, तो क्या है उस समय आपकी सबसे पहले चंद्रगुप्त मौर्य की हार हो गई थी और चंद्रगुप्त मौर्य क्या है आपके वापस जो है वो लौट गए थे। उसका रीजन क्या थे? तो चंद्रगुप्त और आपके चाणक्य ने मगध साम्राज्य के केंद्र केंद्र भाग पर क्या है सबसे पहले आक्रमण किया था, जहां मगध राज्य की सबसे शक्तिशाली आपकी सुकर सुसंगठित थी। क्या है आपकी सुसंगठित जो है वहाँ की शक्ति जो थी आपकी मेन, अगर आपकी देखो आपने केंद्र में अगर सीधे आप केंद्र से पहले क्या करते हैं, जब भी कभी आक्रमण किया जाता है तो साइड से घेराबंदी की जाती है। आप लोगों ने देखा है कभी भी राजाओं को आक्रमण किया पहले उनके किले को घेरा जाता था, जिससे क्या है, जिससे कि वो कहीं जा ना पाए। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने किले को ना घेरने की जगह बीच में ही आक्रमण कर दिया और बीच में आक्रमण किया तो इन्हें क्या है, इन्हें चारों तरफ से जो है वो आपके घेर लिया गया। इसलिए क्या है, इसलिए आपके चंद्रगुप्त मौर्य आपके और चाणक्य को बुरी तरीके से हार का सामना करके युद्ध से, युद्ध से अपनी जान बचाकर जो है वो इन्हें भागना पड़ा था। ओके, आगे जी आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं चंद्रगुप्त मौर्य की जो आपकी विजय अब उपलब्धियां हैं वो आपकी कौन-कौन सी हैं। तो चंद्रगुप्त मौर्य की अगर विजय उपलब्धियों की बात करें तो बहुत सारी आपकी चंद्रगुप्त मौर्य की विजय उपलब्धियां जो हैं वो आपकी हैं। आगे देखते हैं चंद्रगुप्त मौर्य की विजय उपलब्धियां जो हैं वो कौन-कौन सी हैं। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने साम्राज्य का विस्तार पूरे भारत में किया था। इन्होंने संपूर्ण भारत को एक राजनीतिक सूत्र में बांधने का काम जो है वो किसने किया था, वो आपके चंद्रगुप्त किसने किया था, मौर्य ने जो है वो आपके किया था। आगे बात करते हैं और क्या है आपका। अब बात करते हैं आपके पंजाब पर विजय की बात करते हैं कि सबसे पहले पंजाब पर विजय जो है वो आपके कैसे प्राप्त हुई। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने सबसे पहले क्या किया, पंजाब पर आक्रमण करके उस पर विजय प्राप्त कर ली और सिकंदर ने पंजाब पर आक्रमण करके क्या है, संपूर्ण राज्य को जीतकर वहां शासन प्रशासन की उचित व्यवस्था जो है वो आपकी कर ली थी। इसलिए क्या है, इसलिए वहां के राजाओं में आपके असंतोष हो गया था और पंजाब पर विजय प्राप्त करके क्या है, सिकंदर भारत से चला गया था। सिकंदर ने सबसे अगर बात की जाए बाद में, सबसे बाद में क्या है, सबसे बाद में सिकंदर ने कहाँ पर आपके शासन किया था, आपके कहाँ पर आपकी क्या है जो आक्रमण है वो किया था, तो वो आपके पंजाब में किया था। और वहाँ पे क्या है, पंजाब में आपके आक्रमण करने के बाद सिकंदर जो था वो भारत से चला गया था। सिकंदर की मृत्यु के बाद क्या है, यूनानी राजाओं ने प्रभुत्व आपके जमाना शुरू कर दिया, जो यूनानी राजा थे। चंद्रगुप्त मौर्य ने पंजाब पर आपके 316 ईस्वी में क्या है, आक्रमण करके यूनानियों को भगा दिया और पंजाब पर अपना अधिकार जो है वो आपके स्थापित जो है वो आपके कर लिया था। आगे बात करते हैं क्या और क्या चीज़ें जो है वो आपकी रही। अब बात करते हैं आपके दक्षिण भारत पर विजय की। अगर बात करें दक्षिण भारत पर भी आपके चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है वो आपके विजय प्राप्त कर ली थी। कैसे प्राप्त की थी, तो चंद्रगुप्त ने उत्तर भारत पर विजय प्राप्त करने के बाद दक्षिण भारत पर अपना साम्राज्य स्थापित करने की कोशिश जो है वो आपकी की और मालवा पर क्या कर दिया, चंद्रगुप्त आपके चंद्रगुप्त ने आपके लगभग 303 ईसा पूर्व में क्या है अपना अधिकार जो है वो स्थापित किया था। मालवा और काठियावाड़ चंद्रगुप्त मौर्य के अधीन जो है वो आपके आ गया था। क्या था, मालवा और काठियावाड़ जो है वो आपके चंद्रगुप्त मौर्य के अधीन जो है वो आपके आ गया था। आगे बात करते हैं, अब बात करते हैं सेल्यूलस की पराजय क्या है। ये सेल्यूलस की पराजय जो है यहाँ से क्वेश्चन आपके पूछा गया था, तो कहीं कई बार क्या है यहाँ से क्वेश्चन जो है वो आपके पूछा जा सकता है। कैसे क्वेश्चन आएंगे उसके बारे में बताएंगे। मगध पर अपना साम्राज्य स्थापित करने के बाद क्या है, चंद्रगुप्त मौर्य ने यूनानियों की ओर जो है वो आपके ध्यान दिया। देखिए उस समय क्या है, उस समय आपके बाहर के जो आपके वो थे, आपके लोग थे वो तो आपके आक्रमण कर ही रहे थे भारत पर, साथ ही साथ यूनानी लोग जो थे वो भी भारत पर आक्रमण कर रहे थे। तो भारत के राजाओं के लिए ये बहुत टफ समय था कि पहले तो क्या है, पहले तो आपके यूनानियों को आपको भारत से रक्षा करनी है और दूसरी क्या है, दूसरी जो आपके आक्रमणकारी है उनसे भी आपकी रक्षा जो है वो आपको करनी है। आगे बात करते हैं, क्योंकि क्या है, क्योंकि सिकंदर की मृत्यु के बाद सिकंदर का सेनापति सेलुकस निकेटर, कौन? सेलुकस निकेटर ने ईरान और बैक्ट्रिया को जीतकर सिंधु नदी को पार करके भारत पर सेलुकस ने 305 ईस्वी में आक्रमण जो है वो आपके कर दिया था। क्या कहानी थी? मगध पर अपना साम्राज्य जो है स्थापित करने के बाद चंद्रगुप्त मौर्य ने क्या किया, यूनानियों पे ध्यान दिया। और यूनानियों पे ध्यान दिया क्योंकि क्या है, क्योंकि आपके सिकंदर की मृत्यु के बाद क्या है, सिकंदर के जो सैन्यपति थे ना सेलुकस निकेटर, वो उसने क्या किया, उसने ईरान और बैक्ट्रिया को जीत लिया। और जीतने के बाद क्या है, सिंधु नदी को धीरे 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 पार करने के बाद क्या है, भारत पर सेलुकस ने आपके 305 ईस्वी में आक्रमण कर दिया। क्या कर दिया? आक्रमण जो है वो आपके कर दिया। आगे बात करते हैं आपके क्या है, आक्रमण कर दिया। चंद्रगुप्त ने सेलुकस से सिंधु नदी के तट पर आपके युद्ध किया और युद्ध में क्या है, चंद्रगुप्त मौर्य जीत गए। क्या हो गई? चंद्रगुप्त मौर्य की जीत हो गई। जब जीत हो गई तो क्या है, सेलुकस सेलुकस और यूनानियों को क्या है, चंद्रगुप्त से आपकी संधि करनी पड़ी। इस संधि में चार शर्तें थी। अब जो ये चार शर्तें शर्तें हैं उसमें भी आप लोगों को बड़ा कंफ्यूजन है। कंफ्यूजन क्या है, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ आपके कह रहा है। इन शर्तों में आपकी बात कर लेते हैं। तो शर्तें आप सुन लीजिए, अगर आ जाता है तो आप ऐसे ही लिख देना, अगर आपको जो लग रहा है तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपको लग रहा है आप वो लिखते हैं, because आपकी सीरीज में कुछ अलग दिया गया है, बुक्स में कुछ अलग दिया गया है, हर जगह आपके अलग अलग जो है वो आपको दिया गया है। आगे बात करते हैं, सेलुकस ने आपके हेरात, कंधार, काबुल और बलूचिस्तान प्रांत को क्या है, चंद्रगुप्त को आपके दे दिया। साथ ही साथ अपनी पुत्री जो थी आपकी कार्नेलिया, जिसे हेलन का विवाह भी आपके चंद्रगुप्त से ही कर दिया। साथ ही साथ सेलुकस ने क्या किया, 500 हाथी जो है उपहार में चंद्रगुप्त को दिए। और क्या है, सेलुकस ने अपने राजदूत जो मेगस्थनीज को क्या है, चंद्रगुप्त के साम्राज्य में भेज दिया। यही जो आपके चंद्रगुप्त क्या है, चंद्रगुप्त के साम्राज्य में जो आपके सेलुकस ने अपना राजदूत भेजा था ना मेगस्थनीज, इसी ने क्या है, इसी ने आपके इंडिका नामक किताब जो है वो आपकी लिखी थी। क्या लिखी थी? इंडिका नामक किताब जो है वो आपके लिखी थी। ये बात समझ में आ गई। तो जिसे भी इनमें कंफ्यूजन लग रहा हो वो अपने अकॉर्डिंग जो है वो आप लिख सकते हो, और बातें थोड़ी कम करिए जिससे कि आपको समझने में आसानी हो जाए। आगे बात करते हैं चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु जो है वो कैसे हुई। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने क्या है, अपने अंतिम समय में कर क्या है, अपने जीवन के अंतिम समय में जैन धर्म को आप ये कर लिया, स्वीकार जो है वो आपके कर लिया और राज राजपाट पे क्या है अपने त्याग कर दिया और संन्यास लेकर क्या है जैन संत आपके भद्रबाहु के साथ कहाँ चले गए, आपके सिरवल बेलगोला मतलब मैसूर जो है वो आपके तपस्या करने चले गए थे। और दो सौ अंठानवे ईस्वी में क्या है चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु हो गई थी। यहाँ से क्वेश्चन जो है वो आपके पूछा जाता है, क्या है पूछा जाता है। वही मैं सुजीत कह रही हूँ कि यहाँ पे आपको थर्ड पॉइंट में आप लोग कह रहे हो चंद्रगुप्त ने क्या है आपके सेलुकस को 500 हाथी उपहार में दिए थे। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर अगर आप लोगों को लग रहा है कि आपको अपोजिट है तो आप अपने आप से वहाँ लिख सकते हो, because मैंने चेक किया तो हर जगह आपकी अलग अलग जो है वो आपके पॉइंट ऑफ व्यू दिया गया है। तो इन चार लाइनों में अगर आपको कहीं भी कंफ्यूजन लग रहा है तो क्या कंफ्यूजन में क्या करना है आपको, कंफ्यूजन अगर आपको लग रहा है तो आपको जो आपको सही लग रहा है ना, आप वहाँ पे वो लिख दीजिए, ओके। परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इतना परेशान मत होइए। अगर आपको जो लग रहा है आप वो वहाँ पे लिख सकते हैं। आपने जिस सीरीज से जहाँ से जो पढ़ा हुआ है आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु की बात जो है वो हम लोगों ने देख ली कि जैन धर्म आपके अंतिम जीवन में उन्होंने आपके अपना लिया था और आप क्या है भद्द भाव के साथ वो क्या है श्रवण बेलगोला आपके मैसूर जो है वो तपस्या करने चले गए थे और दो सौ अंठानवे ईस्वी में क्या है चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु जो है वो आपकी हो गई थी, ओके। आगे बात करते हैं, आगे अगला बात करते हैं बिंदुसार की, कि बिंदुसार जो है वो आपके कौन थे। तो बिंदुसार की बात करते हैं तो उनकी शासन की अवधि जो है वो आपकी दो सौ संतानवे से आपके दो सौ बहत्तर ईस्वी तक क्या है चली है। कब से कब तक आपके दो सौ संतानवे से दो सौ बहत्तर तक जो है वो आपके चली है। आगे बात करते हैं अगला क्या है, चंद्रगुप्त की मृत्यु के बाद क्या है उनका जो पुत्र था आपके बिंदुसार आपके सम्राट बन गया और उसका जन्म कब हुआ, 340 ईस्वी में हुआ था और भी कहाँ, पाटलिपुत्र के पुत्र के बिहार में आपके पाटलिपुत्र बिहार में आपके हुआ था। यूनानी लेखकों के अनुसार अगर बात की जाए तो क्या है बिंदुसार का नाम जो था वो अमित्र केटे था। क्या था, अमित्र केटे था। और संस्कृत रूप क्या है, अमित्र, अमित्र घात या अमित्र खाद, शत्रुओं का नाश करने वाला क्या है आपके अमित्र केटे का मतलब होता है आपके अमित्र घात या अमित्र बात। तो शत्रुओं, शत्रुओं क्या है, शत्रुओं का नाश करने वाला था। कौन था, शत्रुओं का नाश करने वाला जो है वो आपके था। आगे बात करते हैं, कोशिश है राजा साहब आपको बता, आज बता देंगे, ओके। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्या है, चाणक्य जो है वो क्या है, चाणक्य जो है वो बिंदुसार की क्या है, क्या आपके मंत्री रहे हैं, कौन रहे हैं, चाणक्य जो है वो आपके क्या है, चाणक्य आपके पहले चंद्रगुप्त मौर्य के भी मंत्री रहे हैं और क्या है, और बिंदुसार के भी मंत्री जो है वो आपके रहे हैं। चाणक्य ने 16 राज्यों के राजाओं और सामंतों का जो है वो नाश किया और बिंदुसार को क्या है, और बिंदुसार को पूर्व समुद्र से पश्चिम समुद्री भूभाग पर अधिक अधीक्षक या अध्यक्ष का बनाया गया। कर देखिए चंद्रगुप्त एक चीज याद रखना है, आपके जो आपके चंद्रगुप्त जो थे और जो बिंदुसार हैं आपके, इनके दोनों में क्या है, इन दोनों के राज्य करने में अगर सबसे बड़ा कोई था ना वो कौन था, वो पता है, वो आपके चाणक्य थे। अगर चाणक्य अपनी नीति नहीं आपके बताते या चाणक्य जो है वो आपके सपोर्ट नहीं करते चंद्रगुप्त मौर्य का, तो कोई हाल में क्या है चंद्रगुप्त मौर्य का क्या है साम्राज्य जो है वो नहीं संभालने वाले थे, मौर्य वंश की स्थापना नहीं होने वाली थी। अगर बात की जाए आपके मौर्य वंश की स्थापना में सबसे इंपॉर्टेंट रोल कोई प्ले करता है तो वो थे चाणक्य आपके, क्योंकि चाणक्य की जो नीति जो थी ना, जो शासन करने की नीति थी ना, वो बहुत ज़्यादा अच्छी थी। क्या है, वो बहुत ज़्यादा अच्छी थी। इसीलिए क्या है, इसीलिए आपके पहले ये जो चाणक्य थे वो आपके चंद्रगुप्त मौर्य के भी आपके क्या थे, आपके मंत्री रहे। और जो चंद्रगुप्त मौर्य का जो आपका पुत्र था बिंदुसार, जब उसने शासन किया तब भी आपके चाणक्य जो है वो आपके मंत्री रहे। चाणक्य की नीति ऐसे ही हम लोग फॉलो नहीं करते, लोग आज भी बिजनेस में ना अपने चाणक्य की नीति आज के समय में फॉलो करते हैं। जो आपके फॉरेन कंट्रीज के जितने भी लोग हैं ना, आपके विदेशों के लोग, वो आपके चाणक्य की नीति जो है वो अपने अपने देशों में फॉलो करते हैं। ऐसे ही नहीं चाणक्य इतने बड़े आपके अर्थशास्त्र जो है वो आपके उनका रहे, अर्थशास्त्री आपके रहे हैं, वो क्या उनके अंदर उनकी काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी बहुत ज़्यादा अच्छी थी। आगे बात करते हैं, चंद्रगुप्त की मृत्यु के बाद जो है वो कुछ राज्यों ने मौर्य सत्ता के विरुद्ध जो है वो विद्रोह कर दिया और विद्रोह को शांत करने के लिए क्या है, अपने पुत्र अशोक को कुछ राज्यों में भेज दिया। अब बिंदुसार के जो पुत्र थे वो कौन थे? वो आपके अशोक थे। तो बिंदुसार ने अपने पुत्र अशोक को कुछ राज्यों में भेज दिया, क्योंकि यहाँ पे क्या है, जैसे ही चंद्रगुप्त मौर्य की आपकी मृत्यु हुई तो राज्यों में क्या है, राज्य जो आपके एक साथ थे ना, एकता थी ना, अब उन राज्यों में क्या हो गया, विद्रोह जो है वो आपके होने लगा। क्या होने लगा? विद्रोह जो है वो आपके होने लगा। उसके बाद क्या किया, आपके जो बिंदुसार थे उन्होंने अशोक को, जो आपके बिंदुसार का पुत्र जो था वो अशोक, उनको क्या है, उनको कुछ राज्यों में भेज दिया। आपके खासिया और नेपाल के लोगों ने क्या है, विद्रोह किया और अशोक के इन प्रदेशों को क्या है, जीत लिया। क्या कर लिया? जीत लिया। अशोक ने क्या किया, अशोक ने आपके कुछ प्रदेशों को जीत लिया। स्ट्रोबो आप ये कहते हैं कि सेल्यूकस के उत्तराधिकारी जो है वो आपके एंटियोकस प्रथम ने अपना राजदूत जो है वो डायमेकस को बिंदुसार के दरबार में भेजा था। मतलब क्या है, आपके सेल्यूकस के जो उत्तराधिकारी थे कौन थे? आपके एंटियोकस थे। और एंटियोकस ने भी आपके अपना जो राजदूत था ना आपके डायमेकस, उसको क्या किया था, उसको भी आपके बिंदुसार के दरबार में आपके भेज दिया था। कहाँ भेज दिया था? बिंदुसार के दरबार में आपके भेज दिया था। बिंदुसार जो है वो एक आपके धार्मिक प्रवृत्ति का व्यक्ति था और इसका क्या है, इसका प्रभाव आपके अशोक पर भी बढ़ा। मतलब बिंदुसार तो धार्मिक प्रवृत्ति के था ही था, क्योंकि उसके पिता जो आपके पिता आपके चंद्रगुप्त मौर्य थे वो आपके जैन धर्म का पालन करने लगे थे। तो बिंदुसार में भी कुछ ना कुछ गुण आए और बिंदुसार के गुण ही कुछ आपके अशोक में भी आए। इस तरीके से बिंदुसार की जो मृत्यु है वो आपके दो सौ तिहत्तर ईस्वी में आपके हो गई थी। आगे बात करते हैं, अब बात करते हैं मौर्य प्रशासन जो है वो आपकी किस प्रकार से चला। 2018 में यहाँ से क्वेश्चन जो है वो आपकी पूछा गया था। आगे बात करते हैं, ये जो आप लोग इतनी बातें कर रहे हो ना आप, मैं चंद्रगुप्त मौर्य पाँच साल का अंतर है तो हो सकता है तीन साल तीन सौ पैंतालीस। देखो अगर यार ईयरली में आपको लग रहा है कन्फ्यूजन है भैया, तो ईयरली में पहले तो अभी तक क्वेश्चन पूछे नहीं, अगर पूछे गए तो आपको जो लग रहा है वो आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हो। Because मैंने बहुत सारा सर्च किया यार, लेकिन हर जगह ही कन्फ्यूजन क्रिएट है, हर जगह आपके कहीं कुछ लिखा है कहीं कुछ लिखा है, कहीं एग्जैक्ट आपके टाइमिंग मिल ही नहीं रही है मौर्य वंश की। सबसे बड़ा समस्या तो इसी बात की है आपके। आगे जी मौर्य वंश आपके प्रशासन की बात करते हैं तो मौर्य प्रशासन के अंतर्गत क्या है, भारत को पहली बार राजनीतिक एकता जो है वो आपको प्राप्त हुई। कब प्राप्त हुई? आपके मौर्य प्रशासन के अंतर्गत भारत को पहली बार जो है वो आपकी राजनीतिक एकता जो है वो आपके प्राप्त हुई। उसके बाद क्या है, सत्ता का केंद्र जो है वो आपके राजा होता था, लेकिन क्या है, निरंकुश नहीं होता था। राजा ये है निरंकुश नहीं होता था, वो सबकी जो है वो आपकी सुनता था। आगे बात करते हैं, अगला क्या है आपके, कौटिल्य ने आपके क्या है राज के सात अंग या सप्तांग जो है वो आपके बनाए थे। किसने? कौटिल्य ने आपके राज के सात अंग या सप्तांग जो है वो आपके बताए थे। राजा हो गए, आपके आमंत हो गए, जनपद हो गए, दुर्ग हो गए, कोष हो गए, सेना और आपके मित्र जो हैं ये आपके क्या है सात जो है वो सप्तांग आपके बताए थे।
राजा द्वारा प्रधानमंत्री व पुरोहित की नियुक्ति नियुक्ति उनके चरित्र परीक्षण के बाद ही की जाती थी। राजा क्या करता था, जो प्रधानमंत्री और जो पुरोहित होते थे ना, उनकी आपकी नियुक्ति की जाती थी। मंत्रिमंडल और आपके मंत्री परिषद में अनेक सदस्य थे। आपके साम्राज्य पांच विषयों पर क्या है, आपके मंत्रियों से सलाह लेते थे। सबसे पहले देश रक्षा के लिए और विदेशियों विदेशियों से संबंध में क्या है, जो आपके सम्राट हुआ करते थे वो आपके क्या है, वो अन्य लोगों से क्या करते थे, आपके सलाह जो है वो आपके लेते थे। सलाह कैसे लेते थे, जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा जो हमारे आपके पीएम हैं, पीएम नरेंद्र मोदी जी हैं, तो वो उनके क्या है, उनके बहुत सारे आपके आईएएस ऑफिसर्स हैं जिनसे जब भी वो कोई काम करते हैं तो सबसे सलाह लेते हैं, बैठकें जो है वो आपकी होती हैं, तभी जाके कोई निर्णय पे आपके पहुंचते हैं। अब जैसे कि आप लोग स्पीच वगैरह देख रहे होगे तो जो आपके नरेंद्र मोदी जी या कोई भी स्पीच देता है तो उनको लिखने वाले कोई और होते हैं। नरेंद्र मोदी जी बैठ के नहीं लिखते इतना सब कुछ आपके, क्या आप सोच रहे हो कि वो लिख भी रहे हैं, हर जगह भ्रमण करने भी जा रहे हैं, तो वो नहीं लिखते। उनके साथ और भी लोग होते हैं जो क्या है, जो ये सब काम को संभाल रहे होते हैं। वो बस अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताते हैं कि ऐसा ऐसा मुझे यहाँ बोलना है, यहाँ यहाँ ये ये चीज़ें हैं, then क्या है, then वो उसी के अकॉर्डिंग आपकी स्पीच जो है वो आपके तैयार करते हैं और वही सभी नेता वगैरह जो है वो आपके बोलते हैं। अब जैसे योगी जी की बात की जाए, योगी जो जो योगी जी जो थे वो क्या थे, वो आप लोग एक तरीके से एक आपके संत महात्मा ही तो थे, लेकिन आज क्या, आज आपके मुख्यमंत्री हैं उत्तर प्रदेश के, तो वो शासन कैसे कर पा रहे हैं, उनको तो इतनी नॉलेज नहीं होगी ना, तो उनको क्या है, उनको आपके और जो लोग हैं वो जैसे कि मंत्री हो गए, जैसे कि आपके जितने आईएएस ऑफिसर्स होते हैं ना आपके, ये आईएएस ऑफिसर को ये लोग क्या करते हैं, ये लोग आपके जो मुख्यमंत्री वगैरह हैं ये आपके क्या है, इनको सपोर्ट के लिए क्या है तैयार रखा जाता है, उप मुख्यमंत्री आपके बनाए जाते हैं जिससे ये लोग डिस्कशन कर पाएँ और क्या है और डिसीजन जो है वो आपके ले पाएँ। मुख्यमंत्री आपके सब कुछ नहीं करते हैं, सब कुछ क्या है, सब कुछ और कोई कर रहा होता है, बस डिसीजन जो लेते हैं, जो बात सुनते हैं, जो समझते हैं और नया आपका डिसीजन लेते हैं, वो आपके मेन जो है वो करता धरता आपके होते हैं। समझ गए इस चीज़ को? तो वही यहाँ पे भी था। यहाँ क्या है, आपके राजा जो थे वो आपके मंत्री परिषद का क्या करते, गठन करते थे, और मंत्री क्या है, मंत्रियों से बैठकर क्या है किसी भी बारे में क्या है सलाह वगैरह ली जाती, जैसे देश की रक्षा कैसे करनी है, विदेशों से संबंध कैसे बनाना है, राज्य की आय के साधन जो है वो क्या क्या हो सकते हैं, किसी कार्य का समय तथा स्थान का निर्धारण करना है। फोर्थ है आकस्मिक आपदाओं के लिए क्या है व्यवस्था करना है आपके, और फिफ्थ जो है वो है कार्य सिद्धि, मतलब शासन को सुचारू रूप से चलाना आपके होता है। आगे बात करते हैं अगला क्या हो जाएगा आपके। बहुत सारे आप लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं, देखो मैं अभी किसी कमेंट जो है वो नहीं ले पाऊंगी because अभी मैं पढ़ा रही हूँ, पढ़ाने में कमेंट किसी के लेना नहीं चाहती। मौर्य साम्राज्य की बात करते हैं तो सबसे पहले आपके चंद्रगुप्त मौर्य हो गए, उसके बाद बिंदुसार जो है वो आपके हो गए, फिर आपके सम्राट अशोक आए, अशोक के बाद कुणाल आए, दशरथ आए, संप्रति आए, सरसुक आए, देववर्मन आए और संतराज, और लास्ट में आपके बृहदस्थ आए। देखो आपके यहाँ तक तो शासन बहुत अच्छे से चला आपके चंद्रगुप्त, बिंदुसार, आपके सम्राट अशोक। उसके बाद का जो शासन है वो क्या है, वो धीरे धीरे आपके डाउन होता चला गया। क्या हो गया, धीरे धीरे आपका डाउन जो है वो आपके होता चला गया और एक टाइम बाद क्या है बिल्कुल आपके समाप्त हो गया। ओके, हाँ आगे आ जाइए।
आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं सम्राट अशोक की बात करते हैं कि सम्राट अशोक जो है उनकी बात करते हैं कि क्या होता है। तो आपके सम्राट अशोक की बात करते हैं, एम्परर ऑफ अशोक, हम अशोका हम लोग कहते हैं। 273 से आपके 336 ईस्वी तक क्या है ये आपके क्या है, इन्होंने राज्य जो है वो आपके किया था। आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं अगला क्या हो जाएगा, बिंदुसार की मृत्यु के बाद क्या है, भारत के इतिहास जो है वो इतिहास गगन पर विश्व प्रसिद्ध और शक्तिशाली भारतीय मौर्य क्या है राजवंश के महान सम्राट आपके अशोक का क्या हो गया, उदय हो गया। पहले सबसे पहले आपके चंद्रगुप्त मौर्य तो आपके बहुत बड़े बहुत अच्छे शासन करता था ही था, थे ही थे। उसके बाद बिंदुसार भी जो थे उन्होंने भी बहुत अच्छे शासन किया और बिंदुसार के बाद आपके अशोक की बात बारी आती है। तो अशोक ने आपके बहुत ज़्यादा अच्छे से जो है वो क्या है वो आपके शासन वगैरह जो है वो आपके किया हुआ था। आगे बात करते हैं, सम्राट अशोक का पूरा नाम देवन, दे, देवन, देवनाप्रिय अशोक आपके था, मतलब राजा देवदर्शी प्रियदर्शी देवताओं के प्रिय हैं आपके, क्या है राजा प्रियदर्शी आपके देवताओं के प्रिय हैं, ये आपके देवनाप्रिय अशोक का जो है पूरा नाम था। बौद्ध मत की आपकी किंवदंती के अनुसार अशोक का सिंहासन जो है वो शांतिपूर्ण नहीं हुआ था, क्योंकि स्वयं सिंहासन पर बैठने के लिए उन्होंने अपने कई भाई जो है वो आपके मारे थे। किसने? अशोक ने। इसलिए अशोक को राज्याभिषेक में क्या है 4 वर्ष तक आपके रुके रहना पड़ा था। और 200 आपकी क्या है 269 ईस्वी में जो है ईसा पूर्व जो है वो आपके किसका आपके वो हुआ था, आपके राज्याभिषेक हुआ था, वो आपके अशोक का राज्याभिषेक जो है वो आपके हुआ था। आगे बात करते हैं, अशोक का साम्राज्य जो है वो उत्तर में हिंदू हिंदू काशी, दक्षिण में गोदावरी नदी और मैसूर, पूर्वी में आपके बांग्लादेश से पश्चिम में अफगानिस्तान, ईरान तक जो है वो आपके पहुंच गया था। समझ रहे हो, एक समय था जब हमारा भारत में अभी क्या है, हमारे भारत का शासन कहाँ था, बांग्लादेश में था, अफगानिस्तान हमारे भारत का, भारत में ही हमारे भारत का ही शासन अफगानिस्तान में चलता था, ईरान में चलता था। मतलब समझ रहे हो कितने बड़े भूभाग पे ही भारत के लोग जो है वो आपके शासन करते थे। आगे बात करते हैं, आगे देखते हैं क्या है, सम्राट अशोक का साम्राज्य जो है वो आज का संपूर्ण भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, भूटान, म्यांमार के अधिकांश भूभाग पर आपके था। समझ रहे हो, उस समय आपके इतना ज़्यादा जो है भारत का राज्य जो है वो आपके फैला हुआ था। यह विशाल साम्राज्य उस समय से आज तक का सबसे बड़ा भारतीय साम्राज्य जो है वो आपके रहा है। क्या है ये विशाल साम्राज्य जो है ना उस समय से लेकर आज तक का अगर देखा जाए तो सबसे बड़ा आपके भारतीय साम्राज्य जो है वो आपके रहा है। आगे बात करते हैं, अशोक का साम्राज्य उत्तर में हिंदू काशी हो चुका है आपके साम्राज्य रहा है। आपके सम्राट अशोक ही भारत के सबसे शक्तिशाली एवं महान सम्राट है। सम्राट अशोक को चक्रवर्ती सम्राट अशोक के आपके नाम से जाना जाता है या कहा जाता है। सम्राट अशोक जो थे वो आपके प्रेम, सहिष्णुता, सत्य, अहिंसा के सच्चे समर्थक जो थे वो भी आपके थे। और साथ और क्या है, और अशोक को बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए भी आपके जाना जाता था, क्योंकि आपके अशोक ने बौद्ध धर्म का प्रचार जो है वो बहुत जोरों शोरों के साथ आपके किया था।
अगर यहाँ पे बात की जाए तो क्या है, आपके चंद्रगुप्त मौर्य तो थे ही थे, लेकिन अगर आपके मौर्य वंश में सबसे अच्छे और सबसे आपके क्या है, सबसे आपके शक्तिशाली महान सम्राट की बात की जाए तो वो कौन थे? वो आपके अशोक ही थे। कौन थे? अशोक ही थे जो आपके सबसे शक्तिशाली और सम्राट राजा आपके थे। जो जीवन के मध्य में सम्राट अशोक भगवान बुद्ध की मानवतावादी शिक्षाओं से प्रभावित होकर बौद्ध हो गए थे। उनकी स्मृति में अशोक ने क्या है, 2019 में ये क्वेश्चन है आपके, अशोक ने क्या बनवाया था? अशोक ने आपके जन्म स्थल आपके लुम्बिनी में माया देवी मंदिर के पास सारनाथ, कुशीनगर, बौद्ध गया, श्रीलंका, थाईलैंड और चीन में क्या है स्तंभ आपके बनवाए थे। किसका? आपके बौद्ध धर्म के स्तंभ जो है वो आज भी आपके बने हुए हैं। क्या आज भी आपके बने हुए हैं। तो ये जो स्तंभ है वो किसने बनवाए थे? वो आपके अशोक ने ही बनवाए थे। कहाँ कहाँ? आपके लुम्बिनी में बनवाए थे। उसके बाद क्या? उसके बाद सारनाथ में, कुशीनगर में, बौद्ध गया में, श्रीलंका हो गया, थाईलैंड, चीन आदि में क्या है आपके बनवाए हुए थे। आगे बात करते हैं, अगला है सम्राट अशोक क्या है अपने संपूर्ण जीवन में क्या है, सम्राट अशोक अपने संपूर्ण जीवन में जीवन में एक युद्ध जो है वो आपके नहीं हारे। समझ रहे हो, एक भी युद्ध जो है वो आपके नहीं हारे थे। सम्राट अशोक के समय में ही आपके तेईस विद्यालयों की आपकी स्थापना जो है वो आपकी हो गई थी। मतलब अशोक के समय में ही उस टाइम आपके जो आपके सबसे प्रसिद्ध आपके विश्वविद्यालय जो है उनकी स्थापना आपके हो गई थी। समझ रहे हो, जैसे कि नालंदा विश्वविद्यालय, तक्षशिला, विक्रमशिला, गांधार आदि प्रमुख जो है वो आपके विश्वविद्यालय थे। आप समझ रहे हो, उस समय आपके बिहार का जो आपके राज्य था उस समय सबसे ज़्यादा अगर कोई कहाँ कहीं एजुकेशन की अगर बात होती थी तो बिहार में होती थी, क्योंकि क्योंकि बिहार में आपके इतने आपके बड़े बड़े आपके विश्वविद्यालय स्थापित किए गए थे जो कि आपके क्या है पूरे भारत में कहीं पे भी आपके नहीं थे। तो वो आपके नालंदा, तक्षशिला, विक्रमशिला, गांधार ये सब आपके बिहार के साइड ही के तो थे। आपके मौर्य वंश क्योंकि उसी समय उसी आपके पाटलिपुत्र तरफ ही आपके चलाया था वो आपके वहाँ के राजा थे। तो उस समय बिहार की बहुत अच्छी आपकी हालत थी, वहाँ पे एजुकेशन का लेवल जो था वो बहुत अच्छा था। विदेश से लोग हमारे तक्षशिला, आपके विक्रमशिला, आपके नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ने के लिए जो है वो आपके आते थे। और आज की अगर प्रेजेंट टाइम की हालत देखी जाए तो बिहार, उत्तर प्रदेश की हालत एजुकेशन के फील्ड में इतनी बुरी है ना, आप सोच भी नहीं सकते हो इतनी बुरी आपकी किसकी हालत, आपकी एजुकेशन की हालत की बात जो है वो यहाँ पे आपकी की जा रही है। आगे बात करते हैं अगला क्या हो जाएगा आपके। इन्हीं विश्वविद्यालय में विदेशों से कई बच्चे शिक्षा पाने भारत आते थे। शिलालेख प्रारंभ करने वाले पहले शासक जो है वो अशोक ही थे। ये याद रखना है, शिलालेख किसने स्टार्ट किया था? आपके अशोक ने ही स्टार्ट किया था। अब बात करते हैं कलिंग के युद्ध की। कलिंग के युद्ध जो है वो आपकी क्या है, तो सम्राट अशोक ने अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष दो सौ इकसठ ईस्वी में कलिंग या उड़ीसा पर आक्रमण कर दिया था। क्या कर दिया था? आपके आपके आठवें वर्ष में जैसे ही उनका राज्याभिषेक हुआ उसके आठवें वर्ष में आपके दो सौ इकसठ में ईस्वी में क्या हुआ, कलिंग उड़ीसा पर क्या कर दिया, आक्रमण कर दिया। अशोक जो है वो क्या है, कलिंग का युद्ध जो है वो जीत गए, परंतु क्या है, परंतु एक लाख लोगों की आपकी हत्या हो गई, डेढ़ लाख लोग जो है बंदी बन गए। और इन सबसे क्या हो गया, इन सबसे अशोक जो है वो एक बहुत बड़े शोक, एक सदमे में जो है वो चले गए कि उनकी वजह से इतने सारे लोगों की क्या है मृत्यु जो है वो आपकी हो गई, इतने लोग जो है घायल हो गए, उनको बंदी बना लिया गया। तो क्या है आपके उसके बाद क्या क्या आपके अशोक ने अपने शासन में चौदह वर्ष में आपके निग्रोध नामक भिक्षु ने क्या है बौद्ध धर्म की आपकी दीक्षा जो है वो आपकी किसने ले ली थी, आपके अशोक ने ले ली थी। आगे बात करते हैं उसके बाद, उसके बाद क्या है बीसवीं में आपकी लुम्बिनी की यात्रा की और लुम्बिनी को क्या है करमुक्त घोषित कर दिया। कहा कोई कर जो है वो आपके नहीं लगेगा, लुम्बिनी जो है वो आपके कर, कर मुक्त जो है वो आपके घोषित हो गया। आगे बात करते हैं उसके बाद क्या अशोक ने लगभग 40 वर्षों तक क्या है शासन जो है वो आपके किया था। अशोक की मृत्यु की अगर बात करते हैं तो इनकी मृत्यु 200 आपके 36 ईस्वी में जो है वो आपके हो गई थी। और अशोक ने कश्मीर घाटी पर विजय जो है वो आपके प्राप्त करके श्री आपकी क्या है श्रीनगर की स्थापना की थी। यार समझ रहे हो, मतलब एक समय आपके श्रीनगर में भी क्या है, श्रीनगर में भी आपके हम भारतीयों का या हम हिंदुत्व लोगों का क्या है आपके वंश जो है वो आपके चलता था। मतलब जैसे कि आपका कहा जाता है ना, आज के समय में अगर आप जम्मू कश्मीर वगैरह जाओगे ना तो वहाँ पे क्या है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा आपकी मुस्लिम जो है वो आपकी फैमिलीज जो है वो रहने लगी हैं, जबकि आपके वहाँ पे पंडित जो है पहले आपके रहते थे, कहते उनको नाम था कश्मीरी पंडित। तो समझ रहे हो, आपको यहीं से पता चल जाता है कि अशोक ने क्या है कश्मीर घाटी पर आपकी क्या है विजय प्राप्त करके श्रीनगर की अपनी राजधानी जो है बनाई थी। कब, अशोक के समय की बात है ये आपके। तो मतलब जो कश्मीर है वहाँ पे एक समय ऐसा था जब जहाँ पे क्या है जहाँ पर आपके हिंदू लोग जो है वो आपके रहते थे। तो अशोक को इस आपकी विजय का पता कल्हण की आपके राज तरंगिणी से पता चलता है। क्या है इस बारे में आपके जो आपकी कल्हण ने राज तरंगिणी लिखी है ना पुस्तक, उससे पता जो है वो आपके चलता है। तो समझ गए। तो तो क्या है आपके, तो जो आपकी बात की गई है उसका मतलब क्या है, उससे ये पता चलता है कि जो कश्मीरी पंडित एक आपकी फाइल मूवी बनाई गई है तो कहीं ना कहीं उसमें कुछ ना कुछ करेक्शंस होंगे। और ये हम सबको पता है कि वहाँ पे क्या है, जहाँ आप, आज आपकी कश्मीर है वो हम लोग कश्मीर के लिए ऐसे ही लड़ाई नहीं लड़, लड़ रहे हैं। ओके, क्या है ऐसे ही लड़ाई जो है वो आपके नहीं लड़ रहे हैं, हम लोग इसीलिए लड़ रहे हैं क्योंकि हम सबको पता है कि कश्मीर जो है वो भारत का ही हिस्सा है और हमारा भारत का हिस्सा ही नहीं है, हमारे भारत का मुकुट भी जो है वो भी आपके कश्मीर है। क्या है मुकुट भी हमारे कश्मीर, अगर हम लोग कश्मीर को ही दे देंगे तो आप राजा अपना मुकुट, मुकुट कभी किसी को नहीं देता, याद है ना इस चीज़ को। जो आपके राजा होते हैं वो क्या है हमेशा अपने मुकुट लगाते हैं। इसी तरीके से हमारा जो जम्मू कश्मीर है आपके वो क्या है वो भारत का ही तो मुकुट है हमारे, क्या है भारत का ही तो मुकुट है। और इधर क्या है, इधर आपके पाकिस्तान और आपके चाइना जो है उस कश्मीर पर क्या है लगातार आपके क्या करना चाहती है, आपके कब्जा करना चाहती है।
आगे बात कर लेते हैं। उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं तो क्या बात करते हैं, अब बात करते हैं आपके बृहदत्त की। बृहदत्त की बात करते हैं, यहाँ से 2020 और 2017 में क्वेश्चन बैक टू बैक पूछा गया है। तो मौर्य दत्त आपके द्रत आपके मौर्य साम्राज्य का अंतिम और आपके अयोग्य शासक जो है वो आपका था। उसने राजकाज और आपके सैनिक मामलों में क्या है कोई दिलचस्पी जो है वो नहीं ली, बल्कि ये क्या, बल्कि सारा समय आपके भोग विलास में व्यतीत करते थे। उनका लाभ जो है वो क्या है, आपके बृहदत्त के सेनापति पुष्प आपके मित्र सुंग ने जो है वो राजा की हत्या कर क्या है सत्ता हत्या ली और मौर्य वंश का आपके अंत जो है वो आपके कर दिया। देखो एक चीज़ हमेशा याद रखना क्या है, आपकी एक चीज़ हमेशा याद रखना, अगर आप किसी भी चीज़ पर फोकस नहीं करोगे तो दूसरा क्या है, दूसरा उस समय का आपके फ़ायदा जो है वो आपके उठा लेंगे। क्या कर लेंगे, फ़ायदा जो है वो आपके उठा लेंगे। तो बस वही बात यहाँ पे भी हुई, क्या हुई, वही बात यहाँ पे भी आपकी हुई कि किस तरीके से क्या है आपके दूसरे ने आपके क्या है यहाँ पर क्या है आपके मौर्य वंश की जो है क्या है वो सत्ता को हत्या ली। आगे बात करते हैं मौर्य वंश के साम्राज्य के पतन होने के कारण जो है वो क्या क्या थे, अशोक की मृत्यु के बाद क्या है अन्य उत्तराधिकारी जो है वो योग आपके नहीं थे कि इतने बड़े शासन को संभाल सके। यूनानियों ने मौर्य साम्राज्य पर मगध पर आक्रमण करके क्या है उसे अपने अधीन कर लिया था। थर्ड है आपके अशोक की मृत्यु के बाद आंतरिक व्यवस्था जो है वो आपकी बिगड़ गई थी। मतलब अगर कहा जाए तो अशोक अब तक के सबसे अच्छे आपके सबसे महान जो राजा हैं वो आपके थे, उसके बाद जो है वो कोई भी इतने महान राजा आपके नहीं हुए। आगे बात करते हैं नेक्स्ट जो है वो आपकी क्या हो जाएगा, नेक्स्ट आपके हो जाए गुप्त काल या वंश या आपके साम्राज्य की बात की है कि गुप्त वंश आपके या गुप्त काल या फिर आपके गुप्त साम्राज्य जो है वो आपके क्या है, इसे हम लोग गुप्त डायनेस्टी जो है वो भी हम लोग आपके कहते हैं। तो भारतीय इतिहास में गुप्त काल को स्वर्ण युग के नाम से जो है वो जाना जाता है। क्यों जाना जाता है? मौर्य साम्राज्य के पतन के बाद क्या है, भारत में राजनीतिक इतिहास में एकता का जो है वो आपके अंत हो गया था। ब्रह्मदत्त तक, ब्रह्मदत्त तक आपकी क्या है एकता जो है वो समाप्त हो चुकी थी। गुप्त क्या है, गुप्त शासकों ने इसे फिर से स्थापित किया था। क्या है, गुप्त जो शासक थे इन्होंने उसे फिर से स्थापित किया। गुप्त साम्राज्य का प्रारंभ जो है वो 275 ईस्वी में आपके श्रीगुप्त ने कर दिया था। क्या किया था, श्रीगुप्त ने जो है वो आपके गुप्त वंश का साम्राज्य का स्थापना प्रारंभ जो है वो आपके कर दिया था। और क्या है, और गुप्त साम्राज्य का अंतिम जो शासक है वो आपके विष्णुगुप्त थे। कौन थे, गुप्त साम्राज्य के जो अंतिम शासक थे वो आपके विष्णुगुप्त थे। और गुप्त वंश का पतन जो है वो 550 ईस्वी में आपके लगभग हो गया था। कब हो गया था, 550 ईस्वी में जो लगभग जो है वो आपके हो गया था। आगे बात करते हैं, देखो जो लोग ये कमेंट कर रहे हैं ना वो आपके वैलिड कमेंट करो तो, तो मैं देखूँ, अदरवाइज मैं देखने का काम ही नहीं कर रही हूँ। देखिए अभी मुझे मेल नहीं मिला यार, मैं चेकआउट जो है वो आपके नहीं कर पाई हूँ। तो चेकआउट चेकआउट करूँगी वैसे ही बताऊँगी। तो फालतू कमेंट ना करें, फालतू का टाइम वेस्ट मत करिए, आप लोग पढ़ाई थोड़ा ध्यान दीजिए। मौर्य वंश के तीसरे जो आपकी तीसरी शताब्दी क्या है ईस्वी में आपके तीन राजवंशों का उदय जो है वो आपके हुआ। इसमें मध्य भारत में आपके नाग शक्ति थे, दक्षिण में वाकाटक आपके थे और पूर्वी में आपके गुप्त वंश का आपके क्या है, आपके उस समय क्या हुआ, राजवंशों का उदय हुआ। इस वंश में चंद्रगुप्त मौर्य, समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त आपके द्वितीय और स्कंदगुप्त जैसे प्रतापी राजा जो है वो आपके हुए हैं। कब? गुप्त वंश की बात की जा रही है। अब बात करते हैं गुप्त वंश के शासक जो है वो कौन कौन से थे? श्रीगुप्त, घटोत्कच, चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त आपके रामगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, कुमारगुप्त प्रथम, स्कंदगुप्त आपके पुरगुप्त, कुमार गुप्त आपके द्वितीय, बुद्धगुप्त आपके, उसके बाद क्या है, उसके बाद वैन्यगुप्त आते हैं, भानुगुप्त आते हैं, नरसिंह बाल आदित्य आते हैं, कुमार गुप्त और विष्णुगुप्त जो है ये सारे क्या है, ये आप गुप्त वंश के शासक थे। कौन थे? गुप्त वंश के आपके शासक जो हैं वो आपके थे। आगे बात करते हैं, अब बात करते हैं आपके साहित्यिक उन्नति को लेकर कि आपके गुप्त वंश की साहित्यिक उन्नति जो है वो आपकी कैसी रही। तो गुप्त वंश के शासक तलवार के धनी होने के साथ साथ क्या है, स्वयं भी विद्वान जो है वो आपके थे और साथ ही साथ क्या और विद्वानों को आश्रय व प्रोत्साहन भी आपके देते थे। गुप्त काल साहित्य की दृष्टि से क्या है, चरमो उन्नति पर आपके पहुंच गया था। क्या हो गया था आपके, अगर देखा जाए तो गुप्त काल क्या है आपके साहित्य की दृष्टि से चरमो उन्नति पर जो है वो आपके पहुंच गया था। और क्या है, फर्स्ट है आपके चंद गुप्तकालीन भाषा की बात की जाए तो गुप्तकालीन भाषा जो है उस समय आपके संस्कृत चलती थी। गुप्तकालीन प्रमुख विद्वानों की बात की जाए तो क्या है आपके हरिसेन प्रयाग प्रशस्ति की रचना की है आपके, विशाख दंत ने आपके मुद्रा रक्षक के लेखक हैं आपके, विष्णु शर्मा जो है वो पंचतंत्र के लेखक है, वसुबंध और वारामिहिर भास भारवी सुभद्र जैन जैनत्र आपके, ये क्या है, ये आपके निम्न जो है वो आपके क्या है, निम्न आपके विद्वान हैं जिन्होंने अनेक ग्रंथों की रचना करके क्या है गुप्त काल को साहित्यिक उन्नति की ओर जो है वो आपके आकर्षित जो है वो आपके किया था। आगे बात करते हैं, अगला जो है वो क्या है, चंद्रगुप्त द्वितीय की बात करते हैं। विक्रमा विक्रमादित्य के नाम के आपकी विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है। और ये क्या है, चंद्रगुप्त द्वितीय जो के रत्न रत्नों की बात कर लेते हैं तो विक्रमादित्य के दरबार में आपके नौ रत्न थे। और क्या है, ये आपके उच्च कोटि आपके विद्वान श्रेष्ठ कवि और गणितज्ञ और आपके क्या है विज्ञान के विशेषज्ञ जो है वो भी आपके थे। देखो सुजाता, यहाँ पे अगर आप बात करोगे ना सोशल को कि मैम समझाने की, देखो समझाने वाला सोशल में कुछ है नहीं, समझाने वाला केवल यह है कि मैं कहानी के फॉर्म में आपको समझाती जा रही हूँ, कहानी के फॉर्म में ही आपके आप समझने का काम जो है वो करते जाइए फटाफट से। अगर आपको सोचो कि मैं एक एक चीज़ एक्सप्लेन करूँगी तो फिर ये सोशल की मैराथन तो आज तो नहीं होने वाली, ये तो श्योर है। ओके, ये तो आज पॉसिबल नहीं है आपके होना। तो चार नौ क्या है, नौ रत्न कौन कौन से, एक, इनको याद रखना, 2017 में ये आपके रत्न जो है वो पूछे गए हैं। सबसे पहले धन्वंतरी थे, दूसरे आपके कालिदास थे, थर्ड जो थे वो वररुचि थे, फोर्थ जो है वो आपके क्षपणक थे, फिफ्थ जो है वो वेताल भट्ट थे और सिक्स जो है वो अमर सिंह आपके सैबंद शंकु, एट्थ आपके बारह मिहिर और नाइन्थ जो है वो आपके घटक पर जो है वो आपके थे। ये आपके नौ रत्न कौन थे? ये नौ रत्न जो थे वो आपके चंद्रगुप्त सेकंड के क्या है, आपके चंद्रगुप्त सेकंड के आपके रत्नों की बात की जाए तो नौ रत्न जो है वो आपके थे। नौ रत्नों में अगर हम लोग बात करते हैं कालिदास, कालिदास जो है वो आपके सबसे महत्वपूर्ण या सबसे फेमस जो है वो आपके रत्न हुआ करते थे। कालिदास जो है वो क्या है आपके, आगे बात करते हैं अगला क्या है आपके, अब बात करते हैं यहाँ कालिदास की। कालिदास जो है वो आपकी क्या है, क्या है आपकी कालिदास जो है वो आपकी क्या है, कालिदास की बात करते हैं 2019, 16 और आपके 20 में कालिदास के बारे में यहाँ से पूछा गया है। भारत के क्या है, भारत के शेक्सपियर जो है वो कालिदास थे। चलिए वेरी गुड, आगे बात करते हैं आप। तो अभी क्या है आपके गुप्तकालीन विद्वान में क्या है, सर्वोपरि स्थान जो है वो आपके कालिदास जी का ही है। और क्या है, चंद्रगुप्त आपके द्वितीय के नौ रत्नों में से एक रत्न जो है वो भी आपके कालिदास थे। कालिदास ने आपकी शकुंतला, आपके माल विघा, एक मिनट रुको, माल विघायनी है आपकी रचना। कौन सी रचना इनकी, इनकी रचना है मालविकाग्नि का आपके, नहीं, इनकी रचना जो है मालविका अग्निमिका आपकी रचना जो है वो आपकी इनकी रचना है। उसके साथ साथ आपके विक्रमो, wait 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 wait, अरे यार सिट, एक मिनट रुकिए जरा, एक मिनट रुकिए, आ जाइए फटाफट से, आ जाइए आ जाइए आ जाइए। देखो आप लोगों की ना क्या आज आप लोगों की सोलह तारीख हो गई, आज से आप लोगों को एडमिट कार्ड मिलने स्टार्ट हो गए होंगे ना। तो एडमिट कार्ड जो है वो आपको आज सोलह मिलेंगे, सत्रह मिलेंगे, अठारह, ये तीन दिन आपको एडमिट कार्ड मिलेंगे। Then आपके एडमिट कार्ड जो है बंद हो जाएंगे। तो एडमिट कार्ड अपने ले आइए जाके, आपको सेंटर पता चल ही गया होगा कहाँ कहाँ आप लोगों के सेंटर गए हुए हैं। आगे बात करते हैं आपके विक्रमोर्वशीयम जो है वो भी इनकी रचना है। तीन नाटक इनके कुमार संभव, रघुवंश नामक काव्य और ऋतु संहार जी हैं। ये क्या, ये आपके तीन नाटक हैं। नामक आपके गीति काव्य और आपके मेघदूत जो है वो नामक खंड काव्य की रचना जो है वो किसने की है, कालिदास ने की है। कालिदास भारतीय आपके का, आपकी काव्यात्मक शैली के हैं, सर्वोच्च विद्वान जो है वो आपके थे। आपके आगे बात करते हैं नेक्स्ट जो है वो आपकी क्या है, नेक्स्ट जो नोट एक आपके रखना कि आपके वात्स्यायन और आपकी कामसूत्र की रचना भी इसी युग में हुई है। क्या है, कामसूत्र और वात्स्यायन की रचना जो है वो आपकी इसी युग में हुई है। कला की विकास की बात कर लेते हैं तो गुप्त काल में सबसे अधिक आपके विकास जो है वो कला का हुआ है। वास्तुकला, मूर्तिकला, चित्रकला आदि का विकास हुआ है। भारत में मंदिर निर्माण का जन्म भी आपके गुप्त काल से ही माना जाता है। इस समय क्या है, इस समय में अधिकांश मंदिरों की आपकी छतें जो है वो आपकी सपाट होती थी। मतलब क्या है, अभी आप अगर देखोगे आपके मंदिरों की छतें आपको ऐसी देखने के लिए मिलेंगी, पहले आपकी ऐसे कुछ होती थी, क्या होती, ऐसे कुछ होती थी, या फिर क्या है, या फिर आपके ऐसे ही होती थी, प्लेन आपके जो है वो आपकी होती थी।
हाँ, मालविका मित्रम जो है वो उनकी रचना है। हाँ, तो आपकी क्या है उस समय गुप्त काल में क्या है, जो आपकी छतें होती थी वो क्या है, वो आपकी बिल्कुल सपाट या प्लेन होती थी। देवगढ़ झांसी उत्तर प्रदेश अगर आप लोग जानते हो, देवगढ़ झांसी उत्तर प्रदेश को अगर आप मान जानते हो तो वहाँ पे क्या है, वहाँ दशावतार मंदिर जो है विष्णु भगवान का मंदिर है। तो भारत में क्या है, शिखर युक्त पहला नागर श्रेणी शैली का आपके मंदिर है। साथ साथ क्या है, ये आपके वर्तमान में ललितपुर जिले में जो है वो आपके है। कहाँ पर? ललितपुर जिले में जो है वो आपके है। उसके बाद बात करते हैं कानपुर उत्तर प्रदेश के जो भीतर गाँव है ना, वहाँ का मंदिर भी विष्णु मंदिर है आपके। और भारत में ईंटों से बना पहला मंदिर जो है वो लक्ष्मण मंदिर यही है आपके भीतर गांव का मंदिर। क्या है, भीतर गांव का मंदिर जो है वही आपका है। आगे बात करते हैं, अगला क्या हो जाएगा। देखो अगर आप लोगों के पास सोशल के नोट्स नहीं है, क्या है सोशल के नोट्स अगर आपके पास नहीं है, पहले तो नोट्स खोल के बैठ जाया करिए। अगर आपके पास सोशल के नोट्स नहीं है तो आप पीडीएफ जो है वो ले सकते हो। पीडीएफ क्या है, पीडीएफ जो है वो आपको वेबसाइट पर मिल जाएगी। वेबसाइट की लिंक जो है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, तो वहाँ से ले लीजिए। एक पीडीएफ लोगे तो 120 की मिल जाएगी, और अगर आप सेवन सब्जेक्ट की पीडीएफ ले लोगे तो ये आपकी 520 की जो है वो मिल जाएगी। तो आप कहो कि मैम पीडीएफ लेने कोई मतलब है अभी आपके इतने कम टाइम में, तो भैया बहुत मतलब है। आप अगर आज अभी आप पीडीएफ लेते हो ना तो भी आपके पास इनफ तरीके से क्या अभी दो से तीन दिन आराम से हैं आपके, तो दो से तीन दिन में आप बहुत अच्छी तैयारी जो है वो आप कर सकते हो। सत्रह अठारह एक दिन है आपके पास, उसके उसके बाद आप रिवीजन कर सकते हो। तो अभी भी आप तैयारी कर सकते हो, लेकिन आप अगर क्या है, अगर आपके बेस बहुत अच्छे हैं, अगर आपकी बेसिक नॉलेज बहुत अच्छी है तो अभी भी आप तैयारी कर सकते हो। जो भी पेपर टफ है, जैसे सोशल है, सोशल में देखो कहानी के फॉर्म में पढ़ोगे तो बिल्कुल आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। ओके, क्या अगर कहानी के फॉर्म में सोशल को पढ़ोगे तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा, लेकिन अगर सोशल को आप रट्टा लगाने में बैठोगे तो सोशल को समझ में नहीं आएगी आपको। अगला जो है वो है आपके नचना कुठारा का पार्व, पार्वती मंदिर, जो कि आपके मध्य प्रदेश में है। क्या है? जो कि आपके मध्य प्रदेश में है। मेरे मैम खा कहने नहीं लिखा, ये मैंने बनाया बनाए हैं या आपने कब लिखा दिया मैम? मैंने लिखा नहीं है क्या मैम? नोट्स तो मेरे सब बने हैं, क्या करूं? नहीं लिखा है तो आपके लिख लेना, आइडिया देख लेना, कोई एक कोई ना कोई एक आपकी क्लासेस जो है वो छूट गई होंगी अगर आपको लग रहा है। ओके आ जाइए, आप लोगों के नोट्स में टॉपिक ही नहीं है यार, ऐसे कैसे पॉसिबल है? फिर एक्स्ट्रा पॉइंट है, पता नहीं यार, ये टॉपिक ऐसा तो होगा नहीं आप लोगों के नोट्स में नहीं हो। मैंने कोशिश तो की होगी पढ़ाने की, ये अलग से ही है ना। <laughs> हाँ तो हो सकता है ये अलग से मैंने लिखे हों आपकी, चलो कोई दिक्कत नहीं है, ये अलग से शायद मैंने लिखे हों। ये नोट्स में छूटा है, लिख लो, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपके आए हुए हैं, तो शायद हो सकता है बाद में लिखवाए हो, नहीं लिखवाया ये मैंने आपको। चलो लिख लो, क्लास ही है मैम। हाँ मैम जी क्लास में छूटी है मैम, आ, भी नहीं लिखा है मैम। अरे भाई नहीं लिखा तो लिख लो हो। नहीं रवि मैं भी आज, अच्छा चलो एक्सेल लगाए लगाया है ये, चलो लिख लो भाई अगर छूट गया है तो। पीडीएफ पीडीएफ सब करें, पीडीएफ पढ़े ना कोई, मैराथन क्लास दो बार देख लो, नाइन्टी परसेंट के भागीदार, वेरी गुड। देखो सतीश कह रहे हैं पीडीएफ नहीं है तो आप क्या है मैराथन देख लो।
ये I think मुझे बाद में मैंने लिखा होगा शायद, आपके बाद में ये मैंने एक्स्ट्रा पॉइंट में आपके लिखा होगा, तो लिख लो अभी इसको, ओके। चलो आ जाओ आगे बात करते हैं। अगला क्या है, अब बात करते हैं गुप्तकालीन चित्रकला की बात करते हैं। गुप्तकालीन चित्रकला जो है वो आपकी क्या है, स्क्रीनशॉट ले लो, उसके स्क्रीनशॉट भी बेटर है आपके। सबसे फर्स्ट है अजंता की गुफा जो है वो नंबर सोलह और नंबर सत्रह का निर्माण भी गुप्तकाल में आपके हुआ था। सेकंड है अजंता की गुफाएं जो है वो जिला औरंगाबाद महाराष्ट्र में है आपकी, यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए इसलिए मैंने I think इनको इंपॉर्टेंट लिखा होगा। थर्ड है अजंता की कुल गुफाएं जो है वो आपकी उनतीस है। फोर आपकी एलोरा की कुल गुफाएं जो है वो चौंतीस गुफाएं हैं। और फिफ्थ है एलोरा की गुफाएं जो है औरंगाबाद आपके महाराष्ट्र में। देखो अजंता की गुफाएं जो है वो औरंगाबाद महाराष्ट्र में है, एलोरा की गुफाएं जो है वो क्या है, तो यह एलोरा गुफाएं जो है वो आपके औरंगाबाद महाराष्ट्र में। एक्चुअली मैंने आपके ना हर एक चैप्टर के पीछे कुछ एक अपने पेजेस जो है वो छोड़ रखे हैं, मतलब जो मैंने नोट्स बनाए हैं उसमें एक एक दो दो पेज छोड़ रखे हैं। जैसे ही मुझे कुछ एक्स्ट्रा मिलता है तो उनमें मैं पीछे लिख देती हूँ उस चैप्टर के, तो शायद ये मैंने एक्स्ट्रा पॉइंट लिखे हो तो आपको नहीं मैंने बता पाई हूँ उस समय, ऐसा भी हो सकता है। तो स्क्रीनशॉट वगैरह ले लो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। अब बात करते हैं अभी किसकी, अब बात करते हैं गुप्त युग के आपके ऐतिहासिक, आपके इतिहास संस्कृति के बारे में जानने के लिए कुछ निम्न सामग्री उपलब्ध है। साहित्य के मुद्राएं, अभिलेखी, मोहरें, स्मारक, इन सबसे ही हम लोग क्या है, हम लोग किसी भी वंश के बारे में ना हम लोग इन सबसे ही पता चलता है हम लोगों को कि वहाँ की साहित्य कैसा था, मुद्राएं कब की हैं, अभिलेख जो है वो सब कब के हैं, इनसे हमें पता चलता था। ओके, आगे आ जाइए, आगे बात करते हैं आपके साहित्यिक, आपके क्या है साहित्यिक स्रोत की बात कर लेते हैं कि साहित्यिक स्रोत जो है वो आपकी क्या है दो हज़ार सोलह और उन्नीस से यहाँ से क्वेश्चन जो है वो आपके पूछे गए हैं। पुराणों की बात करते हैं, पुराण, विष्णु पुराण, वायु पुराण और ब्रह्मांड, ब्राह्मण पुराण जो है, पुराणों में गुप्तों से प्रारंभिक आपके इतिहास, सीमा निर्धारण और क्या है सांस्कृतिक कार्यकलापों के बारे में जानकारी मिलती है। हम लोगों ने पुराणों के बारे में याद है फर्स्ट सेमेस्टर में आपके पढ़ाया था, मैंने पढ़ाया भी था आपको कि आपके पुराण जो है वो आपके क्या है, आपके पढ़ाया था मैंने आपको। ओके, क्या है मैंने आपको क्या आपको क्या जो मैंने आपको पुराण वगैरह बताया था ना, ये आपके विष्णु पुराण, वायु पुराण, ब्राह्मण पुराण जो है ना, इनमें से क्या है, इनसे ही हमें आपके ये जो आपके वंश है इनके बारे में बहुत सारी नॉलेज जो है वो हमें प्राप्त होती है। देखो सोशल को पढ़ने का केवल एक ही तरीका है, एक बार बुक नोटबुक उठाइए और बस क्या बस पढ़ते चले जाइए। अगर आप नोटबुक से या फिर आप नोट से पीडीएफ से पढ़ रहे हो, नहीं तो आप कहानी के फॉर्म में जैसे मैं सुनाती जा रही हूँ, बस अपनी क्या है कॉमेंट सेक्शन ऑफ करिए, बस सुनते जाइए आप बहुत आराम से। हाँ, मृतस पुराण जो है वो सबसे पुराना आपका पुराण है। आगे बात करते हैं धर्मशास्त्रों की। धर्मशास्त्र क्या है? धर्मशास्त्रों में आपकी गुप्तकालीन धर्म, संस्कार, स्त्रियों की दशा और नैतिक आदर्शों के विषय में ज्ञान प्राप्त होता है। गुप्त काल में आपके बृहस्पति और व्यास आदि स्मृतियों की रचना जो है वो आपकी की गई है। साथ ही साथ काव्यों की बात की जाए तो आपकी कौमुदी जो आपकी महोत्सव है, इसकी लेखिका वज्जिका है, इन्होंने क्या है आपके कौमुदी महोत्सव जो है वो आपके लिखा है। कालिदास ने अभिज्ञान शकुंतलम और रघुवंशम लिखा है, आपके रघुवंश लिखा है। विशाखदत्त ने आपकी देवी शकुन शकुंतलम जो है वो आपकी क्या है रचना जो है वो आपकी की है। और विदेशी यात्रियों के वृत्तांत की बात करें तो फाहियान, शुइनुंग, इतशिंग और अलबरूनी जो है वो आपके इन्हीं के शासनकाल में जो है वो आपके आए हुए थे। आगे बात करते हैं कहानी की तरह बस इसको पढ़ते जाइए, पढ़ते जाइए, पढ़ते जाइए, बस इतना देखिए। और जहाँ पॉइंटेड चीज़ें हैं उनको बस आप नोट डाउन कर लो एक जगह, उनको पढ़ लो। थर्ड चैप्टर की बात करते हैं। थर्ड क्या है, वर्धन वंश काल या पुष्पति वंश की बात करते हैं आपकी। तो गुप्त वंश के पतन के बाद क्या है, कई राजवंशों का उद्भव, उद्गम आपके उद्भव जो है वो आपके हुआ, परंतु क्या है, वर्धन वंश के शासकों ने सबसे विशाल जो है साम्राज्य की स्थापना करी। वर्धन वंश के जो संस्थापक थे वो कौन थे, वो पुष्पभूति थे। और इनकी राजधानी जो थी वो कहाँ थी, वो थानेदार थी, थानेश्वर थी। तो आप सबसे पहले देखा, सबसे पहले आपके मौर्य वंश का क्या है, मौर्य वंश के आपके उदय हुआ। मौर्य वंश का उदय किसने किया, आपके, आपके किसने किया, चंद्रगुप्त मौर्य ने किया। जब, जब आपके मौर्य वंश का उदय हो गया, इसके बाद किसका हुआ, इसके बाद आपके गुप्त वंश का उदय जो है वो आपके हुआ। और गुप्त वंश का उदय के आपके सबसे पहले गुप्त वंश का उदय जो है वो किसने किया, फटाफट से कॉमेंट कर दो मुझे। गुप्त वंश का जो उदय है वो किसने किया, आपके गुप्त वंश का उदय जो है वो आपके श्रीगुप्त ने जो है वो आपके किया था। और क्या है, साम्राज्य के आपके अंतिम शासक जो थे वो विष्णुगुप्त थे, लेकिन आपके प्रारंभ जो है वो आपके श्रीगुप्त ने किया था। जब तो गुप्त वंश की जब आपकी क्या है समाप्ति हो गई तो आपके वर्धन वंश जो है फिर वर्धन वंश आ गया। और वर्धन वंश की आपकी स्थापना कर किसने करी, वर्धन वंश की स्थापना जो है वो आपके पुष्पभूति ने कर दी थी। किसने की, पुष्पभूति ने जो है वो आपकी कर दी। तो तीनों वंश तो हमें समझ में आ गए, दिक्कत कहाँ आ रही है। पुष्पभूति जो आपके वर्धन वंश है इसकी राजधानी जो थी वो आपके थानेश्वर थी आपके। और प्रभा, प्रभाकर वर्धन जो है वो क्या है, प्रथम आपके प्रभावशाली शासक जो है वो आपके थे, जिन्होंने आपके परम भट्टारक और महाधिराज जैसी सम्मानजनक उपाधि जो है वो आपकी प्राप्त की थी उपलब्धियां। उसके साथ साथ प्रभाकर की पत्नी जो है यशोमती थी और दो पुत्र राजवर्धन और हर्षवर्धन आपके थे। हर्षवर्धन और राजवर्धन के बारे में आप लोगों ने सुना है ना। और इनकी एक पुत्री भी थी जो कि राजश्री आपकी उत्पन्न हुई थी। और राजश्री का विवाह जो है वो कन्नौज के राजा आपके ग्रह वर्मा से आपके हुआ था। लेकिन इनके राजा क्या है, जो आपके राजश्री के जो आपके पति थे ग्रह वर्मा जो कन्नौज के राजा थे, उनकी क्या है, उनकी आपके हत्या कर दी गई थी, मृत्यु कर दी गई थी। और बाद में क्या है, बाद में आपके हर्षवर्धन ने कन्नौज को ही क्या है, कन्नौज को ही अपनी राजधानी जो है वो आपको बताया था। ओके, समझ गए। तो मालवा के शासक देवगुप्त ने क्या है, ब्रह्म आपकी ग्रह वर्मा की क्या कर दी, हत्या कर दी थी और राजश्री को क्या है कारागार में आपके डाल दिया था। जब आपकी क्या है राजवर्धन जो थे, और क्या किया राजवर्धन ने देव आपके जो राजवर्धन थे आपके भाई जो था राजश्री का, उसने आपके राजवर्धन ने क्या कर दिया, देवगुप्त को क्या है मार डाला। क्या करते जो जिसने आपके ग्रह वर्मा की हत्या की थी, जो आपके कन्नौज के राजा थे, उनको क्या है, उनको राजवर्धन ने आपके मार डाला। मतलब क्या है, जो आपके जीजा जैसे जो आपके गृहवर्धन के जो जीजा थे, वो साले जो थे उन्होंने मार दिया। मतलब आपके भाई, भाई जो था राजश्री का, उसने क्या कर दिया, उसने आपके देवगुप्त को मार डाला। परंतु क्या हुआ, परंतु आपके देवगुप्त जो है वो क्या है, परंतु देवगुप्त के मित्र ने धोखा देकर आपकी क्या है राजवर्धन की भी हत्या कर दी। अब यहाँ भी क्या है राजवर्धन की भी हत्या हो गई और जो आपके राजश्री के पति थे ग्रहवर्मा, अब कन्नौज का शासन जो है वो कौन संभाले, क्योंकि राजश्री को तो कारागार में डाल दिया था। भाई अब तो बड़ी समस्या आ गई। तो इधर राजवर्धन की मृत्यु के बाद क्या हुआ, 606 ईस्वी की बात है कि 16 वर्ष की आयु थी हर्षवर्धन की, केवल क्या थी 16 वर्ष की आयु थी। और उस समय क्या है, उस समय आपके हर्षवर्धन जो थे वो थानेश्वर की गद्दी पर तो बैठ ही बैठ गए थे और साथ ही साथ क्या है, साथ ही साथ इन्होंने कन्नौज को भी अपनी राजधानी जो है वो आपके बनाया था। आगे बात करते हैं।
सोलह वर्ष की अवस्था में हर्षवर्धन जो थे वो राजेश्वर की गद्दी पर बैठ गए और हर्षवर्धन ने आपके शिलादित्य के नाम से जो है वो आपके जाना जाता है। क्या हर्षवर्धन को आप शिलादित्य के नाम से जानते हो? और साथ ही परम भट्टारक आपके नरेश की उपाधि जो है वो भी आपके दी गई थी। किसे दी गई थी आपके? हर्षवर्धन को जो है वो आपके दी गई थी। क्या दी थी किसे? हर्षवर्धन को जो है वो आपके दी गई थी। आगे बात करते हैं ह्वेनसांग का आपके भारत वृत्तांत जो है वो क्या है 2021 में आया था। तो चीनी यात्री ह्वेनसांग जो थे वो हर्ष के समय में ही भारत जो है वो आपके आए हुए थे और छह सौ उनतीस ईस्वी में क्या ये भारत आए हुए थे और छह सौ पैंतालीस ईस्वी में ये क्या है, ये भारत से लौट गए थे। मतलब ह्वेनसांग जो है टोटल आपके पंद्रह वर्ष भारत में रुके थे। और ये क्या थे, ये आपके नालंदा विश्वविद्यालय में जो है वो पढ़ने के लिए आए थे और साथ ही साथ क्या है, बौद्ध धर्म के ग्रंथों को भी आपके लेने के लिए आए थे। साथ ही साथ क्या है, आपके हर्ष ने क्या है, प्रयाग सभा में आपके सम्मिलित होने के बाद क्या है, वापस चला गया था। हर्ष जो था वो प्रयाग सभा में आपके सम्मिलित हुआ और उसके बाद क्या है, वापस चला गया। ह्वेनसांग जो है वो आपके बौद्ध ग्रंथ और भगवान बुद्ध के अवशेष लेकर जो है वो चीन वापस पहुँच गए थे। आज भी चीन में क्या है आपके बौद्ध बौद्ध ग्रंथ का क्या है, बौद्ध जो आपके धर्म है उसका क्या है, उसका आपके बहुत सारे लोग पालन जो है वो आपके करते हैं। तो जो क्या है, जो आपके बौद्ध ग्रंथ है वो कौन, वो ह्वेनसांग जो है वो आपके कहाँ ले गए थे, चीन वापस ले गए थे। और भगवान बुद्ध के जो अवशेष थे ना वो भी क्या है, वो भी आपके ह्वेनसांग भारत से आपके क्या है वहाँ पे ले गए थे। जब आपके ह्वेनसांग चीन पहुँच गए तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने आपकी एक वृत्तांत जो है वो आपके लिखा था। वेरी गुड विकास। आगे बात करते हैं, फिर क्या हुआ आपके चीन पहुँच गए, जो ह्वेनसांग आपके चीन पहुँच गए तो ह्वेनसांग ने किया क्या, ह्वेनसांग ने वहाँ जाकर भारत के बारे में जो है वो लिखा कि भारत की यात्रा जो है पंद्रह साल के, पंद्रह साल जो उन्होंने भारत में बिताए वो कैसे रहे, पंद्रह साल आपकी क्या रहा, कैसे उनके पंद्रह साल जो है वो आपके रहे। जैसे आपके, जैसे आप घूमने के लिए दो दिन के लिए आप उत्तराखंड गए, उत्तराखंड जब आप घूमने गए तो आपने वहाँ का एक्सपीरियंस आप लिखोगे ना अपनी कोई एक नोटबुक में या डायरी में, तो वैसे ही ह्वेनसांग ने क्या, ह्वेनसांग ने भी अपनी एक आपकी डायरी में क्या है अपनी जो वहाँ की यात्रा थी भारत की उसको लिखना स्टार्ट कर दिया। और क्या है, जब लिखते गए लिखते गए तो वो क्या है, वो उनकी किताब जो है पूरी बन गई और वही आपके यात्रा विवरण या यात्रा वृत्तांत के नाम से जानी जाती है। ह्वेनसांग की यात्रियों का राजकुमार या नीति का पंडित जो है वो आपके कहा जाता था किसको, ह्वेनसांग को। आपके ह्वेनसांग ने अपनी पुस्तक जो है शियुकी में क्या है भारत का वर्णन जो है वो किया था। किसमें, आपकी भारत की पुस्तक, ह्वेनसांग की पुस्तक जो थी वो क्या थी, वो शियोकी थी और उस शियोकी में क्या है भारत का वर्णन किया था। और क्या है आपके ह्वेनसांग को यात्रियों का राजकुमार या फिर आपके नीति का क्या है, नीति का पंडित जो है वो कहा जाता है। आगे बात करते हैं, अब आता है फोर्थ चैप्टर आपके सामंतवाद कालीन भारत जो है वो आपके कैसा था सामंतकालीन। तो इंडिया क्या है, इंडिया इन आपका फेडरलिज्म आपके पीरियड की बात की जा रही है, मतलब सामंतवादी आपके सामंतवाद का सामंतकालीन भारत की बात जो है वो की जा रही है। तो राजपूतों की उत्पत्ति का सिद्धांत की बात करते हैं कि राजपूतों की उत्पत्ति के सिद्धांत जो हैं वो आपके कौन कौन से हैं। आइए बात करते हैं आपके। सबसे पहले सम्राट हर्ष की मृत्यु के बाद भारतवर्ष की राजनीतिक एकता जो है वो आपके छिन्न भिन्न हो गई। क्या हो गई आपके सम्राट जैसे ही हर्ष की मृत्यु हुई उसके बाद क्या हो गया, उसके बाद हमारे जो भारत की आपके राजनीतिक एकता थी वो क्या है, वो आपके छिन्न भिन्न जो है वो आपके हो चुकी थी, मतलब पूरी तरीके से बर्बाद जो है वो आपके हो चुकी थी।
इस युग में नए राजवंशों की स्थापना हुई जो सामाजिक रूप से राजदूत जो है वो आपके कहलाए। क्या हुआ? इस युग में आपके जो नए राजवंश है उनकी स्थापना की गई और जो क्या है, जो सामाजिक रूप से क्या है, राजपूत जो है वो आपके कहलाए। इस युग का नाम जो है वो क्या है, वो राजपूत युग जो है वो आपके पड़ा हुआ है। क्या है? इस युग का नाम जो है वो राजपूत युग जो है वो आपके पड़ा। और ये काल क्या है, ये काल जो है वो 600 आपके सैंतालीस ईस्वी से आपके 1200 ईस्वी तक जो है वो आपके रहा है। क्या हुआ है? ये जो आपका युग है इसका नाम क्या है, इस युग का नाम जो है वो राजपूत युग पड़ा है। और ये क्या है, ये काल आपके छः सौ सैंतालीस ईस्वी से बारह सौ ईस्वी तक जो है वो आपके कॉन्टिन्यू रहा है। आगे बात करते हैं आपके राजपूतों की उत्पत्ति की। राजपूतों की उत्पत्ति का प्रश्न जो है वो बहुत ज़्यादा आपकी विवादग्रस्त है, क्योंकि कोई कुछ कहता है, कोई कुछ कहता है। भारत महाभारत में क्या है, राजपूत जो शब्द का उल्लेख जो है वो कुलीन क्षत्रिय के रूप में जो है वो किया गया। और अब तक क्या है, अब तक आपके राजपूतों की उत्पत्ति पर कोई क्या है, कोई एकमत है ही नहीं, सबके अपने अपने अलग अलग विचार हैं। कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है। इसी तरीके से क्या है, कुछ विद्वान कहते हैं कि पृथ्वीराज रासो के आधार पर क्या है, इनको आपके प्रतिहार, परमार, चालुक्य व चौहान राजपूत आदि अग्निवंश के हैं। और कुछ कहते हैं आबू पर्वत पर क्या है, वशिष्ठ जी का यज्ञ एक अग्निकुंड था और इससे क्या है, इसमें इससे परमार, प्रतिहार, चालुक्य व चौहान आदि राजदूत की क्या है उत्पत्ति जो है वो आपकी हुई थी। और ये चार वंश क्या है आपके अग्निवादी कहलाए। कौन कौन से? परमार, प्रतिहार, चालुक्य और चौहान वंश जो है ये क्या कहलाए, ये आप लोगों की क्या है, ये आपके अग्निवादी जो है चार वंश अग्निवादी आपके कहे, क्योंकि इनका क्या है, इनका जन्म जो है वो आपके अग्निकुंड से आपके हुआ था। सरिता, बातें कम करिए, पढ़ाई ज़्यादा करिए। हाँ, आगे बात करते हैं, अब बात करते हैं अब और क्या है आप लोगों की, तो इसके आगे हम लोग बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, अब बात करते हैं आप लोगों की पृथ्वीराज रासो की। पृथ्वीराज के बारे में हम सबने जो है वो आपके सुना हुआ है। पृथ्वीराज रासो जो है वो क्या है, वो अपने आप में काफ़ी ज़्यादा महान योद्धा जो है वो आपके हुए हैं। आइए समझते हैं आपके किसके बारे में, आपके समझते हैं आपके पृथ्वीराज रासो के बारे में कि पृथ्वीराज रासो जो है इनका क्या है आपके इम्पोर्टेंस। सत्रह सौ आपके उन्यासी से आपके ग्यारह सौ बानवे ईस्वी तक राजा आपके राजा क्या है पृथ्वीराज चौहान का शासन जो है वो आपके रहा। पृथ्वीराज पृथ्वीराज के राज का भी जो है वो क्या है, वो चंदवरदाई ने क्या है पृथ्वीराज रासो नामक आपके महाकाव्य लिखा है। ये तो भूल ही मत जाना किसी भी हालत में। क्या कौन सा नहीं भूल जाओगे कि पृथ्वीराज के जो राजकवि थे वो कौन थे? पृथ्वीराज के राजकवि जो थे वो चंदबरदाई थे और चंदबरदाई ने पृथ्वीराज रासो की रचना जो है वो आपकी ना, पृथ्वीराज रासो जो महाकाव्य है वो आपके लिखा था। एक मिनट रुकना जरा।
आज आइए आगे बात करते हैं। तो क्या ये चीज़ हमेशा याद रखना कि पृथ्वीराज पृथ्वीराज के आपके राजकवि जो है वो कौन है, वो आपके चंदवरदाई, और चंदवरदाई ने पृथ्वीराज रासो नामक महाकाव्य की रचना जो है वो आपकी की थी। आगे बात करते हैं आपके ये चंद आपके ये क्या है, ये जयचंद के काफी करीब थे। कौन थे? जो आपके पृथ्वीराज रासो थे ना, ये जयचंद के काफी करीब थे। परंतु क्या है, जयचंद की पुत्री जो संयोगिता का क्या कर दिया, अपहरण करके इन्होंने क्या है जयचंद को घोर शत्रु जो है वो बना लिया था। इनके जयचंद जो थे वो बहुत सगे मित्र थे, लेकिन सगे मित्र क्या है, अब आप अपने सगे मित्र की ही आप क्या है, आप उनकी बेटी को ही भगा के ले जाओगे तो मित्रता रहेगी क्या? नहीं रहेगी ना। क्या है, मित्रता नहीं रहेगी तो बस वही हुआ। जयचंद इनके बहुत खास मित्र थे, लेकिन क्या है इन्होंने जयचंद की जो पुत्री जो बेटी थी उनका क्या अपहरण कर लिया। अब क्या है, अब जयचंद और ये क्या है पृथ्वीराज रासो में क्या है आपकी बहुत ज्यादा शत्रुता जो है वो आपकी हो गई। और इसका फायदा क्या है, जयचंद की घोर शत्रुता का शत्रु जो है वो बना लिया। इसका फायदा जो है अन्य राजाओं ने उठाया। और क्या है, ग्यारह सौ इक्यानवे में आपके मोहम्मद गौरी ने उत्तर भारत पर आक्रमण कर दिया। क्या कर दिया? आक्रमण कर दिया। और तराइन के मैदान में पृथ्वीराज रासो से क्या है युद्ध जो है वो आपके स्टार्ट हो गया। किसका? मोहम्मद गौरी का जो है वो स्टार्ट हो गया आपके। और इसमें क्या हुआ, इसमें आपके जो प्रथम युद्ध हुआ तराइन के प्रथम युद्ध कहते हैं, इसमें आपकी क्या पृथ्वीराज चौहान की जो जीत हो गई। लेकिन आपके उन्नीस सौ बानवे में क्या है आपकी जीत तो हो गई, लेकिन क्या है आपके पृथ्वीराज रासो ने क्या है चंद आपके मोहम्मद गौरी क्या कर दिया, मोहम्मद गौरी को आपके छोड़ दिया। मतलब आपके मैदान में हरा तो दिया लेकिन छोड़ दिया, आपके मारा नहीं, जिंदा छोड़ दिया। और बस क्या था फिर तो भाई आपके मोहम्मद गौरी ने क्या है अगली जो युद्ध किया क्या है फिर से आक्रमण कर दिया। और तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ जिसमें मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज रासो क्या है क्या पराजित कर दिया। क्या कर दिया? पराजित ही कर दिया। और क्या है अजमेर और दिल्ली में क्या है अजमेर और दिल्ली में चौहान वंश की आपकी सख्त जो है वो आपकी क्या हो गई, नष्ट हो गई। मुसलमानों की सत्ता जो है वो आपकी स्थापित हो गई। अगर आप देखो कि अजमेर अजमेर की जो आपकी दरगाह है ना, वो दरगाह पहले नहीं थी, वो दरगाह जो है वो हम लोगों ने पढ़ी ना कि आपकी दरगाह जो है वो आपकी बाद में बनाई, जब क्या है जब आपके मुस्लिम वंश जो है वो आपके क्या है जब मुस्लिम सत्ता आई उस समय क्या है आपके ये बनाए गए। उसके बाद आप अगर देखोगे सबसे ज़्यादा अजमेर में किले हैं, क्या सबसे ज़्यादा अजमेर में किले हैं, क्योंकि आपके अजमेर में जो किले जो है ना वहाँ क्या है वहाँ पहले राजा राज ही करते थे, लेकिन क्या है लेकिन धीरे धीरे अगर आप आओगे आगरा साइड आते जाइए तो यहाँ आपको क्या है यहाँ आपको मुगल जो मुगल लोग थे उनका शासन बहुत तेजी से हुआ। इन्होंने जितने मंदिर थे आपके सब तोड़वा के क्या है आपके वहाँ पे मस्जिदें वगैरह जो है वो बनवाई। तो ये जो काम हुआ पहले आपके अगर देखा जाए सबसे ज़्यादा क्या है सबसे ज़्यादा आपके अजमेर जयपुर आप जाओगे वहाँ पे या फिर जयपुर वगैरह जाओगे आपको वहाँ पे आपको किले किले ही देखने के लिए मिलेंगे, क्योंकि राजा बहुत बड़े बड़े बहुत ऊंचाइयों पे किले जो है वो आपके बनाए हैं। जोधा जो है वो आपकी क्या है अकबर ने अपना किला है ये तो जोधा के टाइम में बनाया, लेकिन उससे पहले भी आपके बहुत सारे किले बनाए गए, बहुत सारे ढह दिए गए, बहुत मंदिरों का निर्माण जो है वो आपके किया था किन्ने, जो आपके चौहान आपके चालुक्य वंश थे इन लोगों ने किया था। लेकिन क्या है धीरे धीरे जैसे ही क्या है जैसे ही मुस्लिम सत्ता जो है वो बढ़ती गई और उन्होंने क्या किया कि उन्होंने आपके ये जितने भी आपके बड़े बड़े जो आपके महल थे ना ये उनको क्या उनको तोड़वा के आपके वहाँ पे क्या वहाँ पे या तो मंदिर बनवा दिया या के चौहान वंश की आपकी शक्ति नष्ट हो गई और मुसलमानों की सत्ता जो है वो आपके स्थापित हो गई। अब बात करते हैं पाल वंश। तो पाल वंश आपका इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, इसलिए हमने लिया नहीं है।
अब बात करते हैं गुर्जर या प्रतिहार राजवंश की बात करते हैं तो प्रतिहार राजवंश आपके भारतीय उपमहाद्वीप में क्या है, प्राचीन एवं आपके मध्यकालीन दौर के संक्रमण काल में आपके साम्राज्य स्थापित करने वाला एक राजपूत राजवंश कौन सा था, गुर्जर प्रतिहार राजवंश आपके था। ये राजवंश जो है वो आपको आज भी देखने को मिल जाएगा। ओके, हाँ हाँ वही किडनैप किया था, भगाना ही कह सकते उसको। आ जाओ। हाँ आपकी क्या है, ख्वाजा आपके मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह जहाँ है वो कहाँ है, वो आपके अजमेर में है। आपके आगे बात करते हैं, अगला क्या है आपके राजाओं का स्थान राजस्थान है, बिल्कुल सही कहा। ओके, कोई दिक्कत नहीं विकास, कैसे भी सुनो, बस सुनना ही इंपॉर्टेंट है, अभी देखना इंपॉर्टेंट नहीं है। ओके, तो क्या हो गया आपके, एक राजदूत आज एक राजपूत आपके राजवंश था, इससे क्या है, जिसके शासकों ने आपके मध्य उत्तर भारत में क्या है बड़े हिस्से पर मध्य आपके आठवीं और ग्यारहवीं सदी क्या है बीच शासन जो है वो आपके किया था। कब, आपकी ग्यारहवीं और आपके आठवीं सदी से ग्यारहवीं सदी के बीच जो शासन करने वाले वो कौन थे, वो आपके गुर्जर और प्रतिहार वंश के थे। इस यार वेट एक सेकंड रुको जरा, आ जाइए फटाफट से, मैं आ गई, पता नहीं कहाँ टच हो जाता, पूरी पूरा आपकी पीडीएफ ही चली जाती है। हाँ उन्नीस से पक्का है, कुछ मैं पक्का है, पक्का है। अच्छा आगे बात करते हैं आपकी क्या है, हम लोग यहाँ पे बात कर रहे थे आपकी क्या है कि आपके राजवंश के संस्थापक की बात करें तो प्रथम नागभट्ट के, नागभट्ट जो है वो क्या है, वो आपके गुर्जर प्रतिहार वंश क्या है आपके संस्थापक हैं, जिनके वंशजों ने क्या है पहले उज्जैन और बाद में कन्नौज को अपनी राजधानी जो है वो बनाई है। प्राचीन काल में राजस्थान व गुजरात के भूभाग पर गुर्जर जो है वो कहा जाता था। क्या है, राजस्थान और गुजरात का जो भूभाग था उसे क्या, उसे गुर्जर कहा जाता था, क्योंकि राजस्थान और गुजरात जो है वो आप देखेंगे डायरेक्शन एक ही साइड है, मतलब एक आपके कॉर्नर में जो है वो आपके चला जाता है। ओके, आगे जाइए, आगे करते हैं। क्या है, इस प्रकार प्रतिहार राजपूतों को क्या है गुर्जर प्रतिहार भी कहा जाता है, इसलिए आपकी क्या है आपकी, इसलिए आप जो प्रतिहार राजपूत थे उनको गुर्जर प्रतिहार भी कहा जाता था। नागभट्ट द्वारा आपके 725 ईस्वी में साम्राज्य की स्थापना से पहले भी गुर्जर प्रतिहार द्वारा मंडोर, मारवाड़ आदि इलाकों के सामंतों से क्या है छह से आपकी उन्नीसवीं सदी के बीच शासन जो है किया है, किंतु सुसंगठित आपके साम्राज्य की स्थापना नागभट्ट ने ही आपकी की है। तो गुर्जर आपको पता चल गया, राजस्थान और गुजरात के भूभाग आपके भूभाग था, इसलिए उनको गुर्जर कहा जाता था। और इन्होंने क्या है, इनके जो संस्थापक है, राजवंश के संस्थापक है, वो आपके नागभट्ट जो है वो आपके कहलाए हैं, समझ गए। आगे भी आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं मिहिर भोज। मिहिर भोज तो कहीं कहीं ये पूछ लिया गया है, मिहिर मिहिर भोज कौन है? तो आपके 880 840 से 890 प्रतिहार वंश के प्रतापी राजा जो थे वो मध्य प्रदेश को अपने अधीन कर लिया था इन्होंने। क्योंकि क्या है, क्योंकि इनकी उज्जैन आपकी राजधानी रही है और उज्जैन जो है वो मध्य प्रदेश में ही पड़ता था। कहा जाता है कि बंगाल के राजा देवपाल ने क्या है, मिहिर भोज को पराजित जो है वो आपके कर दिया था। इन्होंने भारत के उत्तरी भाग में लगभग आपके उनचास वर्षों तक शासन जो है वो किया था। उनकी राजधानी जो है वो आपकी कन्नौज थी। इन्होंने भोजपुर नामक आपके नगर जो है वो बसाया था और मुसलमानों की क्या है, मुसलमानों की को दक्षिण एवं पूर्व में क्या है बढ़ने से रोका था। मिहिर भोज का पुत्र जो है वो आपके महेंद्रपाल हुआ है। कौन हुआ है? मिहिर भोज का जो पुत्र है वो आपके मिहिर क्या है, मिहिर महेंद्रपाल जो है वो आपके। चलिए क्या है, आप क्या बात करते हैं तो आपकी क्या है, यहाँ हम लोग बात कर रहे थे कि इन्होंने क्या है, इन्होंने आपके भोजपुत्र भोजपुर में क्या है, आपके भोजपुर नामक नगर क्या है, नगर जो है वो आपके बसाया और क्या, और मुसलमानों को आपके दक्षिण एवं पूर्व क्या है, दक्षिण एवं दक्षिण एवं पूर्व में बढ़ने से क्या है रोका है। मिहिर भोज का पुत्र जो है वो कौन है, वो आपके महेंद्रपाल हुए हैं। कौन हुए? मिहिर भोज के आपके पुत्र जो है वो आपके महेंद्रपाल हुए हैं। आगे बात करते हैं जो पृथ्वीराज रासो आपके पृथ्वीराज चौहान जो है वो आपके हारे थे, उनके कारण आपको पता है क्या कारण थे कि वो हारे थे, क्यों हारे थे भैया? वो इसलिए हारे थे, पता है क्यों हारे थे, उनका रीजन था, वो इसलिए हारे थे कि क्या है, असंगठित आपकी सेना थी। जब भी आपके यहाँ जब भी एकता की कमी होगी तो क्या है, तो आप हार जाओगे। क्या हो जाएगा, जब भी एकता की कमी होगी तो आप हार जाओगे। देखिए हाँ, हमेशा जो आपके युद्ध लड़ा जाता है उसमें क्या है, उसमें एकता की बहुत बड़ी आपकी ज़रूरत होती है। अगर आपस में एकता नहीं होगी तो आप कभी भी आगे जो है वो नहीं बढ़ पाओगे। इसी तरीके से क्या है, राजपूत जो है वो क्या है, राजपूत राजाओं का असहयोग रहा। क्या रहा, राजपूत जो राजा है उनका आपके असहयोग रहा, राजाओं ने आपके सहयोग ही नहीं किया। थर्ड है, तराइन के प्रथम युद्ध में क्या है, पृथ्वीराज चौहान द्वारा मोहम्मद गौरी को छोड़ दिया गया। अगर पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को प्रथम तराइन के युद्ध में ही मार डालते ना, तो क्या है, अगर मार देते तो क्या होता, तो फिर आपके दूसरी बार में हारने की आपके चांसेस होती नहीं। पृथ्वीराज आपके चौहान ने सबसे बड़ी गलती तो यही कर दी कि आपके मोहम्मद गौरी क्या है उस टाइम छोड़ दिया और उसका क्या है, उसका आपके आज उनको भुगतन जो भुगतान था वो आपके करना पड़ रहा था। आगे बात करते हैं, उसके बाद क्या, नए अस्त्र शस्त्र का अभाव था, नए अस्त्र शस्त्र नहीं थे। परंपरागत युद्ध प्रणाली जो है वो भी उन्हें नहीं पता थी। उसके साथ साथ क्या, उसके साथ साथ कूटनीति का अभाव था। क्या था, कूटनीति जो है उसका आपके अभाव था। और क्या है, सेवंथ जो है वो है युद्ध की नवीन पद्धति से आधारित था। क्या है, युद्ध की नवीन पद्धति आपके पद्धति से आधारित था। मतलब क्या है, आपकी एक तरीके से ये कह सकते हैं, मुझे सेवन पॉइंट कम आपके सही लग रहा है, इसे काट दो, सिक्स पॉइंट आप याद रखो कि कूटनीति का अभाव था। और साथ साथ क्या है, युद्ध की नवीन पद्धतियां जो थी वो उन्हें पता नहीं थी कि युद्ध जो है वो नई पद्धति से कैसे आपके लड़ा जाता है। आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं, नेक्स्ट क्या है, शिक्षा एवं साहित्य की बात करते हैं कि शिक्षा जो है और साहित्य की अगर बात की जाए तो वो कैसी थी। 2018 में आपसे पूछा गया कि शिक्षा और साहित्य की बात क्या थी। अच्छा जल्दी से मुझे एक क्वेश्चन का आंसर दे दो कि पृथ्वीराज रासो जो है उनकी क्या है, उनकी रचना बता दो मुझे फटाफट से। पृथ्वीराज रासो वाला बता दो क्या है आपकी, किसकी रचना है, किसने की है, क्या है क्या, मुझे पृथ्वीराज रासो मुझे नहीं पता यार क्या है आपकी, जल्दी बताओ। और मुझे एक चीज़ और बता दो, हर्षचरित के रचयिता जो है वो आपके कौन है, और आपके महामोक्ष आपके परिषद का आयोजन जो है वो कहाँ किया गया, जल्दी से बताओ फटाफट से। इतने क्वेश्चन का आंसर करो फटाफट से मुझे। Chand Bardai very good, Chand Bardai very good, Chand Prithviraj Raso ने क्या लिखा है, चंद बरदाई जो है वेरी गुड रचना। हर्षवर्धन के रचयिता बता दो, हर्षचरित के रचयिता जो है बता दो फटाफट से कौन है, हर्षचरित के रचयिता बताओ फटाफट से। और एक क्वेश्चन और बताओ मुझे, महामोक्ष परिषद का आयोजन जो है वो कहाँ पर हुआ है आपके? क्वेश्चन के आंसर करते जाइए फटाफट से। हर्ष क्या है, हर्षचरित के रचयिता जो है वो क्या है, वो आपके बाणभट्ट हैं। और मुझे बताइए महामोक्ष परिषद का आपके आयोजन जो है वो कहाँ हुआ था, जल्दी से करो फटाफट से बताओ। कन्नौज में हुआ था। कन्नौज में प्रयागराज, ये कौन कह रहा है भैया, कन्नौज में हुआ था, बहुत पीटे जाओगे, क्या है, बहुत पीटे जाओगे आप लोग, कन्नौज में हुआ था। आगे बात करते हैं। अच्छा मुझे जरा ये बता दो कि जो ये आपके गुर्जर उर्जर वंश चले, कि यहाँ पे दास प्रथा चलती थी क्या, राजपूत काल में क्या दास प्रथा आपकी चलाई जाती थी, जौहर प्रथा चलती थी क्या, मुझे ये बता दो। जौहर प्रथा, बाल हत्या, सती प्रथा क्या ये उस समय चलती थी या नहीं चलती थी, ये मुझे बताओ। राजपूत काल में दास प्रथा, सती प्रथा, बाल हत्या ये सब प्रचलन में था, जौहर प्रथा आपके चलती थी या नहीं चलती थी, ये मुझे बताओ। हाँ या ना में आंसर करो। इतना पीटे जाओगे क्या है, इतना पीटे जाओगे, जो ये कह रहे हैं नहीं, नो जो कर रहे हैं ना, बहुत पीटने वाले हो तुम लोग। आप याद रखना राजपूत काल में क्या है, लड़कियों के विवाह जो है जल्दी किए जाते थे, और साथ साथ क्या सती प्रथा, बाल हत्या, ये क्या इनका प्रचलन में थी क्या, ये सब आपके प्रचलन में थी। इतना पीटेंगे अर्पित में जो कह रहे हैं नो, ये नो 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 कौन कह रहे हैं, नो कह रहे हैं आपके अरुण भी नो कह रहे हैं। नहीं भाई कहाँ पढ़, नहीं पढ़ाई करी आगे से, बहुत पीटे जाने वाले तुम लोग। हेलो मैम, हमारे कितने टाइम तक कंप्लीट होगा, I need जल्दी कंप्लीट हो जाएगा या कंप्लीट में क्या दो सब्जेक्ट ही तो हमारे बचे हैं। ओके, उस समय आपकी सती प्रथा, बाल हत्या, जौहर प्रथा, दास प्रथा, सारी प्रथाएं जो है वो राजपूत काल में चलती थी। समझ में आया, सारी प्रथा जो है वो राजपूत काल में चलती थी। तो नो नो मत, बिल्कुल मत कर देना।
क्या है? नो नो तो बिल्कुल मत कर देना, आगे आ जाओ, आगे बात करते हैं। नेक्स्ट शिक्षा एवं साहित्य की बात करते हैं। शिक्षा और साहित्य का क्या स्थिति थी वहाँ पे? शिक्षा की बात की जाए तो शिक्षा का खूब प्रचार था राजपूत काल में। क्या है, शिक्षा संस्थानों को दान देते थे। क्या है, जो राजा होते थे वो शिक्षा संस्थानों को आपके दान दिया करते थे। नालंदा, काशी, उज्जैन, विक्रमशिला, कांची उस समय के क्या है शिक्षा के मुख्य केंद्र जो है वो आपके हुआ करते थे। साथ ही साथ है साहित्यों की अगर बात की जाए तो भवभूति ने उत्तर रामचरित, महावीर चरित, मालती नाटकों की रचना जो है वो आपकी क्या है, आपकी की है, जो क्या है, जो संस्कृत की अमूल्य निधि जो है वो आपकी क्या है, अमूल्य निधि है। उसके साथ साथ अगर बात की जाए राजशेखर ने आपकी कपूर मंजरी बहुत इंपॉर्टेंट है, राजशेखर ने कपूर मंजरी, कृष्ण मिश्र ने आपके प्रबोध चंद्रोदय, भट्ट नारायण ने आपके वेणी संहार नामक नाटकों की रचना जो है वो आपकी की है। ओके, नहीं भैया महामोक्ष जो है वो कहाँ है, वो कन्नौज में है। और कि, किसने किया था, ये कौन है भैया, गुरुकुल कोचिंग वाले, गुड नाइट मैम, ये प्लीज स्पैम मत करिए बार बार बार, अदरवाइज मुझे ब्लॉक करना पड़ जाएगा। ओके चलिए आगे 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 बात करते हैं। नेक्स्ट जो है वो आपकी क्या हो जाएगा, नेक्स्ट अगर बात की जाए तो नेक्स्ट जो है वो आपकी हो जाएगा क्या है, कला की उन्नति की बात करते हैं। कला की उन्नति जो है वो आपकी किस प्रकार से हुई, तो राजपूत युग में क्या है, स्थापत्य कला की विशेष प्रगति जो है वो आपकी हुई है। भुवनेश्वर में आपकी क्या है, भुवनेश्वर में में आपके लिंगराज मंदिर, खजुराहो का मंदिर जो है वो राजपूत युग में ही बना है। उड़ीसा में जगन्नाथपुरी मंदिर याद है आपको, उड़ीसा में जगन्नाथ जी का मंदिर जो है वो भी आपकी क्या है, वो भी आपके राजपूत युग में ही आपके बना है। आगे बात करते हैं, वो इंपॉर्टेंट है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ। ओके आगे बात करते हैं। नेक्स्ट जो है वो क्या है, आपके माउंट आबू व गिरनार के जैन मंदिरों की शिखरों से क्या है विभूषित आपके। माउंट आबू अगर आप गए होगे घूमने या गिरनार वगैरह गए होगे तो ये सब क्या है आपके जैन मंदिरों की आपके शिखरों से विभूषित जो है वो आपके माउंट आबू जैन मंदिर बहुत अच्छा बना हुआ है, समझ रहे हो। तो अगर आपके देखा जाए उस समय क्या है, उस समय हमारे क्या है, हमारे आपके पूरे भारत राज्य पर जो है वो आपके शासन जो है वो राजपूतों का चल रहा था, वो भी बहुत अच्छे तरीके से जो है वो आपके चल रहा था। ओके आगे बात करते हैं और जो है वो आपकी चीज़ें क्या है, द्रविड़ शैली से बना हुआ है जगन्नाथ मंदिर, वेरी गुड। आगे बात करते हैं एलोरा का कैलाश मंदिर। एलोरा का कैलाश मंदिर जो है मल्लालपुरम में आपके रथ मंदिर है। आपकी कांची के पल्लव मंदिर बहुत फेमस है। होयसल वंश के आपके शासकों के द्वारा क्या है निर्मित वेलूर का मंदिर और द्वार समुद्र का चालुक्य मंदिर आपके दक्षिण भारत के प्रसिद्ध है। ये सब दक्षिण भारत का है, क्या है ये सारा साउथ का है आपके। ओके खजुराहो है, अच्छा खुज अच्छा खजूर राहो है आपके। ओके चलिए मैं सही कर लूँगी अगर ऐसा कुछ है तो। खजुराहो है वैसे तो पता नहीं यार, खजूर खजुराहो का वैसे बोलते हैं आपके, पता नहीं यार होगा, हो सकता है शायद मिस्टेक हो रही हो मेरे से, मेरे टंग की वजह से। आगे बात करते हैं नेक्स्ट जो है वो फिफ्थ चैप्टर है आपके दक्षिण भारत के प्रमुख राजवंशों की बात कर लेते हैं। दक्षिण भारत आपको थोड़ा टफ लग रहा है, यहाँ पे ये वाला टॉपिक जो है वो साउथ इंडिया का टॉपिक थोड़ा टफ लग रहा है, because क्या है साउथ इंडिया के बारे में हम लोगों ने कभी इतना पढ़ा नहीं है ना, हम लोगों को इतना पढ़ाया नहीं गया पता है। लेकिन आपको एक चीज़ पता है, साउथ साउथ की अगर बात की जाए ना तो साउथ में जो सभी जो मंदिर बने हैं, सबसे पहले तो आपके द्रविड़ शैली में बने, ओके। उसके बाद दूसरी चीज़ पता है आपको सबसे बड़ी, आपकी जो संस्कृत है ना, संस्कृत आपके संस्कृत जो है ना, सबसे ज़्यादा आपकी संस्कृत अगर कहीं फॉलो होती है तो वो आपकी क्या है, दक्षिण भारत में ही आपकी फॉलो होती है। संस्कृत का सबसे ज़्यादा प्रचलन आपके दक्षिण भारत में था, उत्तर भारत में इतना प्रचलन नहीं था जितना दक्षिण भारत में था। दक्षिण भारत में पूजा पाठ जो है बहुत प्रॉपर तरीके से आपकी होती है। पुरी में जगन्नाथ मंदिर देखा है, कितनी भव्य यात्रा जो है वो आपकी निकालते हैं। तो सबसे ज़्यादा द्रविड़ जो आपकी शैली से बने हुए मंदिर, और दक्षिण भारत और उत्तर भारत के मंदिरों में क्या है डिफरेंस है, आपके मंदिर के तरीके बनाने के तरीके भी आपके अलग अलग होते हैं। तो दक्षिण भारत अगर बात की जाए ना, तो अगर आपकी जो प्राचीन संस्कृति की बात की जाए, सबसे अच्छी संस्कृति जो है वो हमारे दक्षिण भारत की संस्कृति है, आपको पता है। हाँ जी, देशी भोज ऐसा कुछ है तो ओके। तो दक्षिण भारत के प्रमुख राजवंशों की बात करते हैं। दक्षिण भारत में राज्य करने वाले प्रमुख राजवंश आपके चालुक्य वंश रहा है, पल्लव वंश है, चोल वंश, राष्ट्रकूट वंश जो है ये आपके क्या है, ये चार वंश जो है वो दक्षिण भारत के क्या है आपके प्रमुख राजवंश जो है वो आपके रहे हैं। नॉर्थ साउथ में नागर शैली से बने हुए हैं, बिल्कुल सही है। राम मंदिर जो है नागर शैली से बन रहा है, ओके। आ गया जी, इसमें बात करते हैं। अब बात करते हैं जो इसमें इंपॉर्टेंट है, केवल हम लोग वही पढ़ेंगे। दक्षिण भारत में जो इंपॉर्टेंट है आज वही पढ़ने वाले हैं। ओके सोनाली, ओके श्योर यार, sure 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 Sonali, okay. Chalukya वंश की बात करते हैं। दक्षिण भारत में चालुक्यों की तीन प्रमुख शाखाएं थी, एक तो वातापी के चालुक्य, वेगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य थे। अब वातापी के चालुक्यों की बात कर लेते हैं कि वातापी के भैया चालुक्य जो है वो कौन कौन से थे। वातापी के चालुक्य जो है वो बात करते हैं, ये टॉपिक थोड़ा सा टफ है लेकिन वो थोड़ा समझ लेना तो हो जाएगा, ओके don't worry. जिन चालुक्य राजाओं ने बीजापुर जिले में स्थित वातापी को अपनी राजधानी बनाया वो वातापी के चालुक्य कहलाए आपके। और इस वंश के जो राजा थे वो जयसिंह थे। और ये क्या है, ये सबसे शक्तिशाली राजा थे। इन्होंने राष्ट्रकूटों से क्या है आपके महाराष्ट्र को छीन लिया था। रणराज, पुलकेशन आपके पृथ्वी, कीर्तिवर्धन, पुलकेशन द्वितीय, विक्रमादित्य, विजय दित्य आदि क्या है यहाँ के आपके प्रतापी वातापी के प्रतापी जो शासक हैं वो आपके हुए। और इस वंश के सबसे प्रतापी और शक्तिशाली राजा पता कौन थे, पुलकेशन द्वितीय थे। कौन थे? पुलकेशन द्वितीय जो है वो आपके इस वंश के सबसे आपके प्रतापी और क्या है प्रतापी और आपकी अगर बात की जाए प्रतापी तो है ही है, साथ ही साथ शक्तिशाली राजा भी आपके हुए हैं, जिसने 609 ईस्वी से लेकर आपके 642 ईस्वी तक क्या है राज्य जो है वो आपके किया है। कब से? 609 से लेकर आपके 642 ईस्वी तक राज्य जो है वो आपके किया था। उसके साथ साथ क्या है उसने युद्ध में कन्नौज के राजा हर्षवर्धन को जो है वो आपके नर्मदा नदी के तट पर तट पर जो है वो पराजित कर दिया था। और क्या है और पल्लव नरेश आपके नरसिंह वर्मन ने क्या है उन्हें आपके राज पर आक्रमण जो है वो आपके किया था। समझना यहाँ पे बहुत ध्यान से बात कि आपके पुलकेशन द्वितीय की बात करते हैं तो आपके सबसे ज्यादा आपके प्रतापी राजवंश के जो आपके सबसे ज्यादा क्या है <laughs> बार बार करोगे रिवाइज तो हो जाएगा विकास डोंट वरी. तो क्या हो जाएगा आपके इस वंश के सबसे प्रतापी और शक्तिशाली राजा कौन थे? पुलकेशन आपके द्वितीय थे। उन्होंने क्या 609 से 642 तक क्या है राज्य किया था। और कन्नौज को राजधानी क्या है, कन्नौज के राजा हर्षवर्धन क्या है नर्मदा नदी पर आपके पराजित करने वाले कौन थे? यही आपके पुलकेशन द्वितीय ही थे। और क्या है साथ ही साथ पल्लव नरेश नरसिंह वर्मन ने क्या है उनके राज पर आक्रमण किया और युद्ध में क्या है युद्ध में पुलकेशन द्वितीय को पराजित कर दिया। और ये क्या है ये आपके मारे गए। किससे मारे गए? नरसिंह वर्मन के थ्रू आपके क्या है आपके जो है ये आपके पुलकेशन द्वितीय जो है वो आपके मारे गए और उनकी राजधानी जो है वातापी नष्ट भ्रष्ट जो है वो आपके प्रॉपर तरीके से हो गई। आगे बात कर लेते हैं नेक्स्ट जो है वो पल्लव वंश की बात करते हैं कि पल्लव वंश जो है वो कितना इंपॉर्टेंट है। तो पल्लव वंश की बात करते हैं तो क्या है पल्लव की उत्पत्ति के विषय में कोई निश्चित आपको फिक्स इन्फॉर्मेशन जो है वो नहीं पता है। पल्लव प्राचीन दक्षिण भारत क्या है एक आपके राजवंश था और क्या है चारवीं फोर्थवीं आपकी मतलब चारवीं शताब्दी में क्या है आपके कांजीवरम के राज आपके स्थापित किया था। कांजीवरम को आपकी जो पता है कांजीवरम की कोई मुझे आपकी क्या है सबसे फेमस चीज़ बताइए, कांजीवरम की जो चीज़ें फेमस है वो मुझे बता सकता है कोई? कांजीवरम की आपको चीज़ पता है? अगर हम लोग कांजीवरम की बात करें तो कांजीवरम में ना आपकी वहाँ की साड़ियाँ बहुत फेमस है। हम लोग अगर बात करते हैं कांजीवरम की आपका वर्क जो है बहुत फेमस है, आपके बहुत महँगी साड़ियाँ जो है वो कांजीवरम की मिलती है, पता है आपको? साड़ी जो है वो क्या है आपके बहुत ज़्यादा फेम फेमस जो है और सबसे ज़्यादा महँगी साड़ियाँ जो है वो कांजीवरम की साड़ियाँ हैं। आप ये अगर देखेंगे साउथ के जितने लोग होते हैं ना वो कांजीवरम की साड़ियाँ बहुत पहनते हैं। आप देखेंगे सिल्क की साड़ियाँ वो पहनते हैं, बिल्कुल देखा है आपने, उसमें जो वर्क होता है ना वो कांजीवरम का ही वर्क जो है वो आपके होता है और वो इतना ज़्यादा महंगा वर्क होता है। पहले आपकी पता है पहले जो ये साउथ के लोग साड़ियाँ पहनते थे वो पता है वो आपके जो सोने का तार होता है, सोना है ना, उसके पतले पतले तार जो हैं उनसे आपकी कांजीवरम में साड़ियाँ जो है वो वर्क में आपकी बनती थी। कांजीवरम की साड़ियाँ जो है वो बहुत फेमस है because उनके जो वो आपका वर्क जो होता है वर्क काइंड ऑफ वो आपके धागे से वर्क होता है, जैसे आपके तार होता है सोने का तार, उसी तार के टाइप से आपके वर्क होता है। और जो वर्क जो आपके होता है ना वो कभी भी आपके काला नहीं पड़ता। और कांजीवरम की साड़ियाँ जो है वो तीन हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, पच्चीस हज़ार और आपके एक एक लाख तक की साड़ियाँ जो है वो कांजीवरम की आपकी चलती है। सबसे ज़्यादा हमारे भारत की फेमस जो आपकी सिल्क की साड़ियाँ हैं वो कांजीवरम वर्क की ही साड़ियाँ फेमस हैं आपके, समझ रहे हो। इसीलिए साउथ के लोग ज़्यादातर आपको साड़ी में ही दिखेंगे। वो लोग शादियाँ करते हैं तो भी वो साड़ी पहन के ही शादियाँ करते हैं। साड़ी जो है सिल्क, सिल्क की साड़ी में मैक्सिमम टाइम वो आपको देखने के लिए मिलेंगे आपके, क्योंकि वहाँ की साड़ियाँ बहुत फेमस हैं। अगर उत्तर भारत की बात की जाए तो हमारी बनारस में आपकी बनारसी साड़ी बहुत फेमस है आपके, ओके। साउथ के लोग देखो वो कलर की वजह से डाउन आपके कलर उनका होता है। आगे बात करते हैं अगला क्या है आपके फोर्थ आपकी चारवीं शताब्दी में इसमें कांजीवरम में आपके राज्य जो है वो स्थापित किया और यह और अपनी राजधानी बनाई। लगभग छह सौ छह सौ वर्ष आपके तमिल और तेलुगु में क्या है क्षेत्र में राज्य किया था। पल्लव वंश के संस्थापक जो है वो सिंह विष्णु आपके थे। कौन थे? सिंह विष्णु जो है वो आपके थे। साथ ही साथ पल्लव वंश के प्रमुख राजवंशों की अगर बात की जाए तो कौन कौन है? महेंद्र वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन प्रथम, महेंद्र वर्मन द्वितीय, परमेश्वर वर्मन प्रथम, नरसिंह वर्मन आपके द्वितीय और आपके नंदी वर्मन है। अगर आपके अंतिम शासक की बात की जाए कि पल्लव वंश के अंतिम शासक कौन है, तो आपके अपार अपराजित वर्मन जो है, अपराजित वर्मन जो है वो कौन है, वो आपके पल्लव वंश के अंतिम शासक जो है वो आपके रहते थे। हाँ, सोने के तार की बात होती है, सोना जो है ना उसका बहुत पतला तार बनता है। यहाँ से आपके समथिंग पाँच नंबर का आ सकता है। मैं सोशल का सिलेबस का आपका देखो, आपको अगर ये जानना है ना कि आपके सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस किस चैप्टर से आते हैं, सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस किस चैप्टर से आते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर जो है वो कौन सा है, तो आपको खुद एनालिसिस नहीं करनी है। ये सब काम जो है वो मैंने ऑलरेडी कर लिया है। मैंने आपकी मेहनत जो है, आपकी बहुत सारी मेहनत तो मैंने ऑलरेडी कम कर दी है। अगर कंटिन्यू आप मेरे से कनेक्ट हो और आप एक हर एक वीडियो मेरा देख रहे हो, हर एक क्लास मेरी देख रहे हो, हर एक डिस्कशन मेरा देख रहे हो, तो आपको ये बात अब तक पता चल चुकी होगी कि सोशल के सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है ना वो मैंने आपको बता दिए हैं। तो आपको बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना है। आपका पूरा टाइम मैंने बहुत ज़्यादा टाइम का तो ऑलरेडी कटिंग कर दिया है। जैसे मैराथन अगर आपने ले लिया ना, सबसे मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक तो आपके मैराथन में ही कवर हो गए। उसके बाद आपको जो बचा कुचा ये जानना है कि किस चैप्टर से कितने नंबर के क्वेश्चंस आते हैं, तो आपको मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको बता दी। उस टॉपिक्स में आपको मैंने बता दी किस आपके टॉपिक से कितने नंबर का पेपर आता है। तो आपको लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर नहीं देखने, आपको अब केवल पढ़ करना है तो पता है क्या करना है, आपको केवल दो चीज़ें करनी है। वो पता है दो चीज़ें क्या करनी है। पहले तो आपके पास अगर नोट्स हैं आप नोट्स उठा लीजिए, पीडीएफ उठा लीजिए, और इससे क्या है, इससे बस आपको रिवीजन करना है। क्या है, रिवीजन जो है वो आपको करना है। अगर दोनों चीज़ें नहीं है तो मैराथन मेरी लीजिए। मैराथन तो आपको हर सब, मुझे लगता है हर एक व्यक्ति को मैराथन लेनी चाहिए। अगर नोट्स या पीडीएफ आपके पास है फिर भी मैराथन लो, बिकॉज मैराथन में आपको ये पता चल जाएगा कि सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो आपकी क्या है। मैराथन के बाद क्या करना है, मैराथन के बाद आपको कुछ नहीं करना, वेबसाइट पर जाना है और वेबसाइट से उठाने हैं आपको 2017 के पेपर, 2017 से लेकर 2021 तक के सारे पेपर सॉल्व कर दो। ये पेपर इसलिए सॉल्व नहीं करने कि आपको पता चल जाए कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से इंपॉर्टेंट नहीं है। आपको अपना टाइम बचाना और ये पेपर सॉल्व करने इसलिए कि जो आप लोगों ने यहाँ से पढ़ा था, जो आपने मैराथन से पढ़ा था, जो आपने नोट से पढ़ा, जो पीडीएफ से पढ़ा, उससे कितने क्वेश्चंस लास्ट ईयर कर पा रहे हो, कितने क्वेश्चंस आपसे निकल रहे हैं जो लास्ट ईयर के पेपर्स में आपके आए थे। बस आपको केवल यही दो चीज़ें अभी आपको करनी, करंट टाइम में बस आपको यही करना है, ओके, और कुछ भी आपको नहीं करना है, कुछ भी आपको नहीं करना। ये दो चीज़ें करनी है। अगर नोट्स नहीं है, पीडीएफ नहीं है, तो जाइए पीडीएफ ले लीजिए 120 की आपको पता है आपको, आपके सेवन सब्जेक्ट की आपके 520 की है तो वो भी आपको पता है, तो आप जाइए नोट्स ले लीजिए। और पढ़ाई में केवल दो ही चीज़ें करिए, रिवीजन और last year question paper, revision last year question paper बस, ओके। आ जाइए आगे बात करते हैं। आप बात करते हैं यहाँ पे क्या चीज़ है, यहाँ पे बात करते हैं चोल शासक में सांस्कृतिक विकास की बात करते हैं कि चोल शासक में सांस्कृतिक विकास जो है वो आपकी कैसे हुआ है। चोल शासकों के द्वारा निर्मित मंदिर जो है वो दक्षिण भारतीय द्रविड़ शैली का संपूर्ण भारत में श्रेष्ठतम उदाहरण जो है प्रस्तुत करते हैं। मतलब क्या है, दक्षिण भारत के जो मंदिर है वो द्रविड़ शैली में है आपके, क्या है, द्रविड़ शैली में है आपके। मैं मैडम मेरे पास आपके सारे सब्जेक्ट के नोट्स मैंने अपने हाथों से लिखा, भाई इससे अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता है। आपने अगर अपने हाथों से लिखा है ना तो इससे अच्छा तो कुछ हो ही नहीं सकता है। आपकी नोट से पढ़ाई की और अदर चैनल से पढ़ी और ना ही क्या है, ना ही सीरीज की पढ़ी है, ना अदर चैनल से पढ़ी ना सीरीज से पढ़ी। भाई पर मुझे लगता है ज़रूरत ही नहीं है। अगर ना आप, अगर आप प्रॉपर तरीके से एक एक को फॉलो कर ले रहे हो, प्रॉपर तरीके से अगर आप कर रहे हो तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, बस आप प्रॉपर तरीके से उस चीज़ों को फॉलो अप करते रहिए।
ये मंदिर को बनवाने में ग्रेनाइट पत्थरों का प्रयोग जो है वो आपके किया गया है। कौन कौन से मंदिर? आपका मंदिर का नाम है आपकी गंगे कोड चोलवरम मंदिर, जो कि आपके राजन चोल ने बनवाया है। चोलेश्वर मंदिर जो है वो विजाला ने बनवाया है। कोरंगनाथ मंदिर जो है वो पर, परंतक आपके प्रथम ने बनवाया है। ऐरावतेश्वर मंदिर जो है वो रा, राज आपके राजराज द्वितीय दारा सुरम ने बनवाया है। आपकी कंपेरेश्वर मंदिर है जो कि आपके कुतुंग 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 आपके त्रिभुवन ने जो है वो आपके बनवाया है। तो ये आपके इंपॉर्टेंट है ओके इतनी चीज़ें आप याद रख लेना। स्कूटी का रिजल्ट में यार कुछ पता नहीं चला, स्कूटी का रिजल्ट क्या रहने वाला है क्या नहीं रहने वाला किसी को नहीं पता ओके तो इसके बारे में यार कोई अभी इस इस टाइम करेक्ट इन्फॉर्मेशन आपको नहीं दे पाएगा। उसके साथ साथ एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि नटराज शिव जी की मूर्ति आप लोगों ने देखी है जो ज़्यादातर डांस में आपको दी जाती है, जब बच्चे डांस करते हैं कि नटराज जी की आपकी शिव जी की एक मूर्ति है, नटराज मतलब वो डांस कर रहे हैं आपके ओके क्या कर रहे हैं? नटराज जो है वो आपके डांस जो है वो आपके कर रहे हैं। उसकी क्या है तो वो जो आपकी सुंदर सी मूर्ति है वो क्या है, कांच प्रतिमा होती है। वो आपको सोने वोने में नहीं मिलेगी, वो कांच धातु की प्रतिमा है आपके। और क्या है आपके इस काल की सबसे अच्छी रचना जो है वो आपकी वही है। क्या है इस काल की सबसे अच्छी रचना जो है वो आपकी कौन सी है, नटराज शिव की आपकी सुंदर कांच की प्रतिमा जो है अगर आप लोगों ने देखी हो तो वो आपकी है ओके। हाँ पेपर बाद आने का, अब मुझे लग रहा है पेपर के बाद ही आपकी जो है रिजल्ट आएगा स्कूटी का, मुझे लग नहीं रहा रिजल्ट आने का, इस बार हालत बहुत खराब है रिजल्ट की आपके। आगे बात करते हैं राजकूट वंश जो है वो आपकी क्या है, तो आठवीं शताब्दी के अंत तक क्या है चालुक्य वंश का पतन हो गया। और क्या है इसके बाद राष्ट्रकूट नरेश आप नरेश आपके दंती दुर्ग ने आपके लगभग 675 ईस्वी में क्या है आपके पचहत्तर ईस्वी में अपनी स्वतंत्रता स्थापित की और, और क्या है और मालखेड़े को अपनी राजधानी जो है बनाया। राष्ट्रकूट वंश के अंतिम शासक जो है वो आपके महान शासक कृष्ण तृतीय हुए हैं। और प्रथम शासक कौन से हैं आपके, नरेश आपके दंती वर्ग हैं आपके कौन है, राजकूट वंश के आपके जो आपके प्रथम शासक हैं वो दंती दुर्ग हैं आपके, नरेश दंती दुर्ग हैं। और आपके अंतिम शासक जो है वो आपके कृष्ण तृतीय हैं। कौन है, कृष्ण तृतीय जो है वो आपके हैं। अब बात करते हैं राष्ट्र आपके कूटों का पतन जो है वो आपके किस प्रकार से हो गया। आगे जाइए राष्ट्रकूटों के कूटों के पतन की बात करते हैं। राष्ट्रकूटों का पतन जो है वो कैसे हुआ, तो कृष्ण द्वितीय की मृत्यु के उपरांत ही राष्ट्रकूट वंश में क्या है कोई भी योग्य शासक जो है वो आपके नहीं बचा था। जैसे ही क्या हुआ, जैसे ही कृष्ण आपके द्वितीय की मृत्यु हुई आपके इस वंश का अंतिम शासक जो है वो कर्क द्वितीय थे। और क्या है नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में चालुक्य नरेश आपके तैलप द्वितीय ने कर्क पर आक्रमण किया और उनका वध कर दिया। पंद्रह वर्ष तक शासन करने के उपरांत इस राजवंश का पूर्णतया जो है वो आपके अंत हो गया था। किसका, राष्ट्रकूटों का पतन जो है वो आपके हो गया। अगला इंपॉर्टेंट कुछ चीजें हैं कि आपके मल्लाल ममल्लपुरम क्या है, मल्लाल नहीं है, मल्लम ममल्लपुरम आपके नामक नगर की स्थापना पल्लव नरेश नरसिंह वर्मन प्रथम महामल्ल ने आपके नाम से, अपने नाम से स्थापित जो है वो आपकी किया था। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ममल्लपुरम नामक आपकी जो नगर है उसकी स्थापना किसने की थी, तो आपके पल्लव नरेश आपके नरसिंह वर्मन प्रथम महामल्ल ने अपने नाम पर जो है वो स्थापित कराया था। सेकंड क्या है, पल्लवों का प्रसिद्ध बंदरगाह जो है वो कांची है। कौन सा है, दो हज़ार अठारह में क्वेश्चन पूछा गया था कि पल्लवों का प्रसिद्ध, प्रसिद्ध बंदरगाह जो है वो कांची है। पल्लवों की आपके प्रसिद्ध रथ मंदिर जो है वो क्या है, वो महाबलीपुरम जो है, कहाँ है, महाबलीपुरम जो है वो आपका है। आगे जी आगे बात करते हैं दक्षिण भारतीय मंदिरों की विशेषताएं जो है वो क्या है। यहाँ से क्वेश्चन दो हज़ार उन्नीस और अठारह में पूछा गया था आपकी क्या है आपके। कोशिश तो आ, विकास यही है कि आज ही पढ़ाऊँ मैं, मतलब अभी तो मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि मैं एक ही पार्ट में इसको डिवाइड कर दूँ। दक्षिण भारतीय मंदिरों की विशेषताएं, बस बॉडी सपोर्ट कर दे because मैं रात भर जागी हुई हूँ कल की, तो पता नहीं अगर कंटिन्यू मैं कोशिश तो पूरी कर रही हूँ। कॉफ़ी वॉफ़ी वगैरह मैंने ले ली है गरम गरम और उसे पीने की पूरी कोशिश भी है। यार तुम लोग चक्कर मेरी कॉफ़ी ठंडी हो गई। अरे यार दक्षिणी भारतीय मंदिरों की विशेषता मैं भूल ही गई कॉफ़ी पीनी, आ जाओ। मैंने सोचा थोड़ी ठंडी हो जाए, ठंडी करते करते पूरी ठंडी हो गई। आगे आ जाइए। इस काल में क्या है, स्थापित कला, चित्रकला या मूर्ति कला के क्षेत्र में क्या है, बहुत विकास जो है वो आपके हुआ है। तो इस काल में स्थापित आपकी कला, चित्रकला और मूर्ति कला के क्षेत्र में बहुत विकास हुआ है। कृष्ण प्रथम के आपके समय में निर्मित एलोरा का कैलाश मंदिर की चट्टानों को काट कर जो है वो बनाया गया था। इस काल की स्थापित कला का सर्वोच्च उदाहरण जो है वो आपकी है। एक सेकंड का टाइम दो, मैं फटाफट से मम्मी से कह दूँ यार कॉफ़ी गर्म कर दो, बहुत ठंडी हो गई है। यार इतने दिनों बाद तो कॉफ़ी पी रहे हैं, मैं सोच रही हूँ मेरा गला ख़राब ना हो, गले में हल्का सा गरम गरम कोई चीज़ चली जाए और मैं क्या है मैं जग भी पाऊँ लंबे समय तक, इसलिए मैं कॉफ़ी अभी पी रही हूँ। ओके आ जाओ। तो इस काल में क्या है आपके दक्षिण भारतीय मंदिरों की विशेषताओं की बात करें तो इस काल में स्थापित कला, चित्रकला या आपके मूर्ति कला के क्षेत्र में क्या है बहुत विकास हुआ है। साथ ही साथ कृष्ण आपके प्रथम के समय में निर्मित एलोरा का कैलाश मंदिर के जो चट्टानों को जो काट कर क्या है, चट्टानों को काट करके मंदिर जो है वो आपके बनाए गए। इस काल की स्थापित कला का सर्वोच्च उदाहरण है। अगर आप जाओगे पुरी जाओगे ना, जगन्नाथपुरी जो है वो आप ही है, वो आप अगर घूमने जाओगे ना तो वहां देखोगे ना काट काट के पत्थरों को काट काट कर ही काट काट करके ही आपकी आकृतियां जो है वो बनाई गई। ओके आगे आ जाइए।
हाँ ये बात भी सही है यार। चलिए आगे बात करते हैं। आगे बात करते हैं, अब बात करते हैं आपके भारत में अरब में इस्लाम धर्म का उदय और भारत में तुर्कों का राज जो है कैसे प्रारंभ आपके हुआ। तो भैया इस्लाम धर्म के उदय की बात कर लेते हैं। वैसे आपके इस्लाम धर्म के उदय से अब तक कोई क्वेश्चन नहीं आया है, लेकिन थोड़ा सा हम लोग पढ़ लेते हैं कि इस्लाम धर्म के संस्थापक कौन थे आपके, हजरत मोहम्मद साहब थे। उसके बाद जन्म कब हुआ, पचास पाँच सौ सत्तर ईस्वी मक्का में आपके हुआ था। इनका निधन कब हुआ, आठ जून छः सौ बत्तीस ईस्वी में हुआ था। इन्हें ज्ञान कब प्राप्त हुआ, जब ये चालीस, चालीस वर्ष की अवस्था में इन्हें ज्ञान प्राप्त हो गया। इनके जन्म के पहले क्या इनके माता और पिता की जो है मृत्यु जो है वो आपकी हो चुकी थी। मतलब क्या है, पिता की मृत्यु इनके जन्म के पहले हो गई थी और जब ये छह वर्ष के थे तब इनकी माता की मृत्यु हो गई थी। इनको पाला किसने है, तो अबू तालिब इनके चाचा थे, उन्होंने इनका पालन पोषण किया है। और क्या है, मोहम्मद साहब ने क्या पच्चीस वर्ष की आपकी आयु में क्या है एक धनी खदीजा जो आपकी एक, उनकी क्या है एक आपकी लड़की थी, उनसे क्या है उनसे आपके निकाय जो है वो आपके किया था किससे, एक धनी आपके पच्चीस वर्ष की उम्र में आपकी किससे, धन्यवाद। मोहम्मद साहब ने क्या है, मोहम्मद साहब ने 25 वर्ष की आयु में एक धनी खदीजा से क्या है निकाह किया। इससे इसमें इससे क्या है, इनसे आपके पंद्रह साल बड़ी थी। किससे बड़ी थी, ये आपकी पंद्रह साल जो है वो आपकी बड़ी थी। <laughs> ये सही है विकास, वैसे रखी तो मेरे पास भी है, मतलब लास्ट ईयर मैंने ही मंगवाई थी। अच्छा आगे बात करते हैं, अभी क्या है आपके अगला क्या हो जाएगा, अगला जो है वो क्या है वो आपके पंद्रह साल बड़ी थी। कौन थी, आयु में जो है वो आपके बड़ी थी पंद्रह साल। आगे बात करते हैं आपके अगला क्या हो जाएगा, चालीस वर्ष की आयु में क्या है फरिश्ता जिब्राइल ने इन्हें क्या है इन्हें ईश्वर का आपके संदेश जो है वो आपके दिया कि संसार में इन्हें क्या है, संसार में इन्हें अल्लाह का क्या है प्रचार करने के लिए भेजा गया है। उन्होंने अरब लोगों क्या अरब लोगों में प्रचलित जो अंधविश्वास था, मूर्ति पूजा की क्या है घोर निंदा जो है वो आपकी की है। और साथ ही साथ क्या क्या साथ ही साथ तीन सौ साठ क्या है तीन सौ साठ मूर्ति थी जो थी, लोग मूर्ति पूजकों की आय से क्या है निर्वाह करते थे और मूर्ति पूजा के विरोध से उन्हें हानि होने लगी। क्या है आपके जो, जो यहाँ पे क्या है मोहम्मद साहब थे, इन्होंने क्या है मूर्ति पूजा का आपके विरोध किया और मूर्ति पूजा का जब विरोध किया तो क्या हुआ आपके, जब विरोध किया उससे उसके बाद ही क्या हुआ, उसके बाद ही आपके विरोध जब इन्होंने किया तो क्या है इनकी हानि होने लगी। Because क्या जब विरोध किया तो लोग क्या है आपकी मूर्तियों को तोड़ने लगे, उस टाइम ऐसा कुछ होने लगा था। और मोहम्मद जब आपकी मूर्ति तोड़ने लगे तो लोग क्या है लोगों की आय पे जो है वो इम्पैक्ट पड़ गया। मोहम्मद साहब को लोगों ने क्या है बुरा भला कहा और क्या है जान से मारने की धमकी जो है वो भी आपकी दी है। आगे बात करते हैं। <laughs> अरे लड़की मतलब खदीजा जो है वो एक लड़की ही तो थी, उन्होंने शादी लड़की से ही तो किया था। मम्मी से मैंने बोला है, किसी से मैं बोली धन्यवाद। आगे जी आगे बात करते हैं आपका।
ये चैप्टर रट गया ना, इस चैप्टर में कुछ भी नहीं है आपके, ओके। तो क्या है, इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन अभी तक नहीं पूछा गया, कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा तो ऑलरेडी हम लोग आपके इसको पढ़ चुके हैं। कहाँ पढ़ चुके हैं इसको हम लोग आपके I think वर्तमान भारतीय समाज या प्रारंभिक शिक्षा में आपके इसको पढ़ चुके हैं इस चैप्टर को। जब हम लोगों ने मध्यकालीन आपकी क्या है, मध्यकालीन इतिहास के बारे में पढ़ा था, याद आ रहा है आपको? वहाँ पे हम लोग मुगल कालीन इतिहास के बारे में पढ़ा था, वहाँ हम लोगों ने पढ़ा है आपके। अब बात करते हैं भारत में तुर्क आक्रमण जो है वो आपकी किस प्रकार से हुए, इसकी बात कर लेते हैं। तो भारत में तुर्क, तुर्क आक्रमणों की बात करते हैं आपके। नहीं सौम्या ऐसे नहीं कहते, वर्तमान में पढ़ा है ना। <laughs> हाँ डांटा भी था हमने इस क्लास में, याद है मुझे इस टॉपिक को पढ़ाते टाइम। आ जाओ आगे आ जाओ। भारत में तुर्क आक्रमण की बात करते हैं कि भारत में तुर्क तुर्कों का आक्रमण जो है वो कैसे हुआ। तो तुर्कों के आक्रमण के समय क्या है, चौहान, तोमर, गहड़वाल, चंदेल, चालुक्य वंश के शासक जो है वो आपके प्रमुख थे उस समय। और भारत में तुर्कों का आक्रमण जो है वो लगभग 1974 से आपके 1977 के मध्य क्या है होने प्रारंभ आपके हो गए थे। मतलब क्या है, तुर्कों के आक्रमण की अगर बात की जाए ना तो आपके चौहान वंश, तोमर वंश, गहड़वाल वंश, चंदेल जो आपके चालुक्य वंश आपके थे ना, उस समय से ही भारत में क्या तुर्कों का आक्रमण आपकी स्टार्ट हो गया था। और जो ये आक्रमण स्टार्ट हुआ था वो पता है कब से हुआ था? वो आपके 1974 से 1977 के बीच है। खदीजा एक विधवा को बोलते हैं। अच्छा, खदीजा एक विधवा को बोलते हैं। Okay Swadesh, thank you so much यार बताने के लिए। मुझे लग रहा था I think उनके नाम, उनका वाइफ का नाम खदीजा होगा, कोई बात नहीं, चलिए thank you. Khadija बोल रहे हैं, स्वदेश बता रहे हैं खदीजा जो है वो क्या एक विधवा को बोलते हैं आपके। ओके चलिए thank you. आगे बात करते हैं तो क्या 1974 से क्या है, 1974 से 1977 के मध्य होने वाले प्रारंभ हो, हो गए थे, क्या युद्ध जो है प्रारंभ हो गए थे। इसमें महमूद आपके गजनवी और मोहम्मद गौरी के हैं द्वारा किए गए आक्रमण जो है प्रमुख है। एक तो महमूद गजनवी ने आक्रमण किया था और मोहम्मद गौरी ने आक्रमण किया था। मुझे कोई बताएगा सारनाथ पर 17 बार आक्रमण जो है वो किसने किया था? जल्दी से बताओ फटाफट से। मैं किसने आपके 17 बार आक्रमण किया था आपके सारनाथ पर? जल्दी से कमेंट करके बताओ मुझे। विधवा को ये नाम ही है ना I think, जो भी देखो आप इसमें प्लीज़ कंट्रोवर्सी मत करिए। खदीजा जो है वो मुझे अभी कंफर्म नहीं है, मुझे लगा था नाम है और अब और स्वदेश मुझे कंफ्यूज कर रहे हैं, तो अगर कोई किसी को पता हो इस बारे में प्रॉपर क्लियर पता हो कि भाई खदीजा जो है वो क्या है, एक मिनट जो, हाँ तो प्लीज़ मुझे बता देना, ठीक है, उस पर प्लीज़ कंट्रोवर्सी मत करना क्रिएट।
उनका नाम था ना खदीजा। हाँ चलिए कोई दिक्कत नहीं है। कौन थे आपके? महमूद गजनवी ने क्या है सारनाथ पर आपके सत्रह बार सत्रह बार आक्रमण जो है वो आपके किया था। आ जाइए महमूद गजनवी को ही पढ़ लेते हैं भैया, इतना आक्रमण किया था आपके तो। महमूद गजनवी जो है वो तुर्क सरदार, ये कोई आपके मोमडन ही बता सकते हैं कि ये बात सही है या खदीजा किसे कहते हैं, बिकॉज मुझे तो नहीं पता। आमिर अली कह रहे हैं, आमिर अली कह रहे हैं खदीजा एक विधवा महिला को बोलते हैं। ओके आमिर अली, चलिए अब तो मानना पड़ेगा भाई। आगे जी, महमूद गजनवी जो है वो तुर्क सरदार, जिसने क्या है, जिसने पश्चिम एशिया के छोटी सी रियासत गजनी राज की स्थापना जो है वो आपकी की थी और अपने नाम पे ही गजनी राज की स्थापना जो है वो आपकी की थी। उसने क्या है, उसने भारत की धन संपदा के बारे में गाथाएं सुन रखी थी, मतलब हमारे भारत की धन संपदा के बारे में बहुत गाथाएं थी, कहानियां आपकी चलती थी, समझ रहे हो। हाँ आगे जी, आगे बात करते हैं। उसने अपने राज को समुद्र राज बनाने के लिए क्या है, समुद्र सॉरी समुद्र क्या है, समृद्ध राज्य बनाने के लिए, मतलब बहुत अपना समृद्ध राज्य बनाने के लिए क्या कर दिया, सन 1000 से आपके 125 तक भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया, समझ रहे हो ना। मतलब वो एक बार में कुछ लेके नहीं जा पाया, दूसरी बार में कुछ लेके नहीं जा पाया, थर्ड बार में वो लेके गया, फोर्थ बार में, मतलब इतने बार उसे ले जाना पड़ा कि हमारे भारत में इतनी आपकी संपदा थी कि इसे एक बार नहीं, दो बार नहीं, चार बार नहीं, आठ बार नहीं, सत्रह बार आक्रमण करा और सत्रह बार आक्रमण कर किया है। इसका आक्रमण करने के बाद धन दौलत लूटना क्या है, लूट लूट के आपके ले गए। और क्या है, सबसे प्रसिद्ध आक्रमण जो किया है वो आपके सोमनाथ के मंदिर पर आपके किया है और सोना चांदी धन लूट कर जो है वो आपके ले गए थे। क्या ले गए थे? सोना चांदी जो है वो आपके क्या है, धन आपके लूट कर ले गए थे। आगे बात करते हैं, अगला क्या हो जाएगा। यार प्रभजीत ये तो किसी को नहीं पता, मुझे भी नहीं पता। आगे बात करते हैं, अगला क्या हो जाएगा। अब आती है मोहम्मद मोहम्मद गौरी का आ, आती है तो मोहम्मद गौरी आती नहीं है, ये आते हैं, ओके। तो मोहम्मद गौरी की बात करते हैं तो महमूद गजनवी के लगभग 150 वर्ष के बाद, मतलब महमूद गजनवी ने आक्रमण किया उसके 150 वर्षों के बाद, समझ रहे हो ना, 150 वर्षों के बाद अफगानिस्तान की आपकी रियासत गौर का तुर्क शासक आपके मोहम्मद गौरी भारत पर आक्रमण करने आया। मोहम्मद गौरी ने भारत में सबसे पहले आपके 1175 में पंजाब के आपके मुल्लाल शहर पर आक्रमण करके क्या है, सिंध और मुल्तान मुल्तान के आपके अधिकार, मुल्लाल पर अधिकार जो है वो आप ही कर लिया। गौरी का भारत पर आक्रमण का उद्देश्य धन प्राप्ति व इस्लाम धर्म का प्रचार करना था। मतलब क्या है, अब आपके धन संपदा तो लेना ही लेना था और आपकी क्या है, धन संपदा तो लेना ही लेना था और साथ ही साथ क्या था, अब आप लोगों की इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना भी आपके आ गया था, ओके। हाँ, और यही है, यही मोहम्मद गौरी की क्या है, यही मोहम्मद गौरी है जिनका युद्ध किसके साथ हुआ था, पृथ्वीराज चौहान के साथ जो है वो आपके हुआ था। कौन सा, तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था। और क्या है, ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का प्रथम युद्ध और ग्यारह सौ बानवे में तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था, जिसमें क्या है, जिसमें आपके हार गए थे पृथ्वीराज रासो और प्रथम में क्या है, मोहम्मद गौरी जो है वो आपके हार गए थे।
<laughs> वही चीज़ अपने भारत की कहानियाँ, पहले पता है आपको अपने भारत की कहानियाँ बहुत फेमस थी आपके, यहाँ के राजा राज रा, रानियों की कहानियाँ बहुत फेमस थी आपके। एक आप समझ लीजिए, आप एक इमेजिन करिए, सोने की चिड़िया कहा जाता था, समझ रहे हो ना, कितना ज़्यादा समृद्ध हमारा भारत था, कितना ज़्यादा समृद्ध भारत होगा कि यहाँ से आपके मुगल, मुगल जो थे वो भी आपके ले गए, लूट के ले गए, अंग्रेज आए उन्होंने भी लूट लिया, तो समझ रहे हो ना कितना आपके समृद्ध होगा भैया, इतना लूटा गया, इतना लूटा गया, इतना लूटा गया, अभी भी जो है वो आपके है। विधवा बता रहे हैं ओके करिश्मा पांडे फिर मुल्तान है तो मुल्तान कर लेना वहाँ पे यार। मैं कॉफ़ी पी रही हूँ यार, ये भी ठंडी हो जाएगी, अब तो मम्मी लेके नहीं आई गर्म करके, सीरियसली अब ना पिटाई हो जाएगी मेरी और कुछ नहीं होगी। आगे चलिए, पृथ्वीराज चौहान का तुर्कों से संघर्ष जो है वो आपकी किस तरीके से हुआ? तो पृथ्वीराज चौहान पंजाब की ओर अपना राज्य जो है बढ़ाने के लिए सोचने लगे और वहां के शासक मोहम्मद गौरी से उनका युद्ध होना निश्चित हो गया। अच्छा ये बताइए, आपके सिकंदर जो थे उनका आपके अंतिम आक्रमण जो आपके जिस राज्य पर उन्होंने अंतिम आक्रमण किया था वो राज्य कौन सा था? जल्दी मेरा क्वेश्चन सुनना। आपके सिकंदर ने अंतिम राज्य पर आक्रमण जो है वो किया था, वो राज्य कौन सा था? बताओ फटाफट से। हाँ पृथ्वीराज चौहान है यार, कंफ्यूज हो जाता है। अच्छा चलो ओके, कब था, कंफ्यूज मत होइए, पृथ्वीराज चौहान है। ओके चलिए, कौन सा था पता है आपको? ये जिसने गलत बताया ना बहुत पिटोगे। पोरस कह रहे हैं स्वदेश, वाह बेटा वाह। पंजाब था भाई साहब, पंजाब। भूल गए, अभी हाल पढ़ा के लेके आ रहे हैं। सुना दो सौरभ, तुम्हारी बात भी सुन लेते हैं, तुम्हें गुस्सा नहीं आना चाहिए। निशा ले लिया तुम्हारा भी। आगे जाइए। ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच युद्ध हुआ, जिसमें पृथ्वीराज चौहान जीत गए। इसे क्या है, तराइन का प्रथम युद्ध कहते हैं। ग्यारह सौ बानवे में आपके तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ, इसमें आपके पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच हुआ, जिसमें मोहम्मद गौरी जो है वो क्या है, वो आपकी है, वो आपकी जीत गई, चौहान जो है आपके पृथ्वीराज चौहान हार गए। इस हार से मोहम्मद गौरी की जीत से तुर्कों के लिए भारत के द्वार जो है वो खुल गए और भारत में क्या है, भारत में दिल्ली सल्तनत काल की शुरुआत आपके हो गई। फाइनली क्या है यार, ये मुझे नहीं पता, भेज देना मुझे विकास, तुम ये जो सूप बता रहे हो। अरे भाई कहीं भी लिख दो आइडिया, इतना क्यों पड़े हो पीछे। उन्नीस तारीख से।
आगे जाइए, आगे बात करते हैं आपके। घट घट की आवाज़ आ रही है। चलो आ जाओ यार, तुम लोग आवाज़ सुन लेते हो, ये आवाज़ आती है पता नहीं यार। आ जाओ, भारत में क्या है, दिल्ली सल्तनत का स्टार्टिंग करते हैं। आइए दिल्ली सल्तनत की स्टार्टिंग देखते हैं। भैया भर भर के क्वेश्चन है दिल्ली सल्तनत से। क्या है, दिल्ली सल्तनत से भर भर के क्वेश्चन है। सौरभ का इस क्वेश्चन का आंसर दो अगर किसी को पता हो। सौरभ बहुत परेशान है, देखो कितना स्पैम करे जा रहे हैं सौरभ। सौरभ कह रहे हैं मेरी बात सुन लो बस केवल, जबकि इनके सिलेबस इस क्वेश्चन का कोई मतलब नहीं है, लेकिन फिर भी। चलिए आ, आगे आ जाइए। सेवन चैप्टर आ जाता है आपका, स्टार्ट हो जाता है, वो भी है दिल्ली सल्तनत। भैया दिल्ली सल्तनत से भर भर के क्वेश्चन है, भर भर के क्वेश्चन है आपके। कितने कैसे क्वेश्चन है, भर भर के क्वेश्चन है। और यहाँ ये मोस्ट मोस्ट अब तक का इंपॉर्टेंट है आपकी दिल्ली सल्तनत। ओके आज जो समझ लेते हैं और इंपॉर्टेंट टॉपिक जरूर देख लेना है कि वहां से पता चलता है कौन सा चैप्टर कितने नंबर का पूछा गया है। आगे जाइए, सन 1206 से बारह सौ, पंद्रह सौ छब्बीस तक भारत पर शासन करने वाले पांच वंश के सुल्तानों के शासनकाल में दिल्ली सल्तनत या सल्तनत हिंद जो है वो आपकी कहा जाता है। मतलब 1206 से जो है वो आपकी दिल्ली सल्तनत की स्टार्टिंग होती है और 1526 तक जो है वो भारत पर शासन करने वाले कौन है, दिल्ली सल्तनत आपकी शासन करती है। और साथ ही साथ क्या है, साथ ही साथ पांच वंशों के सुल्तानों के शासनकाल को क्या है, दिल्ली सल्तनत या सल्तनत हिंद जो है वो आपके कहा जाता है। ये पांच वंश जो है वो आपके कौन कौन से, आइए देख लेते हैं भैया, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके। हाँ इक्कीस को पार्टी करेंगे हम लोग, हवन करेंगे, हवन करेंगे, वो वाली करेंगे। चलो आ जाओ। सबसे फर्स्ट है गुलाम वंश। सबसे फर्स्ट कौन सा है, सबसे फर्स्ट जो है वो है आपके गुलाम वंश। गुलाम वंश 1206 से स्टार्ट हुआ और 1290 तक चला। दूसरा है खिलजी वंश। खिलजी वंश 1290 से आपके 1320 तक चला। थर्ड है तुगलक वंश। तुगलक वंश 1320 से आपके 1414 तक चला। सैयद वंश आता है, सैयद वंश जो है वो 1414 से आपके 1450 तक चला। और लोधी वंश जो है वो 1451 से 1426 तक चला। इतना याद बहुत अच्छे से कर लेना कायदे से। तुर्क जो है वो आपकी क्या है, गुलाम वंश, आपके खिलजी वंश, तुगलक वंश और आपकी सैयद वंश में तुर्क वंश रहा। उसके बाद आपके अफगान वंश जो है वो आपके आ गया, समझ गए। आ जाओ, बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत मजेदार है आपके। ओके, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है आपका। मैम पीडीएफ अप्रूव कर दीजिए, टेलीग्राम पर पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेज दिया। ओके प्रो का भी प्रो। चलिए मैं कह देती हूँ मैम, बहुत दिनों से सोच रहा था कि जब क्लास होगी तो बहुत डाउट पूछ लूँगा, पर आप बात सुनती नहीं हो यार। प्लीज़ सौरभ मुझे जीमेल कर दो तो मैं वहाँ सुन लूँ, यहाँ क्लास क्यों डिस्टर्ब कर रहे हो, इतनी बड़ी मैराथन है, आपका एक क्वेश्चन है, तो कोशिश करिए कि मुझे जीमेल कर दो, जितने डाउट वाले क्वेश्चन है मुझे जीमेल कर दिया करिए। और जो आप ये मैम को भेजने काम करते हो, मैम केवल पीडीएफ अप्रूव करती हैं, पीडीएफ का काम मैम संभालती हैं, अदरवाइज सारे काम तो मेरे ही हैं। तो आप मुझे जो भी डाउट वगैरह हुआ करे मुझे भेज दिया करिए। ओके चलिए मैं मैम से क्लास के बाद अभी कहती हूँ, आपका अप्रूव कर देंगे, don't worry. Okay अच्छा आगे बात करते हैं। भाई ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके ये चार पांच वंश, और ये पांच वंशों के बारे में आपको डेट पता होनी चाहिए, कब से कौन सा वंश जो है वो आपके रहा है और कौन कौन से वंश के कौन कौन से प्रथम और अंतिम राजा रहे, ये तो हमें पता ही पता होना चाहिए। ओके यार सौरभ देख नहीं पाई हूँ, भेज दूंगी, इतने इतना इतना गुस्से में क्यों आ रहे हो तुम, अग्रेसिव क्यों अग्रेशन क्यों दिखा रहे हो भैया? आज आगे बात करते हैं गुलाम वंश या दास वंश। गुलाम वंश को दूसरे नाम से जाना जाता है जो कि है दास वंश। अरे प्रभात यार सच में टाइम नहीं मिल रहा, कैसे चेक कर लूँ? आ जाओ सब कुछ चेक कर लूंगी, परेशान मत हो, भेजते रहो वहाँ जीमेल पे, एक दिन खोलूंगी सब चेकआउट कर लूंगी। ओके don't worry, आप देखते रहो कितना कितना मुश्किल अभी मैं इतनी टाइम मिल पा रहा है, मैं आप ही की ले पा रही हूँ मैराथन। गुलाम वंश या दास वंश की बात करते हैं तो गुलाम डायनेस्टी कहा जाता है, जो कि 1206 से आपके 1290 तक जो है वो आपकी चली है। कब से? 1206 से आपके 1290 तक जो है वो आपकी चली है। कितने वर्षों तक चली है आपके? आपकी ये चली हुई है आपके टोटल कितने वर्षों तक चली है? अगर हम बात करते हैं गुलाम वंश और दास वंश जो है वो कब तक कितने वर्षों तक आपकी चली है, जल्दी से बताओ फटाफट से, कितने वर्षों तक आपके गुलाम वंश ने जो है वो आपके शासन किया था? ये आपकी अगर देखा जाए, क्या देखा जाए, अगर देखा जाए तो क्या है आपके नब्बे वर्षों समथिंग, आपके छियासी वर्ष से आपके नब्बे वर्षों तक, सॉरी चौरासी या नब्बे वर्षों तक जो है वो आपके शासन जो है वो इन्होंने किया है। कितने? चौरासी या नब्बे वर्षों तक शासन जो है वो आपकी किया है। आगे बात कर देते हैं, सबसे फर्स्ट जो है वो है आपकी कुतुबुद्दीन ऐबक, जो कि 1206 से 1210 तक इन्होंने शासन आपके कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया है। फिर है आपके इल्तुतमिश, जिन्होंने 1211 से 1236 ईस्वी तक आपके शासन किया है। थर्ड आते हैं रजिया सुल्तान भैया। रजिया सुल्तान के बारे में जरूर पढ़ के जाना भैया, बहुत इंपॉर्टेंट है ये रजिया सुल्तान, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपकी पहली महिला शासक आपकी गुल इसमें दिल्ली सल्तनत में रही थी, वो थी रजिया सुल्तान। 1236 से आपके 1240 जो है वो आपकी आ जाती है। और फिफ्थ जो है वो है गयासुद्दीन बलबन, बारह सौ पैंसठ से बारह सौ आपके छियासी वर्षों तक शासन जो है वो आपकी किसने किया है? गयासुद्दीन बलबन ने किया है। मतलब अगर देखा जाए तो अंतिम शासक जो है वो गयासुद्दीन बलबन ही आपके माने जाएंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग, थोड़ा और चीज़ें जो है वो देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में। किसके बारे में? कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में बात करते हैं तो कुतुबुद्दीन ऐबक से क्वेश्चन आया है 2017 में। शासनकाल की बात करते हैं तो 1206 से आपके 1210 ईस्वी तक क्या है कुतुबुद्दीन ऐबक का शासन जो है वो आपके चला हुआ है। अब बात करते हैं सल्तनत काल में आपके तुगलक तुगलस्तान में प्रथा थी कि वहां के होशियार युवकों को युद्ध व कार्यों का प्रशिक्षण देकर क्या है बेच दिया जाता था, और इसलिए इन्हें गुलाम आपके कहते थे। क्या था आपके तुगलस्तान में क्या है एक प्रथा चलती थी कि वहां के जो अच्छे होशियार बच्चे हुआ करते थे, आपके लड़के हुआ करते थे, उनको क्या है उनको कार्यों का प्रशिक्षण, उनको कार्य सिखा के क्या कर दिया जाता था, बेच दिया जाता था। और बेच देने के बाद क्या है आपके राजा उन्हें गुलाम बना लेते थे, इसलिए उनको गुलाम वंश जो है वो आपके कहा जाता था। क्या कहा जाता था? गुलाम वंश जो है वो आपके कहा जाता था। आगे बात करते हैं गुलाम वंश की स्थापना जो है 1206 ईस्वी में आपके कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो है वो आपकी की थी। और क्या है, वह मोहम्मद गौरी का गुलाम था। किसका गुलाम था? जो आपके कुतुबुद्दीन ऐबक थे वो आपके मोहम्मद गौरी के गुलाम थे। इससे एक चीज़ पता चलती है, क्या पता चलती है पता है आपको? अगर आप कहीं किसी कंपनी में अगर क्या है, किसी कंपनी में अगर आप क्या है, अगर आप साइड वर्कर का काम करते हो तो एक दिन आपकी भी कंपनी खड़ी हो सकती है। ये पता चलता है आपको इससे कि आपकी जो आपके कुतुबुद्दीन ऐबक थे वो मोहम्मद गौरी का गुलाम था, लेकिन आप दे, आज देख रहे हो आज राजा बन गए हैं कुतुबुद्दीन ऐबक। और साथ ही साथ क्या है, गुलाम वंश या दास वंश की आपकी क्या है स्थापना भी आपकी कर दी है। ओके, समझ रहे हो? तो देख रहे हो आपको कभी भी क्या है, कभी भी आपको हार नहीं माननी चाहिए कि आप कुछ कर नहीं पाएंगे। आप बहुत कुछ जो है अपने जीवन में कर सकते हो। आप अगर देखा जाए तो एक नीचे से कितने ऊपर तक आप उठ सकते हो। आगे जी आगे बात करते हैं, हमें इस एग्जाम्पल से पता चलता है। ओके, आप हो कहाँ ये मैटर नहीं करता, आप आपको जाना कहाँ है ये बहुत मैटर करता है। <laughs> चलो आज आगे बात करते हैं। दिल्ली सल्तनत ने क्या है, दिल्ली सल्तनत में प्रथम वंश आपका गुलाम वंश था। गौरी की मृत्यु के बाद ऐबक जो है वो दिल्ली का शासक बना। ऐबक ने अपनी राजधानी जो है वो लाहौर बनाई थी। क्या बनाई थी? राजधानी जो है वो आपकी लाहौर बनाई थी। ऐबक को दान प्रवृत्ति होने के कारण क्या है आपके लाख बख्श कहा जाता था। क्या कहा जाता था आपके ऐबक को? कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श कहा जाता था क्योंकि इन्हें दान करने में बड़ा मजा जो है वो आपके आता था। ऐबक को भवन निर्माण का बहुत शौक था, इसलिए क्या है, इसलिए दिल्ली का कुव्वत आपके उल इस्लाम जो है वो क्या है, इस्लाम मस्जिद एवं अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा जो है मस्जिद बनवाई है। किसने? कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाई है। कुतुब मीनार की स्टार्टिंग या नींव जो है वो भी आपके कुतुबुद्दीन ऐबक ने रखी है। लेकिन मुझे बताया कोई कि कुतुबुद्दीन को कम ए, कुतुब मीनार को कंप्लीट कराने वाले राजा जो है वो कौन थे? बताओ फटाफट से। आपके ढाई ढाई दिन का झोपड़ा आपके कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद आपकी किसने बनाई? कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाई। साथ ही साथ कुतुब मीनार की नींव जो है वो भी कुतुबुद्दीन कुतुबुद्दीन ऐबक ने रखी। लेकिन कुतुब मीनार को कंप्लीट कराने वाले कौन है? जल्दी से मुझे बता दो फटाफट से। वेरी गुड, इल्तुतमिश ने क्या किया? इल्तुतमिश ने कुतुब मीनार, कुतुब मीनार को आपकी कंप्लीट जो है वो आपकी कराया कराया। आके बात करते हैं, ऐबक की मृत्यु जो है वो 1210 ईस्वी में आपके चौगान पोलो खेलते हुए आपके हो गई थी। चौगान को हम लोग क्या है इंग्लिश में पोलो आपकी कहते हैं, याद है आपको? एक बॉल होती है, एक आपके एक पोलो का एक स्टिक आती है, उससे क्या है, उससे हम लोग खेलते हैं। तो आपकी क्या है पोलो खेलते समय घोड़े से गिरकर जो है वो आपके हो गई थी। और ऐबक को आपके लाहौर को में दफनाया गया था। कहाँ पर? लाहौर में आपके दफनाया गया था, समझ रहे हो? ऐबक की मृत्यु के बाद 1210 में, कब है 1210 में? ये 1210 में लिखा कैसे, ये मुझे खुद समझ में नहीं आ रहा है। <laughs> 1210 जो है क्या है आपके, एक सेकंड रुको जरा, बीस दस है या बारह सौ दस है, ये मुझे कंफर्म करने दो भैया। बारह सौ दस है ये, ये पता नहीं मैंने कैसे लिखा है इसको। बारह सौ दस कर लो फटाफट से, बारह सौ दस होगा ये आपके। बारह सौ दस में आपके आराम शाह को क्या है शासक बनाया है। और उसने क्या, उसने सिर्फ आठ महीने ही आपके शासन किया था। क्या किया था? केवल आठ महीने जो है वो आपके शासन जो है वो आपके किया था। आगे बात करते हैं, अगला है इल्तुतमिश। इल्तुतमिश जो है वो क्या है दो हज़ार अठारह में इल्तुतमिश से भी क्वेश्चन आपका पूछा गया।
इल्तुतमिश ने जो शासन किया है वो आपके 1211 से 1236 ईस्वी तक जो है वो आपके शासन जो है वो आपके किया है। मतलब आप कह सकते हो 24 वर्षों तक शासन जो है वो आपके किया है, 23-24 वर्षों तक। आराम शाह की आपकी हत्या करके क्या कर दिया इल्तुतमिश ने आपके 1211 में क्या किया, दिल्ली की गद्दी पर आपके बैठ गए। दिल्ली की गद्दी के लिए ना भाई साहब जो युद्ध हुए ना, जो युद्ध हुए हैं गजब के युद्ध हुए। दिल्ली की आपकी सल्तनत जो है वो सबसे ज़्यादा अब तक, अब तक की फेमस सल्तनत है। मतलब अगर मुगल साम्राज्य की आपकी सल्तनत की बात की जाए तो सबसे पहले दिल्ली की सल्तनत ही आपको याद आती है, क्योंकि लाल किला जो आप देखने जाते हो, कुतुब मीनार जो आप दिल्ली में घूमने जाते हो, ये सब चीज़ें जो है वो क्या है, वो मुगल साम्राज्य की ही then है, क्योंकि इन्होंने ही आपके बनवाया हुआ है। और जो आपकी क्या है, जो इतनी इतनी बड़ी मस्जिदें हैं जो आपकी दिल्ली में है, दिल्ली ऐसे ही नहीं आपके इतना बड़ा साम्राज्य बन गया है। दिल्ली में आपके इतने वर्षों तक क्या है राज्य जो है वो आपके किया गया है, तब जाके आपके हुआ है। ओके, हाँ, जो कि आपके दिल्ली के सुल्तान इस टाइम आपके केजरीवाल जी हैं आपके। तो आराम शाह की आपकी हत्या करने के बाद इल्तुतमिश ने 1211 में क्या कर दिया, दिल्ली की गद्दी पे बैठ गए। अब क्या है, अब इल्तुतमिश ने आपकी कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा जो आपकी आधी निर्मित जो आपकी इमारत थी ना कुतुब मीनार, उसका निर्माण जो है वो आपके पूरा करा दिया। और 26 वर्षों तक क्या है दिल्ली पर शासन जो है वो आपके किया था। क्या किया था, 26 वर्षों तक जो है वो दिल्ली पर आपके शासन किया था। इल्तुतमिश ने अपनी सल्तनत को कुछ प्रांतों में जो है वो आपके बांट दिया था, जिसे आपकी इक्ता कहते थे। क्या कहते थे, जिसे इक्ता जो है वो कहा जाता था। और इल्तुतमिश ने क्या है भू राजस्व से संबंधित इक्ता प्रथा की शुरुआत भी की थी। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भैया इल्तुत आपकी इक्ता प्रथा की शुरुआत जो है वो आपकी कैसे हुई थी। अरे मैं ये कब कह रही हूँ कि भैया लाल किला जो है वो आपके इन लोगों ने बनवाया, मैं कह रही हूँ कि आपकी क्या है, आपके मुस्लिम सल्तनत के द्वारा ही ये क्या है, मुस्लिम साम्राज्यों के द्वारा ही लाल किला जो है बनवाया गया। ओके, मैं ये कह रही हूँ, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि इन्हीं लोगों ने बनवाया है। <laughs> आगे जाइए, आ जाइए, आगे बात करते हैं तो क्या है आपकी इल्तुतमिश ने आपके भू राजस्व से संबंधित इक्ता प्रथा की आपकी शुरुआत जो है वो आपकी की थी। इल्तुतमिश ने आपके 40 गुलाम तर्क सरदारों को के दल को क्या है स्थापना की, जिसका नाम इन्होंने तुर्कान ए चहल चहलगामी जो है वो आपके रखा था। 40 गुलाम तर्क तुर्क आपके सरदारों क्या है, तुर्क सरदारों के आपके दल की स्थापना की थी, जिसे आपके तुर्कान ए चहलगामी गानी जो है वो आपके रखा था। आगे बात करते हैं आपके, आगे आगे बात करते हैं भैया ये कम की ओर बढ़ रहे हैं, सहीबा खुरान सीबा कुरैशी, तो यार ये आप इसको अच्छे से देखोगे तो ईशा पूर्व लिखा हुआ है आपके। आगे बात करते हैं इल्तुतमिश की, हम लोगों ने बात कर ली थी, इल्तुतमिश के भी नीचे आ जाते हैं। तो इल्तुतमिश के बाद क्या है, उनका पुत्र जो है वो आपके रुकनुद्दीन आपके फिरोज जो है वो गद्दी बैठा। कौन? रुकनुद्दीन फिरोज जो है वो आपकी गद्दी बैठा, परंतु क्या हुआ, वो एक अयोग्य शासक जो है वो आपके घोषित हुआ हो गया। और तुर्की क्या है, तुर्की अमीरों ने आपके रुकनुद्दीन को हटाकर क्या है रजिया को आपके सिंहासन पर बैठा दिया। यहाँ आती है क्या है दिल्ली सल्तनत की एक क्या है, एक स्त्री एक आपकी अगर बात की जाए क्या है आपके स्त्री जो आपके राजा बनी है उसकी बात यहाँ पे की गई है, वो है आपकी रजिया सुल्तान। भैया रजिया सुल्तान का जो शासन रहा है ना, अमेजिंग शासन रहा है, क्योंकि रजिया सुल्तान अगर आप लोगों ने नाटक देखा होगा, सीरियल एक आता था आपके रजिया सुल्तान, तो रजिया सुल्तान ने बहुत सारी प्रथाओं को जो है वो बहुत दूर किया था। रजिया सुल्तान एक स्त्री के तरीके नहीं बैठती थी सिंहासन पे, रजिया सुल्तान एक आपके पुरुषों के तरीके जो है वो शासन करती थी आपकी गद्दी पर बैठकर। और उस समय आपके जिस तरीके से आपके मुस्लिम साम्राज्य में आपके जो पर्दा प्रथा इतनी तेजी के साथ है, उसको उस समय आपको सोचो ना कितनी ज़्यादा पर्दा प्रथा होगी, तो उस समय आपके रजिया सुल्तान का बैठना तो अपने आप में कितनी बड़ी वो रही होगी कि हाँ आज के टाइम में तो बहुत ईजी हो गया है अब तो। और क्या है, रजिया सुल्तान जो थी वो कौन, वो इल्तुतमिश की ही बेटी थी आपकी, ओके, इल्तुतमिश की ही आपकी बेटी थी। अब बात करते हैं 2021 में रजिया सुल्तान से क्वेश्चन आए हैं, आने भी चाहिए। रजिया सुल्तान से क्वेश्चन आए हैं कि भाई बारह सौ छब्बीस से आपके 1240 तक क्या है रजिया सुल्तान ने आपके क्या क्या आपके राज जो है वो किया है। लेकिन आप ये सोचो ना, एक कोई लड़की अगर सिंहासन में बैठ रही है तो फिर भाई लड़के तो नहीं बर्दाश्त करने वाले। और फिर अभी तो छोड़िए, अब तो बहुत ज़्यादा हम लोग एजुकेटेड हो गए हैं तो हम लोग लड़के और लड़कियों में इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं करते। ये तो आपके बारह सौ छत्तीस ईस्वी की बात है भैया, बारह सौ छत्तीस, आप सोच रहे हो कितने पीछे चले जाइए। उस समय तो भाई रजिया सुल्तान किसी को भाई ही नहीं, कुछ लोगों ने रजिया सुल्तान का सपोर्ट किया और कुछ लोगों ने रजिया सुल्तान क्या है अपोजिशन भी किया। तो बारह सौ छब्बीस की बात है, क्या है बारह सौ छत्तीस ईस्वी में क्या है रजिया दिल्ली की गद्दी पर जो है वो आपकी बैठ गई और क्या है और सुल्तान जो है वो कहलाने लगी। तो इसीलिए रजिया सुल्तान कहा जाता था, सुल्तानी नाम नहीं रखा गया, सुल्तान नाम ही रखा गया। जैसे कि आपके जो राष्ट्रपति है उनका नाम राष्ट्रपति है, वो आपकी मुर्मू लेडीज बैठेंगी या कोई जेंट्स बैठेगा, उस पद का नाम तो सुल्तान आपके क्या है आपके राष्ट्रपति ही रहेगा। वैसे ही सुल्तान जो है वो क्या है पद का नाम तो सुल्तान ही रहा, वहाँ लड़की बैठे या लड़का बैठा, समझ गए। तो इसी तरीके से क्या है आपके रजिया सुल्तान इन्हें कहा गया। अब बात करते हैं बारह छत्तीस में रजिया दिल्ली की सल्तनत पर बैठ गई आपके और इन्हें सुल्तान कहा जाने लगा। रजिया बेगम प्रथम मुस्लिम महिला थी जिन्होंने शासन की बागडोर संभाली थी, समझ रहे हो, रजिया बेगम बेगम इनका नाम था और ये क्या ये प्रथम मुस्लिम महिला थी जिन्होंने क्या है शासन की बागडोर जो है वो संभाली थी। रजिया बेगम के बेगम के नाम से नहीं जानते नहीं, रजिया सुल्तान के नाम से ज़्यादातर लोग जानते हैं आपके, ओके। हाँ आगे बात करते हैं, अगला क्या हुआ, अब आगे बहुत अच्छे स्टेप्स आए। क्या हुआ आपके रजिया के शासन में क्या है प्रांतों के सरदारों और 40 जो आपके तुर्क सरदारों ने क्या है दल के बीच में संघर्ष जो है वो आपके होने लगा। दो दल आपस में ही लड़ गए भैया, और ये दल क्या है, ये दल किसी महिला के अधीन आपके अंडर में काम करने को तैयार ही नहीं हो रहे थे। ये कह रहे थे हम किसी महिला के अंडर में काम नहीं करेंगे भाई, क्या है महिला कोई हम पे शासन नहीं कर सकती। फिर क्या था भाई, फिर तो कुछ होना ही था। फिर रजिया ने क्या है, रजिया ने पर्दा प्रथा का त्याग कर दिया। रजिया बोली अब मैं पर्दा, रजिया पहले आपका अपना मुंह बांध के आती थी, क्या है मुंह बांध के प्रॉपर, अगर आप लोगों को सीरियल में देखा होगा तो पर्दा प्रथा करके, जैसे कि आप मोमडन्स में अभी भी लेडीज हैं आपके वो बुरखा पहनती ना, वैसे ही क्या ये अपना फेस कवर करके आती थी पहले, क्योंकि इनके यहाँ पर्दा प्रथा बहुत होता है। तो फिर क्या है रजिया सुल्तान पर्दा प्रथा का करके आती थी। तो भाई जैसे ही महिला को क्या है महिला के अधीन काम करने से मना कर दिया दलों के लोगों ने, रजिया सुल्तान ने पर्दा प्रथा को त्याग दिया। और क्या है और पुरुषों की तरह बिल्कुल आपके जेंट्स की तरह क्या है चोगा, चोगा या कावा आप ये कहते हैं, चोगा या आपके कावा और कुल्हा है मतलब टोपी को पहनकर राज दरबार में खुले मुंह जो है वो आपके जाने लगी। सोच रहे हो उस समय आप कितनी बड़ी बात होती है जब क्या है जब आपके सोच रहे हो ना।
उस समय आपकी कितनी बड़ी बात होगी, रजिया सुल्तान जो आपके पुरुषों के तरीके कपड़े पहन के आपकी जाती थी और पूरा मुंह खोल के जो है वो आपकी जाती थी। तो, तो गैर तुर्कों के सामंत बनाने के कारण क्या है, तुर्की अमीर रजिया के विरुद्ध हो गए और क्या है, रजिया को बंदी बनाकर क्या है, मुजुद्दीन आपके बरहाम साय को क्या है बैठा दिया। क्या कर दिया, मुजुद्दीन आपके बरहाम साय को आपके बिठा दिया गया राजगद्दी पर, कौन सी आपकी दिल्ली की सल्तनत की गद्दी पर, और आपके रजिया को बंदी बना दिया गया। लेकिन आगे बात करते हैं, रजिया की हत्या जो हुई है वो क्या है, वो तेरह अक्टूबर आपके 1940 में आपके हो गई और क्या है, डाकुओं के द्वारा करा दी गई। क्या है, डाकुओं के द्वारा कर दी गई है, लोगों के द्वारा आपकी करा दी गई, समझ गए। हाँ वही चीज़ आपके रजिया ने कहा, रुको अब मैं समझाती हूँ बहुत अच्छे कायदे से, आपको बहुत हो गया। आगे बात करते हैं आपकी क्या है, गयासुद्दीन बलबन जो है वो आप कौन है, अब ये आपके गयासुद्दीन बलबन जो है वो कैसे आ गए आपके। आगे बात करते हैं क्या है, अब बात करते हैं गयासुद्दीन आपके बलबन की। तो बलबन क्या है, ये आपके 1200 आपके पैंसठ से क्या है 1200 आपके छियासी तक का जो राज्य किया है वो गयासुद्दीन बलबन ने ही आपके किया है। ओके, किसने किया है, गयासुद्दीन बलबन ने ही आपके किया है। बलबन का जो वास्तविक नाम था वो था बराउद्दीन आपके, क्या था, बलबन का जो वास्तविक नाम था वो था बराउद्दीन आपके था। और बलबन आपके बारह सौ छियासठ ईस्वी में गयासुद्दीन बलबन के नाम से क्या है, दिल्ली की गद्दी पर जो है वो आपके बैठ गए। अब भाई बलबन क्या है, बल, बलबन आपके मंगोलों के आक्रमण से दिल्ली की रक्षा की और राज दरबार में क्या है, सिजदा या सुल्तान को आपके झुककर प्रणाम या पो पैबोश आदर प्रणाम प्रथा को प्रारंभ बलबन ने ही किया था। भाई बलबन बोले कि देखो ऐसा है कि जब भी आप, आप लोग राज दरबार में आओगे ना तो क्या है, सुल्तान को ना सिर झुकाकर क्या है प्रणाम करोगे, समझ गए, झुककर प्रणाम करोगे, जिसे बोलते हैं सिजदा, आपके मोमडन वर्ड है सिजदा। फिर क्या है, आदर और प्रणाम करोगे बोलते हैं पैबोश आपकी। तो इस प्रथा का प्रारंभ जो है वो बलबन ने ही किया था, ये याद रखना। आगे बात करते हैं, बलबन ने फारसी रीति रिवाज पर आधारित आपके नवरोज उत्सव को आपके प्रारंभ जो है वो भी आपके कराया था। आगे बात करते हैं, नसीरुद्दीन महमूद, महमूद ने बलबन को आपके उलूग खां की उपाधि जो है वो भी आपके दी थी। ओके, आगे बात करते हैं और क्या क्या हो गया भैया। बलबन ने दरबार में फारसी के प्रसिद्ध कवि जो है वो अमीर खुसरो, जानते हो अमीर खुसरो को, और क्या है, और जो आपके अमीर हसन, हसन आपके रहते थे, क्या थे आपके बलबन के दरबार में ही जो फारसी के प्रसिद्ध कवि थे ना अमीर खुसरो और अमीर रहमान, अमीर हसन, ये भी क्या है, ये भी आपके बलबन के दरबार में रहते थे। और यह है गुलाम वंश का अंतिम शासक जो है वो क्या है, समोद्दीन आपके कुमुर कैमुर्स जो है वो आपके हुआ है। क्या है, गुलाम वंश के जो अंतिम शासक थे वो कौन थे, वो आपके समोद्दीन आपके कैमुर्स जो है वो आपके हुए हैं। आगे बात करते हैं भैया, आप स्टार्ट हो गया किसका, अब आ गया आपके खिलजी वंश। कौन आ गया, आप खिलजी वंश जो है वो आ गया। तो फटाफट से मुझे ये बता दो, हाँ अब मुझे जल्दी से ये बता दो फटाफट से कि आपका जो आपका प्रथम प्रथम वंश था गुलाम वंश, उसके आपके सबसे प्रथम राजा कौन थे, सबसे बड़े सुल्तान जो है वो कौन थे, सबसे प्रथम सुल्तान और सबसे अंतिम सुल्तान बताइए फटाफट से।
जल्दी कमेंट करो फटाफट से, मुझे क्वेश्चन के आंसर बहुत तेजी से देते रहिए आप लोग, because बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर हमारी दिल्ली सल्तनत के बाद क्या है, दिल्ली सल्तनत के बाद फिर हमारी कहानी जो है ये आपकी ये वाली खत्म होगी, कुछ नया हम लोग आपके पढ़ेंगे आपके। दिल्ली सल्तनत तो एक टॉपिक और है। मैम स्कूटनी का रिजल्ट, अंसी डोंट वरी, स्कूटनी का रिजल्ट जो है वो अभी नहीं आया और पता भी नहीं है कब तक आएगा। कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो कौन है, वो आपके प्रथम और आपके अंतिम कौन है, अंतिम, अंतिम जो है वो गयासुद्दीन बलबन है। ओके, क्या है, गयासुद्दीन बलबन भी आप कह सकते हो, या फिर आप क्या कह सकते हो, या फिर आप कह सकते हो कि कौन है, या फिर आप कह सकते हो कैमूर से आपके हैं, समुद्दीन कैमूर जो है वो गुलाम वंश के अंतिम शासक जो है वो आपके हैं। ओके, कैमूर को माना था। अब बात करते हैं खिलजी वंश आ गया। भाई खिलजी वंश की बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, 2020 में क्वेश्चन आया है। दो बारह सौ नब्बे से लेकर आपके तेरह सौ बीस तक का जो शासन है वो किसने किया, वो आपके खिलजी वंश में ही आपके हुआ है। और इसमें दो राजा हुए, एक तो जलाल जलालुद्दीन आपके खिलजी और दूसरा अलाउद्दीन खिलजी, जिनके बारे में आप लोगों ने अकबर सीरियल में जरूर देखा होगा। क्या है, जलालुद्दीन खिलजी और आपके है अलाउद्दीन खिलजी की बात करें तो जलालुद्दीन खिलजी ने आपके केवल छः वर्षों तक ही शासन किया, बारह सौ नब्बे से बारह सौ छियानवे तक, जबकि अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया, बारह सौ छियानवे से आपके तेरह सौ सोलह आपके तेरह सौ सोलह क्या है, तेरह सौ सोलह वर्षों तक शासन जो है वो आपकी क्या है, तेरह सौ सोलह ईस्वी तक शासन जो है वो आपकी क्या है, मतलब आप तो एक तरीके से कह सकते हो कि आपके बीस वर्षों तक शासन जो है वो अलाउद्दीन खिलजी ने आपके किया है। अब बात करते हैं जलालुद्दीन खिलजी की, बारह सौ नब्बे से लेकर बारह सौ छियानवे छह वर्षों का शासन जो है वो आइए देखते हैं क्या शासन किया है इन्होंने। गुलाम वंश के शासन को आपके समाप्त करके तेरह जून उन्नीस सौ बारह सौ नब्बे को जलालुद्दीन खिलजी ने आपके खिलजी वंश की स्थापना जो है वो आपकी कर दी और छह वर्ष तक क्या है शासन किया। इसने आपके खिलोखेरी को अपनी राजधानी जो है वो बनाया और क्या है एक ये एक अयोग्य और दुर्बल शासक थे। क्या है जलालुद्दीन अपने आप को समझते बहुत थे, लेकिन क्या है लेकिन क्या है लेकिन ये आपके आपके क्या थे, एक आपके दुर्बल शासक थे। आगे बात करते हैं, वो आपके क्या है, वो आपके उन्हीं का नाम है आपके। ओके, क्या है सो में वो उन्हीं का नाम है आपके, कैमूर को आपके काकूबाद भी कहते हैं आप, कैसा कुछ समथिंग है। आगे बात करते हैं अगला क्या है आपके जलालुद्दीन की हत्या जो है वो बारह सौ छियानवे ईस्वी में जो है उनके भतीजे और दामाद आपके अलाउद्दीन खिलजी ने ही कर दी। समझ रहे हो, मतलब आपके दामाद और आपके भतीजे जो है वही हत्या कर रहे हैं, यहाँ पे अलग ही सीन चल रहा है। तो जलालुद्दीन की हत्या जो है बारह सौ छियानवे ईस्वी में आपके उनके भतीजे और दामाद ने कर दी और क्या है इलाहाबाद में कर दी। कहाँ कर दी, इलाहाबाद में कर दी। इलाहाबाद तो हम सब जानते ही हैं आपके। आगे बात करते हैं अब अलाउद्दीन आपके आ गए, इसीलिए छह वर्षों तक उनका शासन चला। अलाउद्दीन जो है इनका आपकी क्या है, इनका जो शासन जो है वो आपके बीस वर्षों तक चला। बारह सौ छियानवे से तेरह तेरह सौ सोलह ईस्वी तक जो है इनका शासन जो है वो आपके चला। ओके, आगे बात करते हैं, आगे क्या बाईस अक्टूबर उन आपके बारह सौ छियानवे ईस्वी में अलाउद्दीन दिल्ली का क्या है सुल्तान जो है वो बना। इनके क्या है, इनके बचपन का नाम जो है वो अली था, या आपके गुलूशाय, गुलूशाय भी इनको कहते हैं। घोड़ा दागने, स्थायी सेना रखने, सैनिकों का हुलिया आपके लिखने, क्या है हुलिया लिखने, नकद वेतन की प्रथा की शुरुआत जो है वो अलाउद्दीन खिलजी ने ही आपकी स्टार्ट की थी। साथ ही साथ सिकंदर ए सामी सानी की उपाधि से क्या है स्वयं को विभूषित कर लिया था, खुद को ही उपाधि दे रखी थी, वो भी कौन सी, सिकंदर ए सानी की उपाधि दे रखी थी। अलाई दरवाज़ा क्या है? अलाई दरवाज़ा सुना है आपके? जम्मत जम्मत खाना मस्जिद, सीरी का आपके क्या है? किला, हजार खंबा महल का निर्माण जो है वो भी आपके अलाउद्दीन खिलजी ने ही जो है वो आपकी करवाया है। साथ ही साथ बात बात करते हैं, अलाई दरवाज़ा जो है वो इस्लामी वास्तुकला का रत्न जो है वो कहा जाता है। कौन सा दरवाज़ा? अलाई दरवाज़ा जो है वो इस्लामी वास्तुकला का रत्न जो है वो आपके कहा जाता है। आपके कर भी लगाए थे, आपके चराई कर है, आपके गद्दी कर है, इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, तो इसको छोड़ दो, आगे जाइए, आगे बात करते हैं। आप बात करते हैं क्या है आपके, पढ़ लो चाहे आप चराई कर की बात करते हैं तो ये क्या, ये दारू पशुओं पर लगाया गया था। गद्दी कर जो है वो घरों में झोपर आपके अलाउद्दीन के समय, अलाउद्दीन खिलजी के समय भारत पर क्या है, मंगोलों ने आपके छह बार आक्रमण जो है वो आपके किया था और अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु जो है वो पाँच जनवरी 1316 में जो है वो आपके हो गई थी। अब जब आपके अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु हो गई तो भाई अब क्या होगा आगे? अब आपके आते हैं कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी। इनको इन्होंने क्या है, इन्होंने आपके 16 से 20 तक मतलब चार वर्षों तक जो है वो आपके केवल शासन किया था। 1316 में आपके दिल्ली सिंहासन पर बैठा और 1320 में मुबारक के वजीर खुशारों ने इनकी हत्या कर दी। क्या है, यहाँ जो शासन हो रहा है ना वो हत्या हत्या कर करके हो रहा है। ओके, क्या है यहाँ पे अगर देखा जाए ना, अगर देखा जाए ना तो यहाँ एक दूसरे की हत्या कर करके लोग शासन पर गद्दी पे जो बैठे हैं वो हत्या कर करके बैठे हैं। अगर देखा जाए वंश तो बहुत ही कम चले हैं, लेकिन हत्याएं ज़्यादा हुई हैं यहाँ पे। क्या हुई हत्याएं जो है वो आपकी ज़्यादा हुई हैं। आगे बात करते हैं आपके अगला देखते हैं, अगला जो है वो आपकी क्या है, गयासुद्दीन तुगलक, मतलब यहाँ पे आपके तुगलक वंश की स्थापना जो है वो आपकी हो जाती है। यहाँ से फिर से आपके 2020 में क्वेश्चन पूछा गया कि तुगलक वंश की आपकी स्थापना कब हुई, तो 1320 से आपके 1413 तक। कब तक? 1320 से आपके 1400 आपके 13 तक जो आपके शासन रहा है वो तुगलक वंश का शासन जो है वो आपके रहा है। आगे बात करते हैं, टेलीग्राम की आईडी बता दो भैया, It's Okay Classes के नाम से हर जगह आपको मिल जाएंगे, गूगल आपके और उसके बाद यूट्यूब, आप जहाँ भी ढूंढोगे टेलीग्राम हर जगह It's Okay Classes के नाम से आपको अपनी फैमिली मिल जाएगी। अब बात करते हैं तुगलक वंश की, तो भैया सबसे पहले गयासुद्दीन आपके तुगलक आते हैं, फिर मोहम्मद बिन तुगलक आपके आ जाते हैं, फिर फिरोजाबाद आपके फिरोज शाह आपके तुगलक आ जाते हैं। तो गयासुद्दीन तुगलक जो है वो 1320 से आपके 1325 तक रहते हैं। 1325 से लेकर 1351 तक जो है वो मोहम्मद बिन तुगलक रहते हैं। फिरोज शाह तुगलक जो है 1351 से आपके 1388 तक जो है वो आपके रहते हैं। लेकिन 1388 के बाद का सीन क्या है वो अभी हम लोग समझेंगे, आगे आ जाइए। गयासुद्दीन तुगलक की बात, तुगलक की बात कर लेते हैं कि भैया ये कौन थे, इन्होंने 1320 से आपके 1325 पाँच सालों तक शासन जो है वो आपके किया था। आइए देखते हैं आपके क्या है। खुसरो खां को पराजित कर दिया। इन्होंने भी क्या कर दिया, इन्होंने जो खुसरो खां थे ना आपके, इन्होंने उनको पराजित कर दिया जो आपके वो थे। खुसरो खां को पराजित करके इन्होंने क्या है, गाजी मलिक या तुगलक गाजीसुद्दीन के नाम से आपके 1320 में क्या है, दिल्ली की सिंहासन पर बैठ गए आपके कौन, गयासुद्दीन तुगलक। किस नाम से, तुगलक गाजीसुद्दीन या फिर मालिक के, आपके गाजी मलिक के नाम से आपके हो गए। ओके, नहरों का निर्माण कराने वाले गयासुद्दीन प्रथम शासक थे। कौन थे आपके नहरों का निर्माण कराने वाले जो गयासुद्दीन तुगलक थे ना, गयासुद्दीन, ये प्रथम शासक थे। कौन थे, प्रथम शासक थे। तेरह ईस्वी में क्या है, 1325 ईस्वी की बात है कि 1325 में आपके बंगाल के अभियान से लौटते समय इनकी मृत्यु हो गई। किनकी? गयासुद्दीन तुगलक की मृत्यु जो है वो क्या है, वो आपकी हो गई। नहरों का निर्माण कराने वाले गयासुद्दीन तुगलक जो है ये प्रथम शासक थे, ये बात जरूर याद रखना। आगे बात करते हैं, अब बात करते हैं आपके मोहम्मद बिन तुगलक की बात करते हैं। क्या है, मोहम्मद बिन तुगलक से आपके 2018 में क्वेश्चन क्वेश्चन पूछे गए हैं, 2018-19 में। मोहम्मद बिन तुगलक जो है 1300 आपके 25 से क्या है तेरह सौ इक्यावन तक आपके इन्होंने शासन जो है वो आपके किया है, मतलब आपके 25-26 साल तक शासन जो है वो इन्होंने किया है। तो आप भी गयासुद्दीन की मृत्यु के बाद इनका क्या है, उनका पुत्र जो है मोहम्मद बिन तुगलक जो है वो आपके 1325 ईस्वी में दिल्ली का सुल्तान जो है बना। इसको क्या है, इसको जूना खा, पागल, स्वप्नशील या आपकी क्या है, या फिर आपके रक्त पिपाशु के नाम से भी इनको जाना जाता था। मतलब मोहम्मद बिन तुगलक के इतने सारे नाम थे कि जूना खां, पागल, स्वप्नशील, रक्त पिपाशु के नाम से इनको जानते थे। इनकी कई योजनाएं इन्होंने लागू की, इसने आपके मोहम्मद बिन तुगलक ने आपके लागू की, जिसमें आपके दोआब में कर वृद्धि, मतलब गंगा व यमुना नदी के बीच की भूमि में उसमें कर वृद्धि कर दी, राजधानी में परिवर्तन कर दिया, तांबे और कांसे के सिक्के जो है वो आपके चलवाए, और मूल्य क्या है आपके चांदी के टका टका के बराबर जो है वो कुछ रखा है, क्या किया है आपके चलवाए, जिसका मूल्य जो है चांदी के टका के बराबर जो है वो आपके रखा था। ओके, आगे बात करते हैं सिंधु विद्रोह के समय आपके तेरह सौ इक्यावन में इनकी मृत्यु मृत्यु जो है वो आपकी हो गई। और क्या है इन बतूता, इन बतूता के बारे में सुना ना आपकी, इन बतूता की पुस्तक रहला है एक आपकी, क्या है आपकी इन बतूता की पुस्तक जो है वो रहला, इसमें मोहम्मद तुगलक के समय की आपकी घटनाओं का वर्णन जो है वो आपको देखने के लिए मिलता है। ओके, आगे बात करते हैं, उसके बाद क्या है आपको आगे देखते हैं अब क्या होगा भाई। अब तो ये होगा कि अब क्या है मोहम्मद बिन तुगलक आपके हो ही गए हैं, रहला में आपके मोहम्मद तुगलक के किसके समय की क्या है आपकी घटना भी देख ली। अब बात करते हैं फिरोज शाह तुगलक की। अब फिरोज शाह तुगलक ने क्या किया, तेरह सौ इक्यावन से आपके तेरह सौ अट्ठासी तक जो है वो आपके किसने शासन किया, आपके आपके फिरोज शाह तुगलक ने शासन कर दिया। मोहम्मद तुगलक की मृत्यु के बाद जो है उनका चचेरा भाई आपके आया फिरोज शाह तुगलक। कौन, रियल भाई नहीं, चचेरा भाई जो है आपके आया। ओके ओके, तो मोहम्मद तुगलक की मृत्यु के बाद इनका चचेरा भाई जो है फिरोज शाह तुगलक आपके तेरह सौ इक्यावन में क्या है गद्दी पर बैठा। उसने चार कर जो है वो आपके लगाए थे, एक तो खस में आपके लगाया था, दूसरा खराज लगाया था, तीसरा जजिया कर लगाया था, दूसरा चौथा जकात लगाया था। भैया ये कर जरूर याद रखना, ये कर से क्वेश्चन आ सकता है कि जजिया कर जो है वो क्या होता है और जकात जो है वो आपकी क्या होता है। तो सबसे पहला कर था खस्म, युद्ध में लूट का माल जो है वो खस्म कर लगता था उस पर। खराज मतलब था लगान किसानों पर लगाया गया। जजिया कर जो था वो गैर मुसलमानों पर, और जकात जो था वो मुसलमानों से क्या है आपके लिया जाता था। पहला मुस्लिम शासक जिसने ब्राह्मणों पर आपके जजिया कर लगाया था वो कौन थे, वो आपके फिरोज शाह तुगलक ही थे, इसलिए इसको याद रख लेना। ओके, क्या इसको आपकी याद रख लेना। सब लोग लाइक कर दो क्योंकि मैम मेहनत कर रही हैं हमारे साथ। चलिए भैया लाइक कर दो, हमने लाइक आज चेकआउट ही नहीं किए, कितने लाइक किए कितने लाइक नहीं किए हैं, तो मेरे चेकआउट करने से पहले ही आप लोग लाइक कर दो। ओके, समझ गए? तो चार कर याद रखोगे, खस्म, खराज, जजिया और जकात। और सबसे पहले ब्राह्मणों पर जजिया कर लगाने वाले कौन से शासक थे? मुस्लिम, वो थे फिरोज शाह तुगलक ही आपके। आगे जाइए, अब आ जाता है आपके लोधी या सैयद वंश भी इसको कहते हैं, नहीं लोधी वंश नहीं है, सैयद वंश है। सैयद वंश की बात कर लेते हैं कि सैयद वंश कब से कब तक, चौदह सौ चौदह से लेकर चौदह सौ इक्यावन तक का जो समय रहा वो आपकी किसका रहा? वो आपके सैयद वंश का रहा। तुगलक वंश के पतन के बाद क्या है आपके खिज्र खां ने आपके 1414 में क्या है सैयद वंश की स्थापना जो है वो आपकी की थी। किसने की थी? तुगलक वंश के पतन के बाद जो है खिज्र खां ने आपके 1414 में क्या है सैयद वंश की स्थापना की। निम्न आपके सुल्तान दिल्ली की सल्तनत पर बैठे कौन कौन सुल्तान? खिज्र खां, मुबारक शाह, मोहम्मद शाह, फोर्थ है आपके अलाउद्दीन अलाम शाह जो है ये क्या है, ये अंतिम आपके शासक रहे हैं। तो आपके तुगलक वंश के पतन के बाद क्या है खिज्र खां ने 1414 ईस्वी में आपके सैयद वंश की स्थापना जो है वो आपकी की थी। और निम्न सुल्तान जो है वो दिल्ली की सल्तनत पर आपके बैठे थे। सबसे पहले जो है वो खिज्र खां थे, सेकंड जो है वो मुबारक खां थे, थर्ड जो थे वो मोहम्मद शाह थे और फोर्थ, फोर्थ जो थे वो अलाउद्दीन अलाम शाह थे आपके। तो अलाउद्दीन जो अलाम शाह थे ये क्या है, इन्होंने आपके अंतिम शासक जो है वो आपके, आपके रहे थे। क्या है, अंतिम शासक जो है वो आपके रहे थे। आगे बात करते हैं, आगे देखते हैं अगला क्या है आपके। अब बात करते हैं लोधी वंश। भैया लोधी वंश स्टार्ट हो गया। लोधी वंश जो है वो चौदह सौ इक्यावन से आपके पंद्रह सौ छब्बीस तक जो चला है वो आपकी क्या चला है, वो आपके लोधी वंश जो है वो आपके चला है। और 2000 कब से 2017 में यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था। अब लोधी वंश की जो स्थापना जो है वो किसने की, तो भैया बहलोल लोधी आए हैं, इन्होंने आपके चौदह सौ इक्यावन में क्या है आपकी क्या चौदह सौ इक्यावन से लेकर आपके चौदह सौ नवासी तक जो शासन किया है वो बहलोल वंश ने किया है। बहलोल लोधी क्या है आपके लोधी वंश की स्थापना की और क्या है अड़तीस वर्षों तक शासन जो है इन्होंने किया। फिर सिकंदर लोधी आते हैं, इन्होंने आपके चौदह सौ नवासी से पंद्रह सौ सत्रह तक का जो है वो शासन किया। और बहलोल लोधी का पुत्र जो है वो सिकंदर लोधी है। इसे सिकंदर शाह की उपाधि जो है वो प्राप्त है। और वह क्या है, ये एक कट्टर मुसलमान था। सिकंदर लोधी जो है कट्टर मुसलमान था, उसने मंदिरों को गिराकर मस्जिदों का निर्माण कराया है। अगर ये बात आपको नहीं पता है कि ऐसा सच में है तो ऐसा सच में आपको मैं बहुत सारे एग्जाम्पल दे सकती हूँ कि आप क्या है मंदिरों की जगह मस्जिदों का निर्माण जो है वो कराया गया। अगर आप देखोगे आगरा अगर जाओगे, आगरा में जो श्री कृष्ण की जन्मभूमि है ना, जन्मभूमि के जस्ट बगल में क्या है मस्जिद बनी हुई है। मंदिर और मस्जिद जो है वो ऐसे ही बिल्कुल चिपकी चिपकी दीवार है, समझ रहे हो ना। तो आपके जहाँ मंदिर था वहीं मस्जिद बनवा दी गई। इन फ्यूचर जो है लड़ाइयाँ हुआ आपके, वही राम मंदिर के साथ हुआ आपके। बहुत सारी ऐसी जगहें हैं जहाँ पे क्या या तो मंदिर गिरवा दिए गए हैं, आपकी मस्जिदें बनवा दी गई हैं वहाँ पे, या फिर क्या, या फिर मंदिरों के जस्ट बगल में ही मस्जिदें बनवा दी गई हैं, जिससे क्या है इन फ्यूचर आपके आपस में ही लड़ाइयाँ हों आपके। ओके, समझ गए इस चीज़ को? हाँ, आपके जो कट्टर मुसलमान थे ना, उन्होंने क्या किया, उन्होंने आपके मंदिरों को गिरा गिरा के मस्जिदों का निर्माण जो है वो आपके कराया है। अब बात करते हैं थर्ड, थर्ड जो है वो क्या है, थर्ड आपके इब्राहिम लोधी आ जाते हैं। चौदह सौ सत्तर से आपके पंद्रह छब्बीस की बात करते हैं, इब्राहिम लोधी की बात करते हैं आपके।
आगे जी, इब्राहिम लोदी जो है वो सल्तनत काल का अंतिम शासक था। कौन था? इब्राहिम लोदी आपके सल्तनत काल के अंतिम शासक, इसलिए यहाँ से भी क्वेश्चन जो है वो आपके पूछे गए। आगे बात करते हैं आपके पानीपत के मैदान में 1526 ईस्वी में पानीपत का प्रथम युद्ध जो है वो बाबर और आपके इब्राहिम लोदी के बीच ही हुआ था। याद रखना का 1526 में। अगर तराइन का युद्ध आपसे पूछा जाता तो बताओ कि तराइन का युद्ध जो है वो कहाँ हुआ? जल्दी से बताओ फटाफट से। तराइन का प्रथम युद्ध जो है वो कब और कहाँ हुआ? और साथ ही साथ बताओ पानीपत का जो मैदान में युद्ध हुआ था ना पंद्रह सौ छब्बीस में, ये बाबर और किसके बीच हुआ था? इब्राहिम लोदी के बीच हुआ, जिसे पानीपत का प्रथम युद्ध कहते हैं और उसे तराइन का प्रथम युद्ध जो है वो आपकी कहते हैं। आगे बात करते हैं जिसमें क्या है, जिसमें आपके बाबर की जीत हुई थी और इस युद्ध में प्रथम बार तोप का प्रयोग जो है वो आपके किया गया था। कहाँ पे? पानीपत के प्रथम युद्ध में आपके प्रथम बार तोप का प्रयोग जो है वो किया गया था। युद्ध में, युद्ध भूमि में मरने वाला प्रथम सुल्तान जो है वो आपके इब्राहिम लोदी है। कौन है? इब्राहिम लोदी जो है वो क्या है, वो युद्ध में आपके भूमि युद्ध में मरने वाला प्रथम आपके सुल्तान जो था वो इब्राहिम लोदी था। बाबर ने लोधी वंश का अंत करके भारत में मुगल वंश की स्थापना जो है वो आप ही कर दी थी। मतलब सल्तनत काल खत्म हो गया और यह है अब आपका आपका क्या हो गया, अब आपका मुगल वंश जो है वो आपका प्रारंभ हो गया था। कौन सा वंश? मुगल वंश जो है वो आपके प्रारंभ हो गया। आगे बात करते हैं, अब आपके मुगल वंश की भैया बात कर लेते हैं। ग्यारह सौ इक्यानवे और बानवे में क्या हुआ था? तराइन का प्रथम और द्वितीय युद्ध हुआ था। किस किस के बीच हुआ था? पृथ्वीराज चौहान और गौरी के बीच में हुआ था। जबकि आपके पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था? बराबर बाबर और आपके इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था। याद रखना इन सब चीज़ों को, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये आपके अभी अभी नहीं, सारे एग्जाम में एस एस सी सी के एग्जाम में भी यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। अब चैप्टर एट आ गया हमारा, मंगोल एवं चंगा चंगेज खां की बात कर लेते हैं भैया। दो हज़ार अठारह, दो हज़ार बीस में यहाँ से क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है। बारहवीं शताब्दी में तैमचिन के बाद क्या है, चंगेज खां की क्या है नाम से आपके मशहूर हुए। उसने मंगोल खाना बदोश जाति की क्या है राज व्यवस्था जो है वो आपकी की थी। ओके, अच्छा एक चीज़ यहाँ पे देखना, अब जो ये आपकी इब्राहिम लोदी वाला यहाँ पे छूट गया ना आपके क्या है मुगल वंश की जो स्थापना हुई, ये अब हम लोग आपके कंटिन्यू करेंगे थर्ड सेमेस्टर में। पता है कहाँ करेंगे? थर्ड सेमेस्टर में आपको देखने के लिए मिलेगा भारत में मुगल वंश की स्टार्टिंग कैसे हुई है। ओके <laughs> एसएसटी भैया है। अब आपके मुगल वंश से क्या स्टार्ट हो जाएगा। अकबर जो आपके पढ़ोगे ना ये सब जाके, ये सब आपको वहीं पढ़ने पड़ेंगे। क्या पढ़ने पड़ेंगे कि अकबर वगैरह जो आप पढ़ोगे ना, शाहजहां अकबर आपके सब कुछ, ये आपको वहीं पढ़ने पड़ेंगे थर्ड सेमेस्टर में। आगे जी आगे बात करते हैं आपकी अगला क्या है आपके बारहवीं शताब्दी में तैमचुन के बाद, तैमचुन जो बाद में क्या है चंगेज खां के नाम से मशहूर हुआ, उसने आपके मंगोल खाना बदोश जाति क्या है राज व्यवस्था आपके शामिल की। चंगेज खां के नेतृत्व में तेरहवीं और पंद्रहवीं शताब्दी में मंगोल साम्राज्य की स्थापना जो है वो आपकी हुई है। किसके साम्राज्य में, किसके नेतृत्व में? चंगेज खां के नेतृत्व में। आगे बात करते हैं आपके, ये दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों के लिए एक क्या है, एक नए शत्रु के रूप में था। क्या था ये? दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों के रूप में, सुल्तानों के लिए क्या है, एक नए शत्रु के रूप में था, जो शक्तिशाली एवं आक्रामक आपके क्या है तथा विनाशकारी भी थे। क्या थे ये? एक तो आपके शक्तिशाली थे, दूसरे आक्रामक भी थे और तीसरा आपके विनाशकारी भी थे।
ये घुमंतु जनजाति के थे। कौन थे आपके जो चंगेज़ खां जो आपके ये दिल्ली सल्तनत ये सुल्तानों के लिए क्या है, एक आपके शत्रु थे एक तरीके से। और ये आपके शक्तिशाली संग्राम आक्रामक और आपके विनाशकारी तो थे ही थे आपके। आगे बात करते हैं। 1206 में क्या है आपकी कुरु अल, अल्ताई नामक विशेष सभा में आपकी ककान कखान घोषित किया गया। कखान ककान का अर्थ जो है वो क्या है, मंगोलिया का सबसे शक्तिशाली खान, साथ ही उसे चंगेज खां की उपाधि जो है वो आपके प्राप्त हुई थी। चंगेज खां को क्या है 1206 में आपके कुरु अल, अल्ताही नामक विशेष जो है वो सभा में उसे काकान या काखान की उपाधि जो है उपाधि से घोषित किया गया था। और क्या है आपकी काखान का अर्थ होता है मंगोलिया का सबसे शक्तिशाली राजा जो कौन था, ये आपके चंगेज खां की चंगेज खां को उपाधि प्राप्त हुई थी। आगे बात करते हैं आपके तेरहवीं शताब्दी के अंत होते होते क्या है मंगोल आपके साम्राज्य दुनिया के बड़े भूभाग पर फैल चुका था। चंगेज खां के नेतृत्व में मंगोलों ने सबसे अधिक वृद्धि जो है वो आपकी की हुई थी और क्या है और उत्तरी चीन को भी अपने अधीन जो है वो आपकी कर लिया था। <laughs> आगे बात करते हैं। अब यह इसमें हम लोग जो आपके पढ़ने वाले हैं आपकी क्या है ये मंगोल आपके यहाँ तक हो गए। आगे बात करते हैं आप क्या है मंगोलों में बस हमें इतना ही पढ़ना है। अब बात करते हैं मंगोलों के आक्रमण का प्रभाव जो है वो आपकी क्या पड़ा। तो मंगोलों के आक्रमण का दिल्ली पर अत्यधिक प्रभाव जो है वो आपके पड़ा। कैसे प्रभाव पड़ा है आपके देश की मौजूदा संस्थानों पर भी आक्रमण का प्रभाव पड़ा है। दिल्ली सुल्तानों के व्यापार संबंधों पर इस आक्रमण का प्रभाव पड़ा। यहाँ की सारी उपजाऊ भूमि जो है वो नष्ट हो गई, जिसके कारण देश की आर्थिक व्यवस्था आपके चरमराने चरमराने लगी। और क्या है और दिल्ली के सुल्तान अपनी शक्तियों को सुरक्षित करने की प्रयास में लगे हुए थे। मतलब मंगोलों के आक्रमण से क्या है दिल्ली सल्तनत जो है वो पूरी तरीके से हिल गई थी। क्या हो गई थी? हिल गई थी। अब जरा रुक जाना, अब इनको जरा मैं काम कर दूं, उनका शुभ काम में देरी कर कैसी, शुभ काम में देरी कैसी, तो भाई फटाफट से काम कर दें इनका। क्या नाम है, एक सेकंड का समय दीजिए हमको। आप बात करते हैं दिल्ली सल्तनत का पतन जो है वो कैसे हुआ था, ये बात आपको पता है? दिल्ली सल्तनत का जो पतन हुआ था ना उसका पता रीजन क्या था भैया, साम्राज्य जो है वो बहुत बड़ा हो गया था। क्या हो गया था? साम्राज्य जो है वो आपके बहुत बड़ा हो गया था। एक सेकंड रुको जरा, आ जाइए, आगे बात करते हैं आपके। हाँ, तो दिल्ली सल्तनत की पतन की बात करते हैं तो साम्राज्य का विशाल होना क्या है, दिल्ली सल्तनत का पतन जो हुआ उसका रीजन था, उसका रीजन ये था कि भैया दिल्ली साम्राज्य जो है वो बहुत विशाल हो गया था। क्या है, दिल्ली का साम्राज्य जो है वो इतना ज़्यादा विशाल हो गया था आपके। सेकंड है मंगो मुगलों का क्या, मुगलों का आक्रमण लगातार आपके होता जा रहा, लगातार मुगल आपके आक्रमण कर रहे थे, दिल्ली सल्तनत जो है वो हिल रही थी उस समय क्योंकि। और क्या है, और थर्ड जो रीजन था वो था जजिया व अन्य कर लगाना, मतलब बार बार आपके जजिया कर लगा रहे थे। अच्छा जल्दी से मुझे कॉमेंट करके बता दो जजिया कर जो है वो किस पे लगाया गया, जल्दी से कमेंट कर दो। जजिया कर जो है वो किस पे लगाया गया, जल्दी से कमेंट करके बताओ फटाफट से मुझे। जजिया कर जो है वो किस पे लगाया गया आपके। अगला था ये गुलाम प्रिय शासकों का होना क्या है, जो गुलाम आती है गुलाम प्रिय शासक बहुत थे भैया। अगला निरंकुश शासन जो है वो चल रहा था, क्या चल रहा था, निरंकुश शासन जो है वो कर रहे थे। उत्तराधिकारी का भाव था, मतलब उत्तराधिकारी अच्छे थे ही नहीं, मतलब आपके एक राजा अच्छा है तो उनका बेटा आपके उतना होशियार नहीं है, तो आपके जो आपकी क्या है वेरी गुड।
क्या है आपके? उत्तराधिकारी का अभाव जो है वो आपके हो, हो गया था। और क्या है? अमीरों का क्या है? अमीरों का षड्यंत्र आपके जो अमीर लोग होते थे वो बहुत षड्यंत्र रचाते थे आपके। और जजिया कर जो है वो किस पे? वो आपकी गैर मुस्लिम मतलब ब्राह्मणों पर आपके लगाया जाता था। अच्छा मुझे बताओ जकात कर जो है वो किस पे लगता था? वेरी गुड, देख रहे हो मुझे ऐसा लग रहा है कि पढ़ पढ़ के सब कुछ आपको ऐसे ऐसे ना कंफर्म होता जा रहा है। और किसने लगाया था? फिरोज शाह तुगलक ने आपके जजिया कर लगाया था। जकात किसने लगाया था? फटाफट से कॉमेंट कर दो। आ जाइए हरिहर बुक्का। अब आ जाते हैं क्या? अब आ जाते हैं आप ये किस पे? अब आ जाते हैं ब्राह्मणी और आपके विजय राज विजयनगर साम्राज्य पे। किस पे आ जाते हैं? अब आपके ब्राह्मणी और विजयनगर साम्राज्य की बात पे जो है वो आपके आ जाते हैं। चलिए देखते हैं, यहाँ पे आ जाइए फटाफट से। ब्राह्मणी एवं विजयनगर राज की बात करते हैं। 2016 में जो यहाँ से क्वेश्चन जो है वो आपके पूछा गया। कहाँ से? 2016 में यहाँ से क्वेश्चन जो है वो आपके पूछा गया। मुस्लिम पे जक, मुस्लिम और जकात ब्राह्मण, हाँ मुस्लिम पे क्या है? मुस्लिम पे आपके जकात और ब्राह्मणों पर जजिया कर जो है वो लगाया गया था। ओके, चलिए आ जाइए। ब्राह्मणी एवं आपके विजयनगर राज की स्थापना हम लोग कर लेते हैं फटाफट से आ जाइए। मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में दक्षिण में आपके ब्राह्मणी और विजयनगर नए राज्यों की स्थापना जो है वो आपकी हुई। दक्षिण भारत में हिंदू धर्म और संस्कृति पर गहरा आपके आघात जो है वो आपके हुआ था। धीरे धीरे हिंदुओं ने क्या है अपनी आत्मरक्षा, धर्म और संस्कृति की रक्षा के लिए क्या है विरोध जो है वो आपके शुरू कर दिया था। क्या कर दिया था? विरोध जो है वो आपके शुरू कर दिया था। देखो पहले अंग्रेजों का पहले क्या है, पहले आपकी क्या है, पहले आप लोगों के जो ये मुसलमान थे उनका शासन स्टार्ट हुआ। मुसलमानों का शासन स्टार्ट हुआ तो आपकी क्या है, आपकी हिंदू धर्म का जो है धर्म, जो हिंदू धर्म और संस्कृति थी ना, उसका तो पूरी तरीके से क्या है, सब पूरी तरीके से बुरा हाल आपके हो ही चुका था। क्या है, बुरा हाल जो है वो आपके हो ही चुका था। तो वही बताया गया कि हिंदू धर्म और संस्कृति पर क्या है गहरा अभाव आघात जो है वो आपका पड़ा। धीरे धीरे क्या है, धीरे धीरे आपके हिंदुओं ने क्या है अपनी आत्मरक्षा, धर्म और संस्कृति की रक्षा के लिए विरोध शुरू कर दिया। क्या कर दिया? विरोध जो है वो आपके शुरू कर दिया। विजयनगर साम्राज्य जो स्थापित आपके हुआ था, क्या हुआ था? विजयनगर साम्राज्य आपके स्थापित हुआ था, वो किस प्रकार से हुआ था उसकी बात कर लेते हैं। आपके 2020 में यहाँ से क्वेश्चन आपके पूछा गया था विजयनगर साम्राज्य के बारे में। आइए विजयनगर साम्राज्य की बात कर लेते हैं। भैया कोई बता दो विजयनगर साम्राज्य के आपके सल्तनत जो है वो आपके कौन थे, जल्दी से बता दो फटाफट से कोई। ये चैप्टर तो रट गया मैं, आपने इतने अच्छे से पढ़ाया था। अच्छा चलो फिर तो यार कोई बात ही नहीं है। आ जाइए विजय साम्राज्य क्या है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना जो है वो कब हुई? वो आपकी तेरह सौ आपके छत्तीस में हुई। वो भी किसके द्वारा? हरिहर और बुक्का दो भाइयों के द्वारा हुई। भैया इनके नाम तो भूलना ही नहीं है। हरिहर और बुक्का के द्वारा क्या हुआ, आपके विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई। और विजयनगर का आपके अर्थ क्या था? शहर, जीत का शहर। क्या है? जीत का शहर जो है उसे विजयनगर कहते थे। हरिहर और बुक्का ने क्या है अपने पिता जो संगम के नाम पर क्या है संगम राजवंश की स्थापना की थी। किसकी स्थापना की थी? संगम राजवंश की स्थापना की थी। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी जो थी वो आपकी हम्पी थी। और विजयनगर साम्राज्य के खंडहर जो है वो तुंगभद्रा नदी पर क्या है स्थित है। और क्या है, इनकी जो राजभाषा थी वो आपकी तेलुगु थी, क्योंकि ये आपके क्या है, क्योंकि ये साउथ की बात है। वेरी गुड वेरी गुड आपके कमेंट्स देखें इतना मज़ा आ जाता है कि भाई अरे आपको मतलब ऐसे सब कुछ ऐसे आ रहा है वो चीज़ें। हरिहर प्रथम की बात करते हैं तो हरिहर प्रथम ने क्या है, विजयनगर का आपका प्रथम शासक था कौन था? हरिहर जो प्रथम है वो आपके विजयनगर के प्रथम शासक थे और उसने क्या, उसने अपने भाई बक्का की क्या है, बुक्का कहते हैं या बक्का कहते हैं, बुक्का इनको वैसे नाम इनका बुक्का ही है, बक्का नहीं है। बुक्का की सहायता से क्या है, शासन किया। और क्या है आपके बुक्का ने कब किया, हरिहर की मृत्यु के बाद क्या है, बुक्का ने आपके विजयनगर पर शासन जो है वो आपके किया। किसने किया, बुक्का ने जो है वो आपके शासन किया है। आगे आगे बात कर लेते हैं तो ये चीज़ समझ में आ गया। और क्या है, उसने हिंदू संस्कृति की रक्षा के लिए बहुत काम किया था। बुक्का ने किस, कौन सी, बुक्का ने आपकी हिंदी संस्कृति की रक्षा के लिए क्या किया था, आपके बहुत सारे कार्य जो हैं वो आपके किए थे। आगे बात कर लेते हैं भैया, ये चीज़ तो कंफर्म हो गई। अब आ जाइए आगे देखते हैं आपके, अब जो इंपॉर्टेंट है वो क्या है, अब ब्राह्मणी राज आ जाते हैं। तो हम लोगों ने अभी कौन सा राज देखा, अभी हम लोगों ने विजयनगर साम्राज्य देखा था। अब बात करते हैं ब्राह्मणी समाज पे आपके। तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में क्या है, तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में आपके हसन गंगू ने ब्राह्मणी राज की स्थापना की थी। अच्छा ये मुझे बता दो कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की थी आपके, और आपके ब्राह्मणी साम्राज्य की स्थापना जो है वो किसने की थी, जल्दी से बताओ। हाँ याद रखना, हरिहर के बाद बुक्का ने शासन किया था। और क्या है आपके, क्या आपके विजयनगर साम्राज्य की स्थापना आपके दो भाइयों आपके हरिहर और बुक्का ने की थी। और क्या है, उसके बाद अगर आपसे कहा जाए कि ब्राह्मणी राज की स्थापना किसने की थी, तो आप कहेंगे हसन गंगू ने ब्राह्मणी राज की स्थापना जो है वो आपकी की थी। और क्या है, वह आपके अलाउद्दीन हसन बहम बहमन साय के नाम से जो है वो सिंहासन पर आपके बैठा था। क्या था ये, अलाउद्दीन हसन बहमन साय के नाम से आपके सिंहासन पर बैठा था। और क्या है, और आपके गुलबर्गा, क्या है, गुलबर्गा को अपनी राजधानी जो है बताया था। इसकी राजभाषा जो है वो मराठी थी। अच्छा मुझे बताइए कि आपके जो ये आपका विजयनगर था उसकी राजभाषा कौन सी थी आपकी, जल्दी से कमेंट करो फटाफट से। विजयनगर की राजभाषा जो है वो कौन सी थी और ब्राह्मणी की राजभाषा जो है वो तो मराठी थी। आगे बात करते हैं, इसने क्या, इसने अपने साम्राज्य को चार प्रांतों में बांट दिया था, गुलन गुलबर्गा, दौलताबाद, बरार और बीदर के नाम से बांटा था। इसकी मृत्यु जो है वो ग्यारह फरवरी तेरह सौ आपके अंठावन में हो गई थी। कब हो गई थी? तेरह सौ अंठावन में इनकी मृत्यु जो है वो आपकी हो गई थी। आगे बढ़ते हैं, विजय बहमनी और विजयनगर आपके राज्यों में युद्ध जो है वो क्यों हुआ, आपके उसके कारण जो है वो आपके क्या थे? तो बहमनी और विजयनगर राज्यों में युद्ध के कुछ कारण थे। कौन कौन से कारण थे आपके? सबसे फर्स्ट कारण है बहमनी राज के गोलकुंडा क्षेत्र में क्या है, हीरे की खाने थी और विजयनगर क्या है, विजयनगर के शासक गोलकुंडा की जीतना चाहते थे। कैसे? वेरी गुड तेलुगु था, वेरी गुड तेलुगु राजभाषा थी किसकी आपकी? आपकी विजयनगर राज की राजभाषा जो थी वो तेलुगु थी और ब्राह्मणी की कौन सी थी? ब्राह्मणी की जो है वो मराठी थी। वेरी गुड वेरी गुड तो आपके बहमनी और विजयनगर राज्यों में युद्ध आपके के कारण क्या थे? तो बहमनी राज में क्या है, गोलकुंडा क्षेत्र में क्या है, हीरे की खाने हुआ करती थी। और विजयनगर क्या है, विजयनगर जो थे वो आपकी क्या है, वो आपके सोच रहे थे कि भैया गोलकुंडा हमें मिल जाए तो हमें हीरे की खाने मिल जाएंगे, और इसी बात पे आपके युद्ध जो है वो आपके चल रहा था। आगे बात करते हैं, दोनों राज्य जो है वो राय, रायपुर और आपके दोआब में अपने राज्य का क्या हिस्सा मांगते थे और वह उपजाऊ भूमि भाग था। क्या था? भाग, उपजाऊ भूमि भाग था। और बाद में क्या हुआ, बाद में दोनों ही राज्य जो है वो समाप्त हो गए, बहमनी भी नहीं बचा और आपके क्या है वो भी नहीं बचा।
आगे बात कर लेते हैं, एक टॉपिक आपका छोटा सा और है कि सल्तनत कालीन आपकी उपलब्धियां जो है वो आपकी कौन कौन सी हैं। तो सल्तनत काल प्रशासन की उपलब्धियां हैं, सामाजिक दशा की बात की जाती है और सांस्कृतिक और आपकी कलात्मक साहित्य की बात जो है वो आपकी की जाती है सल्तनत काल में। ओके, विजयनगर को नहीं भाई, आगे जी आगे बात करते हैं सल्तनत कालीन प्रशासन उपलब्धियों की बात करते हैं। भैया कौन कौन सी अचीवमेंट किए थे आपके सल्तनत काल ने? तो भारतवर्ष में सल्तनत काल में क्या है, नई प्रशासनिक व्यवस्था जो है वो उसकी शुरुआत हुई थी और यह व्यवस्था मुख्य रूप से अरबी और आपकी फारसी पद्धति पर आधारित थी, क्योंकि सल्तनत कालीन आपकी थी ही फारसी और अरबी और फारसी पद्धति पर आधारित। यह व्यवस्था जो है वो इस्लाम धर्म पर आधारित थी। मुस्लिम राज्य जो है सैद्धांतिक रूप से आपके धर्मा धर्मलंबी और या धर्म प्रधान आपके राज्य था। क्या था जो आपके मुस्लिम राज्य था वो कैसा था, वो आपके धर्म प्रधान जो है वो आपके राज्य था। आगे बोलते हैं पैगंबर की बात क्या है, खलीफा को धर्म के सर्व सर्वोसरा जो है वो माना जाता था। क्या खलीफा जो थे वो क्या है, वो आपके धर्म के सर्वोसरा कहलाते थे। उसके बाद क्या खलीफाओं के द्वारा ही सुल्तान की नियुक्ति की जाती थी। दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान जो है वो क्या है, वो इल्तुतमिश था। क्या है इल्तुतमिश आपकी सल्तनत का पहला सुल्तान था? जल्दी बताओ पहले। दिल्ली सल्तनत का पहला सुल्तान आपकी इल्तुतमिश ही है, क्योंकि आपकी क्या है, क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक ने स्वयं को खलीफा की उपाधि जो है वो दे रखी थी, इसलिए जो खलीफा बन गया वो सुल्तान तो बनेगा ही नहीं, इसलिए दिल्ली सल्तनत का प्रथम सुल्तान जो है वो इल्तुतमिश माना जाता है। ओके, आगे जी अगर आपसे पूछा जाता है ऑप्शन में आता है तो आप ये लिखिएगा, अगर, अगर आपसे थ्योरी में आता है तो ये लिखिएगा, अदरवाइज ऑप्शन में आता है तो फिर आप कुतुबुद्दीन ऐबक ही लगा के आएंगे। ओके, हाँ, खुद को खलीफा की उपाधि जो है वो आपकी दे रखी थी। आगे जो आगे बात करते हैं आपके, अगला बात करते हैं सूफी आंदोलन। भैया आ गया सूफी आंदोलन, यहाँ से क्वेश्चन 2019 में पूछा गया था। क्या है सूफी आंदोलन? इस्लाम के रहस्यवाद का दूसरा नाम जो था वो सूफी संत था। ओके, आप लोगों ने देखा होगा व्हाइट कलर के कपड़े पहनते हैं, बिल्कुल व्हाइट, और क्या है वो आपके सूफी संत कहलाते हैं। आप लोग सूफी गाने भी सुनते होंगे, बोले ना सूफी सॉन्ग बहुत अच्छे लगते हैं आपको। Okay Sonam Kumari very good. जो आपके वहाँ के सबसे सर्वोसरा जो होते थे उन्हें खलीफा के नाम से आपके जाना जाता था। ओके, तो क्या है आपके आपके सूफी जो आपने सुना है, सूफी सूफी संत कहे जाते हैं या सूफियों के हम लोग गाने सुनते हैं, वो सूफी क्या है, वो आपकी गिटार वो तबला वगैरह आपकी क्या है प्रॉपर लेके आपके गाने बहुत अच्छे गाते थे। बहुत सूफी के गाने बहुत स्लो साउंड में रहते हैं, आपके अच्छे लगते हैं। तो इस्लामी के इस्लाम के रहस्यवाद का दूसरा नाम जो है वो सूफी है। ये बाहरी गतिविधियों की अपेक्षा क्या आंतरिक क्रियाओं पर विशेष ध्यान देते हैं। जैसे कि आप लोगों ने देखा है बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो क्या है वो आपके अंत आपके अंतर मन पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, क्या आपके अंतर मन पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, बाहरी दुनिया पर ध्यान नहीं देते, आपके अंतर मन पर ज़्यादा काम करते। तो वही सूफी संत थे। ये कहते हैं कि आपकी आंतरिक क्रियाओं पर विशेष ध्यान देते थे। सूफी का मतलब होता था ऊन, ऊन पहनने वाला। ये पश्मीना ऊन मैंने आपको बताया था ना, जल्दी से मुझे बता दो पश्मीना ऊन जो है वो आपकी कैसे प्राप्त होती है, जल्दी से कमेंट कर दो फटाफट से। सीटेट का फेवरेट क्वेश्चन है आपके। पश्मीना ऊन जो है वो क्या है, पश्मीना पूस आपके ऊन की क्या है, ऊन के कपड़े पहनते थे। जो क्या है, जो सूफी संतों की शिष्यता ग्रहण करते थे उन्हें मुरीद कहा जाता था। क्या है, जो सूफी संत के आपके शिष्य बन जाते थे ना उन्हें आपके मुरीद कहते थे। सूफी संतों का निवास स्थान जो है वो पता है खानकाह होता था। क्या होता था, खानकाह होता था या मठ जो है वो आपके होता था। क्या होता है, मठ जो है वो आपके होता था।
आगे जी आगे बात करते हैं भेड़ की खाल से। भेड़ की खाल से बनता है, इतना पीटे जाओगे ना, भेड़ के बालों से बनती है आपकी पश्मीना ऊन। और क्या है, इससे बहुत महंगी ऊन आती है, बहुत महंगे शॉल आते हैं। ये देखने में तो आपको बहुत हल्के लगते हैं कि आपकी एक मुट्ठी में पूरा शॉल आ जाए, लेकिन भैया गर्माते बहुत ज़्यादा हैं। ओके, बकरी के बकरी के बाल नहीं है सोनम, अच्छे ऊन के, भेड़ के ऊन के बाल हैं ये आपके, ऊन के हैं, ऊन के से बनते हैं आपके पश्मीना। और पता है पश्मीना को बनाने, शॉल बनाने में कितना टाइम लगता है? इतने पतले, हम हम लोग के पतले बालों से भी ज़्यादा पतले आपके धागे होते हैं पश्मीना के। आगे जाइए, भक्ति आंदोलन की बात कर लेते हैं कि भक्ति आंदोलन जो है वो क्या है आपके। आइए देखते हैं भक्ति आंदोलन। मध्यकाल में भक्ति आंदोलन की शुरुआत जो है सर्वप्रथम आपके दक्षिण भारत में जो है वो आपके प्रारंभ हुआ। दक्षिण भारत से उत्तर भारत में आपके बारहवीं शताब्दी में जो है वो प्रारंभ हो गया। रामानंद, आप लोगों ने नाम सुना होगा, रामानंद द्वारा ये आंदोलन जो है वो आपके चलाया गया था। क्या है? वेरी गुड, क्या है ये लद्दाख में है, वेरी गुड वेरी गुड। हाँ, एक दुपट्टा आपके सात सौ आठ सौ का आता है। शॉल पता है एक एक दो दो तीन तीन हज़ार हज़ार के शॉल आते हैं। तो क्या है, रामानंद द्वारा ये आंदोलन जो है वो आपके लाया गया था। भक्ति आंदोलन का उद्देश्य क्या था कि हिंदू धर्म एवं समाज में क्या है सुधार करना और इस्लाम व हिंदू धर्म में समन्वय स्थापित करना था कि दोनों लोग जो है वो आपस में आपके रह सकें। आगे बात करते हैं भक्ति आंदोलन की संतों की बात करते हैं तो क्या है, रामानुजाचार्य जो है वो भी आपके हो गए। अरे यार नया चैप्टर स्टार्ट हो, एक मिनट का समय दो मुझे, एक मिनट का समय दो। आ जाइए आ जाइए, back to back to back, वापस आ जाओ। चलो बहुत हो गई, बहुत हो गई, बहुत हो गई बातें, वापस आ जाओ, वापस आ जाओ।
आ जाओ, वापस आ गए भाई, बातें बंद कर दो, वापस आ जाओ। आ जाइए, हम लोग यहाँ पे थे, हम लोग यहाँ पे थे, यहाँ पे थे आपके। बात करते हैं कि आपके भक्ति आंदोलन के संत जो हैं वो रामानुजाचार्य हैं आपके, रामानंद हैं, कबीर हैं, गोस्वामी तुलसीदास हैं, मीराबाई हैं, रैदास हैं आपके, मध्य वल्लभाचार्य जो हैं ये आपके हैं। तो तुलसीदास, मीराबाई, कबीर, रैदास, रामानुजाचार्य, रामानंद, इन सब के आपने दोहे और जो चीज़ें हैं वो आप लोगों ने मुझे अच्छे से याद नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में आपने पढ़ी होंगी। ओके, क्या करी होंगी, पढ़ी होंगी आप लोगों ने। आगे जो आगे बात करते हैं, नेक्स्ट अब हम लोग बात करते हैं आपके क्या इलेवन चैप्टर हमारा स्टार्ट हो जाता है और मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर है। यहाँ से आपको एक या दो क्वेश्चन देखने के लिए जरूर मिलेंगे। ओके, आ जाइए इलेवन चैप्टर की ओर हम बढ़ चुके हैं और जो कि है प्राकृतिक शक्तियों का मानव जीवन पर प्रभाव क्या पड़ता है आपके, impact of natural power of human life की बात करते हैं तो प्राकृतिक शक्तियों का मानव जीवन पर आपके सकारात्मक और आपके नकारात्मक मतलब पॉजिटिव और निगेटिव दोनों तरीके से प्रभाव जो है इम्पैक्ट आपके पड़ता है। मतलब हर एक व्यक्ति क्या है, पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी आपके हो सकता है। हर एक चीज़ के दो पहलू होते हैं, एक तो पॉजिटिव एक आपके निगेटिव। आगे बात करते हैं, आप किस पहलू को देखते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आगे तो आगे बात करते हैं सौरमंडल की बात करते हैं। सौरमंडल या सोलर सिस्टम क्या है, फर्स्ट सेमेस्टर हम लोग ऑलरेडी इसको पढ़ चुके हैं, फटाफट से बस इसको पढ़ेंगे। आपके सौरमंडल में आपके सूर्य, नौ ग्रह, उपग्रह, क्षुद्र ग्रह, उल्कापिंड, धूमकेतु शामिल हैं। ग्रहों में आपके सूर्य के सबसे पास आपके बुध ग्रह है, सबसे दूर आपके प्लेटो या यम है। इसमें क्या है, इसमें सबसे छोटा ग्रह जो है वो आपके प्लेटो और यम है और सबसे बड़ा ग्रह जो है वो बृहस्पति या आपके गुरु है। सूर्य से बढ़ती हुई दूरी के क्रम में अगर बात की जाए तो आपके सबसे पहले बुध आते हैं, फिर आपके शुक्र आते हैं, फिर आपके पृथ्वी आती है, फिर मंगल आते हैं, फिर बृहस्पति आती है, फिर शनि आते हैं, फिर आपके यूरेनस आते हैं, फिर नेपच्यूनियन आते हैं, नेपच्यून है, फिर आपके प्लेटो है। मुझे बताइए सबसे आपकी क्या है, पृथ्वी जो है वो किस नंबर का ग्रह है आपके सूर्य से आपकी किस नंबर पे आपके ग्रह जो है वो आपकी पृथ्वी है। जल्दी से कमेंट कर दो फटाफट से। प्लेटो जो है वो क्या है, प्लूटो जो है वो क्या है, वो आपके यम को आपके नौ ग्रहों में शामिल में अब आपके नहीं शामिल किया जाता है। जल्दी से बताइए फटाफट से, दूर सूर्य से बढ़ती हुई दूरी क्रम में आपके पृथ्वी जो है वो किस नंबर का ग्रह है आपके। अब बात करते हैं सूर्य और तारे की, कि सूर्य और तारा जो है वो क्या है, ये भैया एक आकाशीय पिंड होता है, अपने प्रकाश से प्रकाशित होता है सूर्य। और क्या है, प्रकाश और ऊष्मीय ऊर्जा क्या है, विपरीत वितरित जो है वो दूसरों को बांटता भी है। कहते हैं ना आप क्या है, अपने आप से पहले आपके प्रकाशित होते हैं खुद के प्रकाश से, फिर अपना प्रकाश जो है वो दूसरे को आपके बांटते हैं। ओके, तो वही हाल है। तो बोलते हैं सूर्य या तारा जो है वो आपकी कहलाता है। सूर्य जो है वो सौरमंडल का सबसे प्रधान ग्रह और सबसे बड़ा सदस्य जो है वो आपके होता है। सूर्य हमारी पृथ्वी से दस लाख गुना आपके बड़ा होता है। सूर्य के तीन मुख्य भाग होते हैं, एक तो नाभिक होता है, प्रकाश मंडल होता है और वर्णमंडल या आपके कोरोना, इसको हम लोग आपके बोलते हैं। आगे बात करते हैं, अब बात करते हैं हमारी पृथ्वी के बारे में। भैया हमारी पृथ्वी जो है वो आपकी क्या है, वेरी गुड, थर्ड नंबर का ग्रह है आपकी कौन से, थर्ड नंबर का ग्रह जो है वो कौन सा है? वो आपके पृथ्वी होता है। आ जाइए आगे बात करते हैं आपकी पृथ्वी की। पृथ्वी एक आकाशीय पिंड है, अर्थात ग्रह है आपके। पृथ्वी सूर्य और से ऊर्जा एवं प्रकाश जो है वो आपके प्राप्त करती है। सौर मंडल के सभी ग्रहों को केवल क्या है, पृथ्वी पर ही जीवन संभव है। क्या हम सब कहाँ रहते हैं? पृथ्वी पर रहते हैं। और जीवन कहाँ संभव है? पृथ्वी पर ही संभव है आपके। चंद्रमा जो है वो पृथ्वी का क्या है, निकटतम प्राकृतिक उपग्रह है। क्या है? चंद्रमा जो है वो पृथ्वी के सबसे निकट मतलब पास में, और एक प्राकृतिक उपग्रह जो है वो भी आपके है। पृथ्वी की उत्पत्ति की बात करते हैं कि पृथ्वी की उत्पत्ति जो है वो आपकी कैसे हुई है। तो पृथ्वी की उत्पत्ति अगर देखी जाए तो पृथ्वी सूर्य का एक ग्रह है। किसका है? पृथ्वी जो है वो एक आपकी सूर्य का ही ग्रह है, जिसकी क्या है, जिसकी उत्पत्ति आपकी ग्रहाणुओं के साथ ठंडे समूह से हुई है। मतलब छोटे छोटे ग्रहाणु जो थे वो क्या उनके एक साथ समूह में क्या है, समूह में मिल गए और ठंडे जो है वो आपके हो गए। इन ग्रहाणु आंतरिक ग्रहों के क्षेत्र में आपकी सिलिकॉन, लोहा, मैग्नीशियम के यौगिकों के साथ जो है वो सूक्ष्म मात्रा में अन्य तत्वों के मिलने से जो है वो आपके बने हैं। जैसे जैसे और अधिक ग्रहाणु पृथ्वी से टकराते गए वैसे वैसे ही इनसे जुड़ते चले गए। इन ग्रहाणुओं की गतिज ऊर्जा जो है वो टकराने के कारण क्या है, ऊष्मीय ऊर्जा में आपके बदलती गई और क्या है, और इससे इनका ताप भी बढ़ता गया। क्या हो गया, इससे इनका ताप जो है वो भी आपके बढ़ता गया। इसके अलावा पृथ्वी पर क्या है, पृथ्वी, पृथ्वी के संपीड़न एवं रेडियो एक्टिव आपके विघटन के कारण ये ग्रह और क्या है, गर्म होता रहा और अपनी उत्पत्ति के लगभग 80 करोड़ आपके वर्षों के बाद ये क्या है, ये आपके पिघल गया। समझ रहे हो कितने करोड़ वर्षों के बाद, 80 करोड़ वर्षों के बाद जो है। एक बताइए और कौन सा ग्रह है जिस पर आपके जीवन की संभावना की जा रही है, जिस पर जीवन संभव हो सकता है? बताओ, पृथ्वी के अलावा और कौन सा ग्रह है जिस पर जीवन संभव हो सकता है? तो क्या है आपके पृथ्वी, क्या है आपके पृथ्वी जो है वो लगभग 80 करोड़ के बाद क्या हो कि 80 करोड़ आपके वर्षों के बाद जो है वो आपकी पिघल गई। अच्छा मुझे ये बता दीजिए, जो हम लोगों ने पृथ्वी देखी थी क्या वो रियल में आपके जैसी दिखती है वैसी है आपकी, या फिर उसे कुछ और कहते हैं? पृथ्वी को हम लोग किस नाम से जानते हैं? मंगल ग्रह। वेरी गुड, मंगल ग्रह पे आपके चांसेस हैं कि क्या है, जीवन आपके पॉसिबल हो सकता है। तो फिर पृथ्वी पे कोई रहेगा ही नहीं फिर तो। जैसे वो आपके कहते हैं ना, बड़े बड़े घर जो हैं अमीर के हैं, छोटे छोटे घर जो हैं वो गरीब के हैं, तो वही हाल हो जाएंगे फिर तो। आपके जो बड़े बड़े लोग होंगे वो दूसरे ग्रह पर रह रहे होंगे और जो छोटे छोटे लोग होंगे वो दूसरे ग्रह पर रह रहे होंगे। ओके, जियोड कहते हैं Prabhat Tiwari. Very good very good, सबसे पहले आंसर प्रभात ने दिया है, नहीं प्रीति मित्तल ने भी दिया है। वेरी गुड वेरी गुड, दो लोगों ने सबसे सही आंसर दिया। सबसे पहले जियोड कहते हैं पृथ्वी को। क्या है, पृथ्वी को आपके जियोड के नाम से जाना जाता है, क्योंकि पृथ्वी आपके गोल नहीं होती भाई। पृथ्वी पता है, पृथ्वी आपके इस तरीके से कुछ आपकी इस तरीके से तो नहीं चपटी है, लेकिन हाँ चपटी है आपकी, क्या है इस तरीके से तो नहीं चपटी है, ये तो आपकी पृथ्वी का पता नहीं क्या ही बन गया। पृथ्वी जो है वो क्या है, पृथ्वी आपकी इस तरीके से ऊपर ऊपर ऐसे ऐसे करके जो है वो आपके है, क्या है ऐसे ऐसे करके आपके है आपके। तो पृथ्वी को क्या है, हम लोगों ने माना है कि आपकी गोले को जो आपकी यहाँ वहाँ है उसको ऐसे करके हमने गोला उसको मान लिया है, लेकिन गोला है नहीं आपके। और नीला ग्रह भी हम लोग पृथ्वी को कहते हैं, जियोड भी हम लोग पृथ्वी को कहते हैं। ओके, पृथ्वी गोल नहीं है भैया, हाँ नहीं है गोल आपके। आगे बात करते हैं पृथ्वी की उत्पत्ति जो है वो हम लोगों ने देख लिया आपके। आगे बात करते हैं लोहा पिघल कर क्या है, लोहा पिघल कर इसके केंद्र की ओर जो है वो गिरने लगा और हल्के हल्के क्या है, हल्के पदार्थ पृथ्वी की तरफ जो है आप सतह पर आ गए, जिससे भूपर्पटी का निर्माण हो गया। गुरुत्वाकर्षण के कारण केंद्र में पहुंच पहुंचे लोहे से क्या है, क्रोड का निर्माण हो गया। देखा है ऐसे लोहे की आपकी वो पड़ी रहती है ऐसे पृथ्वी पर आपके, तो लोहे से क्या है, क्रोड का निर्माण हो गया और बीच का भाग क्या है, प्रवाह जो है वो आपके बन गया। विशिष्टा विभेदन के द्वारा क्या है, वायुमंडल, सागर, महासागर और महाद्वीपों की उत्पत्ति भी आपकी हो ही गई। ओके, पूछा गया था क्वेश्चन कि आपकी पृथ्वी गोल है या चपटी है, तो आप बता पाए थे। अब बात करते हैं चंद्रमा। चंद्रमा की बात करें, चंद्रमा जो है वो क्या है, वो एक एकमात्र आपका प्राकृतिक उपग्रह है। अच्छा ये मुझे बताइए, चंद्रमा किसका प्राकृतिक उपग्रह है, जल्दी से बताओ फटाफट से। चंद्रमा जो है वो एकमात्र किसका प्राकृतिक उपग्रह है, कमेंट करो। जो पृथ्वी की परिक्रमा जो है वो आपकी करता है। चंद्रमा का परिक्रमण पथ की पथ पथ जो है वो दीर्घ वृत्ताकार आपके होता है। चंद्रमा द्वारा पृथ्वी की परिक्रमा के दौरान एक समय दोनों के मध्य क्या है, सबसे कम दूरी जो है वो आपकी हो जाती है, जिसे उपभू या आपके पैरोज आपके कहते हैं। क्या है, पैरोजी जो है वो कहा जाता है। क्या है आपके एक समय चंद्रमा और पृथ्वी की परिक्रमा के दौरान क्या है, एक समय दोनों के मध्य क्या है, सबसे कम दूरी आपकी हो जाती है, जिसे उपभू या पैरोजी आपके कहा जाता है। और क्या है, जब दोनों के मध्य सबसे अधिक दूरी हो जाती है तो इसे आपके एपोजी कहते हैं। क्या कहते हैं, एपोजी आपके कहा जाता है। वेरी गुड। क्या है, अर्थ का उपग्रह, नेचुरल सैटेलाइट ऑफ अर्थ है। वेरी गुड, चलिए वेरी गुड। इस परिक्रमण काल के दौरान ही चंद्रग्रहण जैसी घटनाएं जो हैं वो आपकी घटित होती हैं। सूर्य ग्रहण के अन्य आकाशीय पिंडों के समान चंद्रमा की गतिशील है। क्या है, चंद्रमा भी गतिशील है। चंद्रमा की तीन प्रकार की गतियां होती है, एक तो घूर्णन गति होती है, दूसरी परिक्रमण गति होती है और तीसरी है सूर्य के सापेक्षित गति जो है वो आपकी होती है। घूर्णन, परिक्रमण और सूर्य के सापेक्षित गति, ये क्या है, तीन प्रकार की गतियां जो है वो आपकी होती हैं। ओके, आगे जो आगे बात करते हैं हम लोग और क्या है आपके, सॉरी रुकैया, मेरी शादी नहीं थी यार। <laughs> मेरी शादी नहीं थी भाई, मेरी कज़न की शादी थी यार। आगे जाइए, पूर्णिमा के दिन क्या है, पूर्णिमा के दिन चंद्रमा संपूर्ण रूप से क्या है, दिखाई देता है, क्योंकि पूर्णिमा के दिन पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के मध्य क्या है आपकी स्थित होती है। क्या है, पूर्णिमा के दिन क्या है, पृथ्वी जो है ना वो क्या है, सूर्य और चंद्र सूर्य और चंद्रमा के बीच क्या है आपके मध्य में स्थित होती है। जबकि अमावस्या के दिन क्या है, अमावस्या के दिन चंद्रमा पृथ्वी और क्या है, चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच में आ जाता है। क्या है, अमावस्या के दिन क्या होता है, चंद्रमा जो है वो पृथ्वी और सूर्य के बीच में आपके आ जाता है। ऐसे में सूर्य का प्रकाश चंद्रमा के उस भाग पर पड़ता है। क्या है, ऐसे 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 में आपके सूर्य का प्रकाश चंद्रमा के उस भाग पर पड़ता है जो हमें दिखाई नहीं देता, इसलिए क्या है, इसलिए हम चंद्रमा को देख नहीं पाते। और क्या है, चंद्रमा का शेष अर्धभाग सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होता है रहता है। अमावस्या के बाद अगले दिन से पृथ्वी यहाँ क्या पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल छोटा भाग या नवचंद्र ही आपको दिखाई देता है। इसको मैंने बहुत अच्छे से आपको समझाया था, अभी जो है वो आपको नहीं समझा रही उसके बारे में। अरे भाई मेरी नहीं हुई थी। <laughs> नहीं रुक गई यार, मेरी नहीं हुई थी। अभी कहाँ यार मेरी शादी, आप लोग भी ना बिल्कुल। हाँ अच्छा ये मुझे बताओ, चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण पता है ना क्या होता है? चंद्र ग्रहण कब पड़ता है, सूर्य ग्रहण कब पड़ता है पता है? नहीं पता है तो पढ़ के जाना, ओके? ये मैं बहुत बार पढ़ा चुकी हूँ सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण, अभी नहीं पढ़ाऊंगी आपको। नहीं पता है तो पढ़ के जाना, और पता है तो बहुत अच्छी बात है। ये ये बहुत अच्छे से याद रखना है चंद्र ग्रहण सूर्य ग्रहण, यहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस सबसे हाई हो जाते हैं, ओके? अच्छा ये बताओ, चंद्र चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण पड़ता किस दिन है आपके? किस दिन चंद्र ग्रहण पड़ता है और किस दिन सूर्य ग्रहण पड़ता है? जल्दी से कमेंट कर दो मुझे। अब बात करते हैं अगला चैप्टर आ जाइए, प्राकृतिक शक्तियों की बात कर लेते हैं। भैया प्राकृतिक शक्तियां जो है वो हमारी कौन कौन सी हैं? ये आपका नेक्स्ट चैप्टर है, हाँ I think next chapter आ जाइए। आगे बात करते हैं आपकी क्या है, प्राकृतिक शक्तियों की बात कर लेते हैं कि प्राकृतिक शक्तियां जो है वो कौन कौन सी हैं। धरातल का स्वरूप हमेशा क्या है, एक जैसा नहीं रहता बल्कि बदलता रहता है। धरातल के स्वरूप बदलने की क्या है, दो शक्तियां कार्य दो शक्तियां कार्य करती हैं, एक तो आंतरिक शक्ति, दूसरी बाह्य शक्ति कार्य करती है। आंतरिक शक्ति की बात करते हैं तो वह आकृतियां जो धरातल पर किसी न किसी प्रकार की स्थलाकृतियों का निर्माण करती हैं, आंतरिक शक्तियां कहलाती हैं। उसके बाद क्या है, अभी तुम विकास चले गए थे, अब तुम वापस आ गए, आ जाओ। यस मैम पता है, पता है चंद्र ग्रहण क्या है, पूर्णिमा के दिन, और सूर्य ग्रहण क्या है, अमावस्या के दिन। दिवाली में अभी सूर्य ग्रहण पड़ा था ना आपके, और क्या है आपके <laughs> चलो आ जाओ, हाँ फुल फैमिली रहेगी हमारी। आंतरिक शक्तियों की बात करते हैं तो वह आकृतियां जो धरातल पर क्या है, धरातल पर किसी न किसी प्रकार की आपकी स्थल आकृतियों का निर्माण करती हैं, वो आपकी आंतरिक शक्तियां जो हैं वो कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? आंतरिक शक्तियां जो हैं वो कहलाती हैं। दूसरी होती हैं आपकी बाह्य शक्तियां। दूसरी कौन सी है? दूसरी आपकी बाह्य शक्तियां होती हैं। तो वह शक्तियां जो स्थल आकृतियों में क्या है परिवर्तन करती हैं, उन्हें बाह्य शक्तियां आपकी कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? बाह्य शक्तियां जो है वो आपकी कहलाती हैं। तो वह शक्तियां जो स्थल आकृतियों में क्या है परिवर्तन करती हैं, बाह्य शक्तियां आपकी बाह्य शक्तियां आपकी कहलाती हैं। बाह्य शक्तियां आपकी दो प्रकार की होती हैं। कितने प्रकार की? दो प्रकार की आपकी होती है। एक तो आपकी अपक्षय है और दूसरा अपरदन है। क्या है? बाह्य शक्तियां दो प्रकार की होती हैं, एक तो अपक्षय और अपरदन। अब मुझे बताइए अपक्षय और अपरदन होता क्या है, ये आपको नहीं पता क्या? पता है ना क्या होता है अपक्षय और अपरदन? जल्दी से कमेंट करके बताते रहो फटाफट से। अरे भाई अभी नहीं होगी, जब होगी तो बताएंगे, क्यों परेशान हो? <laughs> वेरी गुड, चलो विकास ये तो बहुत अच्छी बात है। मैम नोट्स की पीडीएफ दे दें। भाई दे तो दी है नोट्स की पीडीएफ, और कैसे चाहिए आपको? आप जाइए वेबसाइट पर मिल जाएंगी। अपक्षय की बात करते हैं, वह शक्तियां जो चट्टानों को अपने ही स्थान पर कमजोर करके तोड़फोड़ करती हैं उन्हें अपक्षय कहते हैं। क्या कहते हैं? वह शक्तियां जो चट्टानों को अपने ही स्थान पर तोड़फोड़ करके क्या है आपके कमजोर कर, करके तोड़फोड़ करती हैं वो अपक्षय होते हैं। अपरदन क्या होते हैं? वह शक्तियां जो टूटी फूटी चट्टानें टुकड़ों तथा कणों को अपने मूल या मुख्य स्थान से क्या हटाकर निचले भूभागों पर जमा करती है, उन्हें क्या, उन्हें अपरदन जो है वो आपकी कहते हैं। नदियाँ, पवनें, समुद्री लहरें, ये सब अपरदन का काम करती है। तो अपक्षय और अपरदन की डेफिनेशन जरूर याद रखना। अब बात करते हैं अपरदन के कारण क्या होते हैं, तो पशुओं की अत्यधिक चराई के कारण हो सकते हैं, वनों की अंधाधुंध कटाई हो सकती है, उर्वरकों व आपकी कीटनाशकों की दवाइयों का प्रयोग भी आपके हो सकता है। आगे जाइए, अब बात करते हैं महाखंड जो है वो आपकी क्या होता है। महाखंड किसे कहते हैं, तो नदी के क्या है, नदी के ऊपरी भाग में क्या है, कंकड़ पत्थर के मिलने से क्या है, कटाव और तेजी से होता है आपके। कटाव के कारण क्या है, आपके महाखंड बनते हैं। पानी का वेग अधिक होने से क्या है, चट्टानों के टुकड़े अपनी तली को क्या है, तली को खुरच खुरच कर मतलब खोद खोद कर आपके गहरा करते रहते हैं। इसके कारण क्या है, गहरी कदराएं, कंदराएं, महाखंड और आपकी कैनियन का निर्माण आपके होता है। समझ गए? तो आपसे कहा जाए कंदराएं क्या होती हैं, महाखंड क्या होते हैं, कैनियन क्या होते हैं, तो आप बता पाएंगे ना, समझा पाएंगे ना? हाँ भाई बुलाएंगे भी। कंजूसी है यार, ये लोग बहुत कंजूसी करते हैं लाइक करने में, तो भैया भरमार कंजूसी की करते हैं ये लोग। लाइक करने में ना कंजूसी की भरमार करते हो तुम लोग। एक सेकंड का मुझे समय दो जरा, मैं जरा चार्जिंग पे लगा, वेट सेकंड, पढ़ाई कर लो, पढ़ाई कर लो बेटा, पढ़ाई कर लो। <laughs> कुछ नहीं, थोड़ा तार चार्जर नीचे गिर गया था। हाँ मैम आज बहुत कम है, कोई लाइक ही नहीं कर रहा। क्यों नहीं कर रहा भैया लाइक? कहाँ तुम्हें समस्या आ रही, समस्या कहाँ आ रही बताओ फटाफट से। काहे का सेंटर तुम्हारा उधर ही गया बेटा, ये बताओ ज़रा। चलो आगे आ जाओ, आगे बात करते हैं आपके। लाइक तो वैसे मैंने चेकआउट ही नहीं किए। तो आ जाओ फटाफट, आइए महाखंड की बात करते हैं तो महाखंड समझ में आ गया। अब बात करते हैं किसकी, अब वी आपके आकार की घाटी की बात कर लेते हैं। वी का आकार की घाटी कैसे बनती है? नदी जिस झील या समुद्र में गिरती है उसके तल को क्या है, नदी अपरदन का आधार तल जो है वो आपके कहते हैं। नदी अपनी घाटी को गहरा और किनारों को चौड़ा जो है वो आपकी करती है, जिसे क्या है, जिसे वी आकार की घाटी आपके कहते हैं।
बेटा पढ़ाई करो, सुधर जाओ, सुधर, समझ आए? आ जाओ वापस आ जाओ पढ़ाई करने बहुत आराम से। नदी जिस झील या समुद्र में गिरती है उसके तल को क्या है, उसके तल को नदी अपरदन का तल कहते हैं। नदी अपनी गहरी घाटी को क्या है, गहरा और किनारों को चौड़ा करती है, जिसे क्या है, जैसे वी आकार की घाटी आपके करते, घाट आपके वी आकार की घाटी जो है वो आपकी बनती है। आगे जी आगे बात करते हैं, जलप्रपात जो है वो क्या होता है। तो जलप्रपात की बात करते हैं कि जलप्रपात जो है वो आपकी क्या होता है, किसे हम लोग जलप्रपात आपके कहते हैं। जब नदी का जल किसी चट्टानी कगार पर ऊपर से सीधा नीचे गिरता है तो इसे आपके जलप्रपात कहा जाता है। क्या है, तो इसे आपके जलप्रपात जो है वो आपके कहा जाता है। ओके, यू आकार से फिर आपकी वी आकार की बनती है पूनम, यू आकार से वी आकार की बनती है। यू आकार की घाटी जो है वो अलग है भैया, मैंने यू आकार की घाटी आपको अलग पढ़ाई है, वी आकार की घाटी अलग पढ़ाई है। आ जाओ आगे बात करते हैं, अभी बात करते हैं आगे क्या है आपके मध्य भाग की बात करते हैं। तो मैदानी भागों में पहुंचने पर नदी का मध्य भाग आपके प्रारंभ हो जाता है। नदी की यह अवस्था जो है वो युवा अवस्था होती है। मैंने आपको बताई ना, आपके बाल्यावस्था, युवा अवस्था और उसकी प्रौढ़ावस्था, तीनों अवस्थाएं बताई आपके मध्य भाग और क्या है निचला भाग और आपके ऊपरी भाग आपके बताया। ओके, आगे जी आगे बात करते हैं आपके, आगे जाइए। तो मैदानी भागों में पहुंचने पर नदी का भाग जो है वो क्या है, मध्य भाग प्रारंभ हो जाता है। नदी की यह अवस्था क्या है, युवा अवस्था कहलाती है। यहाँ नदी का बहाव जो है वो आपके बहुत कम हो जाता है। क्या हो जाता है, बहुत कम जो है वो आपके हो जाता है। आगे जो आगे बात करते हैं, अब बात करते हैं डेल्टा या ज्वारमुद जो है, ज्वार नद जो मुख जो है वो आपके क्या होता है, ज्वार नद मुख क्या होता है, इससे हम लोग समझेंगे कि डेल्टा और ज्वार नद मुख क्या होता है। जब नदी निचले भाग में किसी झील या समुद्र में मिलती है तो क्या है, तो उसका वेग बहुत धीमा हो जाता है, मतलब उसकी गति बहुत धीमी हो जाती है। ऐसी अवस्था में नदी क्या है, नदी समस्त महीन कड़े कणों वाला भाग जो है वो मुहाने या संगम पर क्या है, संगम पर बिछा देती है। और त्रिभुजाकार आकृति से बने डेल्टा कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि पंजाकार डेल्टा हो गया, पंखाकार डेल्टा हो गया, चंपाकार डेल्टा हो गया, नील नदी का डेल्टा हो गया, गंगा ब्रह्मपुत्र का आपके डेल्टा हो गया और मिसिसिपी का भी डेल्टा हो गया। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ओके, आगे जाइए, ये किसी को भी नहीं पता कितने टाइम तक क्लास चलेगी। आगे आ जाइए, अब बात करते हैं ज्वारनद मुख की, कि ज्वारनद मुख जो है वो क्या होता है। तो ऐसा क्षेत्र जहां नदी का जल समुद्र में मिलता है तथा समुद्र का खारा जल भी ज्वार की स्थिति में क्या है, नदी में प्रवेश कर जाता है, तो वहां पे आपके ज्वारनद मुख बन जाता है। ये उन क्या है, उन नदियों से मिलता है जिसमें अवसाद बहुत कम होते हैं तथा नदियां क्या है, नदियां समुद्र के मिलन स्थान पर कटाव करती हैं। क्या होता है आपके, यह उन नदियों से मिलता है जिसमें क्या है, जिसमें अवसाद आपके बहुत कम होते हैं तो तथा क्या, तथा नदियां जो है वो समुद्र की क्या है, समुद्र के मिलन स्थान पर आपके कटाव करती हैं, जैसे कि भारत की नर्मदा नदी हो गई और ताप्ती नदी जो है वो कहाँ है, वो ज्वारनद मुख पर आपकी आती है। ओके, आगे बात करते हैं तो ज्वारनद मुख, और आपको ये समझ में आ गया ना, डेल्टा और ज्वारनद मुख समझ में आया। आगे आ जाओ, आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं मृदा का निर्माण। मृदा का निर्माण जो है वो आपकी कैसा होता है, चलिए आगे बात करते हैं। तो अपक्षय और अपरदन के प्रभाव से पृथ्वी पर शैलों के अपक्षयित कणों की परतें जो हैं वो क्या है, जब लंबे समय तक पड़ी पड़ी रहती हैं तो क्या है, तो रासायनिक और आपके जैविक परिवर्तन होने लगता है, जिससे मृदा का निर्माण होता है। क्या होता है, मृदा का निर्माण जो है वो आपके होता है। क्या होता है, मृदा का निर्माण जो है वो आपका होता है। आगे आ जाइए, आगे बात करते हैं आपके। तो अपक्षय या अपरदन के प्रभाव से पृथ्वी पर शैलों के अपक्षयित कणों की परतें जब लंबे समय तक पड़ी रहती हैं तो रासायनिक और जैविक परिवर्तन होने लगता है। इससे क्या है, इससे मृदा का निर्माण होता है। मृदा की विशेषताओं की बात करते हैं कि मृदा की विशेषताएं जो हैं वो कौन-कौन सी। सबसे फर्स्ट है आपकी मृदा भू भूपृष्ठ पर आपके संगठित पदार्थों की परत है। क्या है, मृदा जो है वो भूपृष्ठ पर संगठित पदार्थों की परत होती है, जिसका निर्माण जो है वो आपके खनिज पदार्थ बालू और चीका, जैव पदार्थ, सड़ी गली फूल पत्तियों, मृदा जीवों के अवशेष, जीवाणु केंचुओं के मिश्रण से आपके हुआ है। थर्ड है मृदा में पौधों के उगने एवं बढ़ने तथा मनुष्य के लिए भोजन देने की क्षमता जो है वो भी आपकी होती है। ओके, आगे जो आगे बात करते हैं आप लोगों की, तो ये समझ में आया कि मृदा की विशेषताएं जो हैं वो आपकी कैसे होती हैं। मृदा के में क्या है, पौधे के उगने और बढ़ने तथा मनुष्य के लिए भोजन देने की क्षमता जो है वो आपकी होती है। मृदा परिच्छेदिका जो है ये क्या होती है, इसकी बात कर लेते हैं। तो पूर्ण विकसित मृदाओं के गठन, रंग, परतें एक के ऊपर एक जो है वो आपकी बिछी रहती हैं। मृदा की परतों के विन्यास को मृदा परिच्छेदिका जो है वो आपके कहती हैं। क्या कहते हैं, मृदा परिच्छेदिका जो है वो आपके कहते हैं। तो मृदा परिच्छेदिका क्या होता है, पूर्ण विकसित मृदाओं के गठन, रंग और परतें एक के ऊपर एक जो है वो बिछी रहती हैं। मृदा की परतों के विन्यास को ही हम लोग क्या है, मृदा परिच्छेदिका जो है वो आपके कहते हैं। क्या कहते हैं, मृदा परिच्छेदिका जो है वो आपके कहते हैं। भैया कल क्लास लेंगे, कॉलेज जाओगे तो वहाँ से आ जाना वापस, या क्या है, या फिर आप आराम से एयरपॉड्स लगा के क्या है कॉलेज भी जाते रहना और हमारी हमारी बात जो है वो भी सुनते रहना। कल आपकी मॉर्निंग में एक रहेगी मैराथन, याद रखना बहुत अच्छे से। आ जाइए नेक्स्ट चैप्टर की ओर बढ़ते हैं। आपकी पृथ्वी के परिमंडल की तरफ घूमते हैं। आपके ट्वेल्थ चैप्टर जो है वो आपके आ चुका है। क्या है, पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल। पृथ्वी के चार प्रमुख परिमंडल होते हैं, स्थल मंडल, जलमंडल, वायुमंडल और जैव मंडल। आगे बात करते हैं अब क्या हो जाएगा। अब बात करते हैं कि आपकी स्थल मंडल की बात करते हैं कि स्थल मंडल जो है वो आपकी क्या होता है। स्थल मंडल जो है वो क्या होता है, आइए देखते हैं। आपके पृथ्वी की संपूर्ण बाह्य परत जिस पर आपके महाद्वीप एवं महासागर स्थित हैं वो क्या है, वो आपकी स्थल मंडल कहलाती है। पृथ्वी की कुल क्या है, उनतीस परसेंट भाग पर क्या है आपके स्थल है और इकहत्तर परसेंट भाग पर क्या है आपके जल है। पृथ्वी की ऊपरी गोलार्ध में इकसठ परसेंट तथा दक्षिणी गोलार्ध में इक्यासी परसेंट क्षेत्रफल में क्या है जल और जल जो है वो फैला हुआ है। दक्षिणी भाग में अगर देखा जाए ना तो आपकी दक्षिणी गोलार्ध में जल जो है वो बहुत ज़्यादा है, जबकि उत्तरी गोलार्ध में पानी जो है इतना कम है क्योंकि आसपास आपके पाकिस्तान, चीन, ये सब जो है देश हैं वो आपके हैं। पृथ्वी पर आपके अधिकतम ऊंचाई जो है वो माउंट एवरेस्ट आपके आठ सौ, आठ हज़ार आठ सौ पचास मीटर है और अधिकतम गहराई जो है वो मैरियाना गर्त आपके ग्यारह हज़ार बाईस मीटर जो है वो आपकी है, समझ गए। तो अधिकतम ऊंचाई माउंट आबू की, अधिकतम गहराई जो है मैरियाना गर्त की है आपकी। आगे बात करते हैं, जिनकी तीन सब्जेक्ट में बैक लगी है वो किसी भी हाल में एग्जाम नहीं दे पाएंगे। ओके, जिनकी तीन सब्जेक्ट में बैक लगी है वो किसी भी हाल में एग्जाम नहीं दे पाएंगे। अगला है वायुमंडल 2019 में पूछा गया था, पृथ्वी के चारों ओर घेरे हुए वायु के विस्तृत फैलाव को वायुमंडल जो है वो आपके कहते हैं। वायुमंडल में अनेक अनेक गैसें पाई जाती हैं जैसे कि नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, CO2, जलवाष्प, ओजोन, ये सब क्या है, ये सब आपके वायुमंडल में पाई जाती है। अब बात करते हैं आपके जलमंडल की। अब जलमंडल जो है वो आपके क्या होता है, तो संपूर्ण क्या है, संपूर्ण पृथ्वी का आपके थ्री फोर्थ भाग लगभग क्या है, आपके संपूर्ण पृथ्वी का थ्री फोर्थ भाग लगभग आपके इकहत्तर परसेंट पर जलमंडल का विस्तार है। आपके पृथ्वी पर उपस्थित जल की कुल मात्रा का 97.5% भाग जो है वो क्या है, जल महासागरों में है, जो खारा है आपकी क्या है, संपूर्ण पृथ्वी का थ्री फोर्थ भाग लगभग 71% पर जल, जलमंडल का विस्तार है। पृथ्वी पर उपस्थित जल की कुल मात्रा का 97.5% जल जो है वो महासागरों में है, जो कि आपके क्या है, जो कि आपके खारा होता है। क्या होता है, खारा होता है। जल राशि का मात्र 2.5% भाग जो है वो क्या है, वो स्वच्छ जल या मीठा जल है। आपके क्या है, जल राशि का मात्र क्या है, मात्र आपके 2.5% भाग जो है वो स्वच्छ जल या फिर आपके मीठा जल है। आपके धरातल पर गिरने वाले का लगभग, गिरने वाले का लगभग 59% मतलब क्या है आपके 59% भाग जो है वो महासागरों में और अन्य स्थानों से क्या है वाष्पीकरण के द्वारा जो है वायुमंडल में चला जाता है। शेष भाग धरातल पर आपके बहता रहता है। कुछ भाग रिस रिस क्या है, कुछ कुछ भाग रिस रिस कुछ आपके कुछ रिस रिस जाता है और कुछ भाग आपकी हिमनदी का रूप ले लेता है। अब मुझे हिमनदी जो है अभी मैं आपको पढ़ाऊंगी कि हिमनदी जो है वो आपकी क्या होती है। आगे बात करते हैं जीव मंडल या जैव मंडल। अच्छा मुझे ये बताइए, हम लोग निवास कहाँ करते हैं आपके, हम लोग जो निवास करते हैं वो कहाँ पे करते हैं? तैंतीस है विश्वजीत, ओके, तो मैरियाना गर्त की गहराई भैया तैंतीस कर लो, कंफर्म मुझे अभी नहीं पता है, कंफर्म मैं आपको करके बता दूंगी। अगर आपको लग रहा है तैंतीस है तो यहाँ पे तैंतीस कर लो भाई साहब, इसको मैं कंफर्म करके आपको बता दूंगी। एक तो कंफर्म करने के लिए इतनी सारी चीज़ें हो गई ना अब तो। जल्दी बताइए, हम सब लोग कहाँ रहते हैं? बर्फ की नदी में रहते हैं अभिषेक?
हम लोग जो है वो हम लोग जैव मंडल या जीव मंडल पर निवास करते हैं। तो पृथ्वी पर उपस्थित ऐसा निर्धारित क्षेत्र जहाँ जल, थल, वायु एक दूसरे से परस्पर मिलते हैं या संपर्क में आते हैं, उसे हम लोग जैव मंडल कहते हैं। क्या कहते हैं? जैव मंडल जो है वो आपकी कहते हैं। इसकी मोटाई लगभग 28 किलोमीटर होती है। क्या होती है? 28 किलोमीटर होती है। किसकी? जैव मंडल की मोटाई। धरातल के ऊपर लगभग 17 किलोमीटर और आपके समुद्र में लगभग 11 किलोमीटर है। आपके क्या है? नीचे गहराई की बात की जा रही है। धरातल के ऊपर लगभग क्या है? 17 किलोमीटर और समुद्र तल के नीचे लगभग 11 किलोमीटर। प्राणी और वनस्पति जगत का कोई भी जीव छोटा हो या बड़ा हो, सब कहाँ रहते हैं? जैव मंडल पे आपके रहते हैं। आगे करते हैं जैव मंडल जीव, जैव मंडल जहाँ जीवन की उत्पत्ति हुई है, जैव मंडल की परत जो है वो पतली किंतु अत्यधिक कठोर जो है वो आपकी होती है। जैव मंडल में वर्तमान चार घटक जो हैं वो आपके होते हैं। कौन कौन से चार घटक होते हैं? पहला तो जैव भार होता है जिसे बायोमास कहा जाता है। दूसरा आपके मानव या हम लोग होते हैं। अगला है जैव जनित पदार्थ जिसे बायोजेनिक मैटर कहा जाता है। और फोर्थ जो है वो है जैव काश्मिक आपके पदार्थ जिसे आपके बायोकैशमिक मैटर जो है वो हम लोग आपके कहते हैं। ओके, समझ में आ गया? जैव मतलब आपकी जीव होता है। वेरी गुड, चलिए आगे आ जाइए, आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं पृथ्वी की आंतरिक संरचना की, कि पृथ्वी की आपकी बात अब आ गया स्थल मंडल। थर्टीन चैप्टर आ चुका है स्थल मंडल। स्थल मंडल जो है वो आपकी क्या होता है, चलिए देख लेते हैं आपके स्थल मंडल। पृथ्वी की आंतरिक संरचना की बात करते हैं, आपके इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ अर्थ की बात करते हैं। तो यहाँ से आपके 2020 में क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन क्या है आपके? पृथ्वी के धरातल का स्वरूप जो है वो पृथ्वी की आंतरिक अवस्था और संरचना का परिणाम है आपके। वैज्ञानिकों में पृथ्वी संरचना या आंतरिक संरचना को लेकर अनेक मतभेद हैं आपके। आगे आ जाइए, हमें मतभेद से क्या करना है, कुछ नहीं करना हमें आपके। भौतिक और रासायनिक गुणों के आधार पर पृथ्वी जो है वो उसकी आंतरिक संरचना तीन परतों में आपके पहचाना जाता है, भूपर्पटी, मैटर, कोर या क्रोड के नाम से जानते हैं। तो आपकी क्या है आंतरिक संरचना की पृथ्वी की बात करें तो पहला जो है वो भूपर्पटी हो जाती है, दूसरा आपका मेटल हो जाता है, थर्ड जो है वो आपकी कोर जो है वो आपकी हो जाती है। थोड़ा सा रेस्ट कर लो सौम्या, ओके। आगे बात करते हैं नेक्स्ट जो है वो आपकी क्या हो जाएगी। अब बात करते हैं सैल या चट्टानों की बात करते हैं कि सैल या चट्टानें जो है वो आपकी क्या होती है, इसे हम लोग आपके रॉक कहते हैं। क्या कहते हैं? रॉक हम लोग आपकी कहते हैं। तो भूपर्पटी का ऊपरी भाग जो है वो आपकी स्थलमंडल का सबसे महत्वपूर्ण भाग है। आपकी क्या है? भूपर्पटी का ऊपरी भाग जो है वो स्थलमंडल का सबसे महत्वपूर्ण भाग है। ऊपरी 100 किलोमीटर मोटी परत जो है वो आपकी स्थलमंडल कहलाती है। क्या कहलाती है? स्थलमंडल जो है वो आपकी कहलाती है। तो भूपर्पटी की ऊपरी भाग स्थलमंडल का सबसे महत्वपूर्ण भाग है आपके। ऊपरी सौ किलोमीटर सौ किलोमीटर मोटी परत जो है वो स्थलमंडल कहलाती है। धरातल में 16 किलोमीटर की गहराई और पंचानवे परसेंट आपके भूपर्पटी सैलों से ही बनी हुई है। किससे बनी हुई है? सैलों से ही आपकी बनी हुई है।
<laughs> चलिए आ जाइए। पंचानवे परसेंट भाग जो है वो क्या है, वो आपकी भूपर्पटी सैलों से बनी हुई है। किससे बनी हुई है? सैलों से बनी हुई है। चट्टान या सैल का निर्माण जो है वो एक या एक से अधिक खनिजों के मेल से होता है। क्या जो चट्टान या सैल का आपका निर्माण होता है वो किससे, वो एक से नहीं, एक से अधिक खनिजों के मेल से, खनिजों के मिलने से आपके होता है। ये सभी पदार्थ जिस, जिनसे भूपर्पटी का निर्माण हुआ है, चाहे वो ग्रेनाइट की आपकी भांति कठोर हो या चीका रोड़ी अथवा मिट्टी की भांति नरम एवं मुलायम हो, सैल कहलाती है। क्या कहलाती है आपके? चट्टान या सैल का निर्माण जो है वो एक से अधिक चट्टानों के मिलने से हो आपके हुई है। ये सभी पदार्थ जो है जिससे क्या है, जिनसे आपके भूपर्पटी का निर्माण हुआ है, चाहे वो ग्रेनाइट की आपकी भांति कठोर हो या फिर चीका रोड़ी अथवा मिट्टी की भांति जो नरम या मुलायम हो, सैल आपकी कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? सैल आपकी कहलाते हैं। चलिए आगे आ जाइए, आगे बात करते हैं आपके। हाँ, कल आपकी हिंदी और साइंस दोनों क्लास चलेगी आपके। अगला है सेल, <clears throat> अगला है सेलों का वर्गीकरण। सेलों का वर्गीकरण जो है 2020 में क्वेश्चन आया था। चट्टानें जो है वो आपके तीन प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी? अग्नि चट्टानें, अवसादी चट्टानें और रूपांतरित चट्टानें। कितनी? तीन प्रकार की चट्टानें जो है वो आपकी होती हैं। कौन कौन सी? एक तो आपकी अग्नि, अवसादी और रूपांतरित चट्टानें आपकी होती हैं। आगे जाइए, अब बात करते हैं अग्नि चट्टानें जो है आपकी कौन कौन सी होती है। तो अग्नि चट्टानें जो है 2020 में यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि अग्ना अग्नि चट्टानें जो है वो आपकी क्या होती हैं, किन्हें हम लोग अग्नि चट्टानें कहते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके। अग्नि आपके लैटिन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ आपके आग होता है। क्या होता है? आग होता है। ये ऐसी शैलें या चट्टानें हैं जिनके निर्माण में आपके पृथ्वी के आंतरिक भाग में उपस्थित गर्म द्रव के ठंडा होने से आपके हुआ है। ये द्रव जो है वो निकलता है कैसे? पृथ्वी के अंदर जो आंतरिक भाग में आपके द्रव भरा हुआ है, गर्म द्रव, ये निकलता कैसे? जल्दी से कोई मुझे बताएगा? जल्दी से मुझे बताओ फटाफट कि जो आपके गर्म, जो आपकी क्या है गर्म द्रव है, ये ठंडा आपके बाहर निकलता कैसे है? सभी चट्टानों का मूल पदार्थ जो है वो गर्म, तरल तथा चिपचिपा आपके मैग्मा है। ये मैग्मा कहाँ से निकलता है? वेरी गुड, क्या है, कहाँ से निकलता है? ज्वालामुखी से। वेरी गुड, क्या है सुजीत राइट आंसर, ज्वालामुखी, M R busy person, very good. तो बहुत सारे आ गए। हो तिमिर कितना भी गहरा हो, रोशनी पर लाख पहरा, सूर्य को उगाना पड़ेगा, फूल को खिलाना पड़ेगा। हो समय कितना भी भारी, हमने ना उम्मीद हारी, दर्द को झुकना होगा, रंज को रुकना होगा। Very good, very good R R. आगे जाइए। जो क्या है आपके जो ज्वालामुखी जो है उससे क्या है, उससे आपके गरम गरम क्या है, गरम आपके द्रव पदार्थ जो है वो निकलता है, जिसे हम लोग मैग्मा कहते हैं, जो चिपचिपा तरल और गर्म आपके पदार्थ होता है, जो भूभागी ताप के कारण क्या है गहराई से दरारों से होता हुआ धरातल की ओर जो है वो आपके बढ़ता है। और ये क्या है, ये मैग्मा क्या है, ये मैग्मा जब लावा के रूप, लावा के रूप में कैसे, लावा के रूप में धरातल पर फैलकर ठंडा होकर जम जाता है तो अग्नि चट्टानों का निर्माण जो है वो आपके होता है, जिसे प्राथमिक चट्टानें आपकी कहती हैं। तो हम लोग कह सकते हैं कि ज्वालामुखी से क्या है, ज्वालामुखी से जो आपके मैग्मा निकलता है या लावा निकलता है उससे क्या है, उससे कौन किस प्रकार की चट्टानों का निर्माण होता है, उनसे आपकी अग्नि चट्टानों का निर्माण जो है वो आपके होता है। ओके, आगे आ जाइए, आगे बात करते हैं। अगला क्या है आपके, क्योंकि क्या है, क्योंकि अन्य चट्टानों का निर्माण भी क्या है, अन्य क्योंकि अन्य चट्टानों का निर्माण भी आपके प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से इन्हीं चट्टानों से आपके हुआ है। ज्वालामुखी क्रिया से इनका निर्माण जो है वो क्रम जारी है, मतलब लगातार आपके क्या है, आपके अग्नि चट्टानें जो है अभी भी इनका निर्माण हो रहा है, क्योंकि ज्वालामुखी क्रिया से इनका निर्माण होता है। और प्राथमिक चट्टानें भी यही हैं, और इन्हीं चट्टानों से आपके, आपके डायरेक्टली या इनडायरेक्टली फॉर्म में क्या है आपकी और भी चट्टानें जो है उनका निर्माण आपके हुआ है। आगे बात करते हैं, अब आती हैं आपकी अवसादी चट्टानें। लेकिन इससे बात करते हैं अग्नि चट्टानें जो है वो कितने प्रकार की होती है, दो प्रकार की होती है। एक तो अम्लीय आपकी क्या है, अम्लीय अग्नि चट्टान, और दूसरी आपकी क्षारीय अग्नि चट्टानें जो है वो आपकी होती है। दूसरी चट्टानें आती हैं आपकी अवसादी, जिसे आपकी क्या है सेडिमेंट्री आपके रॉक्स कहा जाता है। ये चट्टानों को परतदार चट्टानें आपकी कहते हैं। अवसादी चट्टानें वे हैं जो विखंडित और ठोस पदार्थों के निक्षेपण से बनी हो, या फिर क्या है, या जीव जंतुओं और पेड़ पौधों के जमाव से आपके निर्मित होती हैं। क्या है, अवसादी शैल के उदाहरण जो है वो आपके बलुआ पत्थर है। क्या है, बलुआ पत्थर है, खड़िया हो गई, चूना पत्थर हो गया, कोयला, शैल, ये सब क्या है, ये सब आपके अवसादी चट्टानों क्या है, ये सब आज अवसादी चट्टानों के आपके एग्जाम्पल जो है वो आपके होते हैं। समझ गए। अब बात करते हैं आपकी कायांतरित चट्टानें। थर्ड जो है वो आपकी कायांतरित चट्टानें जो है वो आपकी हो, होती हैं। आगे बात करते हैं, अगला जो है वो आपकी कायांतरित चट्टानें हैं। ये क्या है, ये रूपांतरित चट्टानें भी कहते हैं। ये चट्टानें जो अन्य चट्टानों के रूप में क्या है, परिवर्तित आपके परिवर्तन के द्वारा बनी होती हैं। कायांतरित का अर्थ होता है स्वरूप में आपके परिवर्तन। किसमें परिवर्तन, स्वरूप में आपके परिवर्तन है। उदाहरण, चूना पत्थर में संगमरमर, चूना पत्थर से संगमरमर का और सेल से आपके स्लेट का कायांतरित चट्टान आपकी हैं। क्या है, चूना पत्थर से संगमरमर, सेल से आपके क्या है, सेल से स्लेट कायांतरित चट्टान। तापमान, दबाव या रासायनिक क्रियाओं के द्वारा उनके रूप में, बनावट में, कठोरता तथा खनिजों का रूपांतरण जो है वो होने से बनती हैं। क्या है, खनिजों के रूपांतरित होने से बनती हैं, तो इन्हें रूपांतरित चट्टानें भी कहते हैं। ये चट्टानें जो अन्य चट्टानों के रूप में क्या है, परिवर्तित, परिवर्तन के द्वारा बनती हैं, द्वारा बनी होती हैं। कायांतरित का अर्थ होता है स्वरूप में परिवर्तन। उदाहरण के फॉर्म में चूना पत्थर से संगमरमर, सेल से आपके स्लेट, कायांतरित चट्टान तापमान, दबाव या रासायनिक क्रियाओं के द्वारा उनके रूप, बनावट, कठोरता या चट्टानों क्या है तथा खनिजों का रूपांतरण होने से आपके बनती हैं। आगे बात करते हैं आपके अगला जो है वो क्या हो जाएगा आपके संगमरमर जो है वो क्या है, वो परतदार सेल आपकी होती है। क्या होती है, जो संगमरमर आपकी होती है वो कौन सी सेल होती है, वो आपकी परतदार सेल होती है। ये चीज़ पता है ना आपको कौन सी सेल होती है, परतदार सेल जो है वो आपकी होती है। आगे जो आगे बात कर लेते हैं आपके, इसके बाद हमारा नया चैप्टर जो है वो आपके स्टार्ट हो जाता है। नया चैप्टर जो है वो कौन सा है, नया चैप्टर जो है वो है हमारा आपके कौन सा, धरातल के रूप, रूप बदलने वाले कारक। क्या है, धरातल के रूप बदलने वाले कारक जो है वो आपके कौन से होते हैं, फोर्टीन चैप्टर है आपका। कौन सा चैप्टर है, फोर्टीन चैप्टर जो है वो आपका है। समझते हैं इसको क्या है आपके फोर्टीन चैप्टर आपके धरातल के रूप बदलने वाले कारक जो हैं वो आपके कौन कौन से होते हैं, सिर्फ factor related to changing of land आपके स्ट्रक्चर कहते हैं। तो जिन शक्तियों की उत्पत्ति क्या है, जिन शक्तियों की उत्पत्ति भूगर्भ में एवं जिनका प्रभाव भूगर्भ व भूतल दोनों पर होता है उन्हें आंतरिक शक्तियां कहते हैं। क्या है, जिन शक्तियों की उत्पत्ति जो है वो भूगर्भ में एवं उनका जिनका क्या है, जिनका प्रभाव जो है वो भूगर्भ या भूतल दोनों पर होता है, उन्हें क्या है, उन्हें आपकी आंतरिक शक्तियाँ कहते हैं। क्या कहते हैं? आंतरिक शक्तियाँ जो हैं वो आपकी कहते हैं। आगे जी आगे बात करते हैं क्या है, जिन शक्तियों की उत्पत्ति भूगर्भ में एवं जिनका प्रभाव जो है भूगर्भ या भूतल दोनों पर होता है वो आपकी आंतरिक शक्तियां होती हैं। आंतरिक शक्तियां प्रक्रियाओं की बात कर लेते हैं तो एक तो क्या है, एक तो आपकी सार्वभौमिक या पटल विरूपण शक्तियां होती हैं, दूसरी आपकी आकस्मिक शक्तियां होती हैं। आकस्मिक शक्तियां में अचानक से आने वाली भूकंप, ज्वालामुखी या भूखंड, भूस्खलन जो है वो आपके हो जाते हैं। क्या है, भूस्खलन आपके हो जाते हैं। लेकिन जो आपकी सार्वभौमिक या पटल विरूपण जो होती है उसमें क्या है, उसमें महाद्वीप जनक पर्वत निर्माण आ जाते हैं, जैसे ऊपरी मुखी आपके उभार, अधोमुखी धसाव, दरार या भूतल पर दरारें, संपीड़न व वलन पर पड़, वलन पड़ना जो है वो आपकी आती है। मतलब क्या है, अंश पड़ना या छिटकना या दरार, विशाल मोड़, वलन, ये सब जो है, ये सब क्या है, ये सब आप लोगों की आंतरिक शक्तियाँ प्रक्रियाएं आपकी होती हैं, जिन्हें आपकी उभार या संतति या अवनति या आपके अवतलन कहते हैं। इनको समझते हैं हम लोग एक करके थोड़ा। यहाँ से क्वेश्चंस बहुत नहीं आते, बस आपसे पूछे ही जाते हैं। अब बात करते हैं आकस्मिक बलों की बात कर लेते हैं। यहाँ से क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। क्या है, पूछे जाते हैं। नहीं, परतदार और आपकी क्या है, परतदार या आपकी रूपांतरित शैलें वही की हो जाती हैं आपकी। ओके गौतम, आकस्मिक का मतलब होता है अचानक से। ओके देखो, अगर ये आपका क्वेश्चन आता है तो आपको ऐसे ही लिखना पड़ेगा जैसे ये मैंने आपको लिखवाया, इसमें समझ लेना। आपके आंतरिक शक्तियां या प्रक्रियाएं आपसे पूछा जाएगा तो आपको लिखना पड़ेगा। ये क्वेश्चन आपका एक बार पूछा भी गया है। आगे जी अब बात करते हैं आपके आकस्मिक बल की। आकस्मिक बल जो है वो क्या होता है? आकस्मिक बल का संचलन भूतल पर अचानक या तीव्रता से होता है। इसका प्रभाव कम समय तक उपस्थित रहता है। क्या है, इसका प्रभाव जो है वो बहुत सम, कम समय तक आपके उपस्थित रहता है। इस बल से आपके भूत भूपटल पर क्या है, विनाशकारी घटनाओं का आकस्मिक आगमन जो है वो आपके हो जाता है। क्या है, आकस्मिक बल का संचलन जो है वो भूतल पर अचानक या तीव्रता से जो है वो आपके होता है और साथ ही साथ क्या है, इसका प्रभाव जो है वो कम समय तक क्या है आपके उपस्थित रहता है। इस बल से क्या है, भूपटल पर आपके विनाशकारी घटनाओं का आकस्मिक आगमन जो है वो हो जाता है। मतलब अचानक से आपकी विनाशकारी घटनाएं जो है वो आपकी घटित हो जाती हैं। ओके आगे जाइए, इतनी ज़्यादा चेंज आवाज़ हो गई है मेरी। आगे आ जाइए, अब बात करते हैं ज्वालामुखी है, भू भूकंप है, भूस्खलन है। ये वैसे साइंस में हम लोग ऑलरेडी अभी पढ़ेंगे पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे भी हम लोग पढ़ लेते हैं। आइए ज्वालामुखी की बात करते हैं कि ज्वालामुखी जो है वो क्या है, वॉल्केनो जो है वो कहा जाता है। ज्वालामुखी भूपर्पटी में वह छिद्र या द्वार आपके होता है जिसके द्वारा शैल पदार्थ, ठोस व पिघले शैल व शैल के टुकड़े, राख को, जलवाष्प को या गैसें जो है वो क्या है, पृथ्वी के आंतरिक भागों से निकल कर क्या है, निकल कर आपके धरातल पर आती हैं। तो यह प्रक्रिया जो है वो आपके ज्वालामुखी कहलाती है। क्या कहलाती है? ज्वालामुखी जो है वो आपकी कहलाती है। ओके आगे बात करते हैं, अगला जो है वो क्या हो जाएगा? नेक्स्ट है आपके पृथ्वी की बाहर ठोस परत के नीचे क्या है? पिघले सैल पदार्थ जैसे कि मैग्मा कहते हैं, क्या है? पृथ्वी की बाहर ठोस परत के नीचे क्या है? पिघले सैल पदार्थ जैसे हम लोग मैग्मा जो है वो आपकी कहते हैं। अत्यधिक दबाव के कारण क्या है? जब ये मैग्मा छिद्र या दरार द्वारा मैग्मा चैम्बर से बाहर धरातल पर जमा हो जाता है तो इसे लावा कहने लगते हैं। क्या है? जब आपके अत्यधिक जो आपके दबाव पड़ता है बहुत ज़्यादा, क्या जब बहुत ज़्यादा प्रेशर के कारण क्या है? मैग्मा जो है वो छिद्र या दरार द्वारा क्या है? मैग्मा चैम्बर से बाहर आता है, आपके धरातल पर क्या है? जमा हो जाता है और इससे क्या है? इसे लावा कहते हैं। अच्छा ये बताओ, इन आपकी चट्टानों से कौन, इन आपके लावा या मैग्मा से कौन सी चट्टानों का निर्माण होता है? बताइए फटाफट, जल्दी से बताओ फटाफट से। कल जो आपकी हिंदी और साइंस की होगी, कौन सी चट्टानों का निर्माण होता है? जल्दी कमेंट करो, बहुत पीटे जाओगे अगर आंसर सही नहीं आया। भैया अग्नि चट्टानों का निर्माण होता है, अभी हाल पढ़ा के आई हूँ मैं। ज्वालामुखी के प्रकारों की बात करते हैं तो क्या है? आपके तीन प्रकार के ज्वालामुखी होते हैं, सक्रिय ज्वालामुखी, प्रसुप्त ज्वालामुखी और शांत ज्वालामुखी। सक्रिय क्या होते हैं? जो एक्टिव होते हैं। वे ज्वालामुखी जिनमें क्या है? जिनमें समय समय पर क्या है? उद्गार आपके होते रहते हैं या क्या है? या वर्तमान में उद्गार हो रहे हैं, उन्हें सक्रिय ज्वालामुखी आपकी कहते हैं। इसमें लावा, गैस, राख, धुआं, धूलकण आदि का रिसाव जो है वो आपके होता रहता है। नेक्स्ट क्या है? एग्जाम्पल के फॉर्म में आपके जैसे कि क्या है? जैसे कि आपके इंडोनेशिया में आपके क्राका, क्रा, क्राकाटोआ, फिलीपींस में आपके क्या है? मैयोन हो गया। हवाई द्वीप समूह में क्या है? मैनालोआ हो गया, मोनालोना, मोनालोआ आपके हो गया। भारत में आपके वरनद्वीप हो गया। ये क्या है? ये सब आपके एक्टिव जो है वो क्या है? एक्टिव ज्वालामुखी होते हैं या फिर आपके सक्रिय ज्वालामुखी होते हैं। प्रसुप्त ज्वालामुखी जो है वो आपके क्या होते हैं? तो ऐसे ज्वालामुखी जिनमें क्या है? वर्तमान काल में कोई उद्गार नहीं हो रहा है, लेकिन क्या अचानक से कभी भी एक्टिव हो सकते हैं, इन्हें प्रसुप्त ज्वालामुखी कहते हैं। मतलब थोड़े टाइम टाइम के लिए सो गए हैं। जैसे कि इटली में आपके विसुवियास हो गए, आपके विसुवियस आपके हो गए, जापान का फ्यूजियामा हो गया, दक्षिण अमेरिका का कोटोपैक्सी जो है वो आपके हो गया। कभी भी ये फट सकते हैं। ओके, क्या है? कभी भी ये आपके फट सकते हैं। आगे बात करते हैं आपके अगला क्या हो जाएगा आपका नेक्स्ट जो है वो क्या है? वेट, नेक्स्ट बात करते हैं शांत या सुसुप्त ज्वालामुखी क्या होते हैं। तो ऐसे ज्वालामुखी जिनमें क्या है? ऐतिहासिक काल में आपके उद्गार नहीं हुए या ना होने की संभावना है, उन्हें आपके सुप्त ज्वालामुखी मतलब जो ज्वालामुखी आपके शांत हो गए हैं, जो सो गए उन्हें सुप्त ज्वालामुखी कहते हैं। जैसे म्यांमार का विल्का माउंट पोपा जो है, पोपा जो है ये क्या है? ये आपके सो गया है, सुसुप्त हो चुका है। तंजानिया का आपके मिली मंजारो वार्मा जो है ये भी क्या है? ये भी आपके सुसुप्त जो है वो आपके हो गया है। ओके, आगे बात करते हैं।
आगे बात करते हैं नेक्स्ट जो है वो क्या हो जाता है। अब बात करते हैं भूकंप। भूकंप जो है वो क्या होता है, तो भूकंप का शब्द होता है पृथ्वी का हिलना। क्या होता है? पृथ्वी का हिलना होता है। पृथ्वी के गर्भ में, पृथ्वी के गर्भ में होने वाली किसी हलचल के कारण क्या है, जब धरातल पर कोई भूभाग अचानक हिलने लगता है तो उसे हम लोग भूकंप कह देते हैं। पृथ्वी एक गतिशील पिंड है। क्या है? पृथ्वी जो है वो एक आपकी गतिशील पिंड है। इसमें क्या है, इसमें आपके कंपन होते हैं और कुछ क्या है, कुछ हल्के कंपन होते हैं जिनका पता ना चलता है, परंतु कुछ तेजी से कंपन होते हैं जिनसे क्या है, जिनसे मनुष्य की क्या है, जान माल की हानि आपके हो जाती है। आगे बात करते हैं भूकंपी तरंगे जो है वो आपकी क्या होती हैं, तो भूकंप से क्या है उत्पन्न आपके तरंगे भूकंपी तरंगे कहलाती हैं। भूकंप तरंगे जो है वो तीन प्रकार की होती हैं, प्राथमिक या पी तरंगे होती हैं, द्वितीय या आपके अनुप्रस्थ या एस तरंगे होती हैं, और थर्ड जो है वो दीर्घ या धरातली एस तरंगे जो है वो आपकी होती हैं। ओके, आगे जो आगे बात करते हैं आपके, तो भूकंपी तरंगे हम लोगों ने देख ली। अब बात करते हैं कि भूकंप के आपके क्षेत्र कौन कौन से हैं। तो भारत के भूकंपी क्षेत्रों की बात करें तो संरचना के अनुसार भारत क्या है, मुख्य प्राकृतिक भागों के आपके आधार पर देश की तीन भूकंपी क्षेत्रों में बांटा गया है। एक तो हिमालयी भूकंपी क्षेत्र है, फिर उत्तरी मैदान का भूकंपी क्षेत्र है, और फिर आपके दक्षिणी मैदान का भूकंपी क्षेत्र है। मुझे बताइए उत्तरी मैदान का सबसे ज़्यादा आपके जहाँ पे भूकंप आते हैं वो कौन सा स्थान है आपके? उत्तरी मैदान का सबसे ज़्यादा भूकंप जहाँ पे झटके आते हैं वो कौन सा स्थान है आपको, जल्दी से बताओ। हाँ, भौगोलिक उथल पुथल के कारण आपकी पृथ्वी पर कंपन या तो करना ही भूकंप होता है। जल्दी जल्दी बताइए फटाफट से। भूकंप की माप की बात करते हैं तो किसी स्थान पर आए भूकंप को हजारों मील दूर से क्या है आपके प्रयोगशाला द्वारा अंकित किया जाता है। जिस यंत्र से इसे अंकित करते हैं उसे भूकंप लेखी कहते हैं आपके। सिस्मोग्राफ जो है वो आपके कहलाया जाता है, या फिर क्या है कंपन संयंत्र या आपके भूकंप मापी कहते हैं, अंकन संयंत्र या फिर आपकी घड़ी जो है वो आपके कहते हैं। जल्दी से बताओ फटाफट से। उत्तरी क्या है, उत्तरी मैदान की भूकंप की बात की गई है। वाह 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 वाह, हिमालय, नेपाल, पूरा हिमालय क्षेत्र। भैया उत्तरी मैदान का भूकंप जो क्षेत्र है, उत्तरी मैदान में सबसे ज्यादा भूकंप जो है झटके कहाँ पे आते हैं आपके? वाह बेटा वाह, इतने अच्छे अच्छे आंसर दे रहे हो ना, इतने अच्छे अच्छे आंसर दे रहे हो, कुछ पूछो नहीं। आंसर बताती जा रही हूँ। उत्तरी मैदान का भूकंप अलग ही चल रहे हैं, नेपाल पहुंच गए हैं आप लोग, हिमालय पहुंच गए, नेपाल एंड हिमालय। अंशु इतना पीटे जाओगे तुम। जापान पहुंच गए हैं, यूपी पहुंच गए हैं, वाह भैया। एनसीआर दिल्ली में सबसे ज्यादा भूकंप के झटके लगते हैं, सबसे ज्यादा तेज भूकंप जो आता है वो एनसीआर आता है, समझ गए? एनसीआर दिल्ली की बात की जा रही है, बोलते जा रहे हैं उत्तरी मैदान, उत्तरी मैदान, उत्तरी मैदान में आपकी दिल्ली पड़ता है, पता नहीं कहाँ खोए हुए हैं, अलग ही चल रहे हैं। नेपाल, भारत, चाइना, और पहुंच जाओ वहाँ लंदन, वहाँ पता चल जाएगा। बोलती जा रही हूँ भारत के अंदर की बात है, फिर भी आगे जी, आगे बात करते हैं। अब है भूकंप के प्रभाव की बात करते हैं। क्या भूकंप के प्रभाव की बात करते हैं। सबसे फर्स्ट है नगरों घरों का नष्ट होना। क्या है, जो नगर और घर उनका नष्ट हो जाना। सेकंड है घर संपत्ति इमारत सड़क पुलों का टूटना या गिरना आपके हो जाएगा। थर्ड क्या है, समुद्र के भीतर भूकंप से या भूकंप के कारण हुए भूस्खलन की क्या है, समुद्र में टकराने से सुनामी जो है वो आपकी आ जाती है। फोर्थ है भूकंप के कारण धरातल पर कई नवीन द्वीप झील पठार क्या है आपके उनका निर्माण हो जाता है। भूकंप मापने की मापने की इकाई जो है वो आपके रिक्टर होती है। समुद्र तल के ऊपर उड़ते हुए उठते हुए भू विशालतम भूभाग की महाद्वीप को क्या है महाद्वीप कहते हैं। समुद्र तल से ऊपर उठते हुए विशालतम भूभाग को महाद्वीप आपके कहा जाता है। आगे आगे बात करते हैं आपके अगला जो है वो क्या, अब आ जाइए आपके क्या है, अब आ जाइए अपक्षय। अपक्षय से क्वेश्चन बहुत सारे पूछे गए भैया। मौसम या ऋतु द्वारा आपके तापमान, वर्षा, पाला, कोहरा, हिम तथा पौधों की जड़ों के फैलाव के कारण क्या है, सैलों के टूटने फूटने की प्रक्रिया को अपक्षय कहते हैं। धरातल की आपकी चट्टानें जैसे ही मौसम के तत्वों के संपर्क में आती हैं वैसे ही अपक्षय जो है वो आपके होने लगता है। अपक्षय के प्रकारों की बात करें तीन प्रकार का होता है, भौतिक अपक्षय, रासायनिक अपक्षय और जैविक अपक्षय जो है वो तीन प्रकार का आपके अपक्षय जो है वो आपके होता है। अब बात करते हैं अपरदन जो है वो आपकी क्या होता है, तो आपके अपक्षय के द्वारा चट्टानों के छोटे छोटे टुकड़ों में आपके खंडित होकर गतिवाही शक्तियों द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर आपके स्थानांतरित हो जाती हैं। इस प्रक्रिया को आपके अपरदन जो है वो आपकी कहते हैं। ओके, आगे जो ये आगे बात करते हैं आपके अपरदन के अंतर्गत क्या है, परिवहन तथा निक्षेपण की आपकी क्रियाएं शामिल होती हैं। अपरदन के कारण आपके उच्चवचों आप या निम्नीकरण होते हैं। क्या उच्चवचों या फिर उच्चावचों या फिर आपके निम्नीकरण जो है वो आपके होता है, मतलब उच्चावचों मतलब आपकी ऊंचाई बढ़ जाती है या फिर क्या है क्या है या फिर आपके निम्नीकरण मतलब जो आपके निम्न क्षेत्रों में आपके होता है उसे आपके निम्नीकरण कहते हैं। अब बात करते हैं तल संतुलन कारक के रूप में विभिन्न कारकों के कार्य जो है वो आपके क्या होते हैं। तो ध्रुवीय क्षेत्रों या उच्च पर्वत श्रेणियों में, हिमानी की बात कर रहे हैं ग्लेशियर की, ध्रुवीय क्षेत्रों या उच्च पर्वत श्रेणियों में बर्फ की स्थायी आवरण जो है वो आपके पाए जाते हैं। जब यहाँ बर्फ और हिम के ढेर नदी की तरह क्या है गतिशील हो जाते हैं। क्या हो जाता है, ध्रुवीय क्षेत्रों और आपके उच्च पर्वत श्रेणियों में बर्फ के स्थायी आवरण जो है वो आपके पाए जाते हैं। जब यहाँ बर्फ और हिम के ढेर जो है वो नदी की तरह गतिशील हो जाते हैं तो इन्हें हिमानी कहते हैं। क्या कहते हैं, जो आपके बर्फ और हिम के ढेर जो है वो नदी की तरह क्या हो जाते हैं आपके गतिशील हो जाते हैं तो इनको हिमानी कहा जाता है। जिस सीमा के ऊपर सदैव हिम और बर्फ जो है क्या है, हिम और बर्फ जो है वो जमी रहती है उसे हिमरेखा कहते हैं। क्या कहते हैं, उसे हिमरेखा कहा जाता है। तो जिस सीमा के ऊपर सदैव हमेशा हिम और बर्फ जो है वो जमी रहती है उसे हिम रेखा जो है वो आपके कहते हैं। आगे जो ये आगे बात करते हैं आप क्या है आपके, अब बात करते हैं आपके वायुमंडल के बारे में। क्या है वायुमंडल के बारे में बात करते हैं, ये हमारा नेक्स्ट चैप्टर होगा आपके वायुमंडल।
वायुमंडल जो है इसे हम लोग एटमॉस्फेयर कहते हैं। पृथ्वी चारों ओर से क्या है, वायु के आवरण से घिरी हुई है, जिसे वायुमंडल कहते हैं। ये आवरण समुद्र तल से लगभग आपके सोलह सौ सोलह सौ किलोमीटर ऊंचाई पर फैला हुआ है। धरातल से लगभग 30 किलोमीटर की ऊंचाई तक क्या है, वायु की संतानवे परसेंट भाग जो है वो आपके पाया जाता है। पृथ्वी तल से जैसे जैसे हम दूर होते जाते हैं, वायुमंडल का घनत्व जो है वो क्या है, वो आपके घटता जाता है। क्या है, घटते जाते हैं। आगे आगे जो आगे बात करते हैं, अब बात करते हैं आपके वायुमंडल का संगठन जो है वो कैसे होता। यहाँ से दो बार बैक टू बैक क्वेश्चन जो है वो आपके पूछे जाते हैं। आगे जाइए, हमारे चारों ओर फैली हुई अनेक गैसों का मिश्रण है। क्या है, वायुमंडल जो है वो क्या है, वो हमारे चारों ओर फैली हुई अनेक गैसों का क्या होता है, मिश्रण जो है वो आपके होता है। इसमें 78% जो है वो क्या है, वो आपके नाइट्रोजन गैस होती है जो वनस्पति विकास में सहायक हो, सहायक होती है। 21% जो है वो क्या है, वो आपके ऑक्सीजन गैस होती है जो हमें जीवन देने वाली होती है। 0.03% आपको है जो आपकी कार्बन डाइऑक्साइड होती है जो तापमान को बढ़ाती है। और क्या है, और आपके 0.97% जो है वो आपकी अन्य गैसें होती हैं। क्या होती है, अन्य गैसें जो है वो आपकी होती हैं। हाइड्रोजन, आर्गन, हीलियम, ओजोन आदि गैसें जो है वो पाई जाती हैं। इनके साथ क्या है, इनके साथ इनमें कुछ मात्रा में जलवाष्प, धूल के कण, धुआं आदि जो है वो भी आपके पाए जाते हैं। क्या है, वो भी आपके जो है वो भी पाए जाते हैं। आगे आ जाइए और बात करते हैं आपके नेक्स्ट है वायु का संगठन। हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे थे क्या है, आपके धुआं आदि जो है वो पाए जाते हैं। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा क्या है आपकी बढ़ने से पृथ्वी का तापमान जो है वो बढ़ जाता है। अगर आपके CO2 की मात्रा जो है वो आपकी अगर बढ़ जाएगी आपके एटमॉस्फेयर में तो क्या हो जाएगा, तो आपके एटमॉस्फेयर का तापमान जो है वो भी आपके बढ़ जाएगा। क्या हो जाएगा, तो तापमान भी जो है वो भी आपके बढ़ जाएगा। आपकी ये चीज़ आपको पता है क्यों बढ़ जाएगा, क्योंकि यह गैस जो है वो सूर्य की ऊष्मा को अंतरिक्ष में क्या है वापस जाने से रोकती है और यही आपकी ग्रीन हाउस प्रभाव भी आपकी कहलाती है। क्या है, जो तापमान होता है वो क्या है, वो अंतरिक्ष में आपके वापस जा नहीं पाता और उससे क्या होता है, उससे ग्रीन हाउस प्रभाव, उसी को क्या है, उसी को आपके जाने से वापस रोकती है, उसी को ग्रीन हाउस प्रभाव जो है वो हम लोग आपकी कहते हैं। तो वायुमंडल में CO2 की आपकी बढ़ती हुई मात्रा को पेड़ पौधों द्वारा जो है वो संतुलित किया जाता है। ओजोन गैस जो है वो सूर्य से आने वाली घातक पराबैंगनी किरणों को क्या है अवशोषित कर लेती है, एब्जॉर्ब जो है वो आपकी कर लेती है। अच्छा, ये मुझे एक चीज़ बताइए, अगर आपकी क्या है, अगर आपकी पृथ्वी का तापमान बढ़ जाएगा तो क्या-क्या चीज़ें हो जाएंगी? अगर पृथ्वी का तापमान बढ़ जाएगा तो क्या है, आपके जो बर्फ़ के आपके पर्वत हैं वो ग्लेशियर हैं वो क्या पिघलने लगेंगे, जिससे क्या है, जिससे कि आपकी नदियाँ क्या है, नदियों में बाढ़ आ जाएगी और पूरा क्या है, पूरा आपके शहर के शहर और पृथ्वी जो है वो आपकी समा जाएगी। इतना अगर आपके तापमान बढ़ने लगा ना तो क्या है, ग्लेशियर बहुत जल्दी जो है वो आपके पिघलने लगेंगे, समझ रहे हो। बर्फ़ पिघलेगी तो आप ये बाढ़ आ जाएगी, ये बात आप सबको पता है, हम सबको। ओके, आगे जाइए, अब बात करते हैं आपके वायुमंडल की संरचना जो है वो आपकी क्या है, तो तापमान के परिवर्तन की दर पर आपके पांच परतों में जो है वो बांटा गया है। ये क्वेश्चन आपके टेट और सीटेट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके। सबसे फर्स्ट है क्षोभ मंडल या परिवर्तन मंडल, तो इसको हम कहते हैं ट्रोपोस्फियर कहते हैं। क्षोभ मंडल वायुमंडल की सबसे निचली परत आपके होती है। इसी पर क्या है, इसी पर आपके समस्त जो वायुमंडल की लगभग क्या है 75% गैसें जो है वो पाई जाती हैं। भू भूमध्य रेखा से इसकी ऊंचाई जो है वो 18 किलोमीटर और ध्रुवों पर ऊंचाई इसकी 8 किलोमीटर होती है।
इस परत पर आपके जलवाष्प तथा धूल के कण जो है वो पाए जाते हैं और उसमें क्या है, इसमें मौसम संबंधी सभी घटनाएं होती हैं, बादल, वर्षा, तूफान, कोहरा आदि घटित होती है। इसमें ऊंचाई जो है वो बढ़ने के साथ साथ क्या है, तापमान घटता जाता है। इसे परिवर्तनी परिवर्तन मंडल भी कहते हैं। अच्छा ये बताइए, ये जो आपकी क्षोभ मंडल है, ये क्या हमारे जस्ट ऊपर जो आपके आसमान दिखाई देता है, क्या ये क्षोभ मंडल ही है आपके? जल्दी से बताओ, जो आसमान दिखाई देता है क्या वो क्षोभ मंडल ही है? सभी जीव नष्ट हो जाएंगे, ग्लोबल वार्मिंग हो जाएगी। जल्दी से बताओ, जल्दी से कमेंट कर दो फटाफट से। जो हमारे ऊपर ये आसमान दिखाई देता है ये कौन सी परत है? समताप मंडल, मंद मंडल, क्षोभ मंडल या फिर आपके आयन मंडल या बाह्य मंडल आपके होता है? जल्दी से बता दो, मैं पानी पी लूँ तब तक एक गिलास फटाफट से, तब तक आप मुझे आंसर बता दोगे। क्या कर दोगे तब तक आप मुझे आंसर बता दोगे। यही है परत जहाँ जो, जो आपकी जो वर्षा, बादल, तूफान, कोहरा में इसी परत में दिखाई देते हैं क्या भैया? यही परत है क्षोभ मंडल आपकी? मुझे पता नहीं है कि आप बताओगे, समझ रहे हो ना क्या है, मुझे पता नहीं है, आप बताओगे। ब्रेक ही चल रहा है दो मिनट का, क्यों परेशान हूँ भैया? यही परत है जो हमारे ऊपर आसमान हमको दिखाई देता है, ये क्षोभ मंडली है। क्या है? क्षोभ मंडल है इसे, क्योंकि इसमें परिवर्तन आपके बहुत सारे होते रहते हैं, हमें दिखते ही हैं। क्या है, बहुत सारे परिवर्तन आपके होते रहते हैं, जैसे कि बारिश, तूफान, बादल, बिजली, कोहरा सब इसी परत में होता है। जैसे कि अब सर्दियाँ आ रही, कोहरा पड़ने लगेगा, तो जिसमें हम लोग रहते हैं। ओके, ओजोन की सबसे ज़्यादा क्षति जो है वो रेफ्रिजरेटर से निकलने वाली विषैली गैस सी एफ सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन से आपकी होती है। बिल्कुल सही आंसर दे रहे हो आप लोग। आगे जाइए और बात कर लेते हैं आपकी क्या है, और बात जो है वो कर लेते हैं। दस मिनट के लिए पाँच मिनट का ब्रेक दे रहे हैं, ठीक है, फटाफट से पाँच मिनट का ब्रेक दे रहे हैं। कुछ भी कर लो, मैं पानी पी लूँ, आप लोग कुछ भी कर लो। खाना वाना ले आओ जाके, उठा उठा के मम्मी से खाना मांग लो जाके, जाओ फटाफट से। मैम जल्दी जल्दी, हाँ बस जल्दी जल्दी कर देंगे, बस थोड़ा सा बचा अपना। इसके बाद क्या है, इसके बाद हमारा संविधान आ जाएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है संविधान। फिर हम लोग संविधान पढ़ेंगे अभी, संविधान के बाद फिर क्या है, फिर अर्थव्यवस्था आ जाएगी बस। अब तो बहुत थोड़ा बचा है सिलेबस, जल्दी से भी हो जाएगा। अरे ले आओ जाके ना खाना, खाने में क्या है, खाना ले आओ जाके, बस वहीं ईयरपड्स लगा के सुनते जाना मेरी बातों को। बस खाने की प्लेट आपके सामने रखी रहेगी और आपके आप बस मेरी बातें सुनते जाना, आपको कुछ नहीं करना।
क्या क्या बातें कर रहे हो तुम लोग बैठ के?
लोकल ही है। अच्छा। क्या देखी है क्या देखी है
<laughs> आ जाओ,
मानना में शादी हो सकती है सगे मानना। हाँ। माना बुआ का।
आ जाओ फटाफट, तो हो गया ब्रेक, बस बहुत हो गया ब्रेक।
वो तो मतलब वो है ना।
खेल लो तुम लोग, खेल लो पहले, खेल लो, पढ़ाई वढ़ाई बाद में करना है, खेल लो तुम लोग पहले, आ जाओ फटाफट से। अब बात करते हैं समताप मंडल की। किसकी बात करते हैं? समताप मंडल की बात करते हैं कि समताप मंडल जो है वो आपका क्या होता है।
चलो फिर भी दूर है, बुआ तो दूसरे में चली गई ना।
हम्म।
तो बुआ की बेटी का तो बिटिया भी दूसरे में चली गई तो
डिस्कशन चल रहे हैं।
मान।
ओके, विज्ञान करा देंगे कल, पहले आ जाओ, चलो आ जाओ आगे, जो आगे बात करते हैं आपकी क्या है, आगे बात करते हैं, आ जाइए। अरे भाई, समताप मंडल किसे कहते हैं इसकी बात करते हैं। आपके इस स्ट्रेटोस्फीयर को कहा जाता है, स्ट्रेटोस्फीयर को कहा जाता है। क्षोभ मंडल की क्या है, क्षोभ मंडल की सीमा के ऊपर जो है वो आपकी होती है। समताप मंडल पर आपके ओजोन परत जो है वो आपकी होती है, जो सूर्य की घातक परावैगनी किरणों को अवशोषित कर आपके पृथ्वी पर तापमान बनाए रखता है। क्या करता है आपके, यह परत आपके क्षोभ मंडल की सीमा के ऊपर होती है और समताप मंडल पर क्या है, ओजोन परत जो है वो आपकी होती है। समताप मंडल पर ही आपके ओजोन परत होती है, जो सूर्य की क्या है, जो सूर्य की घातक परावैगनी किरणों को आपके अवशोषित करके क्या है, पृथ्वी पर तापमान जो है वो बनाए रखता है। इस परत पर आपकी मौसमी घटनाएं जो हैं वो आपके बहुत कम घटती हैं। क्या है, इस परत पर आपके मौसमी घटनाएं जो हैं वो आपकी बहुत कम घटती हैं। इसलिए क्या है, इसलिए यह परत आपके वायुयान के लिए अच्छी होती है। किसके लिए आपकी, इसलिए यह परत जो है वो वायुयान के लिए अच्छी होती है। इस परत पर आपके तापमान हमेशा समान जो है वो रहता है, इसलिए इसे समताप मंडल आपके कहते हैं। क्या कहते हैं, इसलिए इसको समताप मंडल जो है वो हम लोग आपके कहते हैं। आगे बात करते हैं, अब बात करते हैं मध्य मंडल आपकी क्या होता है। तो मध्य मंडल क्या है, जब जब यह यह परत समताप मंडल के ऊपर होती है तो इस परत में जलवाष्प, बादल तथा धूल आदि के कणों की क्या है कमी से आपके तापक्रम कम रहता है और वायु काफी तेजी से चलती है। क्या है, जो मध्य मंडल होता है यह परत क्या है, ये समताप मंडल के ऊपर आपकी होती है और इस परत में जलमंडल, जलवाष्प, बादल तथा धूल आदि कणों की क्या है कमी से तापक्रम जो है वो आपके कम हो जाता है। बहुत पीटे जाओगे, बहुत पीटे जाओगे, आराम से भी मैं ब्लॉक करना स्टार्ट कर दूंगी, फटाफट से बैठ जाओ। आगे आगे बात करते हैं नेक्स्ट जो है वो क्या है आपके, नेक्स्ट है आयन मंडल। आयन मंडल जो है वो क्या होता है, तो ये क्या है, ये परत जो है वो आपकी क्या है मध्य, ये परत आपके मध्य मंडल के ऊपर होती है। यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ब्रह्मांड एवं परावैगनी किरणों द्वारा क्या है अणुओं की आयनीकरण आपके होता है। ये परत आपके पृथ्वी से प्रेषित रेडियो तरंगों क्या है आपके परिवर्तित करके पृथ्वी पर वापस भेजती है। सैटेलाइट आपने देखी तो आपकी इसी परत पर आपके आयन मंडल में ही क्या है आपको उस पर स्थापित की जाती है। रेडियो प्रसारण में आपकी सहायता क्या करती है, आपकी यही जो है वो क्या है आपके रेडियो आपकी तरंगें जो हैं वो आपकी क्या है आपकी परिवर्तित होकर क्या है पृथ्वी पर वापस भेजी जाती है, जिसके कारण क्या है रेडियो प्रसारण जो है उसमें सहायता आपकी मिलती है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट आ जाइए। नेक्स्ट जो है वो है आपके बाह्य मंडल। बाह्य मंडल क्या होता है, बाह्य मंडल आयन मंडल के आपके ऊपर स्थित होता है, इसलिए इसे वायुमंडल की बाहरी जो है वो आपके परत कहते हैं। क्या कहते हैं, बाह्य मंडल जो है वो आयन मंडल के ऊपरी स्थित ऊपर आपके स्थित होता है, इसलिए इसे वायुमंडल की बाहरी परत कहते हैं। इसकी ऊपरी सीमा क्या है आपके अनिश्चित होती है। इस परत में वायु का घनत्व सबसे कम आपके होता है, इसलिए इसको क्या है बाह्य मंडल जो है वो आपके कहा जाता है। आगे जी आगे बात करते हैं। आगे है वायुमंडल के महत्व क्या होते हैं, तो वायुयान की क्या है, वायुयान की उड़ानें जो है वायुमंडल में ही आपकी होती हैं। जीवन के उपयोगी गैसें आपकी क्या है वायुमंडल में ही पाई जाती हैं। अगला क्या है, अगला है आपके थर्ड है पृथ्वी पर मौसम परिवर्तन जो है वो क्या है आयु, पृथ्वी पर मौसम परिवर्तन वायुमंडल के, के कारण ही आपके होता है। गर्मी, सर्दी, वर्षा ये सब क्या है, ये सब आपके क्या है वायुमंडल के कारण ही आपके होता है। ये अगर नहीं होगा तो क्या है, तो आपके मौसम में परिवर्तन नहीं होगा।
करें ब्लॉक स्टार्ट करें ब्लॉक करना, स्टार्ट करें, जल्दी बताओ पहले। एक एक को उठा उठा कर देंगे सीधे ब्लॉक हम, समझ रहे हो ना? बिल्कुल बातें बंद कर दो। आगे जाइए, अगला है तापमान। तापमान अर्थात वायुमंडलीय ताप होता है। सूर्य, पृथ्वी, वायुमंडल एवं पूरे ब्रह्मांड को ऊष्मा प्रदान करता है। सूर्य के द्वारा ही पृथ्वी पर आपके प्रकाश एवं तापमान जो है वो आपके उत्पन्न होता है। और क्या है, आपके पृथ्वी से प्राप्त होने वाले सौर विकिरण आपके प्रकाश को क्या है, सूर्य तप जो है वो हम लोग आपके कहते हैं। सूर्य तप की मात्रा जो है वो अलग-अलग अक्षांश पर अलग-अलग आपके पाई जाती है। इस कारण तापमान में भिन्नता जो है वो आपकी देखी जाती है। ग्लोब को तापमान के आधार पर तीन भागों में आपके बांटा गया है, उष्णकटिबंधी, शीतोष्णकटिबंधी और शीत कटिबंधी जो है वो क्या है, इनको तीन भागों में आपके किसके आधार पर बांटा गया है, आपके ग्लोब के तापमान के आधार पर आपके तीन भागों में जो है वो आपके बांटा गया। आगे बात करते हैं आपके आपके वायुमंडल की पेटियां जो है वो क्या होती हैं। तो धरातल पर वायुमंडल का वितरण जो है वो असमान है आपके। वायु दाब, तापमान, जलवाष्प और पृथ्वी की परिभ्रमण गति जो है वो क्या है आदि कई चीज़ें क्या है, कई चीज़ों से प्रभावित जो है वो आपके होता है। धरातल पर दो प्रकार के आपके वायुदाब जो है पाया जाता है, एक तो उच्च वायुदाब होता है और दूसरा आपके निम्न वायुदाब जो है वो आपके होता है। रुको, वेट अ सेकेंड, रुको रुको, अभी अभी काम कर रहे हैं तुम लोगों का स्टार्ट, अभी हम सुधरोगे नहीं तुम लोग। आगे जाइए, आगे बात करते हैं क्या, आगे बात करते हैं। अब आपका क्या हो जाएगा, अब जो है वो क्या, अब आपकी पवनें जो है वो नेक्स्ट चैप्टर पवन आ गया। पवन में क्या है आपके, पवन किसे कहते हैं, आइए देखते हैं आपके। एक स्थान से दूसरे स्थान पर चलने वाली वायु को आपके पवन जो है वो हम लोग कहते हैं। क्या कहते हैं, पवन जो है वो हम लोग आपके कहते हैं। इसके चलने का कारण जो है वो धरातल पर वायु दाब में क्या है, वायु दाब में क्षैतिज विषमता का होना आपके होता है। अगर आप किसी का भी कमेंट फालतू आ गया मैं उठा के सीरियसली ब्लॉक कर दूंगी। एक स्थान से दूसरे स्थान पर चलने वाली वायु को आपके पवन जो है वो हम लोग आपके कहते हैं। इनके चलने का कारण जो है वो धरातल पर क्या है, वायु दाब में क्षैतिज विषमता का आपके होना होता है। पवन का प्रभाव हमेशा उच्च वायु दाब से आपके निम्न वायु दाब की ओर जो है वो आपके होता है। वायु दाब की भिन्नता के आधार पर क्या है, पवनों की गति जो है वो आपकी निर्भर करती है। क्या है, वायु दाब की जो भिन्नता होती है उसके आधार पर ही पवनों की गति जो है वो आपकी निर्भर करती है। पवनें जो है वो आपके दो भागों में बांटा गया है। एक बार और चीज़ समझिए, क्वेश्चन 2019 से 21 में पूछा गया था कि पवनों को कितने भाग होते हैं, तो कहीं कहीं आपके आंसर जो है वो तीन आपके दिया गया है। पवनों के तीन प्रकार आपके बताए गए हैं, कौन कौन से पवनों की जो तीन प्रकार है, एक तो आपकी स्थायी पवनें हो गई, दूसरी आपकी अस्थायी पवनें हो गई और तीसरी आपकी मानसूनी पवनें भी बताई गई हैं। तो अगर कभी ऐसा क्वेश्चन आ जाता है तो आप ये भी लिख सकते हो कि पवनें जो है वो तीन प्रकार की होती हैं, स्थायी पवनें, अस्थायी स्थायी पवनें, स्थानीय पवनें और आपकी मानसूनी पवनें जो हैं वो आपकी तीन प्रकार की आपकी होती हैं। वायु अलग है, पवन अलग है। ओके, आ जाइए। 2020 में क्वेश्चन पूछा गया था कि स्थायी पवन जो है वो आपकी क्या होती है? तो आपके पृथ्वी पर एक ही दिशा में वर्ष भर चलने वाली पवन को प्रचलित पवन, सनातनी पवन या फिर नियतवाही, ग्राही या भूमंडली आपके या स्थायी पवन जो है वो हम लोग आपके कहते हैं। आगे आ जाइए, नेक्स्ट जो है वो क्या है? अब बात करते हैं आपके व्यापारिक पवनें जो हैं वो आपकी क्या होती हैं। तो आपके थर्टी डिग्री उत्तरी व दक्षिणी अक्षांशों के क्षेत्रों से भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब कटिबंधों की ओर दोनों गोलार्धों में वर्ष भर जो है वो निरंतर प्रवाहित होने वाली पवनों को क्या है आपके व्यापारिक पवन जो है वो कहते हैं। क्या कहते हैं? व्यापारिक पवन जो है वो आपकी कहते हैं। सेकंड है आपकी पछुआ पवनें क्या होती हैं? तो वे हवाएं जो उपोष्ण आपकी क्या है, उपोष्ण आपके वायुदाब कटिबंध से उपध्रुवी निम्न वायुदाब कटिबंध की ओर चलती हैं। ये क्या है? ये हवाएं पश्चिम से चलती हैं आपकी, इनसे इन्हें पछुआ पवनें जो है वो आपकी कहते हैं। क्या है? स्थायी, अस्थायी और स्थानीय या मानसूनी पवनें आपकी होती हैं। हाँ वही चीज़ तीन आपकी हो जाती है। अगला है आपकी ध्रुवीय पवनें। ये क्या है? ये आपके सिक्सटी से आपके सिक्सटी फाइव डिग्री या नाइन्टी डिग्री अक्षांशों के बीच क्या है, दो गोलार्धों में स्थायी रूप से बहने वाली हवाओं क्या है, ध्रुवीय पवनें आपके कहते हैं। अब आती हैं स्थानीय पवनें। स्थानीय पवनें जो है वो आपकी क्या होती है? आइए बात करते हैं स्थानीय पवनों की। आपकी धरातल पर कुछ पवनें जो है वो एक ही दिशा में क्या है नहीं चलती, बल्कि क्या है, बल्कि समय ऋतु के अनुसार क्या है इनकी दिशा जो है वो आपकी बदलती रहती है। इन्हें सामायिक या स्थायी पवनें जो हैं वो आपकी कहते हैं। क्या कहते हैं? सामायिक या स्थायी पवनें कहते हैं। ये आपकी दो प्रकार की होती है, एक तो मानसूनी पवन और दूसरी जली या थली पवन होती है। अब बात करते हैं मानसूनी पवनें जो है वो क्या होती हैं। तो आप क्या कहेंगे, मानसूनी पवनें ग्रीष्म और शीत ऋतुओं में क्या है अपनी दिशा पूरी तरीके से पलट लेती हैं। शीत ऋतु में ये पवनें स्थल से आपके समुद्र की ओर चलती हैं और ग्रीष्म ऋतु में समुद्र से स्थल की ओर जो है ये आपकी चलती हैं। इन्हें क्या है, इन्हें मानसूनी पवनें हम लोग आपके कहते हैं। अब मानसूनी पवनें दो प्रकार की होती है, एक तो शीतकालीन मानसून होता है, दूसरा एक ग्रीष्मकालीन होता है। जो सर्दियों में क्या है, जो आपके स्थल से समुद्र की ओर चलती हैं वो आपके शुष्क या ठंडी होती हैं आपके, और क्या है जो आपकी क्या है जो आप लोगों के समुद्र से स्थल की ओर चलती हैं वो क्या है वो वाष्प और क्या है भारत की आम में भारत में वर्षा प्रदान जो करती है वो ग्रीष्मकालीन मानसून पवनें ही आपकी होती हैं। आगे आ जाइए, आगे बात करते हैं नेक्स्ट जो है वो क्या, अब बात करते हैं चक्रवात। चक्रवात जो है वो क्या होता है, तो जल के भंवर में क्या है, जल के भंवर की भांति अस्थिर और आपके परिवर्तनशील हवाओं के क्या है वायुमंडलीय भंवर, जिसके केंद्र में क्या है निम्न वायुदाब और केंद्र के बाहर जो है वो उच्च वायुदाब आपके होता है, उन्हें हम लोग आपके चक्रवात कहते हैं। तो क्या है जल के भंवर की भांति क्या अस्थिर होती है, परिवर्तनशील होती है और हवाओं की क्या है वायुमंडलीय भंवर जिनके केंद्र में आपके निम्न वायुदाब और उच्च वायुदाब आपके होता है, चक्रवात आपके कहलाता है। प्रति चक्रवात के दो प्रकार होते हैं, उष्णकटिबंधीय चक्रवात और शीतोष्णकटिबंधीय चक्रवात। नेक्स्ट है आप लोगों की प्रति चक्रवात क्या होता है, तो जब केंद्र में दाब अधिक होता है तो केंद्र से हवाएं बाहर की ओर चलती हैं, क्या है बाहर की ओर चलती हैं, तो इन्हें आपके प्रति चक्रवात आपके कहते हैं। क्या कहते हैं प्रति चक्रवात जो है वो आपके कहते हैं। इनके इसके केंद्र में क्या है, इसके केंद्र में उच्च वायुदाब जबकि परिधि की ओर जो है वो निम्न वायुदाब आपके पाया जाता है। क्या है जब केंद्र से दाब अधिक होता है, क्या है दाब अधिक होता है तो केंद्र से हवाएं बाहर की ओर चलती हैं, इन्हें प्रतिचक्रवात कहते हैं। और इनके केंद्र में क्या है, इनके केंद्र में आपके उच्च वायुदाब जबकि परिधि की ओर क्या है निम्न वायुदाब जो है वो आपके पाया जाता है। इनके कारण क्या है, इनके कारण आपकी हवाएं केंद्र से परिधि की ओर जो है वो आपकी बहती हैं या प्रवाहित होती हैं। इनकी इसकी क्या है, इसकी प्रकृति तथा विशेषताएं जो है वो चक्रवात से पूरी तरह विपरीत होती है। प्रति चक्रवात में वायु की दिशा जो है वो उत्तरी गोलार्ध से में आपकी घड़ी की सुइयों के अनुकूल या क्लॉकवाइज आपकी होती है, और यह और दक्षिणी गोलार्ध में आपकी घड़ी की सुइयों के विपरीत जो है वो आपके एंटी क्लॉकवाइज होती है। तो आपके प्रति चक्रवात में एक चीज़ याद रखना कि वायु की दिशा जो है वो क्या है, उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुइयों के अनुसार होती है और दक्षिणी गोलार्ध में क्या है, सुइयों के विपरीत आपके घड़ी की सुइयों के विपरीत दिशा में आपके होती है। इसे एंटी क्लॉकवाइज जो है वो हम लोग आपके कहते हैं। समझ में आ गया? आगे जी आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है प्रतिचक्रवात के प्रकार क्या है, ये भी दो प्रकार की होती है, उष्ण प्रतिचक्रवात और शीतल प्रतिचक्रवात। आ जाइए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब क्या है आपके, अब है आपके ज्वार भाटा। ज्वार भाटा क्या होता है? ज्वार भाटा वह प्रक्रिया है जिसमें सूर्य व चंद्रमा की गुरुत्वाकर्षण की शक्ति के प्रभाव से क्या है, प्रतिदिन नियमित रूप से आपके समुद्र तल ऊपर उठता है और नीचे गिरता है। पानी के ऊपर उठने की क्रिया को ज्वार कहते हैं और नीचे गिरने को भाटा कहते हैं। आगे जाइए, ज्वार की उत्पत्ति को प्रभावित करने वाले कारक जो है वो क्या होते हैं? तो महासागर में आपके ज्वार या ज्वार की लहर से उत्पन्न होने का क्या है प्रधान कारण जो है वो क्या है, वो सूर्य एवं चंद्रमा की आकर्षक शक्तियां होती हैं आपकी। पृथ्वी पर सूर्य व चंद्रमा की स्थिति अपकेंद्रित बल की उत्पत्ति उत्पत्ति भी ज्वारी आपके लहर को प्रभावित करती है। क्या है, महासागर में आपके ज्वार ज्वार या फिर क्या है, ज्वार की लहर के उत्पन्न होने क्या है प्रधान कारण जो है वो क्या है, सूर्य एवं चंद्रमा की आकर्षक शक्तियां आपके होती हैं। और क्या है, पृथ्वी पर सूर्य व चंद्रमा की स्थिति अपकेंद्रित बल की उत्पत्ति भी आपके ज्वारी लहर को प्रभावित करती है। क्या करती है, ज्वारी लहर को आपके प्रभावित करती है। आगे बात करते हैं, अब आ जाइए, अब बात करते हैं कि अब हमारा चैप्टर जो स्टार्ट होता है वो होता है कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब आपके 19 चैप्टर है भारतीय संविधान। आइए भारतीय भारतीय संविधान को समझते हैं कि भारतीय संविधान जो है वो आपकी क्या है, क्योंकि यहाँ से भी काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस आपके काफ़ी अच्छे नंबर में जो है वो आपके आने वाला है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो इसको हम लोग आपके कहते हैं, क्या कहते हैं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इसको हम लोग कहते हैं। संविधान वह आधारभूत नियमों व सिद्धांतों का समूह है जिनके अनुसार किसी देश का शासन जो है वो आपके चलाया जाता है। संविधान के ये नियम या सिद्धांत जहां एक और क्या है, सरकार के संगठन, शक्तियों और आपके कार्यों को निर्धारित करते हैं, वहीं दूसरी ओर नागरिकों के अधिकारों एवं क्या है कर्तव्यों को, को भी निश्चित करते हैं। आपके संविधान है तभी तो हमारे पास क्या है, हमारे नागरिक, हम सभी के सभी क्या है, कुछ अधिकार हैं, कुछ कर्तव्य हैं। उसके बाद क्या है, किसी भी लोकतांत्रिक व्यवस्था वाले देश के लिए संविधान जो है एक महत्वपूर्ण आपके दस्तावेज आपके होता है। संविधान में शासन व्यवस्था के लिए आपके आवश्यक दिशा निर्देश या नियम रूल्स जो है वो आपके दिए गए हैं, जिससे शासन या सरकार जो है निरंकुश ना बन सके। मतलब कि हमारे यहाँ कौन सा शासन चलता है बताइए फटाफट, भारत में आपके कौन सा शासन चलता है आपके? आगे ये संविधान, अब क्या है, संविधान के गठन की भूमिका की बात कर लेते हैं कि संविधान के गठन की भूमिका जो है वो आपकी क्या है आपके। आगे जी संविधान के गठन की भूमिका की बात करते हैं आपके, भारत में किस प्रकार का संविधान चलता है आपके?
जनता का शासन, लोकतांत्रिक सरकार जो है यहाँ चलता है शासन आपके। भारत की संविधान सभा गठन जो है वो कैबिनेट मिशन योजना आपके 1946 के अनुसार जो है वो आपके हुआ है। इसमें प्रत्येक 10 लाख की जनसंख्या पर एक सदस्य क्या है आपके बनाया गया और क्या है संविधान सभा में कुल आपकी संख्या जो है वो थ्री एटी एट है, तीन सौ नवासी निर्धारित की गई है, जिसमें दो सौ बानवे सदस्य जो है वो ब्रिटिश प्रांतों के थे और तिरानवे सदस्य जो है वो देशी रियासतों से थे तथा चार सदस्य जो है वो आपके चीफ कमिश्नर क्षेत्रों से आपके आते थे। ब्रिटिश प्रांतों के दो सौ बानवे सदस्यों के क्या है मनोनयन जो है वहाँ के क्या है वहाँ के राजाओं द्वारा या चीफ कमिश्नर क्षेत्रों के सदस्यों के का मनोनयन जो है वो सरकार के द्वारा किया गया था। भारत पाकिस्तान विभाजन के बाद जो है वो भारतीय संविधान सभा की सदस्य संख्या जो है वो आपके तीन सौ आपके कितना है तीन सौ चौबीस जो है वो आपके रह गई थी, बल्कि क्या है बाकी आपके पाकिस्तान की संविधान सभा में मिल गए थे। जब आपके पाकिस्तान और भारत आपके अलग अलग हुआ था तो नॉर्मल सी बात है संविधान सभा के जो लोग हैं वो भी आपके थोड़े थोड़े यहाँ वहाँ विभाजित हुए होंगे। तो इस तरीके से लास्ट में कितनी तीन सौ आपके चौबीस आपके सदस्यों की संख्या रह गई थी। संविधान के गठन की बात कर लेते हैं, फॉर्मेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन कैसे हुआ है। तो प्रत्येक राष्ट्र का अपना एक संविधान होता है और क्या है भारत का भी एक संविधान है जिसे संविधान निर्मात्री आपके सभा ने तैयार किया है। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन जो है वो 9 दिसंबर 1946 को प्रारंभ हुआ था और किसकी उपस्थिति में डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को क्या है सभा का अस्थायी सदस्य बनाया गया था। जबकि आपकी 11 दिसंबर 1946 को क्या है संविधान सभा के आपके स्थायी सदस्य के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आपके द्विवेदी को राजेंद्र प्रसाद को आपके चुना गया था। संविधान का उद्देश्य जो था वो क्या है वो प्रस्ताव आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 13 दिसंबर 1946 को आपके प्रस्तुत जो है वो आपके किया था। विश्व की लिखित सबसे बड़ा संविधान जो है वो कौन सा है, वो भारत का संविधान है। वेरी गुड आपके। मैम कल साइंस इंग्लिश की क्लास बैक टू बैक चली। भाई इंग्लिश की क्लास क्यों चलनी, इंग्लिश क्लास हो तो गई, अब क्यों चलनी है? <laughs> इंग्लिश की क्लास हो तो गई है, क्यों चला रहे हो भाई दोबारा इंग्लिश की क्लास? आ जाइए। संविधान सभा की कुछ, कुछ आपकी प्रमुख समितियां हैं आपके। उद्देश्य प्रस्ताव की स्वीकृति के लिए क्या है, स्वीकृति के बाद संविधान सभा ने संविधान निर्माण के लिए अनेक आपके समितियां जो है नियुक्त की, प्रारूप समिति, संघ संविधान समिति, संघ समिति और क्या है प्रांतीय संविधान समिति, इस तरह की कुछ समिति जो है वो बनाई गई। संविधान सभा के प्रमुख सदस्यों की बात करें तो आपके संविधान सभा में आपके पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, दुर्गाबाई, अब्दुल कलाम शाह आजाद आदि प्रमुख सदस्य जो हैं वो आपके थे, जिन्होंने अपनी योग्यता और अनुभव से यह संविधान सभा का निर्माण जो है वो आपके किया था। 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को संविधान जो है वो बनकर तैयार हो गया था और इसे 26 जनवरी 1950 को आपके लागू कर दिया गया था। कब लागू कर दिया गया था? आपके 26 जनवरी 1950 को आपके लागू कर दिया गया था।
अब बात करते हैं संविधान के निर्माण में कुल समय कितना लगा। तो संविधान के निर्माण में आपके दो वर्ष ग्यारह माह और आपके अठारह दिन का समय जो है वो आपके लगा था। और क्या है, इस कार्य में क्या है, लगभग आपके चौंसठ लाख रुपए जो है वो आपके खर्च हुए थे। साथ ही साथ अंतिम रूप में स्वीकृत संविधान में क्या है, तीन सौ पंचानवे आपके अनुच्छेद थे, आठ अनुसूचियां थी और विभिन्न आपके संविधान जो है संशोधन के द्वारा क्या है, अनुसूचियों की संख्या जो है बढ़कर अब क्या है, प्रेजेंट टाइम में आपकी बारह अनुसूचियां हो गई हैं और पूरा संविधान जो है वो बाईस भागों में आपके बट गया है। क्या है, बाईस भागों में जो है वो आपके बट गया है। आगे आ जाइए। हाँ जी, हाँ जी, ब्राह्मणी कल एक एक इवनिंग एक मॉर्निंग में चलेगी। आगे जी, आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं आपके संविधान के प्रस्ताव का महत्व जो है वो आपके क्या है। तो आपके ठाकुर भागो भार्गव ने संविधान की प्रस्तावना को संविधान की आत्मा या संविधान की कुंजी आपके कहा है। प्रस्तावना संविधान की आत्मा, कुंजी या निचोड़ जो है वो आपके होता है। प्रस्तावना संविधान के आदर्शों व सिद्धांतों को दर्शाता है। प्रस्तावना संविधान का मार्गदर्शक आपके होता है। और क्या है, फोर्थ है, संविधान की व्याख्या में सहायक भी आपके होता है क्या, प्रस्तावना। आगे जाइए, आगे बात करते हैं। भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषताएं जो हैं वो आपकी क्या हैं। तो आपकी भारतीय संविधान विश्व का सबसे विस्तृत मतलब सबसे बड़ा संविधान है। वर्तमान में तीन सौ आपके पंचानवे अनुच्छेद हैं, बाईस अध्याय हैं और बारह अनुसूचियां जो हैं आपके। साथ ही साथ भारतीय आपकी क्या है, भारतीय संविधान एक निर्मित व लिखित संविधान है। थर्ड है आपकी भारतीय संविधान भारत में एक संपूर्ण प्रभु प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य की व्यवस्था जो है वो आपके करता है। आगे जी आगे बात करते हैं आपके। अगला जो है वो आपकी क्या हो जाता है, अब है नागरिकता की बात कर लेते हैं, यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आपके भारतीय नागरिकता क्या है संबंधी संवैधानिक प्रावधान जो है वो आर्टिकल आपके पाँच से ग्यारह में आपके निम्न प्रकार दिए गए हैं। संविधान के प्रारंभ में नागरिकता जो है वो अनुच्छेद पाँच में आपके संविधान के प्रारंभ में नागरिकता क्या है आपके, उनका जन्म भारत में हुआ होना चाहिए तभी वो भारत के नागरिक कहलाएंगे। उनके माता पिता का जन्म भारत में है तभी उन्हें भारत की नागरिकता जो है प्राप्त होगी। या फिर क्या है, संविधान लागू छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास से आपके से पाँच वर्ष पहले ही भारत में वो रहते हों, जैसे कि एनी बेसेंट थी तो उन्हें भी भारत की नागरिकता जो है वो आपके प्राप्त थी। सेकंड क्या है, पाकिस्तान से भारत आए लोगों की नागरिकता आपके आर्टिकल सिक्स में आपके दी गई है। पंजीकरण जो है वो उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस तक आपका अगर कंप्लीट है तो क्या है आपके उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस से पहले के लोगों के क्या है आपके भारत की नागरिकता मिल जाएगी। उसके साथ ही साथ क्या है, उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस के बाद पंजीकरण आपको क्या है, छः महीने अगर आप पंजीकरण कराते हो उसके छः महीने बाद आपको जो है वो आपको भारत की नागरिकता दी जाएगी। उसके बाद बात कर लेते हैं नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन की बात करते हैं, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ बानवे, दो, दो, दो हज़ार तीन और दो हज़ार पाँच में क्या है चार बार संशोधन जो है इसे किया गया था। जन्म के आधार पर आपकी क्या है, सबसे फर्स्ट उन्नीस सौ छियासी में माता पिता में कोई एक क्या है आपके भारत का नागरिक होना चाहिए, किसी को भी हो सकता है, मतलब आपके किसी को क्या है माता या पिता में से कोई एक होना चाहिए। दो हज़ार तीन में माता पिता में से किसी एक के पास क्या है आपके वैलिड नागरिकता होनी चाहिए। अगला क्या है, नेक्स्ट क्या है, थर्ड आपके है कि वंश के आधार पर आपके पिता भारतीय हैं आपके, तो उन्नीस सौ बानवे में माता पिता में से कोई भी आपके भारतीय है तो बच्चा क्या है, बच्चे को भारत, भारत की नागरिकता जो है वो आपकी मिल जाएगी। अगला है पंजीकरण, कम से कम सात साल पहले भारत में रहे हो और भारत में क्या है, भारत में आपके कम से कम सात साल अगर भारत में आप रहे हो तभी अब आपको क्या है, तभी अब आपको भारत का नागरिक बनाया जाएगा। देसीकरण, कला, विज्ञान, भारतीय भाषा आदि आती हो और क्या है, दस साल भारत में आप रहे हो तो भी आपको बना दिया जाएगा, आपको क्या है, आपको मिल जाएगी नागरिकता। उसके बाद अर्जित भूमि क्या है, सिक्किम पांडुचेरी के भूभाग को भारत क्या है, भारत में शामिल जो है वो आपकी किया गया है, क्या क्या भारत में शामिल जो है वो आपकी किया गया है। तो सिक्किम पांडुचेरी के भूभाग को क्या है, भारत में आपके शामिल जो है वो आपके किया गया। आगे जाइए, आगे बात करते हैं। अब आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो है मौलिक अधिकार। भैया मौलिक अधिकार जो है ना वो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसको आपके किसी भी हाल में आपको इस टॉपिक को छोड़ जो है वो नहीं देना है। आइए मौलिक अधिकारों की बात कर लेते हैं कि मौलिक अधिकार जो है वो हमारे कौन कौन से हैं, चलिए देख लेते हैं आपके। आइए आगे बात करते हैं, मौलिक अधिकारों की बात कर लेते हैं। तो मौलिक अधिकार की बात करते हैं फंडामेंटल आपके राइट्स जो है वो कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फंडामेंटल राइट्स कहा जाता है। इन्हें संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के क्या है, संविधान से आपके लिया गया है मौलिक अधिकारों को। उसके साथ साथ क्या है, मौलिक आपके संविधान के भाग तीन में आपके अनुच्छेद आपके बारह से पैंतीस हैं। क्या है, संविधान भाग भाग तीन में आपके आर्टिकल बारह से आपके पैंतीस हैं। संविधान के भाग तीन को भारत का अधिकार पत्र या मैग्ना कार्टा जो है वो हम लोग कहते हैं। किसे आपके पार्ट्स, अब पार्ट आपका थर्ड है उसे क्या है, उसे भारत का अधिकार पत्र या मैग्ना कार्टा कहते हैं। भारतीय संविधान में मुख्य रूप से चार अधिकार जो हैं वो आपके दिए गए हैं, किंतु आपके सन उन्नीस सौ अठहत्तर में क्या है, आपके चवालीसवें जो आपके संविधान संशोधन हुआ था उसमें क्या है, उसमें संपत्ति का अधिकार जो है वो क्या है, वो आपके मूल अधिकार से हटा दिया गया और क्या है, इसे कानूनी अधिकारों की सूची में आपके जोड़ दिया गया। तो अब प्रेजेंट टाइम में आपके केवल छह मूल अधिकार जो है वो आपके रह गए हैं। कौन से छह मूल अधिकार रह गए, आइए फटाफट से देखते हैं आपके। समता या समानता का अधिकार जो है वो आर्टिकल आपके 14 से 18 तक जो है वो आपका है। स्वतंत्रता का अधिकार जो है वो आपके 1922 में दिया गया है आर्टिकल अनुच्छेद में। शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है वो आपके 23 से 24 में दिया गया है आपके। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार जो है वो आपके 25 से 28 तक आता है। संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार जो है वो उनतीस से तीस में आते हैं और आपके संवैधानिक उपचारों के अधिकार जो है वो आपके आर्टिकल 32 में जो है वो आपके आते हैं। सबसे पहले बात करते हैं सम, समानता का अधिकार की बात करते हैं कि समानता का अधिकार क्या है। तो आपके आर्टिकल आपके 14 कहता है कि कानून के समक्ष आपके समानता क्या है। कानून के समक्ष समानता की बात जो वो की गई है वो क्या सभी को आपके कानून के सामने सभी को एक समान रखा जाएगा, ये आपके आर्टिकल 14 कहता है। 15 कहता है कि आपके धर्म, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर कोई भेदभाव जो है वो आपके नहीं किया जाएगा।
आपके आर्टिकल सिक्सटीन कहता है कि आपकी क्या है, राज्य सेवा में समान अवसर दिए जाएंगे, मतलब जो नौकरी उसमें क्या है, समान अवसर राज्य सेवा में दिए जाएंगे। फोर्थ है आपके आर्टिकल सेवनटीन, अस्पृश्यता या छुआछूत का निषेध मना है, मना कर दिया गया भैया कि आपसे छुआछूत कुछ नहीं होगा। आर्टिकल आपके एटीन में कहा गया कि उपाधियों का जो है वो अंत कर दिया जाएगा, केवल शिक्षा और सेना की सेना को छूट जो है वो दी गई, उपाधियों का अंत हो जाएगा। जैसे डॉक्टर उपाधि जो है वो केवल आपके या तो मेडिकल किया हुआ होगा आपने या फिर आपने पीएचडी की होगी, उन्हीं को जो है वो आपके दिया जाता है। आगे तो आगे बात करते हैं आपके क्या है, शोषण के विरुद्ध आपके अधिकार की बात करते हैं तो आर्टिकल आपके तेईस और चौबीस में क्या है, आपके शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है वो आपके आ जाते हैं। क्या है, हाँ जी, आगे बात करते हैं आपके क्या है, आपके आर्टिकल आपके ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी फोर की बात कर लेते हैं। तो आर्टिकल ट्वेंटी थ्री क्या है, वो कहता है कि मनुष्य क्या है, मनुष्य बच्चों को क्रय विक्रय पर आपके रोक लगा दी गई थर्टीन वन ट्वेंटी थ्री आपके वन में कहा गया। सेकंड में कहा गया बेगार श्रम से निषेध, मतलब बिना वेतन का श्रम जो है वो आपकी क्या है, वो आपके बिल्कुल मना किया गया। आर्टिकल ट्वेंटी फोर में कहा गया है कि बाल श्रम आपके निषेध है, मतलब चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों क्या है, चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को कारखानों, मिलों या खानों, होटलों में काम नहीं, काम पर नहीं रखा जा सकता है। ओके, समझ गए आपके, समझ गए ना आपके। तो ये क्या है, ये आपके आर्टिकल ट्वेंटी थ्री है। आगे जाइए, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं। अब बात करते हैं आपके नागरिकों के मौलिक कर्तव्य जो है वो कौन कौन से हैं। तो आपके संविधान के बयालीसवें संशोधन के माध्यम से क्या है, भारतीय नागरिकों को आपके क्या है, ग्यारह आपके क्या है, कितने, ग्यारह आपके मौलिक कर्तव्य जो है वो आपके निश्चित किए गए हैं। सबसे फर्स्ट है आपके भारतीय संविधान का पालन तथा उनके आदर्शों व संस्थाओं, राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रीय गान का आदर जो है वो आपके सम्मान करना पड़ेगा। क्या आदर सम्मान करना पड़ेगा। सेकंड है स्वतंत्रता के लिए राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्शों को हृदय में संयोजना एवं उनका पालन करना पड़ेगा। थर्ड है भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को क्या है परिपुष्ट करना होगा और उनकी रक्षा जो है वो आपको करना होगा। फोर्थ है देश की रक्षा करें और आवश्यकता पड़ने पर राष्ट्र की सेवा भी आपको करनी पड़ेगी, जैसे कोविड में हम सबने सेवा की थी राष्ट्र की। अगला जो है वो क्या है, भारत में सभी लोगों को सरसता, सम्मान, मातृत्व की भावना का निर्माण जो है वो करना हो, जो धर्म, भाषा, प्रदेश या वर्ग पर आधारित सभी भेदभाव से दूर रह, दूर हो, ऐसी आपकी प्रथाओं का त्याग करना जो स्त्रियों के सम्मान के आपके विरुद्ध होती है। तो ये क्या, ये पांच हैं आपके, वैसे हैं तो ग्यारह, लेकिन आपके ये मैंने पांच बताए हैं, आप इतने ही लिख देंगे तो चल जाएगा। क्या है ये आपके नागरिकों के मौलिक कर्तव्य हैं आपके। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्या है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की बात कर लेते हैं कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो है वो आपके कौन कौन से। भारतीय संविधान के आपके भाग चार में आर्टिकल आपके छत्तीस से लेकर आपके इक्यावन तक क्या है, सब आपके नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन किया गया है। जैसे आपके आयरलैंड के आपके संविधान से लिया गया, कहाँ से, आयरलैंड के संविधान से आपके लिया गया, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है।
आगे बात करते हैं नेक्स्ट है आर्थिक सुरक्षा संबंधी तत्व जो है वो आपकी क्या है, सभी नागरिकों को आपके समान रूप से क्या है आपके विकास करने का अवसर जो है वो दिया जाएगा। पुरुष व स्त्री के समान कार्य के लिए समान वेतन जो है वो दिया जाएगा आपके। शैशवावस्था या किशोरावस्था का शोषण ना करना आपके हो जाएगा। फोर्थ है न्यायपूर्ण आर्थिक है आर्थिक व्यवस्था की स्थापना का प्रयास किया जाएगा। फिफ्थ है स्त्री पुरुष को समान रूप से जीविका प्राप्त करने की सुविधा होगी। सिक्स है नागरिकों को शोषण का अंत जो है वो आपकी किया जाएगा, ना, नागरिक जो लोग शोषण करते थे नागरिकों का उसका अंत होगा। राज्य सभी आपके नागरिकों को क्या है जीवन स्तर को ऊंचा उठाने का प्रयास जो है वो आपके करेगा। तो ये क्या है, ये आपके कुछ नीति निर्देशक तत्व जो है वो आपके होते हैं, वो भी किसके, वो भी राज्य की बात की गई है, ना कि आपके क्या है देश की बात की गई। ओके, तो आपके नीति निर्देशक तत्वों को कहाँ से लिया गया, आपके आयरलैंड के आपके संविधान से लिया गया। आगे चाहिए, अब बात करते हैं बाल अधिकार का। तो संयुक्त राष्ट्र संघ ने आपके 20 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को आपके बाल अधिकारों का अधिनियम जो है वो पारित किया था। 2 सितंबर 1990 को क्या है आपके विश्व के एक सौ इक्यावन देशों के प्रतिनिधियों ने बच्चों के विशेष अधिकारों की स्वीकृति दी। भारत भी उनमें से एक था। आपके बाल अधिकार प्रत्येक बच्चे को उसके जन्म से ही आपके बिना किसी भेदभाव के प्राप्त हो जाते हैं, चाहे वो लड़का हो या फिर लड़की हो। 18 वर्ष की आयु तक क्या है विश्व के सभी बच्चों को ये अधिकार जो है वो आपके प्राप्त है। सबसे फर्स्ट अधिकार जो है वो है आपके जीवित रहना बच्चों का बुनियादी अधिकार है। सेकंड है बच्चों को विकास के पूरे अवसर राज्य सरकार देगी। शिशु की मृत्यु दर कम करना राज्य सरकार का अधिकार है। फोर्थ है खसरों से क्या है सुरक्षा का अधिकार है आपके, खतरों से सुरक्षा का अधिकार भी राज्य सरकार का है। स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराना आपके, स्वास्थ्य भोजन आश्रय एवं स्वस्थ स्वच्छ जल उपलब्ध कराना आपके, बच्चों को अपने परिवार के साथ रहने का अधिकार है एवं क्या है एवं परिवार विहीन बच्चों का संरक्षण जो है वो आपके किया जाएगा। समझ गए, थोड़ा सा बचा है आपके, थोड़ा सा ही आपके रह गया है, I think ग्यारह बजे तक कंप्लीट हो जाएगी। अब आ जाता है नया चैप्टर आपके उपभोक्ता जागरूकता की बात करते हैं। थर्टी मिनट क्लास और समथिंग रह गई है। उपभोक्ता जागरूकता की बात करते हैं कि उपभोक्ता जागरूकता जो है वो आपकी क्या होती है, किसे हम लोग आपकी उपभोक्ता जागरूकता जो है वो हम लोग कहते हैं। हम्म हम्म देखो ये रखी होगी नीचे, हम्म, ये ले लो, उसमें से पेज निकाल लो। हाँ, ये प्रारंभिक शिक्षा में आपका था। उपभोक्ता जागरूकता की बात जो है वो आपकी की गई है, किसकी बात की गई, उपभोक्ता जागरूकता की बात जो है वो आपकी की गई है। उपभोक्ता क्या है, आइए उपभोक्ता संरक्षण का अर्थ क्या होता है, तो उपभोक्ताओं का शोषण के विरुद्ध संरक्षण करना होता है। क्या है उपभोक्ता संरक्षण का अर्थ होता है कि उपभोक्ताओं को शोषण के विरुद्ध क्या है संरक्षण करना होता है। उपभोक्ता संरक्षण निर्माताओं, मध्यस्थों व व्यापारियों के क्या है व्यवसायियों के शोषण से क्या है उपभोक्ताओं को बचाना होता है और उनके क्या है उनके अधिकारों व हितों की रक्षा करना होता है। उपभोक्ता क्या उपभोक्ता को जागरूकता जागरूक जो है वो करना होता है कि कहीं उनके साथ कुछ हानि ना हो जाए।
उपभोक्ता के अधिकार एवं उत्तरदायित्व की बात जो है वो आपकी की गई है। तो उपभोक्ता उपयोग की वस्तुओं क्या है, चयन करने वाला एक स्वतंत्र व्यक्ति आपके होता है। उपभोक्ता मूल उपभोग की वस्तुओं का चयन अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए करता है, मतलब जो उसे लेना है वो आपका ले सकता है। ओके, आगे जी, आगे क्या है आपके है उपभोक्ता के अधिकार जो है वो कौन कौन से होते हैं। तो सबसे फर्स्ट अधिकार है सुरक्षित सामग्री का अधिकार जो है वो आपके होता है। सेकंड है उत्तम किस्म एवं गुणवत्ता की आपकी वस्तुओं और सेवाओं का अधिकार जो है वो आपके होता है। थर्ड है अपनी शिकायतों पर सुनवाई का अधिकार जो है वो आपके होता है। फोर्थ है वस्तुओं की उत्पादन प्राप्त करने के बारे में क्या है आपके जानकारी के बारे में अधिकार उसको होता है। और अगला क्या है, अगला जो है वो क्या है, अगला जो है वो है आपके प्रतिस्पर्धाता स्पर्धात्मक आपके मूल्यों को, मूल्यों की और गुणवत्ता वाली वस्तुओं की चयन करने का अधिकार होता है। मतलब ये अधिकार जो है वो क्या हर उपभोक्ता के पास है। हम अगर कोई भी सामान लेने दुकानदार के पास जाते हैं तो ये सारे अधिकार जो है हमें प्राप्त होते हैं। क्या सुरक्षित सामग्री का अधिकार होता है, उत्तम किस्म एवं गुणवत्ता के आपके वस्तुओं और सेवाओं का अधिकार होता है, अपनी शिकायतों की सुनवाई का अधिकार होता है, वस्तुओं के उत्पादक उत्पादन प्राप्त करने के बारे में भी जानकारी अधिकार जानकारी का अधिकार होता है, प्रतिस्पर्धात्मक आपके वस्तु मूल्यों की क्या है कि और गुणवत्ता वाली आपकी वस्तुओं का चयन का भी आपके अधिकार जो है वो आपके होता है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट जो है वो क्या हो जाएगा आपके, नेक्स्ट जो है वो आपके है भारतीय अर्थव्यवस्था में कृषि का योगदान की बात करते हैं। नेक्स्ट चैप्टर इक्कीस है आपका contribution of agriculture in India आपकी इकोनॉमी। आपके भारत एक कृषि प्रधान देश है, यहाँ की अर्थव्यवस्था में कृषि का महत्वपूर्ण स्थान है। यहाँ सेवेंटी परसेंट लोग कृषि और क्या है कृषि से संबंधित कार्यों में लगे होते हैं। कृषि ही देश की क्या है अधिकांश आपके जनसंख्या को आजीविका जो है वो प्रदान करती है आपके। आगे बात करते हैं अगला क्या है आपके राष्ट्रीय राष्ट्रीय उत्पाद में कृषि का एक क्या है एक बड़ा अंश है आपके। हमारे देश के अधिकतर उद्योग धंधे जो है वो क्या है कृषि पर आपके आधारित होते हैं। कृषि की महत्व की अगर बात कर लेते हैं तो क्या है कृषि आपके राष्ट्रीय आय का प्रमुख साधन है। 58% क्या है भारत में 58% से अधिक लोग क्या है कृषि पर आपके कृषि और लोग कृषि और कृषि से संबंधित कार्यों पर आपके लगे हुए हैं। राष्ट्रीय आय का लगभग क्या है वन थर्ड भाग जो है वो कृषि से ही हमें प्राप्त होता है। किससे? कृषि से ही आपके प्राप्त होता है। किससे प्राप्त होता है? कृषि से ही आपके प्राप्त होता है। आगे बात कर लेते हैं, हमें ये चीज़ पता चल गई ना, कृषि क्या है भारत में अगर कहा जाए तो क्या है प्रमुख आय का साधन जो है वो कौन सा है, वो आपका कृषि ही होता है। कितना होता है? कृषि ही आपके होता है। अब बात करते हैं, मुझे जल्दी से एक चीज़ बता दो, हरित क्रांति, भारत में हरित क्रांति के जनक जो है वो आपके कौन है और विश्व में हरित क्रांति के जनक कौन? जल्दी बताइए फटाफट कमेंट करके। दो क्वेश्चन का आंसर फटाफट से कर दो। भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है और आपकी क्या है विश्व में हरित क्रांति के जनक जो है वो आपके कौन है? जल्दी बताओ फटाफट से कमेंट करके। Very good good very good Saurabh, Gautam, Harshit, Saumya, Shivangi, Manoj, Tripti, very good. चलिए आ जाइए। क्या होता है आपके अगर हरित क्रांति के आपके जनक की बात की जाए तो क्या है आपके उन्नीस सौ उन्नीस सौ साठ के दशक में क्या है नॉर्मन बोरलॉग जो द्वारा क्या है आपके इसका आपकी स्टार्टिंग की गई थी और इससे क्या है आपके नॉर्मन बोरलॉग को आपके विश्व में हरित क्रांति का जनक कहते हैं। भारत में हरित क्रांति का नेतृत्व मुख्य रूप से क्या है आपके एम एस स्वामी एम एस आपके स्वामीनाथन द्वारा किया गया था। हरित क्रांति कृषि उत्पादन में क्या है, भारी वृद्धि से है, जो कम समय में आपके ऊंची उपज वाले बीजों और रासायनिक खादों की क्या है, नई तकनीकों की आपकी उपज करती है। आगे आ जाइए, भारत आपके हरित क्रांति के प्रमुख तत्व जो है वो आपके क्या हो जाएंगे, आइए देखते हैं। तो आपके अधिक उपज देने वाली किस्में जैसे गेहूं, चावल, धान, बाजरा का उपयोग जो है वो किया जाता है। इससे क्या है, इससे गेहूं उत्पादन में क्या है तीन से चार गुना जो है तथा और आपके बाजरा उत्पादन में आपके छिहत्तर परसेंट की वृद्धि जो है वो आपकी होती है। सेकंड है रासायनिक खादों का अत्यधिक उपयोग जो है वो आपके किया जाता है। क्या है, रासायनिक खादों का अत्यधिक उपयोग जो है वो किया जाता है आपका। अगला क्या है, आपके बहुफसली कार्यक्रम के द्वारा क्या है, एक ही खेत में एक से अधिक क्या है फसलें जो है उगाकर उत्पादन की मात्रा बढ़ाना होता है। क्या होता है, आपके बहुफसली कार्यक्रम भी आपके हरित क्रांति के द्वारा ही आपके चलाया गया था। अगला जो है वो क्या है, भूमि की उपजाऊ शक्ति का पता लगाने के लिए क्या है, भूमि परीक्षण कार्यक्रम जो है वो आपके चलाए गए। क्या चलाया गया, भूमि परीक्षण कार्यक्रम चलाए गए। फिफ्थ है पौधों व फसलों के संरक्षण के लिए क्या है, कीटनाशक आपकी दवाओं का प्रयोग किया गया। किसका, आपके पौधों व फसलों के संरक्षण के लिए क्या है, कीटनाशक दवा दवाओं का प्रयोग जो है वो आपकी किया गया। अगला है आपके सिक्स लघु सिंचाई योजना का विकास हुआ और क्या है, सुधरे हुए बीजों की व्यवस्था की गई। साथ साथ एट्थ है आपकी खेती की उपज बढ़ाने के लिए क्या है, सघन या गहन खेती का कार्यक्रम भी आपके चलाया गया। क्या है, सघन व गहन खेती का कार्यक्रम भी आपके चलाया गया। आगे बात करते हैं नेक्स्ट जो है अब क्या हो जाएगा आपका। नेक्स्ट अगर बात करते हैं तो है कृषि विकास के लिए सरकार द्वारा अपनाए गए उपाय जो है वो आपके कौन कौन से, आइए देख लेते हैं आपके। सबसे फर्स्ट है सिंचाई और जल संसाधन। क्या है, सिंचाई और जल संसाधन की बात की गई तो भारत सरकार आपके सिंचाई क्षमता की निरंतर बढ़ाने का प्रयास जो है वो कर रही है। मार्च 2010 तक आपकी क्या है 9.82 लाख हेक्टेयर आपकी सिंचाई क्षमता जो है वो आपकी बनाई गई है। अगला है बीज। राष्ट्रीय बीज नीति की बात करते हैं तो किसानों क्या है, किसानों को बीज की श्रेष्ठ किस्में और आपके पौधारोपण सामग्री पर्याप्त मात्रा में जो है वो आपके प्रदान करती है। क्या है, बीज की बात करते हैं तो राष्ट्रीय बीज नीति क्या है, किसानों को बीज की श्रेष्ठ किस्में किस्में जो है आपके और क्या है पौधारोपण सामग्री जो है वो पर्याप्त मात्रा में आपके प्रदान करती है। उर्वरक शक्ति की बात करते हैं तो एनपीके क्या है, खाद की खपत में निरंतर वृद्धि जो है वो सरकार कर रही है। कृषि यंत्रों का क्या है आपके लगातार वृद्धि की जा रही है। तो आपकी कृषि क्या है, कृषि में आप पशु यंत्र शक्ति का योगदान घटता जा रहा है और क्या है सिंचाई और फसल काटने तथा ग्राहकों को यंत्रीकरण की ओर प्रगति जो है वो आपकी की जा रही है लगातार। आगे जाइए, आगे बात करते हैं। हाँ, ये सब बना बना के भी लिख सकते हो, तो एक बार मैं समझा दे रही हूँ। क्या है, आगे जाइए, थोड़ा सा और रह गया आपकी क्या है। अब बात करते हैं आपके मुद्रा। मुद्रा के अर्थ या प्रकार जो है वो आपकी क्या होता है, क्या मुद्रा का अर्थ या प्रकार जो है वो क्या होता है। मुद्रा की बात करते हैं हम लोग करेंसी आपके कहते हैं। मुद्रा क्या है, मुद्रा वह वस्तु है जो मूल्यों का मापन, विनिमय का साधन या माध्यम एवं मूल्यों का संचय या उनके साधन के रूप में स्वीकार किया जाता है। मतलब क्या है, आपके मूल्यों को आप देखते हो ना कितने मूल्य है हमारे पास, 500 के कितने नोट है। विनिमय मतलब होता है लेने देने का साधन, आप किसी को देते हो, कोई आपको देता है, कोई आ, आप किसी को देते हैं, आप किसी कोई आपको देता है। मूल्यों का संचय मतलब पैसे को क्या है, पैसे की आप सेविंग करते हो और क्या है एवं उनके साधन के रूप में स्वीकार की जाती है तथा क्या है तथा इसे आपके सरकारी संरक्षण भी प्राप्त होता है। क्या होता है, साथ ही इसे आपके सरकारी संरक्षण भी आपके प्राप्त जो है वो आपके होता है। अगला है डॉक्टर मार्शल के अनुसार, डॉक्टर मार्शल जो है वो क्या कहते हैं, मुद्रा में वे सब वस्तुएं शामिल हैं आपके जो किसी भी समय एवं स्थान पर बिना संदेह और क्या है, बिना किसी जांच के अन्य वस्तुएं एवं सेवाओं को क्या है, खरीदने और व्यापारिक दायित्वों को चुकाने के साधन के क्या है, रूप में प्रचलित होती है। क्या है, तो मुद्रा में वे सब वस्तुएं आपकी शामिल होती हैं जो क्या है, जो किसी भी समय एवं स्थान पर क्या है, बिना संदेह के और क्या है, बिना किसी जांच के क्या है, अन्य वस्तुएं एवं सेवाओं को खरीदने और क्या है, व्यापारिक दायित्वों को, दायित्व जो होते हैं उनको चुकाने के साधन के रूप में हम लोग प्रयोग करते हैं। अब मुद्रा का काम जो है वो क्या होता है, तो मुद्रा का काम जो है वो आपकी कुछ होता है, भाई बिल्कुल लिख सकते हो धीरज, अपने आप उसमें लिखिए, कोई दिक्कत नहीं। इकोनॉमी में मेरे वन परसेंट भी समझ नहीं आई है। इकोनॉमी में थोड़ी सी आपकी क्या है, थोड़ी आपकी टफ हो जाती है बिकॉज आप लोग पढ़ते नहीं हो। इकोनॉमी हमें पैसों में इतना इंटरेस्ट नहीं होता। आपके सेविंग्स में आपके अकाउंट्स कौन कौन से होते हैं, बहुत सारे तो आपके अकाउंट्स होते हैं आपके, ओके। करेंसी जो होती है उसमें आपके बहुत सारी चीज़ें, तो आपको इनमें इंटरेस्ट नहीं आता, इसलिए आपके लिए थोड़ा टफ हो जाता है ये आपके चैप्टर इकोनॉमी। आगे जी, विनिमय का साधन जो है क्या है, विनिमय का साधन है आपके मूल्यों के मापन का कार्य है आपके, मूल्य को आपके जोड़ना संचय, हस्तांतरण मतलब ट्रांसफर करने की है, उधारी भी आप देते हो, साख का आधार है, साख मतलब उधारी होता है। राष्ट्रीय आय का वितरण का भी आधार जो है वो क्या है, वो आपकी मुद्रा होती है। ये चीज़ बहुत अच्छे समझ लो, बहुत ध्यान समझ लो, मुद्रा के प्रकार या मुद्रा के वर्गीकरण। प्रकृति के आधार पर वर्गीकरण और क्या है, वैधानिकता के आधार पर वर्गीकरण। प्रकृति के आधार पर आपके दो प्रकार की, एक तो आपकी वास्तविक मुद्रा होती है, दूसरी हिसाब की मुद्रा होती है। वास्तविक मुद्रा एक तो धातु मुद्रा होती है जो आपके सिक्के चलते थे, और दूसरे क्या है, दूसरे आपके पत्र मुद्रा होती है। अगर बात की जाए प्रमाणिक मुद्रा और आपके सांकेतिक मुद्रा जो है, ये आपके धातु मुद्रा होती है। पत्र मुद्रा में प्रतिनिधि पत्र मुद्रा, परिवर्तनशील पत्र मुद्रा, अपरिवर्तनशील पत्र मुद्रा और क्या है, प्रदिष्ट पत्र मुद्रा जो है वो आपकी होती है। अगला क्या है, वैधानिकता के आधार पर वर्गीकरण किया जाए तो क्या है, विधि ग्राह्य और आपके साख मुद्रा होती है। साख मुद्रा क्या है, ऐच्छिक मुद्रा है, कोई क्या है, बाध्यता नहीं होती। आप अगर उधार उधार लेना चाहते हो तो आप ले सकते हो। आप उधार कैसे ले सकते हो, आप, आप प्रतिज्ञा पत्र, चेक, बैंक ड्राफ्ट या विनिमय पत्र के द्वारा आप ले सकते हो। ओके, आगे चलिए, विधि विधिग्राह्य मुद्रा क्या होती है, कानूनी मुद्रा, इसे स्वीकार करना ही आपकी व्यक्ति की क्या है, व्यक्ति को स्वीकार करने की बाध्यता होती है। जैसे रुपए और पैसा, आपको रुपए और पैसा रखना ही पड़ेगा, आप बिना और रुपए और पैसे कुछ काम कर ही नहीं सकते हो। अगले आगे है सीमित विधिग्रह, निश्चित सीमा तक स्वीकार करने के लिए क्या है, आपके व्यक्ति को सरकार द्वारा बाध्य नहीं किया जा सकता। सरकार क्या है, एक आपके अगर कोई सीमित आपके रखना चाहता है पैसा, बिल्कुल रख सकते हो आपकी है, आप सीमित रखना चाहते हो बिल्कुल रख सकते हो, कोई दिक्कत ही नहीं है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट जो है वो क्या हो जाएगी आपकी, नेक्स्ट क्या है, अब आ, आ, दूसरी है असीमित, मतलब क्या है, मुद्रा को जनता को असीमित मात्रा में स्वीकार करना पड़ता है, मतलब कितनी भी मात्रा में आप क्या है रख सकते हो। ऐसा थोड़ी ना आप, आप पाँच हज़ार रुपये ही जोड़ोगे, ओके, दो हज़ार रुपये ही जोड़ोगे, छः हज़ार रुपये, आप जितना जोड़ना चाहो छः करोड़ जोड़ लो आप पैसे, कोई दिक्कत थोड़ा ना, बस आपकी फ्रेश मनी होनी चाहिए। ओके, क्या है, फ्रेश मनी आपकी होनी चाहिए, और नहीं अगर है आपकी फ्रेश मनी तो आप इनकम टैक्स दो, कोई दिक्कत नहीं, कितना ही पैसा रख लो अपने घर में। मुद्रा का महत्व क्या होता है, तो मुद्रा वह धुरी है जिसके चारों ओर क्या है, आर्थिक विज्ञान आपके चक्राकार घूमती है, मतलब क्या है, आपके रुपए ही तो है जिसके आपके चारों ओर क्या है, अर्थ, आपके अर्थशास्त्र जो है वो घूमती है, इकोनॉमी घूमती है आपके, समझ गए। और लाइक करने में कंजूसी पर्याप्त कर लिया करो, हाँ आप लाइक करने में पूरी कंजूसी करना, छोड़ना नहीं कंजूसी करना। आगे जी आगे बात करते हैं।
आगे जी नेक्स्ट जो है वो क्या, अब ग्रेशम का रूल नियम आ जाता है। ग्रेशम का नियम हम सबको पता है बहुत अच्छे से, क्या है आपके सभी मनुष्यों का एक ही स्वभाव होता है कि अच्छी वस्तुएं क्या अच्छी वस्तुएं उनके पास रखना और चाहेंगे, और क्या है खराब वस्तुएं दूसरों को आपके देना चाहेंगे। तो ग्रेशम ने बताया कि बुरी मुद्रा अच्छी मुद्रा को प्रचलन से बाहर कर देती। क्या है जो बुरी बुरी मुद्रा होती है ना वो क्या, जो अच्छी मुद्रा है ना उसको आपके प्रचलन से बाहर कर देती है। अब ये कहा क्यों है इन्होंने आई की, इसकी एक स्टोरी है। क्या है, ग्रेशम जो थे वो ब्रिटेन की जो महारानी एलिजाबेथ थी प्रथम थी ना, उनके क्या थे, उनके आपके सलाहकार थे। और क्या वो महारानी के शासन में क्या है आपके पुराने सिक्के प्रचलन में थे। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने सोचा कि आपके मुद्रा प्रणाली में आपके सुधार कर दिए, ये रानी ने आपके सोचा। और सुधार करने के उसमें क्या है, सुधार करने के लिए उन्होंने क्या किया, आपके नए और एवं जो जितने वजन के पुराने सिक्के थे उतने ही वजन के आपके नए सिक्के जो हैं वो चलन में आपके डाल दिए। लेकिन क्या है, लेकिन कुछ समय बाद उन्होंने देखा कि जो नए सिक्के हैं ना वो तो कोई ले ही नहीं रहा है, उसको तो कोई यूज़ ही नहीं कर रहा है, लोग पुराने सिक्कों से ही लेन देन कर रहे हैं। तो इस बात पर यह बात महारानी को आपके समझ नहीं आई, विक्टोरिया को, भाई ऐसा क्यों हो रहा है। तो महारानी ने अपने सलाहकार ग्रेशम से पूछा कि भैया ऐसा क्यों हो रहा है। तो ग्रेशम ने आपके अध्ययन किया और बताया कि जो घटिया मुद्रा की प्रकृति है ना वो बढ़िया मुद्रा को चलन से बाहर कर देती है, क्योंकि आपकी जो घटिया मुद्रा है ना आप उस पर भरोसा करने लगते हो और आपकी हर एक चीज़ क्या भरोसेदार होती है। जब आपको पता है, जब आपके नोटबंदी हुई थी उस समय आपने देखा था कितनी बुरी हालत थी नोटों की, लोगों को भरोसा ही नहीं हो रहा था कि ऐसा भी होगा, समझ रहे हो ना। तो घटिया मुद्रा क्या है आपकी घटिया मुद्रा की जो प्रकृति होती है वो बढ़िया मुद्रा की प्रकृति से बाहर कर देती, क्योंकि आपको भरोसा जो है वो आपके ज़्यादा होता है। क्या होता है, भरोसा जो है वो आपके ज़्यादा होता है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्या हो जाएगा। अब बात करते हैं मुद्रास्फीति क्या है। अब बात करते हैं कि मुद्रास्फीति जो है वो आपकी क्या होती है। मुद्रास्फीति को हम इन्फ्लेशन कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, हम इन्फ्लेशन आपकी कहते हैं, जिसे आपके प्रसार या फैलाव कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे, हम लोग प्रसार या फैलाव भी आपके कहते हैं। अच्छा, मुद्रास्फीति होती क्या है इसकी बात कर लेते हैं कि मुद्रास्फीति हम लोग किसे कहते हैं। तो एक ऐसी प्रक्रिया जिसमें क्या है, जिसमें आपकी क्या है, जिसमें वस्तुएं एवं आपकी सेवाओं के मूल्य में क्या है वृद्धि आपकी होती है। क्या वस्तुओं के मूल्य में वृद्धि होती है और सेवाओं के मूल्य में वृद्धि होती है। मुद्रा का आपके मूल्य घट जाता है। क्या इसमें वस्तुओं के मूल्यों की तो वृद्धि हो जाती है, सेवाएं भी बढ़ जाती है, सेवाओं के रुपए बढ़ जाते हैं, लेकिन जो मुद्रा है ना उसका मूल्य घट जाता है। मतलब जैसे कि जैसे कि आपकी फल है, आपके केला जो है वो दो सौ रुपये किलो बिक रहे हैं, लेकिन आपकी मुद्रा जो है वो बहुत सस्ती है। क्या मुद्रा का खुद का मूल्य बहुत कम है, लेकिन आपके जो वस्तुएं जो सेवाएं वो बहुत महंगी होंगी। जैसे जियो की आपकी सेवा बढ़ती जा रही बढ़ती जा रही, जियो का जो आप देखेंगे तो प्राइस आपके बढ़ता ही जा रहा है। ओके, आगे जाइए, आगे बात करते हैं नेक्स्ट जो है वो क्या हो जाएगा। अब बात करते हैं कि मुद्रास्फीति जो है वो क्या एक गतिशील प्रक्रिया आपकी होती है। कैसी गतिशील प्रोसेस होती है। इसका क्या, इसका दीर्घ काल में ही अनुभव किया जा सकता है। इकोनॉमी जो है वो इतनी आपकी नॉर्मल नहीं है, आपकी सीए पास करना इतना इजी नहीं है इकोनॉमी के लिए। सीए के लिए ना आपको इतना सारे एग्जाम निकालने पड़ते हैं, क्योंकि क्या है, क्योंकि आपकी बहुत ज़्यादा इस पर स्टडी करनी पड़ती है। तो मुद्रा में वृद्धि के कारण क्या है, वस्तुओं के मूल्यों में आपकी वृद्धि होती है। अगर मुद्रा में आपकी वृद्धि होगी, मुद्रा मृदा नहीं है मुद्रा कर लेना इसको, ठीक है। अगर मुद्रा में वृद्धि के वृद्धि के कारण क्या है, वस्तुओं के मूल्यों में वृद्धि होगी, और वस्तु के मूल्य में वृद्धि के कारण क्या है, मुद्रा की मात्रा में वृद्धि होगी। आप अगर आप वस्तु आप खरीदोगे कोई, वो अगर सौ रुपए की है तो पहले सौ रुपये आपके पास होना चाहिए, तब तो आप सौ रुपये खरीद पाओगे कोई सामान। ओके।
<laughs> हाँ सही कहा मोहिनी, ये तो तुमने। आगे आ जाओ, आगे बात करते हैं। नेक्स्ट क्या, अब बात करते हैं आपके मुद्रास्फीति के प्रकार क्या होते हैं। तो मुद्रास्फीति के आपके क्या प्रकार जो है, पहला प्रकार है आपके आंशिक मुद्रास्फीति। जब मुद्रास्फीति की वृद्धि दर जो है वो इतनी कम हो कि लंबी अवधि के बाद क्या है उसमें थोड़ा परिवर्तन आए तो आंशिक मुद्रास्फीति होती है। क्या इतनी कम हो गई कि एक लंबी अवधि के बाद क्या उसमें थोड़ा सा आपके परिवर्तन आता है तो उसे आंशिक मुद्रास्फीति कहते हैं। अगला है पूर्ण मुद्रास्फीति क्या होता है, इसे फुल आपके इन्फ्लेशन कहते हैं। जब मुद्रास्फीति की दर क्या है इतनी अधिक हो कि वर्तमान में आपके प्रचलित मुद्रा से क्या है मुद्रा से लोगों का विश्वास उठने लगे और पूर्ण मुद्रास्फीति कहलाती है। क्या है उसे पूर्ण मुद्रास्फीति हम लोग आपके कहते हैं। तो जब मुद्रास्फीति की दर जो है वो इतनी आपके अधिक हो कि वर्तमान में क्या है, वर्तमान में जो मुद्रा चल रही है ना उससे लोगों का क्या है विश्वास ही उठने लगे, भैया ये तो बेकार मुद्रा है, पूर्ण मुद्रास्फीति कहलाती है। क्या है वो आपकी पूर्ण मुद्रास्फीति जो है वो आपकी होती है। ओके भैया इंग्लिश की मैराथन हो चुकी है, कहाँ हो आप लोग, कहाँ भैया खोए हुए हो? मैं इंग्लिश की मैराथन हो चुकी है, कल ही तो कंप्लीट कराई इंग्लिश की मैराथन यार, परसों कराई थी। भारत की मौद्रिक नीति की बात करते हैं, क्या है आपकी मॉनेस्ट्री पॉलिसी ऑफ इंडिया की बात करते हैं। तो मौद्रिक नीति का तात्पर्य है केंद्रीय बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक की बात करते हैं। तो आपकी मौद्रिक नीति का तात्पर्य है केंद्रीय बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक। आपके नियंत्रणों में आपके साख मतलब है उधारी रिसिप्ट के निर्माण से आपके होता है, जिससे कि मुद्रा और ऋण की क्या है, ऋण की उपलब्धता आपके लागत और क्या है उपयोग की नियंत्रित किया जा सके। क्या किया जा सके, जिससे क्या है, जिससे कि मुद्रा और ऋण की उपलब्धता, लागत और क्या है उपयोग को आपके नियंत्रित जो है वो आपके किया जा सके। रिजर्व बैंक का मौद्रिक नीति विभाग जो है वो क्या है, मौद्रिक नीति निर्माण में आपकी गवर्नर की सहायता करता है। क्या करता है आपके रिजर्व बैंक का मौद्रिक नीति विभाग जो है वो क्या है, वो वो मौद्रिक नीति के निर्माण में क्या है गवर्नर की आपके सहायता करता है। क्या करता है, सहायता जो है वो आपकी करता है। आगे बात करते हैं अगला क्या होता है, मौद्रिक नीति समझ में आ गई। भारत में मौद्रिक नीति का उद्देश्य आपके होता क्या है, तो भारत भारतीय मौद्रिक नीति का आपके मुख्य उद्देश्य भारत की अर्थव्यवस्था को सही से चलाना है एवं क्या है, एवं उसमें स्थायित्व बनाए रखना है। क्या है, साथ ही साथ आपके भारत की अर्थव्यवस्था को क्या है सही से चलाना है और क्या है और उसमें स्थायित्व बनाए रखना है, जिससे क्या है, जिससे भारतीय अर्थव्यवस्था जो है वो सुचारू रूप से चल सके, मतलब प्रॉपर तरीके से चल सके। तो भारत की अर्थव्यवस्था को सही से चलाना और क्या है उसमें स्थायित्व आपके बनाए रखना है, जिससे क्या है, जिससे भारतीय अर्थव्यवस्था जो है वो क्या है वो आपके अच्छे से चल सके। क्या हो सके, अच्छे से जो है वो आपके चल सके। आगे बात करते हैं आपके भारत में मौद्रिक नीति के उद्देश्य जो है वो क्या है, वो आपके निम्न होते हैं। क्या होते हैं उद्देश्य जो है वो आपके निम्न होते हैं। कौन कौन से उद्देश्य होते हैं, आइए बात कर लेते हैं आपके। आर्थिक विकास को प्रोत्साहन जो है वो आपके देती है, वित्तीय प्रबंध करना, आर्थिक असमानताओं को आपके कम करना और ऋण का प्रबंध करना आपके होता है। क्या है आपके ऋण का प्रबंध करना आपके होता है। तो भारत में मौद्रिक नीति के उद्देश्य जो है वो आपके निम्न होते हैं। क्या है, निम्न आपके होते हैं। आगे जाइए।
आइए आगे बात करते हैं, अगला क्या है। अब बात करते हैं आप लोगों की भारत का औद्योगिक विकास। ये I think ये कौन सा चैप्टर, लास्ट चैप्टर है आपके, जल्दी से बताओ ये कौन सा चैप्टर है, लास्ट चैप्टर है आपके। भैया ये आपका लास्ट चैप्टर है, क्या है ये आपका लास्ट चैप्टर है। Then आपके क्या है, then आप लोगों का सिलेबस जो है वो आपकी मैराथन आपकी कंप्लीट हो जाएगी। आ जाइए भारत के औद्योगिक विकास की बात करते हैं, मैंने कहा था ग्यारह बजे तक हो जाएगी, तो ग्यारह बजे तक आपकी हो जाएगी। चलिए आगे बात करते हैं, आप अब, अब क्या हो जाएगा आपके भारत का औद्योगिक विकास की बात करते हैं तो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट इन इंडिया की बात करते हैं। 2019-20 में क्वेश्चन पूछा गया था। भारत में औद्योगिक विकास का प्रारंभ जो है वो अठारह सौ चौवन में आपके मुंबई में आधुनिक सूती वस्त्र कारखाने की स्थापना से आपके हुआ था। प्राचीन काल से ही भारतीय प्रकार के क्या है, भारत विभिन्न प्रकार के आपकी प्राकृतिक संसाधनों की स्थापना के कारण क्या है, देश की गणना विश्व के प्रमुख औद्योगिक केंद्रों में आपकी की जाती थी। क्या है, हमारा भारत पहले से ही बहुत आपके प्राकृतिक जो संसाधन है उनसे संपन्न हमेशा से रहा है। आप देखिए मसाले जो हैं, ऊन जो है आपकी क्या है, बहुत कपास वगैरह जो है, ये क्या है, ये सब आप लोगों की जो है बहुत पहले से हमारे भारत देश में होता था, बस हमें आपके व्यापार करना नहीं आता था। इस समय क्या, इस समय उत्कृष्ट वस्तुओं का निर्माण भी आपके कुटीर उद्योगों के स्तर पर ही किया जाता था। आपके सूती एवं रेशमी वस्त्र, लोहे, इस्पात उद्योग और अन्य आपके धातुओं से क्या है निर्मित वस्तुएं विदेशों में भी आपके प्रसिद्ध थी। क्या है, विदेशों में भी आपके बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध थी आपकी। ओके, आगे तो ये भारत में औद्योगिक विकास का प्रारंभ जो है वो अंग्रेजों के आगमन के बाद हुआ था। क्या है, आपके भारत में जो औद्योगिक विकास का प्रारंभ हुआ था ना, वो कब हुआ था पता है आपको? वो आप लोगों का अंग्रेजों के आगमन के बाद ही आपके हुआ था, समझ गए। आगे बात करते हैं, अगला जो है वो क्या है, अब आपका कुटीर उद्योग है। क्या है, अब आपका कुटीर उद्योग है। क्या है, अब आपका कुटीर उद्योग। कुटीर उद्योग क्या होता है, वे उद्योग जिसमें उत्पादन घर में कुशल कारीगरों द्वारा आपकी कम पूंजी एवं क्या है एवं अधिक कुशलता से कच्चे माल का प्रयोग करके क्या है करके अपने हाथों से आपके वस्तुओं का निर्माण किया जाता है, वो क्या है, वो आपके कुटीर उद्योग कहलाता है। कुटीर उद्योग को आपके ग्रामोद्योग, गृह उद्योग या दस्तकारी आदि के नामों से भी जाना जाता है। आपके कुटीर उद्योग लिख लेना इसको बहुत अच्छे से। आगे क्या है, अब है आपके सूत काटना, गुड़ बनाना, बीड़ी बनाना, चटाई बनाना, रस्सी बनाना, ये सब क्या है, ये सब आपकी कुटीर उद्योग में ही आते हैं। क्या है, आपके कुटीर उद्योग में ही आपके आ जाते हैं। लघु उद्योग क्या होते हैं, लघु उद्योग में मशीन व संयंत्रों के द्वारा आपकी क्या है विनियोग की आपकी सहायता से उत्पादन आपके प्रारंभ होता है। जैसे आटा की चक्की हो गई आपके। ये उद्योग घर के अलावा अन्य स्थानों पर भी स्थापित किए जाते हैं। वर्तमान में लघु उद्योगों में निवेश की सीमा जो है वो एक, एक करोड़ रुपए है, मतलब एक करोड़ रुपए आप क्या है आप लगा सकते हो। क्या है, लघु उद्योग में आप एक करोड़ रुपए जो है वो आप लगा सकते हो। आगे बात करते हैं, अगला क्या है, मिक्सी उद्योग या आपके मसाले उद्योग की बात करते हैं। क्या है, मसाले उद्योग या मिक्सी उद्योग की बात करते हैं कि ये क्या होते हैं आपके। तो लघु उद्योग में मशीन या संयंत्रों के विनिमय के क्या है विनियोग की आपकी सहायता से उत्पादन जो है वो प्रारंभ करते हैं। ये उद्योग घर के अलावा अन्य स्थानों पर क्या है स्थापित किए जाते हैं। वर्तमान में लघु उद्योगों में निवेश की सीमा जो है वो क्या है, वो एक करोड़ रुपए आपकी है। कितनी, एक करोड़ रुपए है आपकी। मिक्सी उद्योग या मसाले उद्योग आदि जो है वो आपकी है। आगे आ जाइए, आगे बात करते हैं आपके भारत की नई औद्योगिक नीति बात कर लेते हैं, क्योंकि 2021 में यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछा गया है कि भारत की नई औद्योगिक नीति जो है वो आपकी क्या है। New industrial policy of India की बात करते हैं तो 1948 से 1980 तक क्या है आपके विभिन्न औद्योगिक नीतियों के आपके द्वारा हमारे देश में तीव्र औद्योगिक विकास के लिए क्या है उचित वातावरण का निर्माण जो है वो आपके हुआ है। 1985 और 1986 में आपके औद्योगिक नीति में अन्य कई परिवर्तन जो है वो किए हैं, जिससे क्या है, जिससे उद्योगों और उद्यमियों को अधिक से अधिक स्वतंत्रता और बल जो है वो आपके मिल सके। और क्या है, और विदेशी पूंजी निवेश एवं तकनीकी सहयोग के क्या है प्रोत्साहन जो है वो आपके दिया जा सके। क्या है, प्रोत्साहन जो है वो आपके दिया जा सके। नवीन औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे की घोषणा प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव के शासन में आपके 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को आपकी की गई थी, जिसके द्वारा नई वर्तमान औद्योगिक नीति में क्रांतिकारी परिवर्तन का प्रस्ताव जो है वो आपके रखा गया था। क्या हुआ था आपके नवीन जो औद्योगिक नीति है वो क्या है, उसका आपकी नीति उन्नीस सौ इक्यानवे की क्या है घोषणा आपके जो प्रधानमंत्री आपके पीवी नरसिम्हा राव थे ना, उनके शासन में जो है वो आपकी क्या है शासन में आपके 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को आपकी की गई थी। कब की गई थी? 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को आपकी की गई थी, जिसके द्वारा क्या है, जिसके द्वारा नई वर्तमान औद्योगिक नीति में क्रांतिकारी परिवर्तन का प्रस्ताव जो है वो आपके रखा गया था। क्या है, नई क्रांतिकारी आपके क्रांतिकारी परिवर्तन का प्रस्ताव जो है वो आपके रखा गया था। आगे जाइए, अब लास्ट क्या है, ये आपका लास्ट टॉपिक है। कौन सा टॉपिक है? लास्ट टॉपिक है आपका कौन सा, क्या है, खत्म जो आपका ये, ये आपका लास्ट टॉपिक है आज के आपके क्या है सोशल साइंस के सिलेबस का। बहुराष्ट्रीय कंपनियां जो है वो क्या होती हैं, मल्टीनेशनल कंपनीज आप ही कहते हैं। बहुराष्ट्रीय कंपनियों का अर्थ होता है इन कंपनियों का प्रारंभ जो है वो एक देश से शुरू होता है और दूसरे दूसरे एक देश से शुरू होकर अन्य देशों तक जो है वो आपकी फैलता है। मतलब एक मेन ब्रांच होती है और उसके बाद उसकी कई सारी साइड ब्रांच होती है। जैसे एप्पल का फ़ोन है, उसका एक मेन ब्रांच, उसके बाद बहुत सारी आपकी साइड ब्रांचेस जो है वो आपकी होती है। ओके, तो ये क्या, ये आपकी बहुराष्ट्रीय कंपनी जो है वो आपकी होती है। बहुराष्ट्रीय कंपनियां एक ऐसी फर्म या निगम है आपकी जिनका प्रधान कार्यालय एक देश में होता है, परंतु क्या है, परंतु उनका व्यापारिक क्रियाएं जो है वो अन्य देशों में आपकी होती रहती हैं। बहुराष्ट्रीय कंपनियों को आपके राष्ट्र परिनिगम भी हम लोग कहते हैं। क्या कहते हैं? बहुराष्ट्रीय कंपनी को हम लोग आपके राष्ट्र परिनिगम भी हम लोग कहते हैं। अच्छा, बहुराष्ट्रीय कंपनियों के आपके निगमों की विशेषताएं जो है वो क्या होती है? तो अंतर्राष्ट्रीय क्रियाएं, क्रियाकलाप इन नियमों की क्रियाओं की दर कई है, कई देशों में फैली होती है। मतलब क्या, एक आपकी मेन ब्रांच हो जाएगी, उसके बाद आपकी बहुत सारी साइड ब्रांचेस आपकी हो जाएंगी, जैसे कि आपकी बहुत सारी चीज़ों में होता है। तो ऐसे ही आपकी बहुराष्ट्रीय कंपनी आपकी मल्टीनेशनल कंपनीज आपकी कहलाती हैं। जैसे कहते हैं ना कि मैं आपसे किसी इंजीनियर से पूछा किस कंपनी में काम कर रहा है, मल्टीनेशनल कंपनी में काम कर रहा हूँ मैं। ओके, गूगल हो गई आपकी, उसके बाद बहुत सारी मल्टीनेशनल कंपनीज जो है वो आपकी होती हैं।
अगला है बहुराष्ट्रीय कंपनियों का प्रबंधन जो है वो क्या है, आपके बहुराष्ट्रीय होता है। क्या है, बहुराष्ट्रीय कंपनियों का प्रबंधन जो है वो बहुराष्ट्रीय होता है। थर्ड है बहुराष्ट्रीय कंपनियां अपने साधनों का हस्तांतरण एक स्थान से दूसरे स्थान पर करती हैं। क्या है, बहुराष्ट्रीय कंपनियां जो है वो क्या है, अपने साधन का जो आपके ट्रांसफर करती हैं वो क्या है, वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर आपके करती हैं। फोर्थ है बहुराष्ट्रीय कंपनियां जो है वो विक्रय तथा प्रचार तथा बल, प्रचार पर बल जो है वो आपके देती हैं। क्या है, बहुराष्ट्रीय कंपनी क्या है, विक्रय और आपके प्रचार पर बल जो है वो आपके देती हैं। क्या करती हैं, बल जो है वो आपके देती हैं। और फाइनली क्या है, फाइनली जो है वो हमारा क्या है, हमारा जो आपके सोशल साइंस का सिलेबस है, मतलब मैराथन जो है वो हमारी कंप्लीट हो गई और पूरा सिलेबस जो है वो हमारा कंप्लीट हो गया। तो फाइनली क्या है, फाइनली आपके सोशल का सोशल मैराथन जो है वो आपकी क्या हो गई, सोशल मैराथन जो है वो आपकी कंप्लीट हो गई है। क्या हो गई, कंप्लीट जो है वो आपकी हो गई है। ओके, इसी के साथ क्या है, इसी के साथ जल्दी से आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन की हमारी एक और मैथड मैराथन जो है वो आपकी हो गई है। <laughs> बैकग्राउंड सब दर्द होने लगा। नीरज कह रहा है ये मैम जी एक जगह बैठे बैठे ना आपके शरीर पूरी बॉडी का स्ट्रक्चर ही आपके पूरा से घूम गया है। तो thank you so much यार कि आपकी क्या है कि आपकी एक और मैराथन जो है वो कंप्लीट हो गई, तो कॉन्ग्रेचुलेशन। और बल्ले बल्ले ख़त्म हो गया, लड्डू बांटो सब लोग, लड्डू लेकर जाना वापस। चलो एसएसटी का भी आप पे कंप्लीट हो गया, महामैराथन आपकी क्या है एसएसटी का भी कंप्लीट हो गया, तो कॉन्ग्रेचुलेशन आप सभी हो। इतने लंबे टाइम तक आप सभी क्या है कंटिन्यू बैठे रहे और क्या है आपने फाइनली हम सबने मिलकर क्या है आपकी सोशल साइंस की मैराथन जो है वो आपकी कंप्लीट कर दी है फाइनली। अब हमारे दो सब्जेक्ट की मैराथन बची है और एक मैथ की छोटी सी मैराथन रह गई है। तो जो आपकी कल की मैराथन है वो क्या है, वो आपकी कल एक तो आपकी क्या है, एक तो आपकी साइंस की मैराथन होने वाली है कल आपकी, और दूसरी आपकी हिंदी की मैराथन है। ये हम लोग कल की क्लास में ही आपकी कवर जो है वो कर देंगे। तो कल आपकी दोनों मैराथन जो है वो आपकी कंप्लीट हो जाएंगी। और इसी के साथ क्या है, फाइनली एक बार में हो गई। हाँ फाइनली एक बार में हो गई, because हमारी केवल दूसरी मैराथन ऐसी है जो आपकी एक बार में हुई है। पहली तो आपकी वर्तमान भारतीय समाज है, दूसरी सोशल की। मुझे लग नहीं रहा था कि हो पाएगा, बट पता नहीं कैसे हो गई। अभी नहीं कराऊंगी यार। <laughs> ऐसा नहीं है अलीसन, आपको आज आज समझना नहीं था, समझने वाली क्लास में ऑलरेडी मैं बहुत आराम से कराई है। आज केवल रिवाइज करना था सब कुछ। और देखो सोशल में ना आपको समझना नहीं होता, सोशल में आपको रिवाइज करना होता है, बस आपको स्टोरी के फॉर्म में पढ़ना होता है आपके। इसलिए आज मैंने थोड़ा फास्ट भी आपको पढ़ाया और साथ ही साथ क्या है, साथ समझाने का काम कम किया है, क्योंकि समझाने वाला ऐसा सोशल में कुछ है नहीं, ऑलरेडी आपको सब कुछ लिखा हुआ है। ओके हाँ जी मैम, अपना ख्याल रखी हूँ। Thank you so much ma'am, आपकी बहुत मेहनत लगी है, गला भी ख़राब हुआ है, इतना कोई नहीं करता ma'am. Thank you so much यार, आपकी आवाज़ गायब हो रही है। हाँ मेरी आवाज़ जा रही है धीरे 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 धीरे। <laughs> ओके तो मॉर्निंग में आवाज़ को रखना है, मॉर्निंग में साइंस की क्लास जो है वो लेनी है। अच्छा टाइम का देखो, मॉर्निंग में टाइम का जो इशू है ना, टाइम मैं आपको टेलीग्राम पे ही अपडेट करूँगी। तो टाइम जो है ना आपको उसके लिए टेलीग्राम पे आपको क्या है, टेलीग्राम पे आपको एक्टिव रहना पड़ेगा। टेलीग्राम पे मैं अपडेट कर दूँगी जैसा भी सुबह का सिनेरियो रहेगा उठने का, because पता ही है ना आप लोगों को।
ऐसे ही क्लास लिया करो बच्चे, बीच बीच में रुकने में मज़ा नहीं आता। हाँ आज मज़ा आया ना आपको, आज मज़ा आया ना पढ़ने में? हाँ मॉर्निंग में पहले साइंस की लेंगे, फिर आपकी शाम को हिंदी लेंगे। पहले साइंस लेंगे, ओके, पहले साइंस लेंगे फिर हिंदी लेंगे आपकी। नहीं ग्यारह के बाद नहीं लेंगे, सुबह कोशिश करेंगे जल्दी जल्दी ले लें। तो टाइम टेलीग्राम पे बताएंगे, उसके बाद आपको पता है अगर आपको पीडीएफ चाहिए या फिर क्या है, या फिर आपके पास नोट्स हैं तो भैया अपने नोट्स और पीडीएफ से पढ़ाई करो। और क्या है, कम से कम मैराथन को दो से तीन बार जो है वो ले लें, ओके। क्या ले लें? हाँ गोलू भी पी लूँगी मैं। तो कम से कम दो से तीन बार जो है वो आप ले लें। अ, किसको, मैराथन को आपके जो मैंने बनाई है प्रॉपर महा मैराथन उसको ले लें। साथ ही साथ अगर आप पीडीएफ से पढ़ना चाहते हो वन टाइम में तो आप क्या है वन ट्वेंटी की पीडीएफ आपको मिल रही है, सेवन सब्जेक्ट की आपको फाइव ट्वेंटी की मिल रही है, तो आप ले लें जाके वेबसाइट से, प्रॉपर प्रोसेस रहती है। Then आपको क्या अपना रिवीजन जो है वो कर लें, ओके। सुबह जल्दी करा देंगे, हाँ don't worry. अब मैम आप प्रॉमिस करो कि कल आप दोनों कंप्लीट कर <laughs> कंप्लीट बची हुई हैं, मैराथन कंप्लीट करवा। अरे भाई सत्यम करा देंगे, क्यों कम, क्यों टेंशन ले रहे हो, करा देंगे करा देंगे करा देंगे। मैम प्लीज़ ठंडा पानी मत लीजिएगा, नहीं तो बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी अकेले आपके लिए और हमारे लिए भी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल चालू नहीं लेंगे, ओके don't worry. कल दोनों सब्जेक्ट करा देंगे, कल एक मॉर्निंग में कराएंगे एक इवनिंग में कराएंगे, don't worry okay. आप मैम इतनी देर बैठ पाई आपकी वजह से, अरे वाह नाम का। तो आप देख रहे हो आपका जो बैठने का एक वो है ना कि एक टाइम पीरियड जो है वो भी बढ़ रहा है, आप तीन तीन चार चार घंटे बैठ पा रहे हो। मुझे तो ये बहुत इस बात की बहुत खुशी है कि आप एक जगह तीन तीन चार चार पाँच पाँच घंटे बैठ पा रहे हो, कंटिन्यू सुन पा रहे हो मुझे, ये बहुत बड़ी बात है। इससे क्या है, इससे आप लोगों का ना माइंड ना बहुत ऐसे कंस्टेंट हो रहा है आपके। अब रील देख देख के आपने क्या अपने माइंड को बिल्कुल कचरा कर लिया था, अब क्या है, अब आप तीन तीन चार चार घंटे पढ़ रहे हो लगातार, सोच रहे हो ना, तो आप तुम्हें आप अपने अपने माइंड पर आप कितना पेशेंस कर पा रहे हो कि आप फ़ोन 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 में रील्स देखने नहीं जा रहे, व्हाट्सअप खोलने नहीं जा रहे, कुछ करने नहीं आ रहे, आप प्रॉपर बैठ के पढ़ पा रहे हो। तो ये बहुत बड़ी बात है कि आप तीन चार घंटे पढ़ पा रहे हो, तो इसके लिए भी आपको अप्रिशिएशन है मेरी तरफ से। नहीं तो आप ना आप पंद्रह पंद्रह सेकंड की रील्स देख देख कचरा भर लिया आप लोगों ने दिमाग में अपना, <laughs> समझ रहे हो ना। स्कूटी का रिजल्ट का यार कुछ नहीं पता, ओके क्या है स्कूटी का रिजल्ट कुछ नहीं पता और पता भी नहीं है, शायद एग्जाम्स के बाद आए रिजल्ट क्या है क्या नहीं है आपका पता नहीं है, ओके। तो इसका जब से पता चलेगा मैं आपको बता दूंगी। हाँ तो आप जाके व्हाट्सअप चेक कर लो, जाके व्हाट्सअप कर लो, फेसबुक कर लो, टेलीग्राम कर लो, यूट्यूब कर लो, फिर उसके बाद क्या इंस्टाग्राम बचा वो कर लो, सब कर लो, लेकिन पढ़ाई नहीं करना है। आराम जाओ, देख लो कि चेकआउट कर लो, उसके बाद पढ़ाई करना। चलो मिलते हैं हम लोग कल की क्लास में। और लाइक करने में कंजूसी तो बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। उसके साथ वन सेकेंड कॉन्ग्रेचुलेशन आपसे भी हो कि आपकी सोशल की मैराथन जो है वो फाइनली कंप्लीट हो गई। और thank you so much कि आप इतने लंबे टाइम तक हमारा, हम दोनों क्या है आपस में बैठ पाए, मतलब सपोर्ट के साथ बैठ पाए, आप लोग कंटिन्यू मेरे साथ कनेक्ट जो है वो आप रहे। <laughs> सोनी कह रही मैं आप बहुत अच्छी हो और आप और आपको फॉलो करके हम भी जल्दी अच्छे हो जाएंगे। बिल्कुल हो जाओगे यार। अच्छा मैम आपका मन, भैया जब से आपकी मैराथन स्टार्ट करी है मुझे तो लग रहा है मुझे पंद्रह दिन से तो मैंने रील्स नहीं देखी है आपकी अच्छे से बैठ के <laughs> समझ रहे हो ना। तो वैसे भी मैं इंस्टाग्राम चलाती नहीं हूँ तो इस वजह से यूट्यूब पे बाई चांस कभी ऐसे दिख जाए तो स्क्रॉल कर जाते हैं, वो वो क्या होता है रील्स भी नहीं होती, उसे कुछ और ही कहते हैं, आपके शॉर्ट्स बोलते हैं, तो वो आपके देख लेती हूँ बाई चांस ही।
कॉपी कैसे लिखें अंजू सब बताएंगे, अभी आप पहले मैराथन कंप्लीट कर लो, फिर ये भी बताएंगे कॉपी कैसे लिखना। ओके चलो अब मिलते हैं आप कल मॉर्निंग में, तब तक के लिए take care, bye bye, see you soon. अपनी अपनी तबीयत का ख्याल रखना because exams आने वाले हैं, तो आपके जो टेक केयर है अपनी अच्छे से करिए। <laughs> चलिए मिलते हैं हम लोग आपकी क्या है कल मॉर्निंग क्लास, तब तक के लिए take care, bye bye, see you soon, bye bye, good night, take care.